एक वैश्विक परिप्रेक्ष्य का परिचय। इस प्रारंभिक अध्याय में हम विभिन्न लेंसों का पता लगाने और समझने के लिए एक यात्रा पर निकलते हैं, जिसके माध्यम से हम अपनी दुनिया को देख सकते हैं और व्याख्या कर सकते हैं। विश्वासों, मूल्यों और अनुभवों की एक सरणी पेश करके जो वास्तविकता की हमारी समझ को आकार देते हैं, हम एक व्यापक विश्वदृष्टि को बढ़ावा देने का लक्ष्य रखते हैं। यह अन्वेषण हमें मार्गदर्शन करेगा क्योंकि हम मानव अस्तित्व की जटिलताओं में तल्लीन करते हैं, जिससे हमें विविधता की समृद्धि और समाजों की परस्पर संबंध की सराहना करने में सक्षम होता है। जब यह गणना, संस्कृति और क्लेरिथ्रोमाइसिन के विषयों की बात आती है तो मैं अपने पिछले काम द इंडिया वे में साझा की गई अंतर्दृष्टि को प्रतिबिंबित करने के लिए एक क्षण लेना चाहता हूँ, जो तीन साल पहले प्रकाशित हुआ था। अनिश्चित वैश्विक परिदृश्य की जटिलताओं को नेविगेट करने पर मेरे पिछले प्रवचन में मैंने एक बहुमुखी और सक्रिय दृष्टिकोण की वकालत की। मैंने सुझाव दिया कि हमारे लिए अमेरिका के साथ सक्रिय रूप से जुड़ना, चीन के साथ हमारे संबंधों का प्रबंधन करना, यूरोप के साथ मजबूत संबंधों को बढ़ावा देना, हमारे इरादों के रूस को आश्वस्त करना, सहयोगी प्रयासों में जापान को शामिल करना, हमारे पड़ोसी देशों को और अधिक पूरी तरह से गले लगाना, हमारे क्षेत्रीय फोकस का विस्तार करना, हमारे क्षेत्रीय ध्यान का विस्तार करना आवश्यक था। और हमारे प्रयासों का समर्थन करने वाले पारंपरिक गठबंधनों को व्यापक बनाएं। उस समय से हमने इनमें से कई क्षेत्रों में प्रगति देखी है, हालांकि प्रगति बोर्ड में समान नहीं रही है। जबकि कुछ पहल सुचारू रूप से सामने आई हैं और सकारात्मक परिणाम प्राप्त किए हैं, अन्य लोग शुरू में अनुमानित होने की तुलना में बहुत अधिक जटिल और चुनौतीपूर्ण साबित हुए हैं। इसके साथ ही वैश्विक परिदृश्य में गहरा परिवर्तन हुआ है जो स्थिति को और जटिल कर चुका है। एक शिफ्टिंग ग्लोबल ऑर्डर के दबावों को महत्वपूर्ण घटनाओं की एक श्रृंखला द्वारा तीव्र किया गया है, जिसमें कोविड उन्नीस महामारी की अथक तरंगें, यूक्रेन में चल रहे संघर्ष और पश्चिम एशिया के उथल पुथल के कुछ हिस्सों को शामिल किया गया है। इन सभी कारकों ने सामूहिक रूप से हमारे रणनीतिक विचारों की जटिलता और तात्कालिकता को रेखांकित किया है क्योंकि हम इस गतिशील दुनिया को नेविगेट करते हैं। यह स्पष्ट रूप से स्पष्ट है कि हम जिस दुनिया में रहते हैं वह बहुत अधिक चुनौतीपूर्ण वातावरण में बदल गई है। भारत विशेष रूप से इस विकसित परिदृश्य में काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है।
कई महत्वपूर्ण मुद्दों का राष्ट्र पर सीधा प्रभाव पड़ा है, जिसमें सबसे अधिक दबाव में से एक था, जो सीमा के साथ चीन का विकसित होता है, जो भारत के रणनीतिक विचारों में एक प्रमुख तत्व बन गया है। इन प्रतिकूलताओं के बावजूद भारत को एक दृढ़ नेतृत्व और अपनी सरकार के पीछे खड़े होने के लिए तैयार समाज द्वारा निर्देशित किया जा रहा है। यह संयोजन अस्थिरता की इस अवधि के माध्यम से देश के युद्धाभ्यास के रूप में महत्वपूर्ण साबित हो रहा है। जैसा कि उभरती हुई शक्तियां सभी से ऊपर स्थिरता के लिए प्रयास करती हैं, भारत को वर्तमान वैश्विक परिदृश्य की विशेषता वाले अप्रत्याशित परिस्थितियों के बीच अपनी चढ़ाई सुनिश्चित करने के लिए विचारशील रणनीतियों का विकास करना चाहिए। पिछले 25 वर्षों में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का परिदृश्य पांच प्रमुख रुझानों से काफी प्रभावित हुआ है: वैश्वीकरण, पुनर्संयोजन, बहुध्रुवीयता का उदय, प्रौद्योगिकी के परिवर्तनकारी प्रभाव और रणनीतिक युद्धाभ्यास जो देशों में ऐतिहासिक रूप से लगे हैं। वैश्वीकरण सबसे महत्वपूर्ण बल के रूप में खड़ा है। इसके प्रभावों के साथ राष्ट्रों के बीच निर्भरता को बढ़ावा देने के लिए बढ़ती आलोचना का सामना करने के बावजूद गहरा होने की संभावना है। इस चल रहे वैश्वीकरण ने वैश्विक शक्ति गतिशील में एक बदलाव की शुरुआत की है। धीरे धीरे अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली के भीतर विभिन्न अभिनेताओं के सापेक्ष प्रभाव को बदल दिया है। प्रारंभ में यह बदलाव मुख्य रूप से आर्थिक था, लेकिन यह धीरे धीरे राजनीतिक और सांस्कृतिक आयामों के माध्यम से भी स्पष्ट हो रहा है। जैसा कि पुनर्संतुलन करने की प्रक्रिया सामने आती है, यह बहुपक्षीयता के युग में प्रवेश करने की संभावना है, जहां 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध के अंत के बाद से ऐतिहासिक रूप से बोलने वाले लोगों के साथ प्रभावशाली राष्ट्रों की एक नई सरणी उभरी होगी। यह परिवर्तनकारी यात्रा अभी भी है। इसकी शैशवावस्था और कई कारक इसके प्रक्षेपवक्र को निर्धारित करेंगे। भविष्य तेजी से उन साझेदारियों पर टिका होगा जो राष्ट्रों का निर्माण करते हैं, विविध एजेंडा वे तालिका में लाते हैं और राज्यों के ये संयोजन कैसे विकसित वैश्विक परिदृश्य के भीतर सहयोग करते हैं। हाल के वर्षों में प्रौद्योगिकी की भूमिका काफी विकसित हुई है, जो परिवर्तन के लिए एक शक्तिशाली उत्प्रेरक के रूप में उभर रही है। अतीत के विपरीत प्रौद्योगिकी अब हमारे रोजमर्रा के जीवन को गहराई से प्रभावित करने की क्षमता रखती है, न केवल हम जिस तरह से रहते हैं, बल्कि यह भी प्रभावित करते हैं कि हम अपने आवश्यक संसाधनों के साथ कैसे बातचीत करते हैं और उपयोग करते हैं।
इसके अलावा हमारी नियमित गतिविधियों को हथियार बनाने की क्षमता अद्वितीय चुनौतियां प्रस्तुत करती है, जिन्हें हमें नेविगेट करना होगा। तकनीकी उन्नति की गति इतनी नाटकीय रूप से बढ़ गई है कि यह एक नए परिप्रेक्ष्य को वारंट करता है, जिसमें हम टेकडेड्स या तकनीकी नवाचार द्वारा परिभाषित युगों पर विचार करते हैं। इसके अतिरिक्त हम चल रहे भू राजनीतिक युद्धाभ्यासों को अनदेखा नहीं कर सकते हैं, जो देशों में और गठबंधन दोनों में प्रतिस्पर्धी राजनीति के माध्यम से प्रकट होते हैं। ये गतिशीलता समकालीन भारतीय विदेश नीति को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, दोनों को अलग थलग घटनाओं और सामूहिक रूप से प्रभावित करती है। जैसा कि भारत इस मोड़ पर खड़ा है, उसे न केवल आर्थिक और तकनीकी शक्ति में असंतुलन को ठीक करने के उद्देश्य से पुनः ग्लोबलाइजेशन की एक लहर के लिए खुद को काटना चाहिए, बल्कि अपनी समग्र राष्ट्रीय ताकत को बढ़ाने के लिए इस क्षण को भी जब्त करना चाहिए। अनुकूलन और वृद्धि पर यह दोहरी ध्यान भारत के भविष्य के लिए एक तेजी से परस्पर जुड़े और जटिल वैश्विक परिदृश्य में महत्वपूर्ण होगा। यह मानते हुए कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के दायरे में महत्वपूर्ण परिवर्तनों और स्थायी स्थिरता दोनों की विशेषता है, यह हमारे लिए एक परिप्रेक्ष्य को अपनाना महत्वपूर्ण है जो केवल सहज प्रतिक्रियाओं या पिछले अनुभवों पर निर्भर नहीं करता है। जबकि मूलभूत संरचनाएं और ऐतिहासिक संदर्भ निस्संदेह हमारी समझ को आकार देने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, हमें चल रही गतिशीलता को भी पूरी तरह से स्वीकार करना चाहिए जो लगातार हमारी समकालीन वास्तविकता को ढालते हैं। विशेष रूप से दोनों राष्ट्रों के बीच और उनकी सीमाओं के भीतर होने वाली महत्वपूर्ण शक्ति बदलाव हैं जो बड़े भू राजनीतिक समीकरण के लिए आवश्यक हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के आसपास इन घटनाक्रम केंद्रों का एक बड़ा हिस्सा, जिसका प्रभाव और वर्चस्व पिछले दशकों की तुलना में निश्चित रूप से कम हो गया है। यह तथ्य कि यह परिवर्तन हुआ है, वह निर्विवाद है, हालांकि इस बदलाव के निहितार्थ काफी चर्चा और चिंतन को सहन करते हैं। हाल की वैश्विक घटनाओं ने यह स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर दिया है कि संयुक्त राज्य अमेरिका एक दुर्जेय बल बनी हुई है, क्षमताओं और प्रभाव के साथ, जिसे कम करके आंका नहीं जाना चाहिए। इसके परिवर्तित रुख की व्याख्या करना एक जटिल प्रयास है, विशेष रूप से क्योंकि यह तेजी से अपनी राजनयिक और रणनीतिक शक्ति का अभ्यास करता है।
दुनिया के विभिन्न क्षेत्रों में अमेरिकी सगाई की सीमा के बारे में स्वाभाविक रूप से प्रश्न उत्पन्न होते हैं, विशेष रूप से अन्य देशों की बढ़ती उपस्थिति और मुखरता के प्रकाश में, सबसे विशेष रूप से चीन। यह देखते हुए कि ये अंतर्राष्ट्रीय रिश्ते कैसे विकसित होते हैं, वैश्विक राजनीति के भविष्य के परिदृश्य को समझने के लिए महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि हम राष्ट्रों में बिजली की गतिशीलता और रणनीतिक हितों के जटिल अंतर को नेविगेट करते हैं। आज की दुनिया में विभिन्न समाजों में राजनीतिक ध्रुवीकरण एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जिसे राज्य की कूटनीति के दायरे में अनदेखा नहीं किया जा सकता है। सरकारों को अपनी सीमाओं के भीतर होने वाली महत्वपूर्ण पारियों के जवाब में अपनी रणनीतियों का आकलन करने और अनुकूलित करने के लिए मजबूर किया जाता है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन दोनों में स्पष्ट है, जहां घरेलू परिवर्तन राष्ट्रों को अपने अंतर्राष्ट्रीय पदों और संबंधों पर पुनर्विचार करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। जैसा कि हम विकसित होने वाले भूराजनीतिक परिदृश्य का निरीक्षण करते हैं, पश्चिम एशिया और यूरोप जैसे पारंपरिक केंद्रों से इंडो पैसिफिक क्षेत्र की ओर ध्यान केंद्रित करने में एक उल्लेखनीय बदलाव होता है। यह परिवर्तन इतना स्पष्ट है कि यहाँ तक कि इस क्षेत्र से दूर होने वाले देशों को अब इंडो पैसिफिक डायनामिक्स के साथ जुड़ने के लिए अनुरूप रणनीति विकसित कर रहे हैं। इसके अलावा, जबकि यूक्रेन में चल रहे संघर्ष और वैश्विक ऊर्जा बाजारों पर इसके परिणामस्वरूप प्रभाव निश्चित रूप से महत्वपूर्ण है, वे राजनयिक विचारों में इंडो पैसिफिक को प्राथमिकता देने की दिशा में ओवरशैडो या पलटने की संभावना नहीं रखते हैं। इन कारकों के प्रकाश में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का पुनर्गणना एक व्यापक प्रवृत्ति को दर्शाता है, जो यह बता रहा है कि राष्ट्रों ने विश्व मंच पर कैसे बातचीत की। इनमें से प्रत्येक विकसित रुझानों ने भारत के विदेश नीति के दृष्टिकोण को काफी प्रभावित किया है। अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य की जटिलताओं और अनिश्चितताओं को नेविगेट करने से कठोर योजना और रणनीतिक समायोजन के संयोजन की आवश्यकता है। हमारी घरेलू रणनीतियों ने न केवल महामारी के विनाशकारी प्रभावों से एक तेज वसूली की सुविधा प्रदान की, बल्कि कोविड उन्नीस राहत प्रयासों के आसपास केंद्रित कूटनीति के एक अनूठे रूप के लिए नींव भी रखी। यूक्रेन से संबंधित हमारे व्यवहारों में हमने एक राजनीतिक रुख अपनाया, जो न केवल ऊर्जा और खाद्य सुरक्षा की तत्काल चिंताओं पर विचार करता है, बल्कि यूरेशियन क्षेत्र के भीतर बड़े भू राजनीतिक परस्पर क्रिया भी।
जब चीन के साथ हमारे संबंधों की बात आती है तो हमने सहयोगी प्रयासों पर जानबूझकर सीमाओं का प्रयोग करते हुए सीमा के साथ एक मजबूत सैन्य उपस्थिति बनाए रखी। क्वाड एलीज के साथ साझेदारी के संदर्भ में हमने अपने आप को उन कुछ देशों में से एक के रूप में प्रतिष्ठित किया जो क्रमिक प्रशासन के बीच संक्रमण को नेविगेट करने में सक्षम हैं, जिनमें से प्रत्येक ने अलग अलग विदेश नीति दृष्टिकोण पेश किए हैं। इसके अलावा हमने महत्वपूर्ण क्षणों में महत्वपूर्ण राजनीतिक निर्णय लिए, जिसमें क्वाड की स्थिति को बढ़ाना, बारह यू दो पहल का गठन और भारत मध्य पूर्व यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर आईएमईसी को वास्तुकार करना शामिल है। ये उपाय वैश्विक मंच पर विभिन्न चुनौतियों को संबोधित करते हुए हमारे राजनयिक व्यस्तताओं को मजबूत करने के लिए एक जानबूझकर प्रयास का संकेत देते हैं। इस समय सीमा के दौरान प्रतिस्पर्धी संबंधों को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करते हुए विभिन्न रास्तों को नेविगेट करने की चुनौती परीक्षण के लिए रखी गई थी। यूरोपीय देशों के साथ सहयोग को मजबूत करने के लिए किए गए महत्वपूर्ण प्रयास काफी जटिल काम साबित हुए, खासकर जब रूस के साथ लंबे समय से संबंध बनाए रखने की कोशिश कर रहे थे। चूंकि वैश्विक उत्तर और दक्षिण के बीच का विभाजन तेजी से उच्चारण किया गया था, जी बीस में भारत के राष्ट्रपति पद की शुरुआत में वैश्विक दक्षिण शिखर सम्मेलन की आवाज का आयोजन एक आश्चर्यजनक समय पर निर्णय लिया गया था। इस बीच चूंकि बहुध्रुवीयता की गतिशीलता विकसित होती रही, भारत की विस्तार करने वाली व्यस्तताओं को रणनीतिक रूप से यह सुनिश्चित करने के उद्देश्य से किया गया था कि राष्ट्र इन उभरते वैश्विक रुझानों के साथ रहे। हाल के वर्षों में राष्ट्रों द्वारा किए गए निर्णयों को प्रभावित करने वाले कारकों ने एक महत्वपूर्ण परिवर्तन का अनुभव किया है। परंपरागत रूप से राष्ट्रीय शक्ति के प्राथमिक संकेतक पारंपरिक सैन्य शक्ति और आर्थिक प्रदर्शन पर आधारित थे। संभावित अवसरों का हमारा विश्लेषण आमतौर पर अंतर सरकारी भागीदारी की प्रकृति पर बहुत अधिक निर्भर करता है। हालांकि हाल की वैश्विक घटनाओं के खुलासे ने नए मानदंडों की एक भीड़ को सामने लाया है, जिसके द्वारा हम सुरक्षा का आकलन करते हैं और संभावित लाभ का मूल्यांकन करते हैं। नतीजतन हमारे दृष्टिकोण, चाहे वे सीधे आर्थिक मामलों से संबंधित हों या राष्ट्रीय सुरक्षा के व्यापक दायरे को शामिल करें, इस स्थानांतरण परिदृश्य के अनुकूल होना चाहिए। आज सबसे महत्वपूर्ण चिंताओं में से एक वैश्विक अर्थव्यवस्था के भीतर जोखिमों को कम करने की आवश्यकता है। बाजार आधारित अर्थव्यवस्थाओं और लोकतांत्रिक प्रणालियों वाले राष्ट्रों के लिए यह ध्यान अधिक लचीला और भरोसेमंद आपूर्ति श्रृंखलाओं के निर्माण की ओर स्थानांतरित हो गया है।
डिजिटल प्रौद्योगिकी के दायरे में विश्वास और पारदर्शिता को बढ़ावा देने की आवश्यकता पर एक समानांतर जोर दिया गया है, जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार की जटिलताओं को नेविगेट करने के लिए महत्वपूर्ण घटक हैं। एक अधिक विकेंद्रीकृत वैश्विक अर्थव्यवस्था का विचार तेजी से वर्तमान चुनौतियों और अनिश्चितताओं के व्यावहारिक समाधान के रूप में देखा जाता है। जैसा कि तकनीकी प्रतियोगिता से तनाव तेज हो जाता है, आर्थिक एकाधिकार के खिलाफ भावनाएं और भी अधिक स्पष्ट होने की संभावना है। इसके अलावा यह पहचानना आवश्यक है कि राष्ट्रों की परस्पर संबंध वैश्विक मंच पर स्थायी शांति और सुरक्षा की गारंटी नहीं दे सकते हैं। इस तेजी से विकसित होने वाले तकनीकी युग में रीग्लोबलाइजेशन की प्रक्रिया ट्रस्ट और पारस्परिक समझ पर निर्मित सहयोगों की मांग करेगी, एक उपन्यास ढांचे का प्रतिनिधित्व करती है जो कई पहली बार नेविगेट करेंगे। एक आरोही बल की यात्रा। जैसा कि हम एक महत्वपूर्ण चौराहे पर खड़े हैं, भारत और वैश्विक समुदाय दोनों खुद को चुनौतियों के एक अनूठे सेट के साथ जूझते हुए पाते हैं, जो सावधानीपूर्वक विचार और रणनीतिक योजना की मांग करते हैं। हम महत्वपूर्ण अस्थिरता और व्यवधान की विशेषता एक चरण में प्रवेश कर रहे हैं। यह आवश्यक है कि दोनों शमन प्रयास और नेविगेशन रणनीति दोनों मिलकर काम करते हैं। जो परिवर्तन हमने लंबे समय से अनुमान लगाया है, वह अब एक वास्तविकता है जो हमारी आंखों के सामने सामने आती है। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत समान विचारधारा वाले देशों के साथ खुद को संरेखित करने के फायदों को मान्यता दे रहा है, जबकि सभी अपनी अनूठी पहचान और सांस्कृतिक समृद्धि को संरक्षित करते हैं। यह दोहरी दृष्टिकोण न केवल भारत की वैश्विक उपस्थिति को बढ़ाता है, बल्कि इसे पारस्परिक रूप से लाभकारी शर्तों के आधार पर नई साझेदारी को बढ़ावा देने की अनुमति देता है। दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देश के रूप में और वर्तमान में पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था की स्थिति पर कब्जा कर रहे हैं, भारत के महत्व को जी बीस राष्ट्रपति पद के लिए अपने अडिग हैंडलिंग द्वारा और अधिक जोर दिया गया है। तेजी से विकसित होने वाले भारत और समान रूप से गतिशील वैश्विक परिदृश्य के बीच उभरने वाली बातचीत अभूतपूर्व हैं, दोनों पक्षों के लिए नए अवसर और चुनौतियां पेश करती हैं। इस संदर्भ में भारत के नेतृत्व का कैलिबर अपने भविष्य के प्रक्षेपवक्र को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण होगा। इस चर्चा में मेरा उद्देश्य महत्वपूर्ण घटनाओं और रुझानों को घेरने का लक्ष्य है, जो एक दुनिया को अपार तनाव से गुजरने वाली दुनिया की विशेषता है, एक रूपरेखा प्रदान करता है जिसके माध्यम से हम आगे बढ़ने वाले भारत की संभावनाओं का मूल्यांकन कर सकते हैं।
मेरे पिछले काम की तरह यह प्रयास एक ऐसे समाज के भीतर चल रहे प्रवचन को समृद्ध करने के लिए डिजाइन किया गया है जो बहस और संवाद पर पनपता है। महत्वपूर्ण वैश्विक खिलाड़ी आमतौर पर एक महत्वपूर्ण घटना के बाद अपने प्रभाव को प्राप्त करते हैं जो दुनिया में उनके खड़े होने को फिर से तैयार करता है। क्या यह घटना युद्ध का रूप, एक क्रांतिकारी परिवर्तन या आर्थिक परिदृश्य में पर्याप्त बदलाव का रूप लेती है? ऐसे सामान्य विषय हैं जो इन परिवर्तनों को रेखांकित करते हैं। इन परिवर्तनों के दिल में क्षमताओं की वृद्धि है जो प्रभावशाली राज्यों से नए लक्षणों और विशेषताओं के उद्भव के साथ मिलकर है। भारत के संदर्भ में इसके शुरुआती राजनयिक प्रयासों को इसकी समग्र क्षमताओं में सीमाओं से बाधित किया गया था, जबकि ये चुनौतियां राष्ट्रीय सुरक्षा और राजनीति के क्षेत्रों में प्रकट हुईं। वे मूल रूप से सामाजिक आर्थिक विकास और तकनीकी नवाचार में देश की धीमी प्रगति का प्रतिबिंब थे। इसके अलावा वैश्विक मंच पर भारत की समृद्ध और प्राचीन सभ्यता की क्षमता को प्रभावी ढंग से दिखाने में ध्यान देने योग्य कमी थी। अपने समकालीनों की तुलना में भारत की यात्रा को पुनरावृत्ति और असमानता द्वारा चिह्नित किया गया है। हालांकि वर्तमान परिदृश्य विभिन्न कारकों के एक अभिसरण को दर्शाता है जो सामूहिक रूप से भारत को एक सामंजस्यपूर्ण तरीके से आगे बढ़ा रहे हैं। आज राजनीति, अर्थशास्त्र, जनसंख्या की गतिशीलता, सांस्कृतिक समृद्धि और प्रगतिशील विचारधाराओं का परस्पर क्रिया परिवर्तन के लिए एक शक्तिशाली बल पैदा करती है। विविध क्षेत्रों में ये गहन बदलाव इस बात के लिए नींव रखते हैं कि अब न्यू इंडिया के रूप में क्या संदर्भित किया गया है, एक राष्ट्र जो विश्व मंच पर अपनी छवि और आकांक्षाओं को पुनर्जीवित करता है। पिछले दस वर्षों में भारत ने अपनी अंतरिक्ष पहल को काफी व्यापक बना दिया है और वैश्विक मंच पर अपनी प्रोफाइल को बढ़ाया है। इसके राजनयिक दृष्टिकोण का ढांचा अधिक परिभाषित हो गया है। विशेष रूप से पड़ोस की पहली नीति ने दृढ़ता से खुद को स्थापित किया है, जबकि विस्तारित पड़ोस के साथ सगाई विभिन्न दिशाओं में विस्तारित हो गई है। इसके अतिरिक्त विश्व मानचित्र पर भारत की उपस्थिति बढ़ रही है, न केवल अफ्रीका और लैटिन अमेरिका जैसे क्षेत्रों में बल्कि प्रशांत और कैरिबियन में भी स्पष्ट है। इसी समय भारत प्रमुख वैश्विक पावर हाउस के साथ अपने राजनयिक संबंधों को तेज कर रहा है, यद्यपि इस प्रक्रिया में चुनौतियों का सामना कर रहा है।
वैक्सीन मैत्री पहल ने वैश्विक दक्षिण के लिए एक प्रमुख वकील के रूप में भारत के खड़े होने को एकजुट कर दिया है, जबकि विभिन्न पहले उत्तरदाता मिशनों ने अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए देश की प्रतिबद्धता को रेखांकित किया है। कावेरी, गंगा, देवी शक्ति और अजय जैसे संचालन से पता चलता है कि विदेश में रहने वाले भारतीय नागरिक संकट और प्रतिकूलता के समय अपनी सरकार पर भरोसा कर सकते हैं। एक दशक पहले योग के प्रचार के साथ जो शुरू हुआ था, वह अब भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत और कृषि विविधता को उजागर करते हुए श्री अन्ना मर्टेट्स की वकालत की ओर विकसित हो रहा है। जबकि विकास और प्रभाव की यात्रा जारी है, यह क्षण अब तक किए गए प्रभाव का मूल्यांकन करने के लिए प्रतिबिंब के लिए कहता है। इस तरह का आकलन वैश्विक मंच पर भारत की महत्वपूर्ण भूमिका को प्रकट करने के लिए निश्चित है और इसकी उपस्थिति दुनिया के लिए महत्वपूर्ण क्यों है। अंततः विदेश नीति का दायरा अवसरों और खतरों के आकलन के साथ मिलकर अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण के एक सावधानीपूर्वक मूल्यांकन के इर्द गिर्द घूमता है। वैश्विक संबंधों की जटिलताओं को प्रभावी ढंग से नेविगेट करने के लिए व्यापक संदर्भ की स्पष्ट और व्यापक समझ होना आवश्यक है। केवल इस तरह की अंतर्दृष्टि के साथ एक राष्ट्र किसी विशेष रणनीति या कार्रवाई से जुड़े संभावित जोखिमों और लाभों को सही ढंग से तौल सकता है। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि कोई भी राष्ट्र अलगाव में काम नहीं करता है। प्रत्येक राज्य को अपनी पहचान की एक दृष्टि की खेती करनी चाहिए, एक अतिव्यापी रूपरेखा विकसित करनी चाहिए और आगे बढ़ने के लिए विशिष्ट लक्ष्यों को स्थापित करना चाहिए। विभिन्न कारणों से, जिसमें व्यावहारिक विचार और सांस्कृतिक प्रभाव शामिल हो सकते हैं, इन आकांक्षाओं को हमेशा सीधे तरीके से व्यक्त नहीं किया जा सकता है। फिर भी वैश्विक गतिशीलता का गहन विश्लेषण, स्थापित प्रक्रियाओं की खोज और संभावित समाधानों के प्रस्ताव से हमें अंतर्निहित विषयों और प्राथमिकताओं की पहचान करने की अनुमति मिलती है जो राष्ट्रीय नीतियों का मार्गदर्शन करते हैं। इस संबंध में निम्नलिखित पाठ को इसकी सामग्री के भीतर सूक्ष्मताओं के लिए सराहना के साथ संपर्क किया जाना चाहिए। पाठकों के लिए एक अवसर के रूप में कार्य करना, सामग्री के साथ गंभीर रूप से संलग्न होने और बुनी हुई गहरी अंतर्दृष्टि की व्याख्या करने के लिए। जी बीस के अध्यक्ष के रूप में भारत का कार्यकाल समकालीन वैश्विक राजनीति की जटिलताओं को समझने और नेविगेट करने में एक मूल्यवान केस स्टडी साबित हुआ है।
ग्लोबल साउथ द्वारा सामना किए जाने वाले दबाव मुद्दों की ओर लगातार ध्यान केंद्रित करके हमने सफलतापूर्वक जी बीस को अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक विकास और विकास को बढ़ावा देने के अपने मौलिक मिशन के लिए निर्देशित किया। इस संबंध में हमने न केवल स्पष्ट प्राथमिकताओं की स्थापना की, बल्कि सामूहिक समाधानों को क्राफ्टिंग करने की दिशा में भी काम किया, जिन्होंने इन चुनौतियों को एक महत्वपूर्ण तरीके से संबोधित किया। जैसा कि हमने पूर्व पश्चिम ध्रुवीकरण और उत्तर दक्षिण विभाजन द्वारा उत्पन्न एक साथ कठिनाइयों का सामना किया, हमने रणनीतिक रूप से प्रत्येक स्थिति की तात्कालिकता को दूसरे को कम करने के लिए लाभ उठाया। एक मजबूत राजनयिक रुख को बनाए रखना, जिसमें अंतरिम परिणामों को प्राप्त करने के लिए अभिनव दृष्टिकोणों की शुरुआत शामिल थी, ने निर्णायक क्षणों के दौरान आम सहमति को सुविधाजनक बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। एक उल्लेखनीय पहल अफ्रीकी संघ एयू को स्थायी सदस्यता देने का कदम था, एक ऐसा कदम जिसने न केवल हमारी प्रतिबद्धता को समावेश के लिए रेखांकित किया, बल्कि वैश्विक सहयोग और एकता को मजबूत करने के व्यापक कथा को भी मजबूत किया। इन प्रयासों के माध्यम से हमने अंतर्राष्ट्रीय संवाद और सहयोग की गतिशीलता को फिर से आकार देने में चिह्नित प्रगति की है। दिल्ली में आयोजित हाल के जी बीस शिखर सम्मेलन से प्राप्त एक महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि यह एहसास थी कि जब एजेंडा बोल्ड और महत्वाकांक्षी लक्ष्यों के साथ सेट किया जाता है, तो यह कार्यवाही को बाधित करने या कमजोर करने के लिए नेसेयर्स या अवरोधक के लिए उत्तरोत्तर अधिक चुनौतीपूर्ण हो जाता है। इसके अलावा, जैसा कि इस वैश्विक मंच में लगे विभिन्न देशों ने एक विस्तारित समय सीमा पर सार्थक संबंधों की खेती की, वे प्रत्येक ने विश्व मंच पर भारत की समग्र सफलता में निवेश करना शुरू कर दिया। यह निवेश कई पहलुओं में स्पष्ट था। पूरे शिखर सम्मेलन में नियोजित कूटनीति तक भारत की समृद्ध संस्कृति और विरासत को दिखाने के लिए और यहाँ तक कि समाज के एक व्यापक खंड से सक्रिय भागीदारी के प्रोत्साहन के लिए विस्तार करने के लिए। इस प्रकार जी बीस की अध्यक्षता को विशिष्ट रूप से एक विशिष्ट भारतीय दृष्टिकोण की विशेषता थी, जो वैश्विक समुदाय के भीतर देश के मूल्यों और इसकी आकांक्षाओं दोनों को दर्शाता है। जैसा कि किसी ने मेरे करियर का एक महत्वपूर्ण हिस्सा कूटनीति के दायरे में समर्पित किया है, मुझे इस कर्तव्य का गहरा अर्थ महसूस होता है, जिसे मैं इस पुस्तक के पन्नों के माध्यम से पूरा करना चाहता हूँ।
मेरा लक्ष्य दुगुना है। सबसे पहले, एक ऐसे राष्ट्र के परिप्रेक्ष्य को व्यक्त करने के लिए जो तेजी से प्रमुखता से चढ़ रहा है, विशेष रूप से एक दुनिया में तेजी से इसके उदय के लिए बढ़ रहा है, और दूसरी बात, हमारे अपने नागरिकों के लिए अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं की एक बारीक समझ के महत्व पर जोर देने के लिए। केवल इस गहरी समझ के माध्यम से हमारा राष्ट्र वास्तव में असंख्य अवसरों और दुर्जेय चुनौतियों को पहचानने और जवाब देने की उम्मीद कर सकता है जो आगे झूठ बोलते हैं। ये दो प्रयास, जबकि अलग अलग हैं, आंतरिक रूप से सांस्कृतिक सिद्धांतों से जुड़े हुए हैं जो उन्हें रेखांकित करते हैं। हमारे साझा मूल्य और मानदंड न केवल हमारे विदेशी बातचीत का मार्गदर्शन करते हैं, बल्कि एक विविध और परामर्शदाता समाज के रूप में हमारी पहचान को भी दर्शाते हैं। वे हमारे राजनीतिक परिदृश्य को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जो हम सामूहिक रूप से बनाते हैं, उन लोकतांत्रिक विकल्पों को बढ़ाते हैं। जिस तरीके से हम संवाद में संलग्न होते हैं, निर्णय लेते हैं और अपने पदों को व्यक्त करते हैं, सभी को एक अद्वितीय सांस्कृतिक ढांचे द्वारा सूचित किया जाता है। अंततः ये तत्व मौलिक मूल्यों और नैतिक मान्यताओं को प्रकट करते हैं जो हमारे राष्ट्रीय चरित्र के सार का गठन करते हैं। राष्ट्रों और सभ्यताओं की महाकाव्य कथाएं केवल मनोरंजन के लिए तैयार की गई कहानियां नहीं हैं, वे ज्ञान, सांस्कृतिक मान्यताओं और स्थापित प्रथाओं के समृद्ध रिपॉजिटरी हैं। उन समुदायों के लिए जिन्होंने पूरे इतिहास में चुनौतियों और उथल पुथल का सामना किया है, ये आख्यानों ने प्रेरणा और प्रेरणा के शक्तिशाली स्रोतों के रूप में काम किया है। सबसे गहरा सागा मूल्यवान सबक प्रदान करता है जो भौगोलिक और वैचारिक सीमाओं से परे फैले हुए हैं, जो महत्वपूर्ण संदेशों के प्रसार की सुविधा प्रदान करते हैं। इस संबंध में इन कालातीत कहानियों से प्रासंगिक अंतर्दृष्टि निकालना और उन्हें आधुनिक युग में लागू करना बहुत आकर्षक है। अराजकता और अनिश्चितता के समय के दौरान इन महाकाव्यों में चित्रित घटनाओं और संकल्पों को मार्गदर्शन प्रदान कर सकते हैं, सार्थक समानताएं आकर्षित कर सकते हैं और व्यक्तिगत और सामूहिक आत्मविश्वास को बढ़ा सकते हैं। वास्तव में, क्योंकि ये भव्य कथाएं एक सम्मोहक ढांचा प्रदान करती हैं जिसके माध्यम से किसी भी युग की गतिशीलता की जांच करने के लिए वे पीढ़ियों में अपने महत्व और प्रासंगिकता को बनाए रखते हैं।
भारत के दो प्रमुख प्राचीन महाकाव्य रामायण और महाभारत में यह आम तौर पर महाभारत है जो शासन और राजनयिक संबंधों के विषयों की बात करने पर अधिक ध्यान आकर्षित करती है। इस प्रचलित दृष्टिकोण को कई कारकों के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, मुख्य रूप से कथा। इन दो महाकाव्य कहानियों की विशिष्ट सेटिंग्स प्रत्येक अलग अलग ऐतिहासिक संदर्भों का प्रतिनिधित्व करते हैं, अपने संबंधित विषयों और पात्रों को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। रामायण दोनों में से वृद्ध होने के नाते विचार की पवित्रता और महान व्यवहार के महत्व जैसे आदर्शों पर जोर देता है। यह एक कहानी के चारों ओर घूमता है जो नैतिक अखंडता और पुण्य कार्यों को बढ़ावा देता है। इसके विपरीत महाभारत मानव स्वभाव की जटिलताओं में गहराई तक पहुंचता है, अपने पात्रों द्वारा सामना की जाने वाली महत्वाकांक्षा और नैतिक दुविधाओं के संघर्षों को कैप्चर करता है। एक समकालीन दृष्टिकोण से कोई रामायण को स्थापित नियमों और नैतिक मानकों के पालन की खोज के रूप में व्याख्या कर सकता है, जबकि महाभारत को रियल पॉलिटिक की खोज के रूप में देखा जा सकता है, जो शक्ति की गतिशीलता के लिए एक अधिक व्यावहारिक और कभी कभी क्रूर दृष्टिकोण का प्रतीक है। आज की परस्पर जुड़ी दुनिया में, जहां अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को अक्सर भयंकर प्रतिस्पर्धा की विशेषता होती है, नियमाधारित आदेश को स्थापित करने और बनाए रखने के सिद्धांत अपरिहार्य रहते हैं। यह आवश्यकता शायद वैश्विक अशांति और गठबंधन की वर्तमान जलवायु में और भी अधिक स्पष्ट है। इस लेंस के माध्यम से रामायण का विश्लेषण करना नियमों और मानदंडों पर निर्मित प्रणाली के लिए प्रयास से जुड़े फायदे और संभावित नुकसान दोनों में मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्रदान कर सकता है। ऐसा करने में हम न केवल इन ग्रंथों की कालातीत प्रासंगिकता की सराहना करते हैं, बल्कि एक कभी विकसित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में शासन की चुनौतियों पर भी परिप्रेक्ष्य प्राप्त करते हैं। रामायण में चित्रित किए गए नैतिक पहलू उल्लेखनीय रूप से बाहर खड़े हैं, जब न केवल महाभारत की तुलना में, बल्कि दुनिया भर के विभिन्न संस्कृतियों से महाकाव्य कहानियों से भी। इसके मूल में रामायण अच्छे और बुरे की ताकतों के बीच एक अलग अलग परिभाषित संघर्ष को दिखाता है। यही कारण है कि इसे पूरे एशिया में कई त्योहारों और कहानियों के माध्यम से सम्मानित और स्मरण किया जाता है। हालांकि यह अतिव्यापी कथा अपनी पेचीदगियों के बिना नहीं है। यह दुविधाओं और नैतिक चुनौतियों के साथ व्याप्त है जो रणनीति के अध्ययन में रुचि रखने वालों के लिए अमूल्य अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं।
पाठ कलात्मक रूप से प्रदर्शित करता है कि सद्भावना का उपयोग कैसे किया जाता है, कैसे प्रतिबद्धताएं जाली होती हैं, गठबंधन कैसे बनते हैं और निर्णय कैसे किए जाते हैं। इनमें से प्रत्येक तत्व को स्पष्ट रूप से कथा में जीवन में लाया जाता है। यद्यपि कहानी के भीतर किए गए कई विकल्प पहली नज़र में सीधा लग सकते हैं, वे जटिल बैकस्टोरी द्वारा रेखांकित किए जाते हैं जो उन घटनाओं की गहरी समझ के लिए आवश्यक हैं जो प्रकट होते हैं। इन अंतर्निहित आख्यानों को पहचानने के बिना रामायण की समझ अधूरी रह जाएगी। इसके मूल में रामायण एक दिव्य होने की जटिल कहानी को बताता है जो राम के रूप में मानव रूप को लेता है, जिसमें पुरुषवादी की दुनिया से छुटकारा पाने के महान मिशन के साथ। अपनी यात्रा के माध्यम से राम न केवल नैतिक व्यवहार के सिद्धांतों को स्थापित करता है, बल्कि सिर्फ शासन के लिए भी वकालत करता है, जो हमें अपने शासनकाल को धार्मिकता के आधार पर एक शासन प्रणाली के आदर्श उदाहरण के रूप में मानने की अनुमति देता है, जिसे प्रसिद्ध रूप से राम राज्य कहा जाता है। हालांकि कथा इन सीधे विचारों के सुझाव से कहीं अधिक बारीक है। यह एक नायक के रूप में उनकी प्रभावशाली प्रतिष्ठा में योगदान करने वाले कौशल को प्राप्त करने और कौशल प्राप्त करने के लिए राम की यात्रा को प्रदर्शित करने से शुरू होता है। जिस तरह से वह कई चुनौतियों और परीक्षणों का सामना करता है, उल्लेखनीय चपलता और ज्ञान का प्रदर्शन करता है, जो अंततः उसे उन स्मारकीय बाधाओं के लिए लैस करता है जो आगे झूठ बोलते हैं। कहानी में सबसे महत्वपूर्ण रिश्तों में से एक राम और उनके समर्पित सौतेले भाई लक्ष्मण के बीच है। हालांकि राम ने अपने अन्य भाई बहनों भरत और शत्रुघ्न के साथ एक मजबूत बंधन भी साझा किया है। साजिश राजनीतिक युद्धाभ्यास के साथ मोटी हो जाती है जब राम की सौतेली मां कैकेयी दो वरदानों में से एक का दावा करने के लिए परिस्थितियों में हेरफेर करती है कि उसके पिता राजा दशरथ ने उसे प्रदान किया था, जब वह एक महत्वपूर्ण क्षण में राम के निर्वासन के लिए एक अप्रत्याशित मांग के लिए अग्रणी था, जब वह होने वाला है राजा का ताज पहनाया। इस महाकाव्य गाथा में निर्णायक क्षण जंगल में राम के समय के दौरान होता है, जब उनकी प्यारी पत्नी सीता को डरावने दानवराजा रावण द्वारा अपहरण कर लिया जाता है। यह घटना अनफोल्डिंग स्टोरी का केंद्रीय फोकस बन जाती है, क्योंकि यह बाद की घटनाओं की एक श्रृंखला में सेट होती है जो राम की खोज और महाकाव्य यात्रा के दौरान प्रेम, कर्तव्य और धार्मिकता के अंतिम विषयों को परिभाषित करती है।
जैसा कि राम अपने प्यारे को बचाने के लिए मिशन में शुरू होता है, रणनीतिक दृष्टिकोणों का एक असंख्य प्रकाश में आता है, जिनमें से कई ने खुद को उम्र भर लोक कथाओं के टेपेस्ट्री में बुना है। आगामी दस दिवसीय टकराव, जो अंतः राम को अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हुए देखता है, तनाव और अनिश्चितता से भरा हुआ है। इस कथा में एक विशेष रूप से महत्वपूर्ण व्यक्ति हनुमान है, जो न केवल राम के समर्पित अनुयायी के रूप में कार्य करता है, बल्कि मैसेंजर, संसाधन सलाहकार और रणनीतिक सलाहकार की भूमिकाओं पर भी ले जाता है। यह कहानी कई महत्वपूर्ण विषयों पर जोर देती है, जो हमारी समकालीन परिस्थितियों के साथ प्रतिध्वनित होती हैं। यह भरोसेमंद सहयोगियों के लिए भरोसेमंद प्रयासों के लिए विश्वसनीय सहयोगियों के साथ जुड़े प्रतिबद्धताओं से जुड़े जोखिमों, रणनीतिक योजना में शालीनता से उपजी और कुशल राजनयिक की आवश्यक भूमिका और खुफिया जानकारी के लिए आवश्यक खुजली से जुड़े प्रतिबद्धताओं से जुड़े जोखिमों का सामना करना पड़ा। युद्ध। ये पाठ हमारी आधुनिक दुनिया के लिए अपार प्रासंगिकता रखते हैं, जो आज हमारे द्वारा सामना की जाने वाली विभिन्न स्थितियों पर लागू अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। इसके मूल में लॉर्ड राम की कथा एक दफन प्राधिकारी की यात्रा का प्रतीक है, जो एक सार्वभौमिक पैमाने पर अधिक से अधिक अच्छे को बढ़ावा देने के लिए एक समर्पण के साथ अपनी व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं को संतुलित करता है। अपनी यात्रा के दौरान लॉर्ड राम कई चुनौतियों का सामना करते हैं, जो अभिनव सोच और रणनीतिक समस्या समाधान को प्रेरित करते हैं। कई निर्णायक क्षणों का सामना वह राजसी विकल्पों में डाला जाता है, जिससे एक स्पष्टता होती है जो उनके फैसलों को कम जटिल और नैतिक रूप से सीधा बनाती है। हालांकि ऐसे उदाहरण हैं जहां स्वहित एक भूमिका निभाते हैं और उनके कार्यों के पीछे तर्क विशिष्ट आवश्यकताओं या लक्ष्यों से उत्पन्न होता है। इसका एक उल्लेखनीय उदाहरण बंदर किंग्स वली और सुग्रीवा के बीच संघर्ष में उनकी भागीदारी है, जो बाद में कथा में विस्तृत किया जाएगा। परिदृश्य नैतिक विचारों से समृद्ध है। हालांकि यह पहचानना आवश्यक है कि इस संदर्भ में नैतिकता की व्याख्या पारंपरिक या रूढ़िवादी मान्यताओं से अलग हो जाती है। जीवन अक्सर हमें उन विकल्पों के साथ प्रस्तुत करता है जो सरल या सीधे से दूर हैं, और निर्णय लेने में शामिल बारीकियों को पहचानना अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की जटिल गतिशीलता को समझने के लिए महत्वपूर्ण है। एक उभरती हुई वैश्विक शक्ति के लिए खुद को प्रभावी ढंग से मुखर करने के लिए इसे रणनीतिक रूप से प्रतिक्रिया करने की क्षमता के साथ मिलकर अपने परिवेश के एक व्यापक और सटीक मूल्यांकन से अधिक की आवश्यकता होती है।
इन सबसे ऊपर इस शक्ति को अपने स्वयं के मूल मूल्यों और सिद्धांतों में एक गहरा और पालन करने वाला विश्वास होना चाहिए, इनका उपयोग करने वाले अपने नीति निर्माण प्रयासों की नींव के रूप में। इस तरह के मूल्यों को अपनी सांस्कृतिक पहचान, ऐतिहासिक संदर्भ और लंबे समय से चली आ रही परंपराओं की समृद्ध टेपेस्ट्री को प्रतिबिंबित करना चाहिए। नतीजतन भारत के लिए विश्व मंच पर अपनी पूरी क्षमता को प्राप्त करने के लिए उसे अपने सभी सार में भारत के रूप में अपनी पहचान को अपनाना चाहिए। अध्याय दो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और अपने जीवन पर इसके प्रभाव को नेविगेट करना। इस अध्याय में हम विदेश नीति के आकर्षक दायरे में बदल जाएंगे और यह पता लगाएंगे कि यह अपने जैसे व्यक्तियों को कैसे प्रभावित करता है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की पेचीदगियों को समझकर आप दुनिया भर की सरकारों द्वारा किए गए निर्णयों में मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्राप्त कर सकते हैं और ये निर्णय अंततः आपके दैनिक जीवन को कैसे प्रभावित करते हैं। अपने रोजमर्रा के अनुभव और प्रभाव को बढ़ाना। हमारे दैनिक जीवन में हमारे पास सकारात्मक बदलाव बनाने के कई अवसर हैं जो हमारे दिनचर्या और हमारे आसपास के वातावरण को बहुत प्रभावित करते हैं। हमारे कार्यों और विकल्पों के प्रति सचेत होने से हम न केवल अपने स्वयं के अनुभवों में बल्कि हमारे समुदाय के अन्य लोगों में भी सुधार कर सकते हैं। छोटे परिवर्तन जब लगातार लागू होते हैं तो हमारे समग्र कल्याण और हमारी बातचीत की गुणवत्ता में ध्यान देने योग्य अंतर हो सकता है। सुधार के लिए इन अवसरों को गले लगाने से हमें हर दिन अधिक पूर्ण और समृद्ध जीवन जीने में सक्षम बनाता है। भारत वैश्विक मंच पर महत्वपूर्ण महत्व रखता है और दुनिया बदले में भारत को प्रभावित करती है। हालांकि इस पारस्परिक संबंध का मतलब यह नहीं है कि हम भारतीयों के रूप में अपने स्वयं के हितों की उपेक्षा करनी चाहिए। जब एक राष्ट्रीय दृष्टिकोण से देखा जाता है तो कोई आश्चर्यचकित हो सकता है कि एक प्रभावी विदेश नीति का गठन क्या है। यह संभव है कि हम कभी कभी जटिल विचारधाराओं के लिए अपने राष्ट्रीय हितों की तार्किक खोज को गलत करके चीजों को जटिल बनाएं। इसलिए पिछले जटिल शब्दजाल को देखना महत्वपूर्ण है और इसके बजाय अधिक सहज और सीधी प्रतिक्रियाओं के माध्यम से विदेश नीति का आकलन करना, यह प्राथमिकता देना कि वास्तव में भारत और उसके लोगों को क्या लाभ होता है।
एक सफल और प्रभावी विदेश नीति को राष्ट्र के भीतर व्यक्तियों की भलाई को प्राथमिकता देनी चाहिए। इसका मतलब यह है कि लागू की गई नीतियों को वैश्विक परिदृश्य के संबंध में अपने रोजमर्रा के अनुभवों और आवश्यकताओं को संबोधित करना और सुधारना चाहिए। एक संयुक्त राष्ट्र के रूप में यह आवश्यक है कि हम स्थिरता और सुरक्षा बनाए रखने के लिए अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा को प्राथमिकता दें। उस नींव को सुरक्षित करने के साथ हमें अपने सामूहिक लक्ष्यों और सपनों को प्राप्त करने के लिए रास्ते खोलने पर भी ध्यान देना चाहिए। विदेश नीति हमारी सीमाओं से परे दुनिया के लिए एक महत्वपूर्ण संबंध के रूप में कार्य करती है, जिससे हमें उन संसाधनों और प्रगति को प्राप्त करने की अनुमति मिलती है जो हम चाहते हैं। यह विभिन्न प्रकार के तत्वों को शामिल कर सकता है, जिसमें अत्याधुनिक प्रौद्योगिकियों तक पहुंच, वित्तीय निवेश, अन्य देशों से सर्वोत्तम प्रथाओं का कार्यान्वयन या रोजगार और सहयोग के अवसर शामिल हैं। इसके अलावा हमारे लिए यह स्वाभाविक है कि हम विश्व मंच पर एक मजबूत बल के रूप में मान्यता प्राप्त करें, खुद को सकारात्मक रूप से प्रस्तुत करें और हमारे अंतर्राष्ट्रीय व्यवहारों में मूल्यवान और सम्मान महसूस करें। अंत में, एक प्रभावी विदेश नीति में अंतर्राष्ट्रीय रुझानों और विकास की गहरी समझ होनी चाहिए, जिससे यह हमारे देश और उसके नागरिकों के लिए संभावित निहितार्थ का पूर्वानुमान लगाने की अनुमति दे। जब अप्रत्याशित घटनाओं का सामना किया जाता है, तो इस नीति के लिए तेजी से और कुशलता से प्रतिक्रिया करना महत्वपूर्ण है। इसके अलावा यह हमारे इरादों को स्पष्ट रूप से संवाद करना चाहिए और वैश्विक मंच पर हमारे राष्ट्र की एक अनुकूल धारणा को बढ़ावा देना चाहिए। कोई भी दृष्टिकोण जो इन उद्देश्यों को सफलतापूर्वक प्राप्त करता है, वह महत्वपूर्ण मूल्य रखता है। हालांकि इसे हमेशा पॉलिश या वाक्पटुता की आवश्यकता नहीं हो सकती है, यह निश्चित रूप से विश्वसनीय होना चाहिए और निष्पादन के योग्य माना जाने के लिए जांच का सामना करना चाहिए। 24 फरवरी 2022 के भाग्य के दिन यूक्रेन में एक भारतीय छात्र होने की कल्पना करें। सपनों के साथ आपकी शैक्षिक यात्रा पर ध्यान केंद्रित किया गया। आप अपने आप को अप्रत्याशित रूप से एक गंभीर और अराजक संघर्ष में पाते हैं। आप इस भविष्यवाणी में अकेले नहीं हैं, साथ ही आप हजारों अन्य भारतीय नागरिक हैं जो सभी एक ही खतरनाक स्थिति का सामना कर रहे हैं। उथल पुथल आपके हमवतन से परे फैली हुई है, क्योंकि लाखों यूक्रेनी नागरिक भी अपनी मातृभूमि की अस्थिर परिस्थितियों से बचने के लिए सख्त कोशिश कर रहे हैं।
देश को नेविगेट करने की चुनौतियां कठिन हैं, आंतरिक यात्रा के साथ, संकट और जटिल रसद के साथ। जैसा कि आप सुरक्षा के लिए अपना रास्ता बनाने का प्रयास करते हैं, भीड़-भाड़ वाली सड़कें और भीड़-भाड़ वाले रास्ते महत्वपूर्ण बाधाएं पेश करते हैं। सीमाओं तक पहुंचना एक और भी बड़ा अध्यादेश है। वे छोड़ने की कोशिश कर रहे लोगों से अभिभूत हैं, लंबी देरी पैदा करते हैं और चिंता बढ़ाते हैं। संघर्ष से प्रभावित शहरों में डर का एक व्यापक अर्थ है जो हवा में करघे हैं, क्योंकि गोलाबारी और हवाई हमले का खतरा एक खतरनाक जुआ के बाहर कदम रखता है। एक रास्ता खोजने के लिए तात्कालिकता आपके दिमाग पर भारी पड़ती है, क्योंकि प्रत्येक क्षण इस अस्थिर वातावरण में अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। संकट के समय के दौरान सरकारी सहायता पर निर्भरता सर्वोपरि हो जाती है, विशेष रूप से उन स्थितियों में जहां सुरक्षा और सुरक्षा दांव पर हैं। यह ठीक है जब किसी राष्ट्र की विदेश नीति की पूर्ण मशीनरी जुट जाती है, जो ऑपरेशन गंगा के दौरान देखी गई थी। इस ऑपरेशन ने देखा कि सरकार परिवहन को सुविधाजनक बनाने के लिए महत्वपूर्ण उपाय करती है, विभिन्न तरीकों जैसे कि ट्रेनों और बसों को रोजगार देता है, ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि व्यक्ति खतरे से बच सकें। उच्चस्तरीय राजनयिक सगाई रूस और यूक्रेन दोनों के प्रतिनिधियों के साथ हुई, जिसका उद्देश्य संघर्ष विराम पर बातचीत करना था जो सुरक्षित मार्ग के लिए अनुमति देगा। इसके अतिरिक्त सरकार ने सीमावर्ती अधिकारियों के साथ सुरक्षित क्षेत्रों में पार करने की प्रक्रिया को सुचारू करने के प्रयासों का समन्वय किया। विशेष रूप से गंभीर परिस्थितियों में, जैसे कि सुमी शहर में कठोर स्थिति, अधिकारियों ने नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक रसद को सुरक्षित करने के लिए खतरनाक संघर्ष क्षेत्रों को पार करने से दूर नहीं किया। एक बार जब व्यक्तियों ने सफलतापूर्वक यूक्रेन को खाली कर दिया, तो सरकार ने तेजी से पारगमन शिविरों की स्थापना के लिए रोमानिया, पोलैंड, हंगरी और स्लोवाकिया जैसे पड़ोसी देशों के साथ सहयोग किया। उन्होंने एक सुरक्षित वापसी यात्रा घर की सुविधा के लिए रणनीतिक रूप से हवाई क्षेत्रों और संगठित उड़ानों का उपयोग किया। एक पल लेना महत्वपूर्ण है और प्रयासों, हस्तक्षेपों और राजनयिक संबंधों की व्यापक रेंज की सराहना करते हैं, जो कई स्तरों पर महत्वपूर्ण थे, सरकार के उच्चतम क्षेत्रों से लेकर ऑन ग्राउंड संचालन तक, जिसने इस जटिल उपक्रम को संभव बना दिया। 15 अगस्त 2021 को काबुल में खुद को चित्रित करें, अचानक खुद को एक खतरनाक स्थिति में पाते हुए कि तालिबान ने शहर पर तेजी से नियंत्रण हासिल कर लिया। आप आश्चर्यचकित हो सकते हैं कि इस उथल पुथल के बीच आपकी यात्रा कितनी कठिन हो सकती है।
भारत सरकार के लिए एक सुरक्षित निकासी को ऑर्केस्ट्रेट करना कोई सरल उपलब्धि नहीं थी। यह एक अमेरिकी एयरबेस तक पहुंच को सुरक्षित करने के लिए सावधानीपूर्वक पैंतरेबाजी की आवश्यकता थी, जो कि अराजकता के कगार पर था। सभी तालिबान चौकियों के साथ बिंदीदार एक शहर को नेविगेट करते हुए और हताश नागरिकों द्वारा शरण लेने की मांग करते हुए घिरे। लॉजिस्टिक्स में न केवल तेजी से प्रतिक्रिया के लिए ताजिक समर्थन का नाजुक समन्वय शामिल था, बल्कि एक पल के नोटिस पर ईरानी हवाई क्षेत्र में प्रवेश पाने के लिए तत्काल आवश्यकता भी थी। इसके अलावा चिकनी संचालन सुनिश्चित करने के लिए खाड़ी राष्ट्रों की सुविधा पर एक विवेकपूर्ण निर्भरता थी। इस बीच कई भाग्यशाली व्यक्ति संयुक्त राज्य अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त अरब अमीरात और फ्रांस द्वारा आयोजित निकासी उड़ानों पर सवार सीटों को सुरक्षित करने में सक्षम थे। एक परिणाम जटिल वार्ताओं के माध्यम से प्राप्त किया गया। हालांकि यह परिदृश्य शुरू में केवल एक जटिल तार्किक चुनौती प्रतीत हो सकता है, यह उससे कहीं अधिक गहरा था। इसने एक महत्वपूर्ण क्षण में अमूल्य साबित होने वाले राजनयिक संबंधों के वर्षों की परिणति पर प्रकाश डाला। इसके अतिरिक्त इस स्थिति ने भारत की अनुकूलनीय और व्यावहारिक विदेश नीति की प्रभावशीलता को रेखांकित किया, जो विभिन्न देशों के साथ कई व्यस्तताओं की विशेषता है। इस तरह के एक बहुमुखी दृष्टिकोण ने संकट के समय में कई की सुरक्षा और समय पर वापसी सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। काबुल में हुई ऑपरेशन देवी शक्ति उड़ानें निर्विवाद रूप से तीव्र थीं और चुनौतियों से भरी हुई थीं, फिर भी उन्हें सीमित तैयारी के समय के बावजूद प्रभावी ढंग से निष्पादित किया गया था। हालांकि जब हम कोविड महामारी की अभूतपूर्व मांगों के जवाब में संचालन के पैमाने को देखते हैं, तो भारत के कार्यों में एक दूर के पैमाने पर थे। वंदे भारत मिशन एक उल्लेखनीय उपलब्धि के रूप में खड़ा है, जिसने हवा, समुद्र और भूमि मार्गों के माध्यम से दुनिया के विभिन्न कोनों से लाखों भारतीय नागरिकों को सफलतापूर्वक वापस ले लिया है। इस ऑपरेशन को अक्सर इतिहास में प्रलेखित सबसे व्यापक निकासी प्रयासों में से एक माना जाता है। अकेले लोगों को स्थानांतरित करने का रसद केवल समग्र प्रयास का एक अंश था। पर्दे के पीछे एक अत्यधिक जटिल और संगठित ढांचा मौजूद था जिसमें गतिविधियों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल थी। इसमें व्यक्तियों को इकट्ठा करने, आवश्यक स्वास्थ्य परीक्षण करने, आवास प्रदान करने और यहाँ तक कि यह सुनिश्चित करने के लिए कि वे अपने घर लौटने की प्रतीक्षा में भोजन की आपूर्ति की गई थी, की योजना और निष्पादन शामिल था। इन सभी तत्वों ने असाधारण रूप से कोशिश के दौरान एक सहज और कुशल प्रत्यावर्तन प्रक्रिया बनाने के लिए संयुक्त किया।
वुहान में शुरुआत और बाद में इटली और विभिन्न अन्य क्षेत्रों में विस्तार हुआ। इस पहल ने स्थानीय, प्रांतीय और राष्ट्रीय अधिकारियों के साथ एक जोरदार सहयोग की आवश्यकता थी। इसमें पर्यटकों, छात्रों, पेशेवरों, श्रमिकों और यहाँ तक कि उन लोगों के लिए विविध रेंज शामिल हैं जो धार्मिक उद्देश्यों के साथ साथ मछुआरों और समुद्री श्रमिकों के लिए भी यात्रा करते हैं। यह दायरा दूरगामी था और केवल भारतीय नागरिकों के प्रत्यावर्तन तक ही सीमित नहीं था। विदेश में रहने वाले कई भारतीय, विशेष रूप से खाड़ी राज्यों में, या तो सीधे या स्थानीय सरकारों के साथ बातचीत के माध्यम से अपनी ओर से सहायता प्राप्त करते हैं। इस संदर्भ में राजनीतिक नेताओं और राजनयिकों द्वारा बनाए गए प्रयास और संबंध अविश्वसनीय रूप से लाभकारी साबित हुए, स्थिति की जटिलताओं को नेविगेट करने में सकारात्मक परिणाम प्राप्त करते हैं। अप्रैल 2023 में एक उल्लेखनीय हालिया घटना हुई, जब भारतीय समुदाय के सदस्यों ने सूडान में सशस्त्र नागरिक संघर्ष के बीच खुद को निहित पाया। हालांकि ऐसा लग रहा था कि पिछले एक साल में तनाव उबाल रहा था, प्रवासी अक्सर तब तक निकासी करने के लिए संकोच करते हैं जब तक कि वे एक निर्विवाद संकट का सामना नहीं करते हैं। इस विशेष मामले में जब स्थिति तेजी से बढ़ी तो लगभग 4000 भारतीय नागरिकों ने खुद को महत्वपूर्ण संकट में पाया। इस अचानक उथल पुथल के जवाब में भारत सरकार ने एक ऑपरेशन के लिए घर पर एक कमांड सेंटर की स्थापना करके तेजी से समन्वय के प्रयासों को समन्वित किया, जिसे ऑपरेशन कावेरी के रूप में संदर्भित किया जाएगा। इसके साथ ही भारतीय विमान रणनीतिक रूप से सऊदी अरब में तत्काल उड़ानों के लिए तैयार होने के लिए तैनात थे और भारतीय नौसेना ने निकासी प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाने के लिए लाल सागर क्षेत्र में जहाज़ों को भेजा। हालांकि नागरिकों को बचाने का कार्य असाधारण रूप से चुनौतीपूर्ण साबित हुआ, क्योंकि भारतीय नागरिक छोटे समूहों में एक विशाल और अराजक क्षेत्र में बिखरे हुए थे। देश में कानून और व्यवस्था के टूटने का मतलब था कि सबसे बुनियादी आवश्यकताओं तक पहुंच में शामिल सभी लोगों के लिए भी तेजी से मुश्किल हो गई। भारतीय दूतावास ने बेहद कोशिश की परिस्थितियों में काम करते हुए इन बाधाओं का सामना किया। विशेष रूप से युद्धरत गुटों में से एक ने अपने परिसर पर कब्जा कर लिया। इस संकट के दौरान अतिव्यापी उद्देश्य नागरिकों को सुरक्षित रूप से, विवेकपूर्ण और कुशलता से संभव के रूप में खाली करना था। हालांकि इन तीन लक्ष्यों ने अक्सर खुद को एक दूसरे के साथ बाधाओं पर पाया, खासकर जब अनफॉलोइंग स्थिति के व्यक्तिगत और राजनीतिक दबावों के खिलाफ तौला जाता है।
यह ऑपरेशन एक शानदार सफलता के रूप में निकला क्योंकि यह एक अच्छी तरह से समन्वित पहल से उपजी है, जिसने पड़ोसी देशों और सहायक संस्थाओं के लिए कुशल राजनयिक प्रयासों के साथ क्षेत्र में एक मजबूत और समर्पित आधिकारिक उपस्थिति को जोड़ा। इसके अतिरिक्त यह एक सावधानीपूर्वक मानक संचालन प्रक्रिया द्वारा समर्थित था जिसे कई वर्षों के अनुभव पर परिष्कृत किया गया था। हमारे राजनयिकों और सैन्य कर्मियों के योगदान असाधारण थे, क्योंकि वे अक्सर मिशन की सफलता सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण व्यक्तिगत जोखिम के तहत संचालित होते थे। विशेष रूप से हमने अपने सहयोगियों को देखा, सऊदी, ब्रिटिश और मिस्र के लोग इस प्रयास में हमारी सहायता करने के लिए अतिरिक्त प्रयास करते हैं। एक आवर्ती विषय जो इन गहन स्थितियों से उभरा है वह है खतरों को प्रभावित करने वाली खतरों की उपस्थिति जो सीधे व्यक्तिगत जीवन को प्रभावित करती है। यह घटना वास्तव में मानव इतिहास के इतिहास में एक लगातार दुविधा को गूंजती है। जब बुद्धिमान ऋषि ने पहली बार राम और लक्ष्मण को राक्षसों की दुष्ट उपस्थिति से अपने हेरमिटेज को शुद्ध करने के लिए नेतृत्व किया, तो वे पूरी तरह से महत्वपूर्ण निहितार्थों से अनजान थे कि यह प्रारंभिक टकराव उनके वायदा पर होगा। इस मुठभेड़ ने अंधेरे बलों के खिलाफ उनके संघर्ष की शुरुआत का प्रतिनिधित्व किया, एक लड़ाई जिसका पूर्ण दायरा और प्रभाव वे अभी तक समझ में नहीं आ रहे थे। बहुत ही फाइंड मारीचा, जिसे लॉर्ड राम ने पहले वश में किया था, बाद में राम के निर्वासन के दौरान एक गोल्डन हिरण के रूप में एक भ्रामक आड़ में फिर से प्रकट होगा, जो चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा, उन्हें आगे बढ़ाया जाएगा। बहुत बाद में अपने निर्वासन में राम ने शरभंगा में रहने वाले हर्मिट ऋषियों को सुरक्षित रखने का वादा किया। संभवतः खतरनाक यात्रा से अनजान यह प्रतिबद्धता गति में सेट हो जाएगी। पूरी कहानी में अनगिनत क्षण हैं जो प्रदर्शित करते हैं कि कैसे भविष्य जटिल परस्पर घटनाओं की एक श्रृंखला पर पिवट कर सकता है, चाहे वह वैली की नियति हो, शक्तिशाली बंदर राजा या जटायु द नोबल ईगल के दुर्भाग्यपूर्ण भाग्य। मारीचा जैसे कुछ पात्रों को आसन्न परिवर्तनों के बारे में बहुत जानकारी है, फिर भी भाग्य के अथक मार्च को बदलने के लिए नपुंसक बने हुए हैं। उदाहरण के लिए किंग दशरथ का वरदान देने की अनुमति है, जो कि एक पल पल के फैसले में निहित था, जिसके कारण अप्रत्याशित परिणामों का एक झरना हुआ। इसी तरह दानव राजा रावण ने कभी भी रानी सीता का अपहरण करने के अपने कार्य के दूरगामी प्रभावों का अनुमान नहीं लगाया।
समकालीन समय में हम अपने आप को अनिश्चितताओं में बहुत कुछ ऐसे पाते हैं जैसे कि पुराने के उन नायकों को। दूरदर्शिता में हमारे सर्वोत्तम प्रयासों के बावजूद हर मोड़ के लिए पूरी तैयारी कभी नहीं होती है और जीवन को मोड़ना हमारे रास्ते को भेज सकता है। हालांकि यह आवश्यक है कि हम अपनी परिस्थितियों का लगातार मूल्यांकन करें, रणनीतिक प्रतिक्रियाएं तैयार करें और उभरती चुनौतियों के लिए सतर्क रहें। एक विवेकपूर्ण सरकार जो अपने नागरिकों की भलाई को प्राथमिकता देती है, स्वाभाविक रूप से अप्रत्याशित घटनाओं को संबोधित करने के लिए डिजाइन किए गए नियमों, विनियमों और प्रणालियों की एक सरणी तैयार करेगी। इसके अलावा ऐसी सरकार पिछले अनुभवों से सीखे गए पाठों के आधार पर इन प्रोटोकॉल को लगातार बढ़ाएगी और अनुकूलित करेगी। यदि हम पिछले एक दशक को प्रतिबिंबित करते हैं तो हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि इन विचारशील समायोजन ने हमारे रोजमर्रा के नागरिकों के जीवन को कैसे बदल दिया है, जिससे उनके कल्याण और सुरक्षा पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। एक वैश्वीकृत दुनिया में एक जीवन को नेविगेट करना। आज के परस्पर जुड़े समाज में व्यक्तियों को एक जीवन शैली के अनुकूल होने की चुनौती का सामना करना पड़ता है जो राष्ट्रीय सीमाओं को पार करता है। संस्कृतियों, अर्थव्यवस्थाओं और समुदायों के मिश्रण के रूप में यह कौशल विकसित करने के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है जो एक वैश्विक वातावरण में पनपने में सक्षम बनाता है। इसमें न केवल विविध दृष्टिकोणों को समझना शामिल है, बल्कि बहुसांस्कृतिक बातचीत की समृद्धि को भी गले लगाना है। प्रभावी ढंग से संवाद करना सीखना, विश्वास प्रणालियों में भिन्नता का सम्मान करना और विभिन्न पृष्ठभूमि में सहयोग करना हमारे आधुनिक अस्तित्व की जटिलताओं को नेविगेट करने की क्षमता को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ा सकता है। यह पहचानना आवश्यक है कि वैश्वीकरण विकास और चुनौतियों के लिए दोनों अवसर प्रदान करता है, जिसमें विचारशील जुड़ाव की आवश्यकता होती है। इस वैश्विक अस्तित्व को गले लगाने का मतलब है कि एक खुली मानसिकता को बढ़ावा देना और निरंतर सीखने के लिए एक प्रतिबद्धता। एक ही समय सीमा के दौरान सार्वजनिक स्वास्थ्य के दायरे में एक समान रूप से ज्ञानवर्धक चित्रण पाया जा सकता है। जब 2020 में कोविड उन्नीस के शुरुआती प्रकोप ने भारत को मारा, तो व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण, पीपीई, मास्क और वेंटिलेटर जैसे आवश्यक वस्तुओं को सुरक्षित करने के लिए दुनिया भर में एक उन्मत्त दौड़ थी। स्थिति इस तथ्य से बढ़ गई थी कि हम एक विक्रेता के बाजार में काम कर रहे थे, जहां भारी मांग ने उपलब्ध आपूर्ति को दूर कर दिया।
दवा उद्योग को भी विभिन्न महत्वपूर्ण अवयवों की आवश्यकता में वृद्धि का सामना करना पड़ा, जिनमें से सभी उच्च मांग में थे। इसके अलावा वैक्सीन उत्पादन के लिए आवश्यक कच्चे माल विविध देशों में स्थित कंपनियों की भीड़ से आया था और ये आपूर्ति स्थानीय जरूरतों और प्राथमिकताओं से बहुत प्रभावित थी। ऐसी अभूतपूर्व परिस्थितियों में मात्र वाणिज्य अपर्याप्त साबित हुआ। प्रभावी पहुंच की सुविधा के लिए और नियामक अनुमोदन की भूलभुलैया को नेविगेट करने के लिए वास्तव में मजबूत कनेक्शन और अच्छी तरह से स्थापित चैनलों की आवश्यकता थी। जैसा कि हम 2021 में दूसरी लहर में चले गए, ऑक्सीजन और अंतर्राष्ट्रीय स्रोतों से विशेष दवाओं की मांग में एक समान वृद्धि हुई। इस प्रकार भारतीय कूटनीति के लिए इन महत्वपूर्ण आपूर्ति के लिए अनुबंधों का पता लगाने, बातचीत करने और अंतिम रूप देने की ओर ध्यान केंद्रित करना अनिवार्य हो गया। सरकार ने इन चुनौतियों को पूरा करने के लिए महत्वपूर्ण प्रयास और संसाधनशीलता को आगे बढ़ाया। हालांकि ये परिदृश्य असाधारण परिस्थितियों से उपजा हो सकते हैं, वे एक मौलिक वास्तविकता को उजागर करने के लिए काम करते हैं। हमारी दैनिक जीवन और कल्याण तेजी से हमारी सीमाओं से परे होने वाली घटनाओं से आकार ले रहे हैं, चाहे वे चुनौतियां हों जिनसे हम सामना करते हैं या समाधान जिन पर हम भरोसा करते हैं। अगली बार जब आप अपने आप को दूसरे देश से एक राजनयिक यात्रा के कवरेज में तल्लीन पाते हैं, तो एक महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से संबंधित एक गहन चर्चा को सुनते हैं या वैश्विक हितों के बारे में एक बहस का पालन करते हैं, इन विषयों को गंभीरता के साथ दृष्टिकोण करना महत्वपूर्ण है। वारंट। यह ध्यान रखना आवश्यक है कि इन मामलों में आपकी व्यक्तिगत कल्याण पर गहरा और सीधा प्रभाव पड़ सकता है। विदेश नीति संकट या उथल पुथल के समय में पूरी तरह से प्रासंगिक नहीं है, इसके निहितार्थ इससे परे तक पहुंच जाते हैं। यह आपकी समग्र सुरक्षा, आपके रोजगार की स्थिरता, आपके रहने की स्थिति के कैलिबर को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है और जैसा कि हमने हाल ही में सीखा है, यहाँ तक कि आपके स्वास्थ्य के पहलू भी। इसके अलावा यह उन मूल्यों और गर्व को प्रभावित करता है जो आप प्रिय रखते हैं, साथ ही आपकी प्रतिष्ठा और दुनिया को आपके द्वारा प्रोजेक्ट की गई छवि भी। इन कई विचारों और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के दूरगामी प्रभावों को देखते हुए वैश्विक मामलों की गहरी समझ की खेती करना आपके लिए तेजी से महत्वपूर्ण हो जाता है। इन अंतर्राष्ट्रीय गतिशीलता के साथ संलग्न और समझना आपके भविष्य के अवसरों और जीवन पर समग्र दृष्टिकोण को काफी प्रभावित कर सकता है।
इन वैश्विक मामलों में आपकी जागरूकता और अंतर्दृष्टि सिर्फ फायदेमंद नहीं है, वे आज दुनिया की जटिलताओं को नेविगेट करने के लिए आवश्यक हैं। आइए हम व्यक्तिगत स्तर पर विदेश नीति के निहितार्थ और महत्व में तल्लीन करें। एक भारतीय छात्र के लिए विदेश नीति उन व्यावहारिक तरीकों से प्रकट हो सकती है जो विदेश में उनके शैक्षिक अनुभव को बढ़ाते हैं। इसमें वीज़ा प्रक्रियाओं का सरलीकरण शामिल हो सकता है, यात्रा प्रतिबंधों को कम करना जो कि कोविड उन्नीस जैसे वैश्विक स्वास्थ्य संकटों के दौरान उत्पन्न हो सकता है, और संभावित रूप से रोजगार के अवसरों के बाद के रास्ते खोलने के बाद के पदों को खोल सकता है, जिससे कार्यबल में एक चिकनी संक्रमण हो सकता है। दूसरी ओर, यदि आप एक व्यावसायिक पेशेवर हैं, तो विदेश नीति आपके अवसरों को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। यह अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में आपके प्रवेश की सुविधा प्रदान कर सकता है, आपको विदेशी नियमों और बाजार प्रथाओं के बारे में आवश्यक अंतर्दृष्टि प्रदान करता है और इन जटिल वातावरणों को नेविगेट करने में चुनौतियों का सामना करने पर समर्थन प्रदान करता है। विभिन्न व्यवसायों में काम करने वालों के लिए विदेश नीति निष्पक्ष श्रम प्रथाओं के परिदृश्य को प्रभावित कर सकती है। यह चुनौतीपूर्ण समय के दौरान संरक्षण और कल्याण के समान रोजगार अनुबंध और बोल्ट सिस्टम की गारंटी दे सकता है, यह सुनिश्चित करते हुए कि श्रमिकों को शोषण और कठिनाई के खिलाफ सुरक्षा दी जाती है। एक पर्यटक के मामले में जो खुद को एक विदेशी भूमि में फंसे हुए पाता है, विदेश नीति की प्रभावकारिता एक दयालु दूतावास के कार्यों में स्पष्ट है। इस तरह के राजनयिक प्रतिनिधि महत्वपूर्ण सहायता प्रदान कर सकते हैं, सबसे अधिक आवश्यकता होने पर समर्थन और संसाधनों की पेशकश कर सकते हैं, और सख्त स्थितियों में वे विदेशों में अपने नागरिकों की सुरक्षा और कल्याण को सुनिश्चित करते हुए निकासी की सुविधा भी दे सकते हैं। कुल मिलाकर विदेश नीति के निहितार्थ सरकारी चिंताओं से कहीं अधिक हैं, जो सीधे व्यक्तियों के जीवन को महत्वपूर्ण और मूर्त तरीकों से प्रभावित करते हैं। हालांकि कई लोग विदेश नीति को अंतर्राष्ट्रीय मामलों और दूर की भूमि में होने वाली गतिविधियों के साथ सख्ती से जोड़ सकते हैं, इसका महत्व घरेलू मोर्चे पर समान रूप से महसूस किया जाता है। वास्तव में विदेश नीति के निर्णयों के निहितार्थ हमारे समुदायों के भीतर गहराई से प्रतिध्वनित हो सकते हैं और हमारे दैनिक जीवन को प्रभावित कर सकते हैं।
जब हम सुरक्षा के मुद्दों पर विचार करते हैं, चाहे किसी अन्य देश से बाहरी खतरे हों या हमारी अपनी सीमाओं के भीतर उत्पन्न होने वाली चिंताएं, प्रभावी कूटनीति एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती हैं। यह संभावित संघर्षों को बढ़ने से रोकने के लिए काम कर सकता है, उन तनावों को कम कर सकता है जो उत्पन्न हो सकते हैं या मौजूदा चुनौतियों को हल करने के लिए सक्रिय रूप से काम कर सकते हैं। राजनयिक चैनलों के माध्यम से हम साझा खतरों के बारे में जागरूकता बढ़ा सकते हैं और समान मुद्दों का सामना करने वाले भागीदारों के साथ गठजोड़ करके उनके खिलाफ सामूहिक कार्रवाई जुटा सकते हैं। इसलिए यदि आप अपने आप को एक सैनिक की स्थिति में पाते हैं जो हमारे राष्ट्र की सुरक्षा के साथ काम कर रहा है, तो यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि आपका काम व्यापक नीतियों और विदेशों और घर पर शांति और सुरक्षा बनाए रखने के लिए व्यापक नीतियों और अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों के साथ कैसे जुड़ा हुआ है। जब यह राष्ट्रीय सुरक्षा का प्रबंधन करने या आतंकवाद जैसी चुनौतियों से निपटने की बात आती है, तो एक अच्छी तरह से तैयार की गई विदेश नीति होने से आपकी भूमिका की जटिलताओं को काफी सरल हो सकता है। यह दृष्टिकोण न केवल आपकी प्रभावशीलता को बढ़ाता है, बल्कि संभावित खतरों को नेविगेट करने के लिए एक स्पष्ट रणनीति भी प्रदान करता है। इसके अलावा अर्थव्यवस्था एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, क्योंकि यह लगातार निवेश, प्रौद्योगिकी में उन्नति और प्रभावी सर्वोत्तम प्रथाओं के कार्यान्वयन के लिए रास्ते की तलाश करती है। इन सभी तत्वों को मौलिक रूप से समर्थित और एक मजबूत विदेश नीति से प्रभावित किया जाता है, क्योंकि यह अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को बढ़ावा देता है और उन अवसरों के लिए दरवाजे खोलता है जो सीधे आर्थिक विकास को प्रभावित करते हैं। नतीजतन एक ध्वनि विदेश नीति सुरक्षा और आर्थिक विकास दोनों के लिए अधिक स्थिर और समृद्ध वातावरण को आकार देने में महत्वपूर्ण है। विभिन्न उद्योगों में अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी भारत की उन्नति को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। सामूहिक रूप से ये सहयोग नौकरी के अवसरों को बढ़ाने और आबादी के लिए समग्र जीवन स्तर को बढ़ाने के लिए काम करते हैं। उदाहरण के लिए, आयातित खाना पकाने के तेल या स्मार्टफोन के संयुक्त उत्पादन की लागत यह दर्शाती है कि आपकी वित्तीय स्थिति को कैसे प्रभावित कर सकते हैं। यदि इस मामले के बारे में कोई भी अनिश्चितता थी, तो यूक्रेन के संकट के बाद आर्थिक दबाव और परिणामी कार्यों ने निस्संदेह स्थिति को स्पष्ट कर दिया है। इन घटनाक्रमों ने वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं के अंतर संबंध पर प्रकाश डाला है और बाहरी कारक सीधे रोजमर्रा के खर्चों और भारत में जीवन की समग्र गुणवत्ता को कैसे प्रभावित करते हैं।
आज की दुनिया में हमारे सामने आने वाले स्मारकीय मुद्दों पर विचार करने के लिए एक क्षण लें, जैसे कि महामारी, आतंकवाद और जलवायु परिवर्तन, और वे हमारे दैनिक जीवन और हमारे भविष्य को कितना प्रभावित करते हैं। हमारे लिए यह विचार करना महत्वपूर्ण है कि क्या इन दबावों को संबोधित करने और व्यवहार्य समाधानों की खोज में योगदान देने में हमें अधिक महत्वपूर्ण भूमिका होनी चाहिए। इसके अतिरिक्त अन्य देशों द्वारा भारत की धारणा, हमारी समृद्ध संस्कृति और जीवन के अलग अलग तरीके के साथ नागरिकों के रूप में हमारे लिए महत्वपूर्ण है। इस संदर्भ में जी बीस प्रेसिडेंसी को पकड़ना भारत की वैश्विक समझ को बढ़ाने के लिए एक असाधारण अवसर प्रस्तुत करता है, साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय संभावनाओं का पता लगाने के लिए हमारी अपनी आबादी को प्रेरित करता है। क्या हमें वैश्विक मंच पर अपने देश की छवि को ढालने और हमारे आसपास के व्यापक कथा को प्रभावित करने के लिए सक्रिय उपाय नहीं करना चाहिए? हालांकि हमें सावधानी के साथ इस कार्य को पूरा करना चाहिए। यह महत्वपूर्ण है कि हम इस प्रयास को इस तरह से नेविगेट करें कि हम अनजाने में बाहरी संस्थाओं को अपनी घरेलू चर्चाओं और विकासात्मक रणनीतियों में घुसपैठ करने की अनुमति नहीं देते हैं। यह दिखाता है कि कैसे एक ऐसी दुनिया में जो तेजी से परस्पर जुड़ा हुआ है, राय, दृष्टिकोण और अन्य देशों के हित हमारी अपनी राष्ट्रीय नीतियों को आकार देने में महत्वपूर्ण वजन रखते हैं। यदि हम इन बाहरी धारणाओं से प्रभावी ढंग से प्रबंधन और लाभान्वित होने का लक्ष्य रखते हैं, तो हमारे जीवन और हमारे देश के भविष्य में विदेश नीति की महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में घरेलू रूप से गहरी समझ की खेती करना और भी आवश्यक हो जाता है। आपको प्रशिक्षण प्राप्त हुआ है और अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी के आधार पर ज्ञान से लैस हैं। आइए कूटनीति और राष्ट्रीय सुरक्षा के दायरे का पता लगाएं, दो महत्वपूर्ण घटक जो राष्ट्रों के बीच बातचीत को आकार देते हैं और किसी देश के हितों और उसके नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करते हैं। कूटनीति ने बातचीत और संवाद के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को प्रबंधित करने की कला को संदर्भित किया है, जबकि राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीतियों और उपायों पर जोर देती है कि एक सरकार अपनी संप्रभुता, क्षेत्रीय अखंडता और अपनी आबादी की सुरक्षा की सुरक्षा के लिए लागू करती है। साथ में ये अवधारणाएं वैश्विक चुनौतियों को संबोधित करने, गठबंधन को बढ़ावा देने और शांति बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं।
सभी समाजों के अलावा सुरक्षा का मुद्दा अत्यंत प्राथमिकता के रूप में है। यह महत्व स्पष्ट है, यह हमारे समुदायों के मौलिक चरित्र और सामंजस्य को गहराई से प्रभावित करता है। सुरक्षा न केवल क्षेत्रीय अखंडता बल्कि व्यक्तिगत सुरक्षा, कानून और व्यवस्था और समग्र कल्याण जैसे पहलुओं को भी शामिल करती है। ये घटक जटिल रूप से परस्पर जुड़े हुए हैं, क्योंकि वे सामूहिक रूप से एक राष्ट्र की भावना और पहचान को आकार देते हैं। भारत के मामले में राष्ट्र कई बाहरी चुनौतियों के साथ जूझता है, जो कई उदाहरणों में अनसुलझे क्षेत्रीय सीमाओं से बढ़ा हुआ है। इन अस्पष्ट सीमाओं से पैदा हुए विवादों को संबोधित करने के लिए पर्याप्त प्रतिबद्धता और संसाधनों की आवश्यकता होती है। पाकिस्तान जैसे पड़ोसी देशों के साथ ऐतिहासिक अनुभव इस वास्तविकता के लिए एक वसीयतनामा के रूप में काम करते हैं, जबकि चीन के साथ हाल के तनाव इन चुनौतियों की चल रही प्रकृति को रेखांकित करते हैं। इन भू राजनीतिक मुद्दों को एक मजबूत स्थिति को बनाए रखने के लिए एक ठोस प्रयास की आवश्यकता होती है, जिसमें जमीन पर रणनीतिक तैनाती और प्रभावी राजनयिक वार्ता दोनों शामिल हैं। इन क्षेत्रीय विवादों के परिणाम महत्वपूर्ण हैं। इस प्रकार एक संकल्प खोजना न केवल राष्ट्रीय सुरक्षा बनाए रखने के लिए बल्कि पूरे क्षेत्र में शांति और स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण है। इस तरह के तनावों से उत्पन्न होने वाले गंभीर निहितार्थों के प्रकाश में यह राष्ट्र के लिए स्थायी शांति और सुरक्षा प्राप्त करने की दिशा में प्रयासों को प्राथमिकता देने के लिए तेजी से प्रासंगिक हो जाता है। कूटनीति राष्ट्रीय रक्षा के लिए एक आवश्यक सहयोगी के रूप में कार्य करती है। कई उदाहरणों में यह संघर्षों को हल करने के लिए प्राथमिक दृष्टिकोण के रूप में कार्य करता है, जबकि अन्य समय में यह सैन्य कार्रवाई आवश्यक होने पर महत्वपूर्ण समर्थन प्रदान कर सकता है। यह याद रखना महत्वपूर्ण है कि अधिकांश सैन्य संघर्ष अंतः सम्मेलन तालिका में बातचीत और चर्चाओं के लिए संक्रमण करते हैं। वास्तव में आसपास के क्षेत्रों के भीतर स्थिरता को बढ़ावा देने में राजनयिक प्रयासों की सफलता एक देश के भीतर विकास और उन्नति को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर स्थिरता और सहयोग घर पर अधिक समृद्धि और शांति के लिए मार्ग प्रशस्त करते हैं।
वैश्विक मामलों की वर्तमान स्थिति को देखते हुए यह स्पष्ट है कि दूसरों के कार्यों का अनुमान लगाने के लिए पूरी तरह से स्वार्थ और अभिसरण पर भरोसा करना, विशेष रूप से निकट निकटता वाले लोगों को सटीक भविष्यवाणियां नहीं मिल सकती हैं। व्यक्तियों या राष्ट्रों के जोखिम लेने की आकांक्षाएं, भावनाएं और इच्छा अक्सर अप्रत्याशित हो सकती है। उदाहरण के लिए, बहुत कम पर्यवेक्षकों ने भारत और चीन के बीच संबंधों में नाटकीय गिरावट को पिछले तीन वर्षों में हुआ है। इस तरह की अप्रत्याशितता के प्रकाश में किसी भी समझदार सरकार या शासी निकाय के लिए उचित क्षमताओं और निवारक उपायों के साथ अपनी स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए बुद्धिमान है। यह तैयारी कभी-कभी बदलते अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में एक मजबूत खड़ा है। भारतीय कूटनीति के प्राथमिक दायित्वों में से एक यह सुनिश्चित करना है कि किसी भी संभावित चुनौतियों के लिए विकल्पों की एक व्यापक सरणी उपलब्ध हो। यह न केवल उन्नत रक्षा प्रणालियों और विभिन्न अन्य सहायक रणनीतियों की खरीद को शामिल कर सकता है, बल्कि भारत की नीतियों और कार्यों के आसपास अंतर्राष्ट्रीय सर्वसम्मति की खेती भी कर सकता है। इसके अलावा इसमें अधिक जटिल स्थितियों को कम करने या बातचीत करने के प्रयासों में सक्रिय रूप से संलग्न होना शामिल है, जो महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना कर सकते हैं। इन दृष्टिकोणों की प्रभावशीलता को बेहतर ढंग से समझने के लिए यह जांचना महत्वपूर्ण है कि उन्हें पिछले कई वर्षों में कैसे संचालित और निष्पादित किया गया है। प्रधानमंत्री मोदी के प्रशासन की महत्वपूर्ण उपलब्धियों में से एक वर्ष 2015 में बांग्लादेश के साथ भूमि सीमा समझौते को सफलतापूर्वक अंतिम रूप से अंतिम रूप दे रहा था। सुरक्षा को बढ़ावा देने से परे इस ऐतिहासिक समझौते ने आर्थिक सहयोग के लिए नए रास्ते बनाए हैं और पूरे उपमहाद्वीप में कनेक्टिविटी में सुधार किया है। लाभ व्यापार और यात्रा के मामले में सिर्फ भारत और बांग्लादेश से परे हैं, वे नेपाल और भूटान जैसे पड़ोसी देशों को भी शामिल करते हैं। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत के पूर्वोत्तर राज्य इन घटनाक्रमों से काफी हद तक हासिल करने के लिए खड़े हैं, जो पुरस्कारों को काफी हद तक प्राप्त करते हैं। पाकिस्तान के संबंध में हमारी पश्चिमी सीमा के साथ एक अलग और महत्वपूर्ण चुनौती हो रही है। इस संदर्भ में हमारे राजनयिक प्रयासों का प्राथमिक उद्देश्य पाकिस्तान द्वारा क्रॉस बॉर्डर आतंकवाद की वैधता को प्रकट करना और कमजोर करना है। जब स्थिति बढ़ गई और निर्णायक काउंटरमेशर्स की आवश्यकता हुई, विशेष रूप से 2016 में उरी में घटनाओं के दौरान और 2019 में बलाकोट, रणनीतिक और प्रभावी कूटनीति ने भारत के कार्यों के लिए वैश्विक समझ और समर्थन को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
जब चीन से जुड़ी स्थिति की बात आती है तो मई 2020 में शुरू होने वाले सैन्य गतिरोध के साथ चल रहे राजनयिक प्रयासों को विदेश नीति और रक्षा रणनीति के बीच एक महत्वपूर्ण अंतर को उजागर किया गया है। यह स्पष्ट है कि शासन के ये दो पहलू गहराई से परस्पर जुड़े हुए हैं, एक को प्रभावित करने और दूसरे का समर्थन करने के साथ। इस संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय समर्थन और मान्यता प्राप्त करने के महत्व को खत्म नहीं किया जा सकता है। एक बहुध्रुवीय दुनिया की गतिशीलता रक्षा क्षमताओं के दायरे में विशेष रूप से स्पष्ट रही है। हमारे सशस्त्र बलों के लिए आवश्यक हथियार और प्रौद्योगिकी के संदर्भ में विकल्पों की एक सरणी को प्रदर्शित करती है। उदाहरण के लिए, फ्रांस से राफेल फाइटर जेट्स की खरीद, संयुक्त राज्य अमेरिका से एम एच साठ हेलीकॉप्टरों या पी आठ समुद्री निगरानी विमानों के अधिग्रहण के साथ साथ ही रूस से एस चार सौ मिसाइल प्रणाली और इजराइल से स्पाइस बम से काम करता है। हमारी रणनीतिक चपलता के लिए एक वसीयतनामा के रूप में कई देशों से महत्वपूर्ण सैन्य परिसंपत्तियों में विविधता लाने और सुरक्षित करने की यह क्षमता न केवल हमारे सामरिक विकल्पों को बढ़ाती है, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को मजबूत भी करती है। इसके अलावा, इन अधिग्रहणों को आमतौर पर संयुक्त सैन्य अभ्यास और रणनीतिक नीति चर्चाओं द्वारा प्रबलित किया जाता है, जो राष्ट्रों के बीच सुरक्षा और सहयोग की अधिक भावना में योगदान करते हैं। संक्षेप में यह कहा जा सकता है कि कूटनीति केवल एक सहायक कार्य नहीं है, बल्कि एक महत्वपूर्ण प्रवर्तक है जो हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा पहलों को सशक्त और बढ़ाता है। यह सुनिश्चित करता है कि हम कभी-कभी विकसित होने वाले वैश्विक परिदृश्य में तैयार और लचीला रहें। अंतर्राष्ट्रीय चुनौतियों के अलावा घर के मोर्चे के भीतर होने वाली सूक्ष्म गतिशीलता भी है जो तुरंत स्पष्ट नहीं हो सकती है। सीमाओं के भीतर शांति का पीछा अक्सर निकटता में संचालित विद्रोही गुटों की उपस्थिति के कारण अक्सर गड़बड़ी का सामना किया जाता है। फिर भी कुशल राजनयिक प्रयासों ने पड़ोसी देशों को इन समूहों को शरण देने या सहायता देने से रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इस अवसर पर हालांकि एक शांतिपूर्ण संकल्प को प्राप्त करने के लिए केवल राजनयिक चालाकी से अधिक की आवश्यकता होती है। ऐसे मामलों में नियोजित रणनीतियों को दृढ़ता से तर्कसंगत बनाया गया है, स्थिरता बनाए रखने के लिए इन खतरों को संबोधित करने की जटिलता और आवश्यकता का प्रदर्शन किया गया है। अलगाववाद, हिंसा के कार्य और कट्टरपंथी विचारधाराओं को विभिन्न दूर के स्थानों से अनुमानित किया गया है। मुक्त भाषण सुरक्षा की पवित्रता का शोषण किया गया है। कनाडा और यूनाइटेड किंगडम दोनों ने इस परेशान करने वाली घटना के उदाहरणों का अनुभव किया है।
यह सक्रिय रूप से और लगातार इन विचारधाराओं को चुनौती देना महत्वपूर्ण है, खासकर जब से कुछ व्यक्ति दूसरों के खिलाफ हिंसा के उकसाने को लोकतांत्रिक अधिकारों के साथ संगत मानते हैं। ऐसे मामलों में जहां तर्कसंगत बहस और प्रेरक संवाद कम हो जाते हैं, अधिक कठोर राजनयिक कार्यों का सहारा लेना आवश्यक हो सकता है। हमारा ओवरचिन रुख स्पष्ट रूप से बताता है कि भारत अब अन्य देशों के राजनीतिक खेलों में एक लक्ष्य या शिकार होने को स्वीकार नहीं करेगा। चर्चा और बहस को ध्वनि तर्क द्वारा निर्देशित किया जाना चाहिए। हालांकि जब पोलिमिक्स की बात आती है तो उन्हें अक्सर बहुत मजबूत और अधिक भावुक प्रतिक्रिया की आवश्यकता होती है। चरमपंथी विचारधाराओं और शासन के लिए विभिन्न खतरे जो अपने सहानुभूति रखने वालों से समर्थन प्राप्त करते हैं, चाहे वे चैंपियन नागरिक समाज या विशिष्ट पहचानों का दावा करते हैं, एक जबरदस्त खंडन को सुनिश्चित करते हैं। हमारी तेजी से परस्पर जुड़ी दुनिया में, जहां राजनीतिक सीमाएं धुंधली लगती हैं, नई चुनौतियां उत्पन्न होती हैं जो प्रभाव और हेरफेर के पारंपरिक तरीकों को पूरक करती हैं। हम दुर्जेय संस्थाओं के साथ सामना कर रहे हैं, प्रत्येक अपने अद्वितीय एजेंडा के साथ, जो लोकतांत्रिक विकल्पों को कम करना चाहते हैं। अलग अलग राय के लिए उनकी असहिष्णुता अक्सर उन्हें वैकल्पिक दृष्टिकोणों को सौंपने के प्रयासों की ओर ले जाती है। इस प्रवृत्ति को स्थापित अखबारों द्वारा चित्रित किया गया है, जो संयुक्त राष्ट्र द्वारा अपने राय अनुभागों का उपयोग करने के लिए स्वीकृत आंकड़े या विरोधियों के खिलाफ राजनीतिक रूप से प्रेरित स्मीयर अभियानों में संलग्न प्रमुख प्रसारकों का उपयोग करने की अनुमति देते हैं, जिनमें से दोनों एक प्रचलित मानसिकता और एक जानबूझकर लक्ष्य को प्रकट करते हैं। इसके अलावा खेल में शक्तिशाली उपकरणों की सरणी, जैसे कि प्रौद्योगिकी और नागरिक समाज संगठनों का व्यापक प्रभाव, इस चुनौती को विशेष रूप से चुनौती देता है। राजनीति के दायरे में कथाओं की प्रतियोगिता एक चल रहा संघर्ष है। भारत को लगन से यह तर्क देना चाहिए कि राष्ट्रीय हितों को आगे बढ़ाने के लिए इसकी प्रतिबद्धता वैश्विक कल्याण को बढ़ावा देने के लिए अपने समर्पण के साथ सामंजस्यपूर्ण रूप से संरेखित करती है। गौरतलब है कि अधिकांश समाधान प्रभावी तर्क और संचार की कला के क्षेत्र में रहता है। इसलिए कूटनीति को एक दोहरी भूमिका निभाना चाहिए, यह एक सुरक्षात्मक ढाल और राजनीतिक परिदृश्य के लिए एक शक्तिशाली हथियार दोनों के रूप में कार्य करता है। भारत के आसपास की चल रही वैश्विक वार्तालापों में हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण नतीजे हैं।
यह देखते हुए कि भारत एक संघीय राष्ट्र है जो उल्लेखनीय विविधता की विशेषता है, इसकी विभिन्न आबादी के बीच एकता को बढ़ावा देने के महत्व को पहचानना और उसकी सराहना करना आवश्यक है। हालांकि इस आकांक्षात्मक लक्ष्य के लिए राष्ट्रीय सामंजस्य, संप्रभुता और अखंडता को मजबूत करने के उद्देश्य से कई पहलें वास्तविकता के विकृत अभ्यावेदन के रूप में अक्सर बाधाओं का सामना करती हैं। यह वास्तव में गवाह है कि शासन में प्रगति, प्रौद्योगिकी के अभिनव उपयोग और लंबे समय से चली आ रही मुद्दों पर प्रगति को कभी-कभी व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए खतरों के रूप में चित्रित किया जाता है। विचलित रूप से यहाँ तक कि सम्मानित संस्थान भी अपने एजेंडों को आगे बढ़ाने के लिए गलत सूचना फैलाने में संलग्न हो सकते हैं। पूरे इतिहास में हम ऐसे उदाहरणों को देखते हैं जहां कुछ घटनाओं को चुनिंदा रूप से छोड़ा जाता है या अधिक अनुकूल कथा बनाने के लिए हेरफेर किया जाता है। इस मुद्दे में हमारी खोज ने एक चौंकाने वाली सच्चाई का खुलासा किया है। सार्वजनिक राय को प्रभावित करने के लिए राजनीतिक हित समूहों का अस्तित्व हमारी राष्ट्रीय सीमाओं से परे है। इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि हम इन हानिकारक ताकतों के खिलाफ अपने राष्ट्र की अखंडता की रक्षा करने की अपनी प्रतिबद्धता में स्थिर रहें, यह सुनिश्चित करते हुए कि इस तरह के प्रयासों को मान्यता प्राप्त और सम्मानित किया जाए। यदि यह स्थिति केवल एक शैक्षणिक चर्चा थी तो यह कम महत्व रख सकता है। हालांकि हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की दुनिया में एक स्पष्ट और चुनौतीपूर्ण वास्तविकता का सामना कर रहे हैं। कुछ तनाव वैचारिक मतभेदों से उपजा हो सकते हैं, फिर भी वे राष्ट्रों के बीच निहित प्रतिस्पर्धी प्रकृति द्वारा निर्विवाद रूप से ईंधन भरते हैं। इसे स्पष्ट रूप से रखने के लिए हमेशा निहित स्वार्थ रहे हैं जो एक शक्तिशाली और सामंजस्यपूर्ण भारत के उद्भव के खिलाफ काम करते हैं। ऐतिहासिक रूप से इन बलों ने हमारे समाज के भीतर विभिन्न विदर का लाभ उठाया है, जिसमें धर्म, भाषा, जातीयता और सामाजिक आर्थिक स्थिति के आधार पर विभाजन शामिल हैं। वर्तमान समय में इन गुटों ने अलग अलग रूपों में और ताज़ा आख्यानों के साथ फिर से जुड़ गए हैं और वे पहले से कहीं अधिक सक्रिय लगते हैं। यह हम में से कई लोगों के लिए इस बात को प्रतिबिंबित करने के लिए सार्थक हो सकता है कि भारत के भीतर अलगाववादी भावनाएं कुछ अंतर्राष्ट्रीय हलकों से काफी समर्थन क्यों देती हैं।
इसके अतिरिक्त यह एक व्यक्ति को यह सवाल करने के लिए प्रेरित करता है कि हमारे राष्ट्र में निर्देशित आतंकवाद के कार्य अक्सर कुछ एरेनास में डाउनप्ले या यहाँ तक कि उचित होते हैं। यह भी उत्सुक है कि कई विदेशी मंच आसानी से उन कथाओं को स्वीकार करते हैं जो हमारी उपलब्धियों और समग्र रिकॉर्ड को कमजोर करते हैं। इस तरह की चुनौतियों और गणना युद्धाभ्यासों के प्रकाश में हमारी विदेश नीति की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। हमें वैश्विक मंच पर अपनी सकारात्मक कथा को बढ़ावा देने के साथ साथ इन खतरों का निर्णायक रूप से जवाब देना चाहिए। राष्ट्रीय प्रगति और उन्नति की गति को बढ़ाना। समृद्धि का पीछा दुनिया भर में समाजों के लिए एक अनियंत्रित खोज है, जिस तरह से नीतियों को तैयार किया जाता है और कार्यान्वित किया जाता है। इस खोज का एक स्पष्ट संकेत व्यापार और निवेश के अवसरों का सक्रिय पदोन्नति है। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि बाजार अलगाव में काम नहीं करते हैं, वास्तव में लगभग हर कोई समर्थन और प्रोत्साहन के विभिन्न रूपों पर निर्भर करता है। यह उन समुदायों या क्षेत्रों के लिए विशेष रूप से सच है जिन्होंने ऐतिहासिक चुनौतियों का सामना किया है, जो हस्तक्षेप और सहायता के लिए और भी अधिक प्रेरणा पैदा करता है। जैसा कि हम औद्योगिकीकरण, प्रौद्योगिकी अपनाने और समग्र प्रतिस्पर्धा में अंतराल को पाटने का प्रयास करते हैं, यह स्वीकार करना आवश्यक है कि इस यात्रा को एक विस्तारित अवधि में निरंतर प्रयासों की आवश्यकता होगी। इन क्षेत्रों में गति बनाने की आवश्यकता हमारे सामूहिक आर्थिक विकास का एक महत्वपूर्ण पहलू बनी हुई है। किसी के अपने घर के वातावरण के भीतर कौशल और संसाधन विकसित करना अक्सर व्यापक सफलता प्राप्त करने के लिए अपर्याप्त है। अंतर्राष्ट्रीय पैमाने पर व्यावसायिक हितों को प्रभावी ढंग से स्थापित करने और सुरक्षित करने के लिए किसी को सूचना के धन पर भरोसा करना चाहिए, सार्थक संबंधों की खेती करना चाहिए और विविध बाजारों तक पहुंच प्राप्त करनी चाहिए। यह एक लाभकारी चक्र बनाता है जहां व्यापार में वृद्धि और बढ़ी हुई आर्थिक गतिविधि घरेलू मोर्चे पर कौशल, क्षमताओं और रोजगार के अवसरों को बढ़ाने में योगदान करती है। नतीजतन बातचीत और सगाई की यह चल रही प्रक्रिया हमारी क्षमताओं को लगातार चुनौती देने और परिष्कृत करने का काम करती है। संक्षेप में, विदेश नीति को प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से एक रणनीतिक प्रयास के रूप में देखा जा सकता है, एक विशिष्ट संदर्भ या क्षेत्र के भीतर प्रदर्शन के एक महत्वपूर्ण प्रतिबिंब के रूप में कार्य करने वाले आर्थिक पहलुओं के साथ। हाल के वर्षों में भारत ने महत्वाकांक्षी निर्यात लक्ष्यों को प्राप्त करने में उल्लेखनीय प्रगति की है, जो हाल ही में अप्राप्य लग रहा होगा।
महत्वाकांक्षाओं में यह महत्वपूर्ण छलांग ऐसे समय में आती है जब वैश्विक अर्थव्यवस्था अभी भी कोविड महामारी के प्रभावों से उबरने की राह पर है। इस नए आत्मविश्वास की नींव विनिर्माण, श्रम, वित्त, कौशल विकास और व्यापार सुविधा सहित विभिन्न क्षेत्रों में व्यापक सुधारों की एक श्रृंखला से उपजी है। इसके अलावा देश में व्यापार करने की समग्र आसानी में निरंतर वृद्धि हुई है। विदेशी वाणिज्यिक नीति को सक्रिय रूप से अधिक से अधिक बाजार पहुंच हासिल करने और व्यापार बाधाओं को कम करने की दिशा में तैयार किया जा रहा है। हालांकि इसे पारंपरिक साधनों के माध्यम से संपर्क किया जा सकता है, इसे बातचीत के समझौतों की एक श्रृंखला के माध्यम से तेज किया जा रहा है, जैसे कि फ्री ट्रेड समझौते, एफटीए और वैश्विक आपूर्ति श्रृंखलाओं के विकास। यद्यपि इन लक्ष्यों को प्राप्त करना अपने आप में एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है, लेकिन रोजगार सृजन और आर्थिक समृद्धि के लिए उनके व्यापक निहितार्थ निर्विवाद रूप से महत्वपूर्ण हैं। हाल के दिनों में घरेलू क्षमताओं को बढ़ाने पर विदेश नीति का प्रभाव तेजी से स्पष्ट हो गया है। एशिया के पार जो राष्ट्र अपनी अर्थव्यवस्थाओं को आधुनिक बना रहे हैं, उन्होंने मुख्य रूप से विदेशी पूंजी, अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी और अन्य देशों से अनुकरणीय प्रथाओं का अधिग्रहण करने के लिए अपनी बाहरी व्यस्तताओं को प्राथमिकता दी है। इस पहल का एक प्रमुख उदाहरण जापान था, जिसने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में गहराई से निवेश करके मीजी युग के दौरान मंच निर्धारित किया था। अपने नक्शेकदम पर चलते हुए चीन देंग जियाओपिंग द्वारा शुरू किए गए सुधारों के बाद एक अनुकरणीय के रूप में उभरा, उल्लेखनीय सफलताओं को प्राप्त किया जो विशाल अनुपात में बढ़े। हाल ही में भारत ने भी इस सक्रिय दृष्टिकोण को अपनाया है, जो अपने लाभों के बारे में बढ़ती जागरूकता में स्पष्ट है। हम उद्यम स्तर और महत्वपूर्ण राष्ट्रीय परियोजनाओं दोनों में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के सकारात्मक प्रभाव को प्रदर्शित करने वाले कई उदाहरणों का निरीक्षण कर सकते हैं। चाहे वह सूचना प्रौद्योगिकी, आईटी, ऑटोमोबाइल विनिर्माण, कृषि उत्पादन या प्रसंस्करण, मेट्रो और बुलेट ट्रेनों जैसे शहरी परिवहन प्रणालियों के साथ साथ अंतरिक्ष अन्वेषण और परमाणु ऊर्जा में क्षमताओं से संबंधित हो, विदेशी साझेदारी से प्राप्त लाभ स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं और शामिल आबादी के लिए बहुत फायदेमंद। हाल के दिनों में सतत विकास और जलवायु कार्रवाई जैसे उभरते मुद्दों ने अवसरों की एक व्यापक सरणी बनाना शुरू कर दिया है। हमारे सहयोगी पारंपरिक औद्योगिक देशों से अधिक आगे की सोच और अभिनव अर्थव्यवस्थाओं को शामिल करने के लिए विकसित हुए हैं।
यह बदलाव हमारी विशेषज्ञता द्वारा विभिन्न क्षेत्रों में अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में उपलब्ध होनहार अवसरों को पहचानने, संलग्न करने, बातचीत करने और अधिकतम करने में सक्षम किया गया है। अंततः विदेश नीति के लिए सबसे सफल दृष्टिकोण वह है जो एक उज्ज्वल और अधिक टिकाऊ भविष्य के लिए मार्ग प्रशस्त करते हुए विकासात्मक लक्ष्यों को प्राथमिकता देता है और प्रभावी ढंग से संबोधित करता है। बाहरी संस्थाओं के साथ साझेदारी और सहयोग से उत्पन्न होने वाले संसाधन और अवसर स्थानीय अर्थव्यवस्था के कार्बनिक विकास को तेज करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हालांकि ये बाहरी इनपुट निस्संदेह फायदेमंद हैं, यह इस बात पर जोर देना आवश्यक है कि वे चल रही खेती और निहित ताकत की वृद्धि को बदल नहीं सकते हैं जो हमारी अपनी सीमाओं के भीतर मौजूद हैं। हमारे पिछले अनुभवों ने हमें दिखाया है कि इस संतुलन के बारे में किसी भी गलतफहमी से हानिकारक परिणाम हो सकते हैं जो प्रगति और विकास में बाधा डाल सकते हैं। इसलिए बाहरी संसाधनों का लाभ उठाने और निरंतर आर्थिक विकास के लिए आंतरिक क्षमताओं को बढ़ावा देने पर दोनों पर दोहरी ध्यान केंद्रित करना महत्वपूर्ण है। तीन दशक पहले भारत ने आवश्यक सुधारों की शुरुआत की और अपनी अर्थव्यवस्था को उदार बनाने का साहसिक कदम उठाया, एक ऐसा कदम जिसने निर्विवाद रूप से कई फायदे पैदा किए हैं। हालांकि अधिक दक्षता और आधुनिकीकरण की खोज में कुछ शॉर्टकट को अपनाया गया था जो छोटे और मध्यम उद्यमों एसएमई क्षेत्र को नकारात्मक रूप से प्रभावित करते हैं। मजबूत घरेलू आपूर्ति श्रृंखलाओं को बढ़ावा देने के बजाय जो स्थानीय व्यवसायों का पोषण और समर्थन कर सकते हैं, फोकस एकीकरण और मूल्य जोड़ने की रणनीतियों की ओर स्थानांतरित हो गया, जिसने दीर्घकालिक स्थिरता पर तत्काल लाभप्रदता को प्राथमिकता दी। प्रमुख बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को बाहरी दलों के लिए आउटसोर्स किया गया था। सीखने और विकास के माध्यम से हमारी अपनी औद्योगिक क्षमताओं को बढ़ाने के लिए इन अवसरों का लाभ उठाने के लिए बहुत कम प्रयास किए गए थे। अल्पकालिक मुनाफे पर यह गहन ध्यान एक लागत पर आया, हमारी महत्वाकांक्षा को कमजोर करने और हमारी रणनीतिक दृष्टि को कम करने के लिए। नतीजतन जबकि आर्थिक विकास बढ़ गया, यह देश के भीतर कौशल, ताकत और क्षमताओं में समानांतर वृद्धि के अनुरूप नहीं था। पिछले दस वर्षों में वैश्वीकरण के अक्सर गलत मंत्रों के विषय में एक महत्वपूर्ण जागृति हुई है। यह स्पष्ट हो गया है कि इस तरह के अनचाहे अनुप्रयोग से गंभीर परिणाम हो सकते हैं।
इसके अलावा, जब आर्थिक निर्णय एक रणनीतिक ढांचे के बिना किए जाते हैं तो यह राष्ट्र को एक अनिश्चित प्रक्षेपवक्र पर सेट करता है। चर्चा के लिए केंद्रीय मुद्दा केवल इस बारे में नहीं है कि हम एक खुली अर्थव्यवस्था की ओर झुकते हैं या संरक्षणवादी उपायों की वकालत करते हैं। इसके बजाय अधिक प्रासंगिक प्रश्न घूमता है कि क्या हम एक ऐसी अर्थव्यवस्था की खेती करने की आकांक्षा रखते हैं जो रोजगार और बढ़ावा देने की क्षमताओं को प्राथमिकता देती है, या यदि हम केवल एक लाभ संचालित समाज हैं तो एक बाजार के रूप में मौजूद होने के लिए तैयार हैं। हमारे सामने आने वाली कमजोरियों के अलावा वैश्विक जागरूकता के रूप में प्रच्छन्न निर्भरता की मानसिकता को तर्कसंगत बनाने की एक परेशान प्रवृत्ति है। भारत के भविष्य को दूसरों द्वारा डिजाइन किए गए भाग्य में भाग लेने की तुलना में कहीं अधिक शामिल होना चाहिए। वास्तविक उन्नति पूरी तरह से सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में वृद्धि से नहीं मापी जाती है। यह समान रूप से बुनियादी ढांचे के विकास, आपूर्ति श्रृंखलाओं की लचीलापन, कौशल की वृद्धि, वित्त की पहुंच और व्यापक सामाजिक आर्थिक सुधारों को शामिल करता है। यदि हम पूर्व आर्थिक वृद्धि को प्राथमिकता देते हैं तो केवल संख्या में मापा जाता है बाद के आवश्यक क्षेत्रों के खर्च पर हम अपने दीर्घकालिक दृष्टिकोण को खतरे में डालते हैं। हमारे लिए अनजाने में रणनीतिक भविष्यवाणियों में खुद को उलझाने की क्षमता मौजूद है, संभावित रूप से भविष्य के लिए हमारे विकल्पों को सीमित कर रहा है। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि जबकि विदेश नीति हमारी रणनीतिक दिशा को चार्ट करने के लिए एक शक्तिशाली उपकरण के रूप में कार्य करती है, यह एक सुरक्षा के रूप में भी काम करती है। यह सुनिश्चित करती है कि हमारी अतिव्यापी दृष्टि हमारी आकांक्षाओं और एक राष्ट्र के रूप में जरूरतों के साथ संरेखित करती है। आज की दुनिया में अन्योन्याश्रय में वृद्धि और वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं के सम्मिश्रण की विशेषता है। यह अनुमान है कि देश अपनी सीमाओं से परे पर्याप्त प्रभाव के अपने क्षेत्रों को व्यापक बनाने का प्रयास करेंगे। ऐतिहासिक रूप से यह विस्तार विभिन्न माध्यमों जैसे व्यापार, वित्तीय लेन देन, सैन्य व्यस्तता और प्रवास के माध्यम से प्राप्त किया गया था। हालांकि समकालीन समय में कनेक्टिविटी और सामाजिक आर्थिक सहयोग का महत्व राष्ट्रों के बीच संबंधों को बढ़ावा देने में एक महत्वपूर्ण कारक के रूप में उभरा है।
यह एहसास भारत जैसे राष्ट्र के लिए विशेष महत्व रखता है, जिनकी सगाई की क्षमता ऐतिहासिक रूप से विभाजन के प्रभावों से सीमित थी। जैसा कि भारत विकसित होता है और कई आयामों में विकसित होता है, रणनीतिक विचार बताते हैं कि हमारी सफलता को न केवल खुद को लाभान्वित करना चाहिए, बल्कि पूरे क्षेत्र में समृद्धि के लिए एक उत्प्रेरक के रूप में भी कार्य करना चाहिए। इस अनिवार्य को मान्यता देते हुए प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व वाली सरकार ने कनेक्टिविटी को बढ़ाने और पड़ोसी देशों के साथ सहयोगी पहल को बढ़ावा देने में काफी प्रगति की है। इन प्रयासों के मूर्त परिणाम नई सड़क और रेलवे लिंक की स्थापना, जलमार्ग तक पहुंच में सुधार, बंदरगाह सुविधाओं की वृद्धि, पारगमन समझौतों की स्थापना और आवश्यक ईंधन के प्रवाह के साथ एकीकृत बिजली ग्रिड के निर्माण में स्पष्ट हैं। सबसे विशेष रूप से सीमाओं पर लोगों के आंदोलन में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है, क्षेत्रीय संबंधों और सहयोग को मजबूत करने के लिए एक प्रतिबद्धता को दर्शाता है। दक्षिण एशियाई क्षेत्र वर्तमान में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन का अनुभव कर रहा है, जो पारस्परिक रूप से लाभकारी परिणामों को बढ़ावा देने और विभिन्न भागीदारों के सहयोग और प्रतिबद्धता को हासिल करने पर एक मजबूत जोर देने की विशेषता है। नेबरहुड फर्स्ट रणनीति विशेष रूप से तत्काल परिवेश के भीतर चुनौतियों का सामना करती है, जबकि व्यापक क्षेत्र में मुद्दों को संबोधित करने के लिए इसी तरह के दृष्टिकोण को लागू किया जा रहा है। कोविड 19 महामारी के दौरान भारत ने अपने पड़ोसी देशों को समर्थन बढ़ाकर इस सहयोगी भावना का प्रदर्शन किया, जो सामूहिक कल्याण और क्षेत्रीय एकजुटता के लिए अपने समर्पण को प्रदर्शित करता है। यह दृष्टिकोण साझेदारी के लिए एक प्रतिबद्धता को रेखांकित करता है, जो न केवल तत्काल आवश्यकताओं को संबोधित करता है, बल्कि भविष्य में स्थायी विकास और सहयोग के लिए एक आधार बनाने का लक्ष्य रखता है। जबकि अन्योन्याश्रय सहयोग और सामूहिक प्रगति को बढ़ावा दे सकता है, यह अपनी चुनौतियों के साथ आता है और अंतर्राष्ट्रीय ढांचे और मानकों की अवहेलना होने पर इसका शोषण किया जा सकता है। नतीजतन प्रतिस्पर्धी राजनीतिक संस्थाओं की गतिशीलता का लगातार निरीक्षण करना और उनका आकलन करना अनिवार्य है। हमें यह नहीं माना जाना चाहिए कि इसमें शामिल सभी पक्ष स्थापित मानदंडों और नियमों का पालन करेंगे। यही कारण है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के संदर्भ में कूटनीति एक सावधानी से काम करती है, जो समाजों को संभावित खतरों और चुनौतियों के लिए सचेत करती है, साथ ही साथ उपलब्ध अवसरों को उजागर करती है।
इस जानकारीपूर्ण भूमिका को एक व्यवस्थित और संगठित फैशन में निष्पादित किया जाना चाहिए, जो प्रभावी रणनीतियों को तैयार करने के लिए आवश्यक है। अपने बहुत डिजाइन से विदेश नीति एक व्यापक परिप्रेक्ष्य को अपनाती है जो विभिन्न क्षेत्रों को प्रभावित कर सकती है, चाहे वह व्यापार और प्रौद्योगिकी, शिक्षा या पर्यटन हो। आज के जटिल परिदृश्य में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के लिए एक व्यापक और एकीकृत दृष्टिकोण विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। आप अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध आंकड़ों के आधार पर ज्ञान और प्रशिक्षण से लैस हैं। दुनिया भर में पेशेवर वातावरण के साथ संलग्न होना। भारत मानव पूंजी के एक विशाल जलाशय के साथ संपन्न है, एक शक्तिशाली संपत्ति है जिसमें देश की वृद्धि और समृद्धि को चलाने की क्षमता है। हालांकि प्रमुख चुनौतियों में से एक इस क्षमता को अपनी अधिकतम सीमा तक पहुंचाने में कठिनाई है। सौभाग्य से इस स्थिति में सुधार होने लगा है। 2014 में कई राष्ट्रीय अभियानों की दीक्षा के बाद से देश सक्रिय रूप से सामाजिक आर्थिक मुद्दों की एक विस्तृत श्रृंखला से निपट रहा है। ये पहल महत्वपूर्ण क्षेत्रों जैसे कि लैंगिक समानता, स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा, कौशल विकास और रोजगार के अवसरों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। इस परिवर्तनकारी चरण के दौरान वस्तुतः हर क्षेत्र में अभिनव और प्रगतिशील नीति निर्धारण से प्रेरित महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए हैं। हमने बुनियादी ढांचे के विकास में उल्लेखनीय प्रगति, विनिर्माण क्षमताओं में एक विस्तार, स्मार्ट शहरों की स्थापना और अद्यतन श्रम कोड के कार्यान्वयन में उल्लेखनीय प्रगति देखी है, जो सभी गतिशील परिवर्तनों को उजागर करते हैं। इसके अलावा मौलिक मानवीय जरूरतों के बारे में हमारी समझ काफी हद तक विकसित हुई है। अब हम मानते हैं कि स्वच्छ पानी, विश्वसनीय बिजली, पर्याप्त आवास और गुणवत्ता स्वास्थ्य सेवा तक पहुंच जीवन की अच्छी गुणवत्ता के आवश्यक घटक हैं। परिप्रेक्ष्य में इस बदलाव के दूरगामी निहितार्थ हैं, न केवल हमारे राष्ट्रीय लक्ष्यों के लिए बल्कि व्यापक वैश्विक समुदाय के लिए भी। जैसे जैसे भारत आगे बढ़ता है, इन परिवर्तनों का प्रभाव अपनी सीमाओं से परे गूंजता रहेगा, एक अधिक परस्पर और प्रगतिशील दुनिया में योगदान देगा। जैसा कि हम एक ऐसे युग के माध्यम से नेविगेट करते हैं जहां जनसांख्यिकीय कारक विकसित देशों के लिए चुनौतियों का सामना करने लगे हैं, भारत के व्यक्तियों के लिए वैश्विक नौकरी बाजार के भीतर पर्याप्त प्रगति करने के लिए एक आशाजनक अवसर उभरता है। इस प्रकार भारतीय पेशेवरों द्वारा देखी गई प्रगति मुख्य रूप से व्यक्तिगत पहल और ड्राइव का परिणाम रही है, जिसमें नीति निर्माता इन विकासों के प्रति एक तटस्थ रुख प्रदर्शित करते हैं।
हालांकि अगर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर हमारे प्रतिभाशाली कार्यबल का दोहन और प्रदर्शन करने के लिए एक जानबूझकर और रणनीतिक प्रयास किया गया था, तो हम संभावित रूप से पूरी तरह से नए और अनुकूल परिणामों को बढ़ावा दे सकते हैं। यह बदलाव न केवल वैश्विक स्तर पर भारतीय पेशेवरों की भागीदारी को बढ़ा सकता है, बल्कि धारणाओं को फिर से खोल सकता है और कार्यबल की गतिशीलता को बदल सकता है। संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और विभिन्न यूरोपीय देशों जैसे देशों में अपनी पढ़ाई करने वाले भारतीय छात्रों के लिए रोजगार के अवसर हमारे एजेंडे पर एक महत्वपूर्ण विषय के रूप में उभरे हैं। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा और नौकरी बाजारों के विकसित परिदृश्य के जवाब में हमने पुर्तगाल, United Kingdom, Australia, France, Germany और इटली सहित कई देशों के साथ प्रवासन और गतिशीलता साझेदारी की स्थापना की है। विशेष रूप से अन्य यूरोपीय देश तेजी से इसी तरह की पहल का पता लगाने की शुरुआत कर रहे हैं। इसके अलावा कोविड महामारी द्वारा लाई गई अनिश्चितताओं द्वारा चिह्नित ट्यूमर की अवधि के दौरान छात्रों की शैक्षिक आकांक्षाओं और रोजगार के हितों को संबोधित करने पर जोर दिया गया है, जिससे यह हमारी चर्चा और योजना में प्राथमिकता है। जब कौशल बढ़ाने और अवसरों को बढ़ावा देने की बात आती है, तो हम भारतीय पेशेवरों के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, ओशनिया और यूरोप जैसे क्षेत्रों में उचित और समान रूप से व्यवहार करने की वकालत करने के लिए समर्पित हैं। हमारा ध्यान आर्थिक हितों से परे है। हम इन समुदायों के कल्याण को भी प्राथमिकता देते हैं, उनकी सांस्कृतिक गतिशीलता और सामाजिक चिंताओं पर ध्यान देते हैं। जबकि कई भारतीय इन देशों में संपन्न हो रहे हैं, यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करने वाली सबसे बड़ी आबादी खाड़ी क्षेत्र में रहती है। इसलिए उनकी भलाई सुनिश्चित करना हमारे लिए एक सर्वोच्च प्राथमिकता है और यह प्रतिबद्धता पूरी तरह से हमारी नीतिगत रूपरेखा और निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में एकीकृत है। भारतीय सामुदायिक कल्याण निधि आईसीडब्ल्यूएफ का प्रभावी उपयोग इन व्यक्तियों के प्रति जिम्मेदारी की हमारी ऊंचाई की भावना के लिए एक वसीयतनामा के रूप में कार्य करता है। इसके अलावा हम सक्रिय रूप से विभिन्न कार्यक्रमों को लागू करते हैं, जिसका उद्देश्य नौकरी प्रशिक्षण प्रदान करना और कठिनाई का अनुभव करने वालों के लिए आवश्यक समर्थन प्रणाली बनाना है।
विदेश में हमारे नागरिकों के लिए काम करने की स्थिति में सुधार के लिए हमारे समर्पण का एक उल्लेखनीय उदाहरण घरेलू श्रमिकों के अधिकारों से संबंधित समझौता है, जिसे हमने हाल ही में कुवैती सरकार के साथ हस्ताक्षरित किया था। इसके अलावा हम विदेशी देशों में भारतीय श्रमिकों द्वारा किए गए सामाजिक सुरक्षा योगदान की पुनर्प्राप्ति की दिशा में परिश्रम से काम कर रहे हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि वे अपने उचित लाभ प्राप्त करते हैं। वीज़ा प्रक्रियाओं की सुविधा भी हमारी राजनयिक रणनीति में एक महत्वपूर्ण ध्यान केंद्रित हो गई है। पहुंच बढ़ाने और विदेश यात्रा या काम करने के इच्छुक भारतीय नागरिकों के लिए गतिशीलता को कम करना। कुल मिलाकर हमारा व्यापक दृष्टिकोण विदेशों में रहने वाले भारतीयों के कल्याण और अधिकारों के लिए एक मजबूत प्रतिबद्धता को दर्शाता है। इस मानसिकता को वास्तव में पदानुक्रम में आगे वापस खोजा जा सकता है, विशेष रूप से उल्लेखनीय आसानी को दर्शाता है जिसके साथ व्यक्ति अब अपने घरों के आराम से पासपोर्ट प्राप्त कर सकते हैं। अनुप्रयोग केंद्रों की संख्या में पर्याप्त वृद्धि, उन्हें क्वाड्रिपलिंग और सत्यापन प्रक्रिया की सुव्यवस्थित करने से अंतर्राष्ट्रीय यात्रा और रोजगार के अवसरों के परिदृश्य को काफी बदल दिया गया है। नतीजतन भारतीय पेशेवर अब जापान, यूरोप, खाड़ी राज्यों और रूस जैसे देशों जैसे देशों के साथ विभिन्न समझौतों के लिए नए अवसरों के धन का सामना कर रहे हैं। हमारी विदेश नीति औसत भारतीय नागरिक के लिए वैश्विक गतिशीलता को अधिक प्राप्य बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। लोग अपनी यात्रा पर आत्मविश्वास की एक नई भावना के साथ शुरू कर रहे हैं, इस ज्ञान से आश्वस्त हैं कि उनका देश प्रतिकूलता के समय में उनके पीछे दृढ़ता से खड़ा है। इस प्रतिबद्धता का एक प्रमुख उदाहरण वंदे भारत मिशन था, जिसने कोविड महामारी की लहरों के दौरान लाखों भारतीय नागरिकों को सफलतापूर्वक वापस ले लिया। इस पहल ने न केवल हमारी क्षमताओं का प्रदर्शन किया, बल्कि समर्थन करने वाले श्रमिकों, छात्रों, सीफर्स और पर्यटकों के लिए हमारे समर्पण को भी समान रूप से रेखांकित किया। हाल के दिनों में अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में उद्यम करने वाले व्यक्तियों की संख्या में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। हालांकि यह स्वीकार करना आवश्यक है कि ये नए प्रवासी ऐतिहासिक रूप से स्थापित समुदायों में एकीकृत हैं, जो विश्व स्तर पर सबसे बड़े प्रवासी प्रवासी के गठन में योगदान कर रहे हैं। उनकी भलाई और रुचियां जटिल रूप से उनके मेजबान देशों की प्रचलित विदेशी नीतियों से जुड़ी हुई हैं।
जैसा कि भारत अपने वैश्विक कद को बढ़ाना जारी रखता है, इन समुदायों को इस बढ़ते एसोसिएशन से लाभ होता है, जो इसके साथ आने वाले फायदों में दोहन करता है। इसके अलावा इन प्रवासियों को अपने दत्तक देशों में प्राप्त की जाने वाली उपलब्धियां महत्वपूर्ण हैं और इसे नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। एक तेजी से परस्पर जुड़े दुनिया में वे स्वाभाविक रूप से अपने वर्तमान घरों और भारत के बीच प्रभावी संघनित के रूप में खुद को स्थिति में रखते हैं। इसके साथ ही एक आत्मविश्वास और आत्माश्वस्त भारत ने अपनी उपलब्धियों को स्वीकार करने में बहुत गर्व किया है और इन नागरिकों के साथ एक दृश्यमान और फलदायी संबंध को बढ़ावा देने के लिए उत्सुक है, स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनके योगदान का जश्न मनाते हुए। भारतीय प्रवासी कई मायनों में खड़ा है, विशेष रूप से इस तथ्य के कारण कि उनके प्रवासन को मुख्य रूप से कई अन्य वैश्विक समुदायों के विपरीत अपने मातृभूमि में संकट या संघर्ष से उकसाया नहीं गया है। वास्तव में प्रवासी और उनके मूल देश के बीच भावनात्मक संबंध भारत में एक अधिक वास्तविक प्रतिनिधि नेतृत्व के उद्भव के साथ तेज हो गए हैं। मेडिसन स्क्वायर गार्डन में महत्वपूर्ण सभा के दौरान 2014 में इस विकसित रिश्ते में एक महत्वपूर्ण क्षण हुआ, जिसने प्रवासी और भारत के बीच कनेक्टिविटी में एक नए चरण की शुरुआत की। इस घटना ने विभिन्न संदर्भों में डायस्पोरा के महत्व को बढ़ाया है, विशेष रूप से विदेश नीति के संदर्भ में। हालांकि यह भारत के लिए अतिरिक्त जिम्मेदारियों को पूरा कर सकता है, यह निस्संदेह समर्थन और सहयोग के लिए नए रास्ते खोलता है। नतीजतन भारतीय प्रवासी और भारत के बीच एक मजबूत बंधन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से कई पहलों को विकसित किया गया है, जो इस गहन संबंध को दर्शाता है। यह आवश्यक है कि व्यावहारिक विदेशी नीतियां नागरिकों की मूलभूत आवश्यकताओं को ध्यान में रखें, जैसे कि आर्थिक स्थिरता और बुनियादी आवश्यकताओं तक पहुंच। बहरहाल बड़े अधिक जटिल मुद्दे हैं जिन्हें भी ध्यान में रखा जाना चाहिए, विशेष रूप से शक्तिशाली देशों द्वारा। आज की दुनिया में तीन महत्वपूर्ण वैश्विक चुनौतियां हैं जिन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है: महामारी, आतंकवाद और जलवायु परिवर्तन। इन मुद्दों को दबाया जा रहा है और आकार की परवाह किए बिना हर राष्ट्र का ध्यान आकर्षित करने की आवश्यकता है। जबकि छोटे देश निश्चित रूप से इन चुनौतियों के प्रभावों को महसूस करते हैं, बड़े राष्ट्र आमतौर पर उन्हें एक और भी बड़े पैमाने पर अनुभव करते हैं। भारत जैसे देश के लिए ये मुद्दे न केवल तत्काल नतीजों को ले जाते हैं, बल्कि उनके आसपास की अंतर्राष्ट्रीय बातचीत को सक्रिय रूप से प्रभावित करने की जिम्मेदारी भी लेते हैं।
इन तत्काल मामलों के बारे में बहस में संलग्न होना महत्वपूर्ण है और यह केवल उनके प्रभावों को संबोधित करने से परे है, इसमें वैश्विक कथा को आकार देने में सक्रिय भूमिका निभाना शामिल है। इसलिए यह न केवल भारत के लिए जिम्मेदारी का मामला बन जाता है, बल्कि विश्व मंच पर अपने प्रभाव को बढ़ाने का एक तरीका भी है। इस दोहरी भूमिका को दर्शाते हुए कि बड़े राष्ट्रों को ऐसी महत्वपूर्ण चुनौतियों से निपटने में खेलना चाहिए। इन क्षेत्रों में हाल के घटनाक्रमों की गहन समीक्षा मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्रदान करती है। भारत ने आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई के आसपास की वैश्विक बातचीत में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इस तरह के कृत्यों के लिए कम सहिष्णुता की वकालत करते हुए विभिन्न खतरों की मान्यता को बढ़ाने के लिए प्रयास किया है। इस सक्रिय रुख ने निस्संदेह सार्थक प्रगति में योगदान दिया है। जब जलवायु परिवर्तन को संबोधित करने की बात आती है तो भारत ने न केवल 2015 में पेरिस जलवायु सम्मेलन के दौरान एक साझा समझौते को प्राप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, बल्कि कई अन्य राष्ट्रों के लड़खड़ाते हुए अपनी प्रतिज्ञाओं को बनाए रखने के द्वारा खुद को प्रतिष्ठित किया है। 2021 में ग्लासगो जलवायु शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने अपनी प्रतिबद्धताओं को और भी बढ़ा दिया, जिसमें निर्णायक कार्रवाई के लिए एक प्रतिबद्धता का प्रदर्शन किया गया। इंटरनेशनल सोलर एलायंस आईएसए और द गठबंधन फॉर डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर सीडीआरआई जैसी पहलों की स्थापना जलवायु परिवर्तन से निपटने में भारत के नेतृत्व और नवाचार के प्रमुख उदाहरणों के रूप में सामने आती है। सार्वजनिक स्वास्थ्य के दायरे में महामारी के प्रति भारत की प्रतिक्रिया ने अपनी अंतर्राष्ट्रीयवादी भावना को प्रदर्शित किया। अन्य देशों का समर्थन करने के लिए हेल्थ केयर टीमों की तैनाती के साथ साथ दवाओं और टीकों का देश का महत्वपूर्ण योगदान संकट के समय के दौरान वैश्विक एकजुटता के लिए अपनी प्रतिबद्धता को रेखांकित करता है। पिछले दस वर्षों के दौरान यह स्पष्ट हो गया है कि भारत ने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और ऊर्जा पहलों के लिए अपने दृष्टिकोण में एक उल्लेखनीय परिवर्तन का अनुभव किया है। यह सकारात्मक बदलाव विशेष रूप से प्रधानमंत्री मोदी की सक्रिय भागीदारी में ध्यान देने योग्य है, जिन्होंने देश के राजनयिक परिदृश्य को फिर से परिभाषित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। भारतीय कूटनीति का विकास हड़ताली है, न केवल द्विपक्षीय यात्राओं की आवृत्ति और महत्व में परिलक्षित होता है, बल्कि सहयोगी शिखर सम्मेलनों की सफल होस्टिंग, विकासात्मक भागीदारी की स्थापना और दुनिया भर में दूतावासों के विस्तार में भी।
इन प्रयासों के परिणामस्वरूप भारत में जीवन के सभी क्षेत्रों के नागरिकों को विश्वास का एक बड़ा अर्थ महसूस होता है कि उनकी चिंताओं को ध्यान में रखा जा रहा है और उनके हितों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रभावी रूप से बढ़ावा दिया जा रहा है। अधिक सक्रिय अंतर्राष्ट्रीय रुख अपनाने के फायदे हमारे घरेलू ढांचे के संदर्भ में स्पष्ट रूप से स्पष्ट हैं। वैश्विक मंच पर भारत के बढ़ते महत्व को कई रास्ते के माध्यम से प्रदर्शित किया जा रहा है। उदाहरण के लिए, यह विशेष रूप से चर्चा और एजेंडा के दौरान स्पष्ट था कि आतंकवाद और काले धन के अवैध प्रवाह जैसे मुद्दों को दबाने पर ध्यान केंद्रित किया गया था। इसके अलावा हमारी सक्रिय भागीदारी और पेरिस और ग्लासगो जैसे शहरों में महत्वपूर्ण वैश्विक समारोहों से प्राप्त परिणाम, विशेष रूप से जलवायु परिवर्तन की पहल के बारे में, इन वैश्विक चुनौतियों के लिए हमारी प्रतिबद्धता पर प्रकाश डाला है। इसके अतिरिक्त अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने आपदा राहत प्रयासों और कोविड महामारी के लिए हमारी प्रभावी प्रतिक्रिया में संलग्न होने के लिए हमारी तत्परता को मान्यता दी है। इस सक्रिय दृष्टिकोण ने निस्संदेह विश्व मंच पर हमारी प्रतिष्ठा को बढ़ाया है। हमारी राष्ट्रीय पहचान लोकतंत्र, नवाचार, योग और आयुर्वेद जैसी पारंपरिक प्रथाओं जैसे पहलुओं को दर्शाती है और यहाँ तक कि हमारे पाक स्टेपल जैसे कि मिलेट्स ने वैश्विक प्रशंसा प्राप्त की है। पिछले कुछ वर्षों में हमने व्यवस्थित रूप से संकटों में एक त्वरित उत्तरदाता होने की छवि की खेती की है, खुद को दुनिया की फार्मेसी के रूप में स्थिति में रखा है, प्रतिभा का एक खजाना, जलवायु कार्रवाई के प्रयासों में एक नेता, एक सहायक विकास भागीदार, एक सहायक विकास भागीदार, एक सहायक विकास भागीदार और एक जीवंत सांस्कृतिक बीकन। जब 10 आसियान राष्ट्रों या पांच मध्य एशियाई देशों के नेता वस्तुतः हमारे गणतंत्र दिवस समारोह में भाग लेते हैं, जब 27 यूरोपीय नेता सहयोगी चर्चा के लिए एक साथ आते हैं, या जब एक शिखर सम्मेलन के लिए भारत में सैंतालीस अफ्रीकी प्रमुख प्रमुख होते हैं, तो यह स्पष्ट है यह एक महत्वपूर्ण और सकारात्मक परिवर्तन हुआ है। यह एक नए भारत का संकेत है जिसने एक अवधि के दौरान जी बीस राष्ट्रपति पद की जिम्मेदारी ली है जब वैश्विक परिदृश्य गहराई से विभाजित रहता है। भारत ने इस अवसर को जब्त कर लिया है, न केवल पार्टनर की एक विविध सरणी के साथ जुड़ने के लिए अपनी प्रतिबद्धता की पुष्टि करने के लिए बल्कि वैश्विक दक्षिण के हितों और आवाज़ों की वकालत करने के लिए भी। यह सक्रिय दृष्टिकोण भारत के राजनयिक विकास और विश्व मंच पर इसकी भूमिका में एक महत्वपूर्ण क्षण है।
एक मजबूत और अधिक मजबूत भारत, एक जो अपनी समृद्ध विरासत और सांस्कृतिक परंपराओं को गले लगाता है, हमारी आधुनिक दुनिया को परिभाषित करने वाले व्यापक पुनर्संतुलन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जैसा कि हम सत्ता के कई केंद्रों के उद्भव के गवाह हैं, एक अधिक बहुध्रुवीय वैश्विक ढांचे के भीतर हमारी स्थिति तेजी से स्थिर दिखाई देती है। बढ़े हुए वैश्वीकरण के इस युग में भारत की पेशकश करने वाले कौशल, प्रतिभा और योगदान वैश्विक मंच पर कभी अधिक महत्वपूर्ण होते जा रहे हैं। जैसा कि हम स्वतंत्रता के 75 वर्षों के मील के पत्थर को चिह्नित करते हैं, भारत के लिए आशावाद और आत्मविश्वास के साथ अपने भविष्य से संपर्क करने का पर्याप्त कारण है। हालांकि इस आत्मविश्वास को प्राप्त करने के लिए हमें विभिन्न अवसरों और चुनौतियों के बारे में गहराई से पता होना चाहिए जो वर्तमान वैश्विक परिदृश्य प्रस्तुत करता है। यह समझ निस्संदेह फलने में आ जाएगी क्योंकि हम दुनिया के भीतर अपने राष्ट्रीय हितों और स्थिति को आकार देने में विदेश नीति के महत्वपूर्ण महत्व को पहचानते हैं। अध्याय तीन, मामलों की वैश्विक स्थिति। अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी और डेटा के आधार पर आपके ज्ञान और कौशल को परिष्कृत किया जाता है। आपका ज्ञान अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी और डेटा को शामिल करता है, इसलिए आप उन अंतर्दृष्टि और घटनाक्रमों में अच्छी तरह से वाकिफ हैं जो उस बिंदु तक हुए हैं। जब प्रधानमंत्री मोदी ने सितंबर 2022 में समरकंद में अपना प्रभावशाली बयान दिया, तो यह कहते हुए कि हम युद्ध के युग में नहीं रह रहे हैं, इसने वैश्विक स्तर पर एक राग मारा। उस समय चल रहे भू राजनीतिक तनावों की पृष्ठभूमि को देखते हुए उनके शब्दों की प्रतिध्वनि आश्चर्यजनक नहीं थी। हालांकि उनकी घोषणा के पीछे अधिक गहरा अर्थ ने तत्काल घटनाओं को पार कर लिया। इसने आज की दुनिया में राष्ट्रों की परस्पर संबंध पर जोर दिया, जहां संघर्ष उन जोखिमों को जन्म देता है जिनमें शामिल सभी लोगों के लिए दूरगामी परिणाम हो सकते हैं। संक्षेप में, यह अन्य नेताओं के लिए एक चेतावनी के रूप में कार्य करता है जो अपने स्वयं के आक्रामक युद्धाभ्यास पर विचार कर सकते हैं। इस तरह की घोषणा की बहुत आवश्यकता एक महत्वपूर्ण वास्तविकता को रेखांकित करती है। वर्तमान वैश्विक आदेश विशेष रूप से नाजुक है। जबकि कई पर्यवेक्षकों ने स्वीकार किया कि हम संक्रमण की अवधि में हैं, कुछ ने कहा कि यह परिवर्तन उन चुनौतीपूर्ण और भयावह तरीकों से प्रकट हो सकता है जो हम वर्तमान में देख रहे हैं।
वर्ष 2020 में जब मैंने पहली बार द इंडिया वे पुस्तक को लिखा था, तो हमारी दुनिया का परिदृश्य पहले से ही अनिश्चितता और अप्रत्याशितता की भावना से भरा हुआ लग रहा था। हालांकि उस समय हमारे पास कोई स्याही नहीं थी कि हम कहीं अधिक उथल पुथल का अनुभव करने के कगार पर थे। जैसे जैसे वर्षों सामने आया, हमने खुद को कोविड महामारी की कट्टरता से हिलाते हुए पाया, यूक्रेन में संघर्ष के प्रभाव से जूझते हुए, पश्चिम एशियाई क्षेत्र में हिंसा के एक खतरनाक वृद्धि को देखते हुए, गंभीर जलवायु संबंधी घटनाओं की एक श्रृंखला का सामना करते हुए और और काफी आर्थिक दबावों का सामना करना पड़ रहा है। इन घटनाओं ने पूर्व और पश्चिम के बीच मौजूदा विभाजन को तेज कर दिया है, साथ ही वैश्विक उत्तर और दक्षिण के बीच दरार भी। मेरे पिछले काम के साथ एक निरंतरता बनी हुई है, विशेष रूप से राष्ट्र राज्यों अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की मूलभूत इकाइयां वैश्वीकरण द्वारा लाई गई जटिलताओं के साथ लिखित रूप में लगातार चुनौती में। यह संघर्ष आज विशेष रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि एक आवश्यक टेकवे उभरता है। हमारी परस्पर जुड़ी दुनिया पहले से कहीं अधिक प्रत्येक व्यक्ति के लिए अधिक प्रासंगिकता रखती है। जैसा कि हम इस वास्तविकता को इंगित करते हैं, भारत के प्रत्येक नागरिक के लिए एक दबाव वाला सवाल उठता है, इस आधुनिक युग में हमारा महत्व, हमारा प्रभाव और हमारी क्षमता क्या है? यह चिंतन निकट भविष्य के बारे में अनिश्चितता की पृष्ठभूमि के बीच होता है, यहाँ तक कि निकट भविष्य के बारे में भी, क्योंकि हम तकनीकी, आर्थिक और सामाजिक परिवर्तनों में त्वरण के गवाह हैं जो भविष्यवाणी को धता बताते हैं। हम अब केवल अतिरिक्त चर की एक सरणी के साथ सामना नहीं कर रहे हैं, हमने निस्संदेह एक ऐसे दायरे में प्रवेश किया है जो काफी हद तक अनचाहे हैं। इसलिए यह विशेष रूप से इस बात को प्रतिबिंबित करने के लिए सार्थक लगता है कि हमारे पूर्वजों ने अपने समय की अनिश्चितताओं को कैसे नेविगेट किया। इस संदर्भ में ऐतिहासिक अनुभवों से समानताएं ड्राइंग निस्संदेह हमें मूल्यवान अंतर्दृष्टि और मार्गदर्शन प्रदान कर सकती हैं, क्योंकि हम एक तेजी से जटिल दुनिया में आगे बढ़ते हैं। भारतीय परंपराओं में दो आंकड़े कूटनीति के सबसे प्रतिष्ठित प्रतिनिधियों के रूप में बाहर खड़े हैं, रामायण से हनुमान और महाभारत से श्री कृष्ण। इनमें से प्रत्येक वर्ण राजनयिक कौशल के अलग अलग पूरक पहलुओं का प्रतीक है। हनुमान अपनी अटूट भक्ति और निस्वार्थ सेवा के लिए श्रद्धेय हैं, उल्लेखनीय लचीलापन के साथ चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। इसके विपरीत श्री कृष्ण को एक मास्टर रणनीतिकार और सलाहकार के रूप में मनाया जाता है, जो प्रतिकूलता के क्षणों के दौरान गहरा ज्ञान प्रदान करता है।
दोनों भूमिकाएं उनके कथाओं के भीतर महत्वपूर्ण हैं, विशेष रूप से अनिश्चितता और दुर्जेय चुनौतियों द्वारा चिन्हित स्थितियों में हनुमान चमकते हैं। एक राष्ट्र के चढ़ाई की यात्रा की तुलना इन दो मंजिला आंकड़ों के सामने आने वाले जबरदस्त प्रयासों से की जा सकती है, जो हमारी सांस्कृतिक चेतना में गहराई से जुड़ गए हैं। यह यात्रा एकमात्र अभियान को पार करती है, यह संभावनाओं को व्यापक बनाने के लिए एक चल रहे प्रयास का प्रतिनिधित्व करता है। जिस तरह हनुमान ने घड़ी के चारों ओर समर्पण और समस्या को सुलझाने के कौशल का अनुकरण किया, एक राष्ट्र की उन्नति के लिए एक समान प्रतिबद्धता और संकल्प वाले व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। लॉर्ड राम के दूत के रूप में लंका के लिए हनुमान ने अपने दुश्मन के बारे में आवश्यक बुद्धिमत्ता को इकट्ठा करके अपनी चालाक दिखाया, जबकि कैदियों से सीमित रानी सीता तक पहुंच प्राप्त करने का भी प्रबंधन किया। उनकी स्थिति, जब अपनी पूंछ को प्रज्वलित करने वाले रक्षों द्वारा नापसंद किया गया था, एक रणनीतिक प्रतिशोध में समापन हुआ, जिसके कारण उनके शहर के लिए विनाशकारी परिणाम थे। इसके अलावा रावण के चरित्र और उनके सलाहकारों के बारे में उनकी गहरी टिप्पणियां अमूल्य साबित हुईं। एक विशेष रूप से महत्वपूर्ण क्षण तब आया जब उन्होंने रावण के भाई विभीषण की अखंडता को समझा, जो एक अनिश्चित परीक्षण के दौरान उनके साथ एकजुटता में खड़ा था। रावण के कारण से दुर्व्यवहार के बाद विभीषण को स्वीकार करने के लॉर्ड राम के फैसले को प्रभावित करने में हनुमान की ईमानदारी के समर्थन ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अक्सर लोग केवल मध्यस्थता या बातचीत के लिए कूटनीति की अपनी समझ को सीमित करते हैं, लेकिन यह प्रतियोगियों, सहयोगियों और समग्र राजनीतिक परिदृश्य को सटीक रूप से देखने की आश्चर्यजनक क्षमता सहित कौशल की एक व्यापक रेंज को शामिल करता है। हनुमान का एक और उल्लेखनीय विशेषता उनकी अटूट दृढ़ता है, जैसा कि रानी सीता की खोज को छोड़ने से इनकार करने से इनकार कर दिया गया था, जब अन्य लोग आशा खोने के लिए इच्छुक थे। उनकी सरलता और संसाधनशीलता इसी तरह से हाईलाइट की गई है, जहां वह एक एकल जीवन रक्षक जड़ी बूटी को पुनः प्राप्त करने के लिए एक पूरे पहाड़ को उठाता है। युद्ध के समापन के बाद हनुमान को युद्ध के परिणाम के बारे में भरत को समाचार देने का संवेदनशील कार्य सौंपा गया है। एक राजनयिक और नेता के रूप में अपनी भूमिका की बहुमुखी प्रकृति को रेखांकित किया गया है। यह मूल्यांकन करने के लिए कि भगवान राम की अयोध्या में वापसी को किस हद तक गले लगाया जाएगा, किसी को विभिन्न विशेषताओं पर विचार करना चाहिए जो समकालीन राजनयिक हलकों में अत्यधिक मूल्यवान हैं।
कूटनीति में सामना की जाने वाली जटिल चुनौतियों का एक ज्वलंत चित्रण बंदर प्रिंस अंगद के कार्यों से खींचा जा सकता है। लॉर्ड राम द्वारा लंका में रावण के दरबार में एक संदेश देने के लिए सौंपा गया। अंगाडा ने चतुराई से अपनी रणनीति के हिस्से के रूप में अपनी अनूठी शारीरिक शक्ति का उपयोग किया। विशेष रूप से उनके पास एक पैर था जो एक बार मजबूती से ठोस जमीन पर रखा गया था, उन्हें स्थानांतरित नहीं किया जा सकता था। इसे एक चुनौती में बदलकर उन्होंने न केवल उन लोगों को बहकाया जिन्होंने उसे हिलाने का प्रयास किया, बल्कि उन लोगों पर शर्मिंदगी भी लाई जो उनके प्रयासों में असफल रहे। इस एपिसोड का चरमोत्कर्ष तब सामने आया जब रावण खुद अंगदा के पैर के लिए पहुंच गया, केवल अनजाने में अपने मुकुट को छोड़ने के लिए। श्रेष्ठता के प्रदर्शन में अंगदा ने लॉर्ड राम को मुकुट वापस करने का अवसर जब्त कर लिया। एक दूत के रूप में सेवा करते हुए अंगदा ने कुशलता से रावण द्वारा पेश किए गए प्रलोभनों और प्रेरक रणनीति का विरोध किया, जबकि अपने बिंदुओं को प्रभावी ढंग से संवाद करने के लिए भी सुधार किया। जब अपनी स्थिति के योग्य एक कुर्सी से इनकार किया तो अंगदा ने लड़खड़ा नहीं लिया। वह सरलता से अपनी पूंछ को बढ़ाकर अपने लिए एक मेकशिफ्ट सीट बनाने के लिए अनुकूलित करता है, यह सुनिश्चित करता है कि वह दानवराजा के साथ समान जमीन पर खड़ा हो। एक विपरीत अभी तक समान रूप से सम्मोहक तरीके से गिरे हुए बंदर राजा वली की पत्नी तारा ने राजनयिक कौशल के एक अलग सेट का प्रदर्शन किया। वली लॉर्ड राम द्वारा मारे गए थे और अब तारा को सुग्रीवा के सहयोगियों राम और लक्ष्मण की दुश्मनी का सामना करना पड़ा। सीता का दावा करने के बाद सीता का पता लगाने के लिए अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करने में सुग्रीवा की विफलता के बाद तारा को लक्ष्मण के साथ बातचीत करने के लिए बुलाया गया, जो किष्किंधा की ओर बढ़ने के साथ अपने बावन की एक बड़ी संख्या के साथ आगे बढ़े। उसका प्रारंभिक दृष्टिकोण डिफेट डिप्लोमेसी द्वारा चिह्नित किया गया था। उसने खुले तौर पर सुग्रीवा की असंगतता को स्वीकार किया, जिससे लक्ष्मण की भर्ती हुई। इस प्रवेश के बाद उन्होंने राम के प्रति सुग्रीव की वफादारी को बढ़ावा दिया और सीता के लिए नव स्फूर्तित खोज पर जोर देकर कथा को अलंकृत किया। यद्यपि उसकी भर्ती सख्त सटीकता से भटक गई हो सकती है, भाइयों और वानरस के बीच संघर्ष को कम करने के उसके प्रयास सफल साबित हुए। तारा ने जो कुछ अलग किया है वह उसके परिजनों के बीच प्रचलित स्वसेवारत प्रवृत्ति से उसकी चिन्हित प्रस्थान है।
जबकि अंगदा, हनुमान और तारा ने विभिन्न रणनीति के माध्यम से अलग अलग उद्देश्यों का पीछा किया, वे आगे बढ़ने वाली दुर्जेय चुनौतियों की एक सामान्य समझ से एकीकृत थे। प्रत्येक चरित्र ने उन खतरों की भयावहता को मान्यता दी जिनका उन्होंने सामना किया और व्यवहार्य समाधानों की तलाश के लिए खुद को प्रतिबद्ध किया। इसके लिए व्यापक संदर्भ के साथ साथ अपने स्वयं के पदों के बारे में गहरी जागरूकता के लिए एक बारीक संवेदनशीलता की आवश्यकता थी। रणनीतिक निर्णय आवश्यक थे, फिर भी इन्हें सामरिक चालाकी के साथ निष्पादित करने की आवश्यकता थी। प्रतिबद्धताओं का सम्मान करते हुए और सिद्धांतों का पालन करना महत्वपूर्ण है, इन्हें बेहतर रूप से संतुलित होना चाहिए। आसपास के वातावरण और ओवरचिंग रणनीतियों के बीच जटिल अंतर कूटनीति में एक निरंतर विचार है। वांछित परिणामों को प्राप्त करने के लिए इस द्वंद्व को सफलतापूर्वक नेविगेट करना आवश्यक है। एक अप्रत्याशित और अस्थिर कल में एक यात्रा। जैसा कि हम वर्तमान युग की जटिल चुनौतियों पर विचार करते हैं, यह विचार करना सार्थक हो सकता है कि चीन के एक दूरदराज के शहर में शुरू होने वाली महामारी तेजी से एक वैश्विक संकट में कैसे विकसित हुई, जिसने दो वर्षों से हमारे जीवन को नाटकीय रूप से बदल दिया। इसके अतिरिक्त हमें यूरोप में चल रहे सैन्य तनावों की जांच करनी चाहिए, जो हमारे अपने तटों से दूर स्थित है और हमारे दैनिक दिनचर्या और खर्चों पर उनके गहरा प्रभाव। इसके अलावा हम जलवायु से संबंधित आपदाओं के प्रभावों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं, जो हमारे जीवन के विभिन्न पहलुओं को प्रभावित कर रहे हैं, जिन्हें हम अक्सर स्वीकार करते हैं। अप्रत्याशित घटनाओं से आघात का अनुभव करने की संभावना को स्वीकार करना भी आवश्यक है, जैसे कि आतंकवाद के कार्य या दूर के उद्देश्यों से प्रेरित हिंसा। उदाहरण के लिए, हमने कोविड उन्नीस महामारी की ऊंचाई के दौरान यूक्रेन में फंसे छात्रों या सीमाओं पर फंसे यात्रियों द्वारा सामना किए गए तीव्र तनाव का अवलोकन किया, यह बताते हुए कि तनाव तब उत्पन्न हो सकता है जब हम अपने घरों की सुरक्षा से खुद को दूर पाते हैं। इसके विपरीत यह भी उतना ही सच है जो कि महामारी, सैन्य संघर्ष, घरेलू आतंकवाद या प्राकृतिक आपदा जैसे संकट अप्रत्याशित रूप से हमारे करीब आ सकते हैं, कभी कभी हमारे रहने वाले स्थानों में सही अतिक्रमण करते हैं। आज की परस्पर जुड़ी दुनिया में वैश्विक घटनाओं की वास्तविकताओं से बचने में तेजी से मुश्किल हो रही है। प्रभाव गहराई से और व्यक्तिगत रूप से गूंज सकते हैं, हमें याद दिलाते हैं कि हम सभी इस जटिल वैश्विक टेपेस्ट्री में आपस में जुड़े हुए हैं।
यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि हमें भय या रक्षात्मक रुख के साथ वैश्विक विकास की आवश्यकता नहीं है। इसके विपरीत हमारी दुनिया की बहुत परस्पर संबंध अवसरों की बहुतायत प्रस्तुत करती है। यह बताने के लिए महामारी के दौरान हमने वांडे भारत मिशन के माध्यम से भारत में सात मिलियन से अधिक नागरिकों को सफलतापूर्वक वापस कर दिया, वैश्विक कार्यबल के साथ हमारे देश के व्यापक जुड़ाव को प्रदर्शित किया। यह अनुभव इस बात को रेखांकित करता है कि कैसे भारतीय प्रतिभा और विशेषज्ञता अंतर्राष्ट्रीय नवाचार, विनिर्माण और सेवा क्षेत्रों के महत्वपूर्ण घटक बन गए हैं। इसके अलावा यह बढ़ती आवृत्ति को दर्शाता है जिसके साथ भारतीय विदेश यात्रा करते हैं, चाहे वह व्यक्तिगत या व्यावसायिक कारणों से हो। ये गतिशीलता अब भारतीय राजनयिक प्रयासों के फोकस के अभिन्न अंग हैं। हमारा मिशन हमारे कुशल व्यक्तियों के लिए बढ़ी हुई पहुंच को सुरक्षित करना है, हमारे श्रमिकों के लिए मजबूत सुरक्षा स्थापित करना, हमारे छात्रों के लिए बढ़े हुए अवसर पैदा करना और वैश्विक बाजारों में निष्पक्ष व्यावसायिक प्रथाओं को बढ़ावा देना है। इन पहलों के माध्यम से हम अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में सभी भारतीयों के लिए अधिक अनुकूल वातावरण को बढ़ावा देने का लक्ष्य रखते हैं। जबकि गतिशीलता और प्रवास दुनिया के महत्वपूर्ण पहलू हैं जिसमें हम रहते हैं, वे बहुत बड़ी पहेली के सिर्फ एक टुकड़े का प्रतिनिधित्व करते हैं। समान रूप से महत्वपूर्ण भागीदारी, समझौते और पारस्परिक समझ हैं जो सभी हितधारकों को शामिल करते हैं। वास्तव में सहयोग के एक गहरे स्तर को बढ़ावा देने से हमारे राष्ट्रीय विकास को बहुत बढ़ा सकता है, नए बाजारों को खोल सकता है, आवश्यक संसाधनों को सुरक्षित कर सकता है और हमारे जीवन की समग्र गुणवत्ता को बढ़ा सकता है। इस सहयोगी दृष्टिकोण से नौकरी के अवसरों में वृद्धि भी हो सकती है और शायद सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि महत्वपूर्ण वैश्विक चुनौतियों को संबोधित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जा सकती है, जो अंततः हमारे ग्रह के भविष्य के प्रक्षेपवक्र को प्रभावित करेगी। पूरी तरह से समझने के लिए कि इस दुनिया में हमारा अस्तित्व क्या दर्शाता है, हमें पहले यह पहचानना चाहिए कि हम एक दोहरी प्रकृति द्वारा चिह्नित एक वैश्विक आयु में रह रहे हैं। यह युग हमें फायदे और चुनौतियों के एक घिनौने मिश्रण के साथ प्रस्तुत करता है, जिससे हमारी कमजोरियों और हमारी निर्भरता के बीच एक स्पष्ट रेखा खींचना या मूर्त लाभों से संभावित जोखिमों को अलग करना मुश्किल हो जाता है।
बहुत ही गतिशीलता जिसने कोविड को हमारे जीवन में घुसपैठ करने की अनुमति दी थी, वह भी दुनिया भर के अनगिनत व्यक्तियों और व्यवसायों के लिए एक महत्वपूर्ण आर्थिक जीवन रेखा के रूप में कार्य करती थी। इसी तरह जटिल आपूर्ति श्रृंखलाएं, जो व्यापक रूप से विघटन का कारण बने जब वे लड़खड़ाए, जब वे सुचारू रूप से संचालित होते हैं तो एक जबरदस्त संपत्ति साबित होती है। इन प्रणालियों की जटिलता स्पष्ट करने के लिए चुनौतीपूर्ण है और हमारे दैनिक अस्तित्व के महत्वपूर्ण पहलुओं के लिए उनका महत्व निर्विवाद है। महामारी ने इस बात पर प्रकाश डाला कि हम सभी की कितनी गहराई से परस्पर जुड़े हुए हैं, जिससे सीमाओं पर माल और सेवाओं के सहज आंदोलन पर हमारी सामूहिक निर्भरता का पता चलता है। यह अंतर संबंध आज की दुनिया में एक ताकत और भेद्यता दोनों के रूप में कार्य करता है। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि भारत ने इस संदर्भ में एक महत्वपूर्ण योगदानकर्ता और प्राप्तकर्ता दोनों के रूप में एक दोहरी भूमिका निभाई। पिछले कुछ वर्षों में हमने दुनिया भर के लगभग सौ देशों में वैक्सीन शिपमेंट भेजा है। बदले में हमने इनमें से कई देशों से विभिन्न आवश्यक सामग्री भी प्राप्त की है। विशेष रूप से खाड़ी क्षेत्र के देशों ने अपनी रोजमर्रा की जरूरतों के लिए खुद को भारतीय निर्यात पर बहुत अधिक निर्भर पाया और यह व्यापार प्रवाह सुसंगत और निर्बाध रहा, इन आवश्यक आवश्यकताओं की गहन आपसी समझ में निहित था। यह रणनीतिक संबंध 2021 में चिकित्सा ऑक्सीजन संकट के दौरान अमूल्य साबित हुआ। उस चुनौतीपूर्ण समय के दौरान इन बहुत ही देशों ने ऑक्सीजन सहित चिकित्सा आपूर्ति के शिपमेंट को सुविधाजनक बनाने के लिए अपने पिछले समर्थन को संदर्भित किया, जो हमें वापस आ गया। निश्चित रूप से परस्पर जुड़े वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए एक महत्वपूर्ण टेकअवे, विशेष रूप से कोविड महामारी के बाद बढ़ी हुई क्षमताओं और विकल्पों की एक व्यापक सरणी के लिए आवश्यकता है। एक जस्ट इन टाइम विनिर्माण रणनीति पर पिछली निर्भरता, जो अक्सर एक सीमित भौगोलिक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करती थी, स्पष्ट रूप से उन कमजोरियों का खुलासा किया जो इस तरह की प्रणाली संकट के समय के दौरान बना सकती हैं। वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए जोखिमों को कम करने के लिए विविध उत्पादन और आपूर्ति श्रृंखलाओं की आवश्यकता पर जोर देते हुए जस्ट इन केस मानसिकता को अपनाना आवश्यक है। भारत के विशिष्ट संदर्भ में यह पारी विनिर्माण गति को जब्त करने के लिए एक नए अवसर का प्रतिनिधित्व करती है, जो पहले हमें कई अवसरों पर हटा दिया है।
सरकार की पहल, विशेष रूप से आसानी से करने वाले व्यवसाय सुधारों और उत्पादन से जुड़े प्रोत्साहन की शुरुआत रणनीतिक रूप से एक पर्यावरण को विनिर्माण विकास के लिए अनुकूल बनाने और निवेश को आकर्षित करने के लिए डिजाइन किया गया है। यह भारत के लिए एक महत्वपूर्ण क्षण है, क्योंकि हम अपने विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ाने और भविष्य के लिए अधिक लचीला आर्थिक योजना सुनिश्चित करने के लिए महामारी से सीखे गए पाठों को भुनाने के लिए कर सकते हैं। हाल के वर्षों में डिजिटलाइजेशन की ओर एक महत्वपूर्ण धक्का दिया गया है, जिसने हमारे जीवन के विभिन्न क्षेत्रों को प्रभावित किया है। भारत में इस आंदोलन ने अभूतपूर्व उपलब्धियों में समापन किया है, जिन्होंने कई कारणों से वैश्विक मान्यता और सम्मान प्राप्त किया है। जिस हद तक हमने खाद्य वितरण, वित्तीय लेन देन, स्वास्थ्य सेवा, पेंशन योजनाओं और सामाजिक कल्याण कार्यक्रमों जैसी आवश्यक सेवाओं के लिए डिजिटल समाधानों को अपनाया है, अंतर्राष्ट्रीय चर्चा का विषय बन गया है। यह प्रभावशाली परिवर्तन हमारे डिजिटल बुनियादी ढांचे के सरासर पैमाने के बारे में नहीं है, यह इन प्रगति से उभरी हुई ध्यान देने योग्य क्षमताओं पर भी प्रकाश डालता है। हालांकि इन लाभों के साथ हमें संबंधित चुनौतियों को भी स्वीकार करना चाहिए, विशेष रूप से डेटा गोपनीयता और सुरक्षा के क्षेत्रों में। जैसा कि हम तेजी से डिजिटल प्लेटफार्मों पर भरोसा करते हैं, हमारे डेटा के ठिकाने और इसे इकट्ठा करने और उपयोग करने वाली संस्थाओं पर विचार करना महत्वपूर्ण हो जाता है। डेटा निवास और प्रसंस्करण के आसपास की गतिशीलता तेजी से महत्वपूर्ण हो गई है और इन घटनाक्रमों के राजनीतिक और सामाजिक निहितार्थों को समझना आज की परस्पर जुड़ी दुनिया में आवश्यक है। नतीजतन, ट्रस्ट और पारदर्शिता के सिद्धांत डिजिटल निर्णय लेने के दायरे में महत्वपूर्ण कोने के रूप में उभरे हैं। यह महत्व बढ़ाया जाता है क्योंकि हम एक ऐसे युग के माध्यम से नेविगेट करते हैं जो कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई में प्रगति से प्रभावित होता है। इसके अलावा the rise of critical and emerging technologies CET अपनी अनूठी चुनौतियों और अवसरों को लाती है। दुनिया भर के देशों ने ऊर्जा और गतिशीलता के अपने दृष्टिकोण में हरियाली और अधिक टिकाऊ विकल्पों को प्राथमिकता देना शुरू कर दिया है, विशेष रूप से जलवायु परिवर्तन और रणनीतिक संसाधन प्रबंधन जैसे मुद्दों को दबाने के जवाब में। हालांकि इन प्रौद्योगिकियों का कार्यान्वयन अपनी स्वयं की जटिलताओं के साथ आता है, जैसे कि शामिल संसाधनों, संबंधित प्रौद्योगिकियों और उत्पादन विधियों के साथ अक्सर कुछ क्षेत्रों में क्लस्टर किए जाते हैं, जिससे अलग अलग कमजोरियां होती हैं।
इन परिस्थितियों के प्रकाश में राष्ट्र अब सीईटी को प्राथमिक फोकस तक बढ़ा रहे हैं, न केवल अपनी राष्ट्रीय क्षमताओं को बढ़ाने के साधन के रूप में, बल्कि सीमाओं में सहयोगी पहल को बढ़ावा देने के लिए भी। आपूर्ति श्रृंखलाओं के आसपास की जटिल गतिशीलता और डेटा संग्रह से जुड़े संभावित जोखिमों के अलावा वैश्विक संबंधों के दायरे में महत्वपूर्ण परिवर्तन हो रहे हैं। ये बदलाव विभिन्न सेवाओं और गतिविधियों के दुरुपयोग से उत्पन्न हो रहे हैं, जिन्हें पारंपरिक रूप से हानिरहित माना गया है। हाल ही में हमने देखा है कि व्यापार, कनेक्टिविटी, वित्तीय दायित्वों, प्राकृतिक संसाधनों और यहाँ तक कि पर्यटन जैसे पहलू राजनीतिक प्रभाव और उत्तोलन के लिए उपकरण के रूप में कैसे उभरे हैं। यूक्रेन में चल रहे संघर्ष ने इन रणनीतियों की सीमा और प्रभावशीलता दोनों का विस्तार किया है। वित्तीय हस्तक्षेपों, तकनीकी प्रतिबंधों, सेवाओं पर सीमाएं और संपत्ति की जब्त करने की सरासर परिमाण आश्चर्यजनक रूप से कम नहीं है। यह निर्विवाद है कि कई वर्षों तक राष्ट्रों ने अपने स्वयं के हितों की सेवा के लिए अंतर्राष्ट्रीय नियमों, प्रणालियों और प्रथाओं में हेरफेर किया है। इस संदर्भ में तुलनात्मक लाभ का सिद्धांत अप्रतिबंधित अर्थशास्त्र की ताकतों के साथ सामना करने पर बहुत कम मौका है। शालीनता का युग जो पिछली बार की विशेषता है, एक निश्चित अंत में आ गया है, जिससे महत्वपूर्ण पूछताछ की एक लहर होती है जो असहज सत्य को प्रकट करती है। जैसा कि प्रमुख वैश्विक शक्तियों के बीच प्रतिस्पर्धा तेज होती है, यह अनिवार्य रूप से विभिन्न क्षेत्रों में तनाव बढ़ रहा है। ये दबाव केवल इसलिए कम नहीं होगा क्योंकि कुछ निहित स्वार्थ या राजनीतिक शुद्धता की इच्छा वास्तविकता को दबाने की इच्छा है। भारत सहित कई देशों के लिए दबाव वाला प्रश्न इन चुनौतियों को विकास और उन्नति के लिए व्यवहार्य अवसरों में बदलने की उनकी क्षमता में निहित है। वर्तमान परिदृश्य में वैश्विक घटनाओं की अप्रत्याशितता अंतर्राष्ट्रीय व्यस्तताओं के बारे में बढ़ी हुई सतर्कता की भावना को प्रोत्साहित करती है। यह रणनीतियों के विकास और निष्पादन दोनों के साथ साथ संभावित कमजोरियों को संबोधित करने के प्रयास दोनों पर लागू होता है। भारत विशेष रूप से दोनों मोर्चों पर चुनौतियों का सामना करता है। हालांकि यह पहचानना आवश्यक है कि कोई भी इन अनिश्चितताओं के खिलाफ पूरी तरह से सुरक्षा नहीं कर सकता है। वैश्वीकरण हमारे अस्तित्व में इस हद तक संलग्न है कि यह हमारे दिन प्रतिदिन की वास्तविकताओं को आकार देता है। हर देश के लिए, विशेष रूप से वे जो विश्व स्तर पर महत्वपूर्ण शक्ति रखते हैं, यह एक बारीक दृष्टिकोण तैयार करना अनिवार्य है जो साथ के लाभों के साथ अंतर्निहित जोखिमों को संतुलित करता है।
इस चल रही खोज में ऐसे उत्तर ढूंढना शामिल है जो राष्ट्रों को उनके संभावित परिणामों को अधिकतम करते हुए अत्यधिक परस्पर जुड़े वैश्विक वातावरण की जटिलताओं को नेविगेट करने की अनुमति देते हैं। वैश्विक मामलों में हाल के घटनाक्रमों ने रणनीतिक स्वायत्तता के विचार पर एक नए सिरे से ध्यान केंद्रित किया है, जिसे अब महत्वपूर्ण और संवेदनशील क्षेत्रों में राष्ट्रीय क्षमताओं को स्थापित करने और बनाए रखने की आवश्यकता के रूप में फिर से व्याख्या किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के एक नए प्रतिमान की ओर इस बदलाव ने स्वाभाविक रूप से एक विशिष्ट परिप्रेक्ष्य को बढ़ावा दिया है कि कैसे राष्ट्र एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं। भारत में घरेलू चर्चा के संदर्भ में यह अवधारणा आत्मनिर्भर भारत के दर्शन के साथ प्रतिध्वनित होती है, जिसे आमतौर पर आत्मनिर्भर भारत के रूप में समझा जाता है। इसके अलावा डिजिटल प्रौद्योगिकी के दायरे ने भी इन आवश्यक समायोजन के अपने संस्करण का अनुभव किया है। 2020 की घटनाओं ने भारत की कमजोरियों के बारे में जागरूकता बढ़ाई जो धीरे धीरे कई वर्षों में जमा हो गई थी। इन खुलासे के जवाब में स्वच्छ ऐप रणनीति और विश्वसनीय प्रदाताओं और विश्वसनीय भौगोलिक क्षेत्रों जैसे सिद्धांतों को अपनाने की पहल की ओर एक महत्वपूर्ण धक्का दिया गया है, जो सामूहिक रूप से अपनी डिजिटल संप्रभुता को मजबूत करने के लिए देश के प्रयासों को दर्शाते हैं और सुरक्षा। कई मामलों में यह काफी विरोधाभासी है कि जैसा कि हम प्रौद्योगिकी की उल्लेखनीय प्रगति और वैज्ञानिक खोजों की क्षमता के बारे में चर्चा में संलग्न हैं, वैश्विक राजनीति का परिदृश्य पिछले युगों की ओर फिर से प्राप्त होता है। इस घटना को आंशिक रूप से वैश्वीकरण पर एक अति आदर्शवादी परिप्रेक्ष्य के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, जहां उम्मीदें अत्यधिक आशावादी साबित हुई हैं। यह स्पष्ट करना महत्वपूर्ण है कि यह राष्ट्रों के बीच मौजूद आर्थिक अन्योन्याश्रयता की मौलिक वास्तविकता को कम नहीं करता है। हालांकि विभिन्न समाजों के बीच और भीतर दोनों के बीच असमानताओं का विस्तार नई वैश्विक गतिशीलता के उद्भव के साथ वैश्वीकरण के खिलाफ काउंटर मूवमेंट को ट्रिगर करता है। जैसा कि वैश्वीकरण के प्रचलित मॉडल के लिए विभिन्न चुनौतियां सतह पर लगने लगीं, इसकी खूबियों को बनाए रखना मुश्किल हो गया, मुख्य रूप से क्योंकि इसके लाभों का वितरण अक्सर काफी असमान रहा है। वैश्वीकरण की घटना न केवल राजनीतिक अभिव्यक्तियों के बारे में लाई गई है, बल्कि उनके खिलाफ एक उल्लेखनीय प्रतिक्रिया भी प्रज्वलित है।
जब व्यक्ति या समूह जो इसे राजनीतिक शुद्धता के एक निश्चित मानक को लागू करने के लिए खुद को लेते हैं, तो उन लोगों की जांच करना और उन्हें आंकना शुरू करना शुरू कर दिया जो लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं के माध्यम से चुने गए हैं, उन्हें आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि क्या वे प्रतिरोध का सामना करते हैं। यह विशेष रूप से सच है जब इन स्वघोषित अभिभावकों के पास उन परिणामों से जुड़े पर्याप्त हित हैं जिनकी वे वकालत करते हैं। इसके अलावा कुछ राष्ट्र सक्रिय रूप से अपने स्वयं के राजनीतिक और आर्थिक मॉडल को दूसरों के लिए एक खाका के रूप में बढ़ावा दे रहे हैं, जो स्थिति को और जटिल कर रहे हैं। कारकों के इस संगम के परिणामस्वरूप राजनीतिक और सामाजिक पहचान का पुनरुत्थान हुआ है, जो अब अधिक प्रमुखता से व्यक्त किए जाते हैं और अक्सर वैश्विक आर्थिक लेन देन की गतिशील प्रकृति के साथ बाधाओं पर होते हैं। इसमें शामिल तत्वों की जटिलता और विविधता को देखते हुए इन उत्पन्न होने वाले तनावों के सौहार्दपूर्ण समाधान खोजना एक चुनौतीपूर्ण प्रयास साबित होता है। नतीजतन विभिन्न देश प्रत्येक उदाहरण में अलग अलग कारणों के लिए एक उचित संतुलन प्राप्त करने की चुनौती से जूझ रहे हैं। कुछ राष्ट्र अपनी सरकारी संरचनाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने पर केंद्रित हैं, जबकि अन्य अपनी तकनीकी प्रगति या जीवन के तरीके की सुरक्षा को प्राथमिकता देते हैं। इसके अतिरिक्त ऐसे देश हैं जो अपनी बाहरी कमजोरियों को कम करने और अपनी घरेलू क्षमताओं को बढ़ाने का लक्ष्य रखते हैं। प्रतिस्पर्धा के ये उभरते हुए रूप हमारे समकालीन युग में राजनीतिक परिदृश्य की परिभाषाओं को परिभाषित करने के लिए तैयार हैं। इस परस्पर जुड़े वैश्विक वातावरण में यह संभावना है कि कुछ विभाजन उभरेंगे, जिससे उन क्षेत्रों में चयनात्मक विघटन होगा जहां महत्वपूर्ण विवाद मौजूद हैं। भारत के लिए ये घटनाक्रम आगे की जटिलताओं को नेविगेट करने के लिए रणनीतिक और आगे की सोच वाली योजना के महत्व को रेखांकित करते हैं। आपका प्रशिक्षण अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी और डेटा को शामिल करता है। मूल्यांकन और रणनीतिक निर्देशों को अद्यतन करना। जबकि वर्तमान उदाहरण समकालीन रुझानों की गतिशीलता का प्रदर्शन कर सकते हैं, यह पहचानना आवश्यक है कि राष्ट्रीय प्रतिद्वंद्विता के पारंपरिक आख्यानों को दृढ़ता से प्रभावशाली बने हुए हैं। 2008 के वित्तीय संकट के बाद से हमने वैश्विक शक्ति की गतिशीलता का एक महत्वपूर्ण पुनर्निर्माण देखा है, जो एक बहुध्रुवीय दुनिया के क्रमिक उदय की विशेषता है। इस विकास के महत्वपूर्ण पहलुओं में से एक पिछले एक दशक में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में संयुक्त राज्य अमेरिका की भागीदारी की बदलती प्रकृति रही है।
अफगानिस्तान में प्रचलित संघर्ष से वापसी ने न केवल एक अंत को चिह्नित किया है, जिसे कई लोगों ने हमेशा के लिए युद्ध कहा है, बल्कि इसने अमेरिकी सुरक्षा की सुरक्षा और विदेशों में अमेरिकी हितों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से वैकल्पिक रणनीतियों के उद्भव को भी संकेत दिया है। हालांकि जिस तरह से इस वापसी ने ट्रांसपेरिंग की हो सकती है, उसने अनजाने में भेद्यता या कमजोरी की धारणा को व्यक्त किया हो सकता है, एक संदेश जो संभवतः अमेरिकी नेताओं द्वारा इरादा नहीं था। इस कथित भावना के जवाब में अब हम अमेरिका के विदेश नीति के दृष्टिकोण को सुधारने और फिर से परिभाषित करने के लिए एक ठोस प्रयास देख रहे हैं, क्योंकि यह एक तेजी से जटिल अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य के माध्यम से नेविगेट करता है। चीन का चढ़ना वैश्विक प्रभावों के साथ एक महत्वपूर्ण और परिवर्तनकारी घटना का प्रतिनिधित्व करता है जो तेजी से स्पष्ट हो रहे हैं। तथ्य यह है कि इस परिवर्तन का अधिकांश हिस्सा स्थापित ढांचे के बाहर हो रहा है। दोनों नीति निर्माताओं और विश्लेषकों के लिए काफी चुनौतियां हैं। केवल एक शून्य राशि परिदृश्य होने के बजाय इन बदलावों ने विभिन्न हितधारकों के लिए अवसर पैदा किए हैं, जिनमें से कुछ अधिक क्षेत्रीय पैमाने पर काम करते हैं, जबकि अन्य में बहुत व्यापक प्रभाव की संभावना होती है। यह स्पष्ट है कि भारत को इस बात की श्रेणी में आने के लिए माना जाता है, जिसे विश्व मंच पर इसके बढ़ते प्रभाव को देखते हुए। जैसा कि हम इन परिवर्तनों का निरीक्षण करते हैं, यूक्रेन में चल रहे संघर्ष वैश्विक मामलों में रूस के महत्व के एक स्पष्ट अनुस्मारक के रूप में कार्य करते हैं और यूरोपीय देशों के बीच रणनीतिक जुटाने की आवश्यकता पर प्रकाश डालते हैं। इस भू राजनीतिक परिदृश्य की जटिलता विकासशील दुनिया के सामने कई आर्थिक चुनौतियों के अस्थिर प्रभावों से और अधिक बढ़ जाती है। इसके अतिरिक्त विभिन्न लंबे समय से चली आ रही है और अक्सर इस स्थिति को अनदेखा कर दिया जाता है। नतीजतन हम खुद को एक ऐसी दुनिया में पाते हैं जो वैश्विक स्तर पर अनिश्चितता और असुरक्षा की विशेषता वाले भविष्य का सामना कर रही है। आगे की स्थिति स्पष्ट रूप से हमारे राजनयिक प्रयासों और राजनीतिक सरलता की वृद्धि में वृद्धि की मांग करती है। अब पहले से कहीं अधिक वैश्विक समुदाय के सामूहिक कल्याण के प्रति जिम्मेदारी की गहन भावना के साथ व्यक्तिगत राष्ट्रीय हितों की खोज को संरेखित करना आवश्यक है। भारत जैसे देश के संदर्भ में, जो अनिश्चित परिस्थितियों में अपनी आबादी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, यह मुख्य रूप से सक्रिय रूप से उन कमजोर समूहों द्वारा सामना की जाने वाली विभिन्न चुनौतियों के प्रतिकूल प्रभावों को कम करने के लिए सक्रिय रूप से काम करता है।
सहयोग और करुणा की भावना को बढ़ावा देना यह सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण है कि हमारी राष्ट्रीय नीतियां न केवल हमारे अपने नागरिकों की सेवा करती हैं, बल्कि व्यापक सामाजिक कपड़े में सकारात्मक योगदान भी देती हैं। कई महत्वपूर्ण प्रतिकूल रुझान हैं जो हम वर्तमान में देख रहे हैं। इन मुद्दों को संबोधित करने में हम न केवल अपनी भलाई को प्राथमिकता देते हैं, बल्कि वैश्विक दक्षिण के हितों की भी वकालत करते हैं। एक घरेलू परिप्रेक्ष्य जो एक अंतर्राष्ट्रीय पैमाने पर एक तुलनीय दृष्टिकोण की ओर स्वाभाविक रूप से समावेशी विकास को मजबूत करता है। इसके अलावा यह स्पष्ट है कि हम वैश्विक दक्षिण में अन्य देशों के साथ वैश्विक राजनीति में बढ़े हुए तनाव को बढ़ाने में एक निहित स्वार्थ है। यद्यपि हम समझते हैं कि इस लक्ष्य को प्राप्त करना एक तात्कालिक प्रक्रिया नहीं होगी, यह आवश्यक है कि हम प्रतिबद्ध रहें और अपने प्रयासों को जारी रखें। हमारे द्वारा सामना किए जाने वाले तत्काल दबावों के अलावा वर्तमान वैश्विक आदेश के भीतर महत्वपूर्ण संरचनात्मक चुनौतियां हैं जिन्हें हमें संबोधित करना चाहिए। इनमें से कई चुनौतियों का पता द्वितीय विश्व युद्ध के बाद और 1945 में अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों की स्थापना के बाद किया जा सकता है। हालांकि वे भी पश्चिमी प्रभाव के कई शताब्दियों में निहित हैं, जो अभी भी हमारे समय के बौद्धिक और सांस्कृतिक परिदृश्य दोनों को आकार देते हैं। कूटनीति में सबसे चालाक रणनीतियों में से एक यह है कि एक तरह से एक पल को जब्त करना और एक तरह से पकड़ना है जो किसी के अपने हितों का पक्षधर है। यह रणनीति अक्सर विशिष्ट घटनाओं और उनके परिणामों के चयनात्मक हाइलाइटिंग में स्पष्ट होती है, जो तब आदर्श के रूप में प्रस्तुत की जाती हैं, या उन रूपरेखाओं और विचारों के निर्माण में जिन्हें अपरिवर्तनीय सत्य के रूप में चित्रित किया जाता है। पिछले 80 वर्षों में कुछ देशों ने अपने पदों को ठोस बनाने के लिए कुशलता से इस दृष्टिकोण को नियोजित किया है। नतीजतन बहुपक्षीय क्षेत्र के भीतर सुधार के लिए प्रयास करना और यह सुनिश्चित करना कि वैश्विक निर्णय लेना सटीक रूप से लोकतंत्र के सिद्धांतों को दर्शाता है, गहन महत्व और तात्कालिकता का विषय बन गया है। हमारे वर्तमान दृष्टिकोण को आकार देने के लिए ऐतिहासिक अनुभवों पर भरोसा करना एक चुनौती है जो विशेष रूप से दूसरों को पीड़ित नहीं करती है। यह एक प्रवृत्ति है जिसे हम अक्सर अपने आप में गिरते हैं। घटनाओं के बीतने के बाद कुछ यादों में लंबे समय तक घूमने की प्रवृत्ति होती है, जिससे लगातार धारणाएं होती हैं।
उदाहरण के लिए उन्नीस सौ बासठ में चीन के साथ युद्ध 60 वर्षों के बाद भी उस राष्ट्र के प्रति अविश्वास की भावना पैदा करता रहा। इसी तरह पश्चिमी देशों के बारे में हमारी बेचैनी उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर से संघर्षों की यादों में गहराई से निहित है। यह घटना अधिक आशावादी यादों तक भी फैली हुई है। उन्नीस सौ इक्यानवे में पेश किए गए महत्वपूर्ण आर्थिक सुधारों को लें, उनका प्रभाव इतना गहरा था कि इन सुधारों पर निर्माण करने की तात्कालिकता वास्तव में हाल ही में मान्यता नहीं थी। शालीनता की इस भावना ने लगभग 10 साल पहले तक उत्साह की उल्लेखनीय कमी में योगदान दिया। हमारी विनिर्माण क्षमताओं को बढ़ाने, प्रौद्योगिकी को आगे बढ़ाने और विभिन्न सामाजिक मैट्रिक्स में सुधार करने की दिशा में। नतीजतन हम अपने आप को इस बात पर विचार करते हुए पाते हैं कि पिछले घटनाओं में हमारे वर्तमान दृष्टिकोण और नीतियों में गूंज कैसे जारी है। अपने विकास में इस महत्वपूर्ण क्षण में भारत के पास वैश्विक अनुभवों के साथ साथ अपने स्वयं के विविध परिदृश्यों के भीतर पाए जाने वाले लोगों के साथ साथ व्यावहारिक पाठों को आकर्षित करते हुए अपनी ऐतिहासिक कथा की बहादुरी से जांच करने का एक आवश्यक अवसर है। इस प्रयास को राजनीतिक विघटन के एक अधिनियम के रूप में गलत नहीं माना जाना चाहिए, बल्कि इसे समझ और विकास के उद्देश्य से एक सावधानीपूर्वक आयोजित मूल्यांकन के रूप में देखा जाना चाहिए। पिछले अनुभवों के लिए बने रहने से हानिकारक होना हानिकारक हो सकता है, लेकिन उन अनुभवों को आदर्शित करने की अनुमति देना और भी अधिक खतरनाक हो सकता है। अब हम अपने आसपास के वातावरण को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करने की स्थिति में हैं और उस दिशा में सक्रिय कदम उठाने चाहिए। यह इरादा पहले से ही इंडो पैसिफिक रणनीति, चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, क्वाड जैसे सहयोगात्मक प्रयासों और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए जैसी पहल जैसे अभिनव ढांचे के माध्यम से प्रकट हो रहा है। चीन द्वारा उत्पन्न चुनौतियों को संबोधित करने के लिए एक ठोस प्रतिक्रिया की आवश्यकता होती है, जिसमें न केवल हमारी सीमा बुनियादी ढांचे की पिछली उपेक्षा को ठीक करना शामिल है, बल्कि यह भी सुनिश्चित करता है कि हमारी सैन्य तैनाती को सोच समझकर बनाए रखा जाए। इसके अलावा हमें उन अवसरों का लाभ उठाना चाहिए जो विकसित वैश्विक गतिशीलता मौजूद हैं।
आर्थिक मोर्चे पर मुक्त व्यापार समझौतों एफटीए के चयन और सहकारी रूपरेखाओं के चयन के साथ यह सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है कि वे वास्तव में हमारे राष्ट्रीय हितों के साथ संरेखित करें। जैसे जैसे दुनिया तेजी से अस्थिर होती जाती है, हमारे विश्लेषणात्मक दृष्टिकोणों और नीतिगत रणनीतियों को पुनर्जीवित करने की तात्कालिकता केवल तेज हो जाएगी। इसलिए हमें चुस्त और उत्तरदायी रहना चाहिए, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और आर्थिक प्रयासों के बदलते परिदृश्य के अनुकूल होने के लिए तैयार होना चाहिए। आपका प्रशिक्षण अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी और डेटा को शामिल करता है। निरंतरता और परिवर्तन की अवधारणा। किसी भी राष्ट्रीय ढांचे में सुरक्षा के महत्व को खत्म नहीं किया जा सकता है। भारत जैसे देश के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा के बारे में जागरूकता काफी बढ़ जाती है, विशेष रूप से पिछले 75 वर्षों में इस क्षेत्र में कई चुनौतियों का सामना करने के कारण। जब हम इस संदर्भ में नेतृत्व की प्रभावशीलता का विश्लेषण करते हैं तो यह अक्सर लगातार शासन को बनाए रखते हुए संकटों को नेविगेट करने में एक निपुणता के लिए उबलता है। हमारे विदेशी राजनयिक प्रयासों का एक काफी खंड संभावित खतरों की तैयारी के लिए समर्पित है, साथ ही साथ विभिन्न सुरक्षा चुनौतियों को रोकने, कम करने और जवाब देने के लिए भी समर्पित है। यह स्पष्ट है कि हम एक महत्वपूर्ण मोड़ पर पहुंच गए हैं, जहां प्रतिस्पर्धी वैश्विक बलों द्वारा अक्सर शोषण किए जाने वाले लंबे समय से चली आ रही कमजोरियों का सामना करना और हल करना अनिवार्य है। अगस्त 2019 में अनुच्छेद 370 अंक का संकल्प राजनीतिक रूप से एक आश्चर्यजनक कदम हो सकता है, लेकिन कोई भी इस तथ्य को नज़रअंदाज नहीं कर सकता है कि जम्मू और कश्मीर को मुख्यधारा में एकीकृत करना एक आवश्यक कदम था जो बहुत लंबे समय तक देरी से हो गया था। इस संबंध में बाधाएं मुख्य रूप से प्रगति को बढ़ावा देने के बजाय यथास्थिति बनाए रखने की मांग करने वाले हितों से उपजी हैं। यह आवश्यक है कि हम अपनी सीमाओं को प्रभावी ढंग से सुरक्षित रखने के चुनौतीपूर्ण प्रयास के लिए पूरी ईमानदारी से समर्पित करें, जिसमें जीवंत गांवों के कार्यक्रम जैसी सहायक पहल भी शामिल है। समवर्ती रूप से, जैसा कि वैश्विक प्रभाव हमारे रोजमर्रा के जीवन में तेजी से घुसपैठ कर रहा है, हमारे लिए जागरूकता की खेती करना और उन मुद्दों से निपटने के लिए रणनीतियों को विकसित करना महत्वपूर्ण है जो सामान्य माना जाता है। ये चुनौतियां विभिन्न रूपों को ले सकती हैं, जिनमें डिजिटल प्रौद्योगिकी, वित्त विचारधारा और यहाँ तक कि लोगों की आवाजाही भी शामिल है।
जिस तरह अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्र का क्षेत्र विकसित प्रथाओं द्वारा प्रस्तुत बाधाओं का सामना करता है, उसी तरह राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए हमारा दृष्टिकोण इन आधुनिक खतरों को दूर करने के लिए समान रूप से विकसित होना चाहिए। विदेश नीति एक जटिल और बहुमुखी क्षेत्र है जो हमारे रोजमर्रा के अस्तित्व के विभिन्न आयामों को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करती है, अनिवार्य रूप से हमारी सुरक्षा, कल्याण, भविष्य की संभावनाओं और उपलब्ध अवसरों के लिए गहन व्यक्तिगत प्रभाव को ले जाती है। यह न केवल लेन देन की बातचीत को शामिल करता है, बल्कि सहकारी प्रयासों को भी शामिल करता है, विशेष रूप से अर्थशास्त्र और प्रौद्योगिकी के दायरे में राष्ट्रों के बीच आधुनिक संबंधों की परस्पर स्वरूप को उजागर करता है। जबकि ऐसे स्थायी तत्व हैं जो परिवर्तन के दबावों के बीच लगातार बने हुए हैं, विदेश नीति का ओवरआर्चिंग थीम शक्ति और प्रभाव को बढ़ाने के दोहरे उद्देश्यों पर केंद्रित है, यह राष्ट्रीय लक्ष्यों के लिए हो या अधिक सामूहिक अच्छा हो। इसके अलावा विदेश नीति अक्सर प्रतिस्पर्धी विचारों, मूल्यों और सांस्कृतिक दृष्टिकोणों की एक प्रतियोगिता का प्रतीक है। सभी भविष्य के लिए एक सुसंगत दृष्टि को स्पष्ट करने के लिए प्रयास करते हैं जो हम सामूहिक रूप से साझा करते हैं। ये विभिन्न आयाम दोनों पारंपरिक और समकालीन सह अस्तित्व और एक तेजी से गतिशील फैशन में बातचीत करते हैं, विशेष रूप से वैश्विक अन्योन्याश्रयता और अंतर संबंधों की विशेषता वाले युग में। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का परिदृश्य अब अधिक विविध एरेनास और एकीकरण के अभूतपूर्व स्तरों के साथ सामने आता है। हमारे जीवन पर विदेश नीति के महत्वपूर्ण प्रभाव को देखते हुए हम में से प्रत्येक के लिए सक्रिय रूप से जुड़े रहने और राष्ट्रों के बीच खेले जाने वाले रणनीतिक खेलों के बारे में सूचित करना महत्वपूर्ण है। हमारी जागरूकता और भागीदारी केवल वैकल्पिक नहीं है, वे एक ऐसी दुनिया में एक नागरिक कर्तव्य का प्रतिनिधित्व करते हैं जहां विदेशी सरकारों के कार्य और निर्णय सीधे हमारे जीवन और हमारे समाज के भविष्य को प्रभावित कर सकते हैं। जैसा कि हम विभिन्न चुनौतियों, बाधाओं, उलझी हुई आदतों और अप्रत्याशित घटनाओं के माध्यम से नेविगेट करते हैं, युवा पीढ़ी के लिए भारत पर वर्तमान वैश्विक परिप्रेक्ष्य को समझना तेजी से महत्वपूर्ण है। पिछले कुछ वर्षों में हमने कई मुद्दों का सामना किया है जिन्होंने पूर्वव्यापी में विपत्ति पर काबू पाने के लिए हमारी प्रतिष्ठा को बढ़ाया है।
भारत के राजनीतिक कद का विकास, इसके बढ़ते आर्थिक महत्व के साथ मिलकर तकनीकी कौशल को आगे बढ़ाना और भारतीय प्रवासी की उपलब्धियों के साथ साथ सांस्कृतिक पदचिह्न का विस्तार करना राष्ट्र को विश्व मंच पर एक नए स्तर की प्रमुखता के लिए प्रेरित कर रहा है। हालांकि यह स्पष्ट है कि महत्वपूर्ण प्रयास अभी भी आगे हैं। वैश्विक धारणाओं में एक अचूक बदलाव है, एक बढ़ती पावती के साथ कि भारत अपने पैर और दिशा खोजने लगा है। विशेष रूप से कुछ विश्लेषकों ने टिप्पणी की है कि प्रधानमंत्री मोदी ने देश को इस तरह से मजबूत करने में कामयाब रहे हैं कि कुछ लोगों को प्रत्याशित हो सकता है। यह परिवर्तन न केवल भारत के लिए एक नया अध्याय है, बल्कि वैश्विक प्रवचन और विकास में सार्थक रूप से योगदान करने की अपनी क्षमता की व्यापक स्वीकृति भी है। एक बढ़ती जागरूकता है कि आज दुनिया के सामने आने वाली प्रमुख चुनौतियों को भारत की भागीदारी और प्रतिबद्धता के बिना प्रभावी ढंग से संबोधित नहीं किया जा सकता है। यह भारत के लिए वैश्विक समुदाय के साथ अपने संबंधों को फिर से परिभाषित करने और मजबूत करने के लिए एक महत्वपूर्ण क्षण का प्रतिनिधित्व करता है। भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए यह एक महत्वपूर्ण समय भी है। जी बीस की अध्यक्षता को पकड़कर भारत को दुनिया के बाकी हिस्सों में अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन करने के लिए एक मूल्यवान मंच प्रदान किया गया। अभिनव प्रस्तावों की शुरुआत के माध्यम से चर्चाओं का मार्गदर्शन करना, सदस्य देशों के बीच एकता को बढ़ावा देना, कार्रवाई योग्य योजनाओं को विकसित करना और जी बीस सदस्यता के विस्तार की वकालत करना, भारत ने अपने प्रभाव और नेतृत्व का दावा करने के लिए इस अवसर को अधिकतम किया। ऐसे व्यक्तियों के लिए जो जीवन में अपनी यात्रा शुरू कर रहे हैं, मुझे इस बात पर जोर देना चाहिए कि उनके लिए आत्मविश्वास की एक बढ़ती भावना को गले लगाने का हर औचित्य है। वर्तमान में भारत दृढ़ संकल्प द्वारा ईंधन वाले एक राष्ट्र के रूप में खड़ा है, दूरदर्शी विचारों से समृद्ध है और वैश्विक मंच पर अपने कद को बढ़ाने के लिए एक अटूट दृढ़ता द्वारा संचालित है। जिन लोगों ने पिछले 75 वर्षों में हमारी प्रगति में देखा और भाग लिया है, वे वास्तव में उस उल्लेखनीय परिवर्तन की सराहना कर सकते हैं जो वर्तमान में हो रहा है और इसके द्वारा प्राप्त किए गए सकारात्मक परिणामों को स्वीकार करता है।
हालांकि मेरा मानना है कि वे सभी एक आम धारणा को साझा करते हैं, यहाँ तक कि यहाँ तक कि दुनिया चुनौतियों और अनिश्चितताओं से भरे एक नए युग का सामना करती है, हमारा महत्व कभी भी अधिक नहीं रहा है। सही मार्गदर्शक नेतृत्व के साथ हमारे पास ट्यूमर पानी के माध्यम से नेविगेट करने की क्षमता है और आगे झूठ बोलने वाले अवसरों को जब्त कर लिया गया है। इन लक्ष्यों का पीछा करते समय हम जो विश्वास छोड़ते हैं, वह मूलभूत लक्षणों में से एक है जो भारत के सार को परिभाषित करता है। अध्याय चार, कल में एक यात्रा। इस अध्याय में हम भविष्य की खोज में लगते हैं, महत्वपूर्ण प्रगति और परिवर्तनों को फिर से दर्शाते हैं जिन्होंने हमारे वर्तमान को आकार दिया है और हमारी यात्रा को आगे बढ़ाने के लिए जारी रहेगा। कथा में इस बात का उल्लेख होगा कि समय की यात्रा की तरह नवाचारों और सफलताओं को कैसे बहुत कुछ हमें संभावना के दायरे में लाने की शक्ति है जो आगे झूठ बोलते हैं, जिससे हमें यह कल्पना करने की अनुमति मिलती है कि अभी तक क्या आना बाकी है। जैसा कि हम इस अध्याय के माध्यम से नेविगेट करते हैं, हम पिछले अनुभवों से सीखे गए पाठों को प्रतिबिंबित करेंगे, जबकि भविष्य के क्षितिज में हमें इंतजार करने वाले असीम अवसरों पर अपनी जगहें सेट करते हैं। आपका प्रशिक्षण अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी और डेटा को शामिल करता है। आज की दुनिया में राष्ट्रीय सुरक्षा और वैश्वीकरण के बीच परस्पर क्रिया एक महत्वपूर्ण ध्यान केंद्रित है। जैसे जैसे राष्ट्र व्यापार, संचार और प्रौद्योगिकी के माध्यम से तेजी से जुड़ जाते हैं, यह विचार करना आवश्यक है कि वैश्वीकरण के लाभों के साथ सुरक्षा उपायों को कैसे संतुलित किया जा सकता है। यह संतुलन अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण है, जबकि यह सुनिश्चित करते हुए कि देश अपने हितों की रक्षा कर सकते हैं और अपनी संप्रभुता बनाए रख सकते हैं। चल रही चुनौती एक वैश्विक अर्थव्यवस्था और समाज की जटिलताओं को नेविगेट करना है, जबकि सभी राष्ट्रीय सुरक्षा की सुरक्षा करते हैं। वर्ष 2014 तक भारत दुनिया के बाकी हिस्सों की तरह वैश्वीकरण की सामंजस्यपूर्ण धुनों से खुद को मंत्रमुग्ध और आराम से पाया। देश के परिदृश्य को बदल दिया गया क्योंकि इसने तेजी से परस्पर जुड़े दुनिया द्वारा लाए गए अवसरों और प्रभावों को अपनाया। यूरोपीय परियोजना की नींव को हिला देने वाली पहली बड़ी घटना ब्रेक्सिट थी, जिसने यूरोपीय संघ की एकता और स्थिरता के लिए महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना किया। उस विघटन के कुछ समय बाद संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति के रूप में डोनाल्ड ट्रंप के चुनाव ने इसके साथ अमेरिका फर्स्ट नीति की ओर एक निर्णायक बदलाव किया।
शुरू में चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच एकमात्र सामरिक प्रतिद्वंद्विता लग रही थी, धीरे धीरे एक अधिक गहन और गंभीर संघर्ष में विकसित हुई, जिसमें अंतर्निहित तनावों का खुलासा किया गया था जिसे अब नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था। इनमें से प्रत्येक घटना ने केंद्रित आर्थिक और तकनीकी शक्ति में निहित दबाव वाली कमजोरियों को उजागर किया। जैसा कि दुनिया ने इन परिवर्तनों से जूझने की कोशिश की, कोविड उन्नीस महामारी का प्रकोप एक महत्वपूर्ण क्षण बन गया, जो कई अर्थव्यवस्थाओं में उभरने वाली नाजुकता को अनसुना कर रहा था, जो कि सभी के ऊपर वैश्विक दक्षता को प्राथमिकता देता था। इस संकट के मद्देनजर डिजिटल ट्रस्ट और पारदर्शिता पर नए सिरे से ध्यान केंद्रित करने के साथ साथ लचीला और भरोसेमंद आपूर्ति श्रृंखलाओं के लिए आवश्यकता पर एक सहमति थी। इन वैश्विक चुनौतियों को कम करना अफगानिस्तान से अमेरिकी बलों की अचानक और अराजक वापसी थी, जिसने लंबे समय से भू राजनीतिक गतिशीलता में एक महत्वपूर्ण मोड़ को चिह्नित किया, जिससे कई मुद्दों को अनसुलझा हो गया। लगभग समवर्ती रूप से यूक्रेन में संघर्ष भड़क गया। आगे हमारी दुनिया की परस्पर संबंध को दर्शाया गया और हम सभी इस तरह के संघर्षों से प्रभावित हैं। इसके अतिरिक्त पश्चिम एशिया में अस्थिर स्थिति खतरनाक स्तर तक पहुंच गई, जिससे क्षेत्रीय अस्थिरता और संघर्ष के बारे में हमारी सबसे खराब चिंताओं को पूरा किया गया। साथ में ये घटनाएं हमारे वैश्विक दुनिया की जटिलताओं और ऐसे अशांत समय को नेविगेट करने के लिए सहकारी समाधानों के लिए अनिवार्य के रूप में काम करती हैं। हम वैश्विक राजनीति के नकारात्मक पहलुओं का पुनरुत्थान देख रहे हैं, जिनमें से कई का मानना था कि अतीत के अवशेष बन गए थे। यह एक महत्वपूर्ण सवाल उठाता है, क्या हम वास्तव में इस बदलाव का अनुमान लगाने में विफल रहे थे, या क्या हम बस अपने आस पास की वास्तविकताओं के बारे में इनकार कर रहे थे? ऐसा लगता है कि उत्तर बीच में कहीं न कहीं है। शायद हमारे इनकार का एक संयोजन और शक्तिशाली निहित स्वार्थों से एक मजबूत प्रभाव जो भविष्य के लिए आशावादी बने रहने के लिए हमारी अंतर्निहित इच्छा का लाभ उठाते हुए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को विचलित करने या शांत करने में कामयाब रहा। वैश्वीकरण के आसपास के आशावादी आख्यानों जो हमने सोचा था कि पूरी तरह से हल किया गया था, अब नाटकीय रूप से हमारे प्रवचन को नए सिरे से ताकत के साथ फिर से शुरू कर दिया है। विश्व राजनीति का परिदृश्य प्रौद्योगिकी, वित्त, व्यापार और प्राकृतिक संसाधनों के बीच मौजूद अन्योन्याश्रय के जटिल वेब से जूझ रहा है, जिनमें से सभी सुरक्षा, संप्रभुता, गोपनीयता और मौलिक मूल्यों से संबंधित चिंताओं को दबाने के साथ साथ सभी सह अस्तित्व में हैं।
एक तरफ गहरे कनेक्शन और सहयोग की ओर ड्राइव हमें आगे से आग्रह करता है, जबकि दूसरी ओर हमें संभावित कमजोरियों और जोखिमों की याद दिलाई जाती है जो इस तरह की अन्योन्याश्रयता के साथ होती हैं। इन जटिल विरोधाभासों को नेविगेट करने से हमारी रचनात्मक समस्या समाधान क्षमताओं को परीक्षण में डाल दिया जाएगा। वर्तमान तनाव जो हम सामना करते हैं वह न केवल वर्तमान का प्रतिबिंब है, बल्कि भविष्य के लिए हमारे दर्शन के साथ गहराई से उलझा हुआ है। यह इस स्पष्ट संदर्भ के भीतर है कि हम अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए एक नए ढांचे पर पुनर्विचार और पुनर्विचार करने का अवसर पा सकते हैं, एक ऐसा जो राष्ट्रों के विविध मूल्यों और हितों के साथ साथ रोजगार और सांस्कृतिक गतिशीलता से संबंधित विचार से अधिक है। इस अराजकता में से संभावित रूप से एक वैश्विक आदेश को फिर से उत्पन्न किया जा सकता है जो हमारे समय की बहुमुखी चुनौतियों के लिए लचीला और उत्तरदायी दोनों है। 21वीं सदी की शुरुआत सकारात्मक विकास द्वारा चिह्नित नहीं की गई थी। वास्तव में शुरुआत में 11 सितंबर 2001 को न्यूयॉर्क में विनाशकारी हमलों ने वैश्विक राजनीति और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के पाठ्यक्रम को काफी प्रभावित किया। इन हमलों के नतीजों ने दुनिया भर में पुनः प्रस्तुत किया, अगले 20 वर्षों के लिए वैश्विक एजेंडे पर हावी हो गया। बाद में ट्रांसपेरिंग की जाने वाली कई घटनाएं उस समय अप्रत्याशित थीं, जिनमें आश्चर्यजनक तरीके भी शामिल थे, जिसमें एक राष्ट्र की प्राथमिकताएं अनजाने में दूसरे के लिए अवसर पैदा कर सकती थीं। इस गुंबददार अवधि को इराक में एक अनुचित सैन्य सगाई द्वारा और अधिक बढ़ा दिया गया था, जो अप्रत्याशित और जटिल परिणामों की एक श्रृंखला में सर्पिल था। इसके साथ ही आर्थिक परिदृश्य पर एक ऐसी दुनिया जो धीरे धीरे एशियाई वित्तीय संकट से उबर रही थी, ने खुद को केवल 10 वर्षों के भीतर वैश्विक आर्थिक मंदी में गिरा दिया। 2001 में विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ के लिए चीन के परिग्रहण ने वैश्वीकरण के एक नए युग की शुरुआत को चिह्नित किया, जिसने दुनिया भर के विभिन्न देशों में राजनीतिक और सामाजिक गतिशीलता को काफी प्रभावित किया। कई राष्ट्र इस नए आर्थिक ढांचे के भीतर प्रतिस्पर्धी बने रहने के लिए संघर्ष करते थे, उनके पैमाने से संबंधित चुनौतियों, उनके आर्थिक मॉडल की अंतर्निहित प्रकृति या चीन में पर्याप्त सरकारी सब्सिडी द्वारा प्रदान किए गए भारी लाभ। प्रतिस्पर्धा करने में असमर्थता ने अंततः कुछ उद्योगों और समुदायों के खोखले बाहर के रूप में वर्णित किया जा सकता है, जिसने बदले में इस तरह के आर्थिक बदलावों के निहितार्थ पर नए राजनीतिक आंदोलनों और चर्चाओं को जन्म दिया।
समय के साथ इन परिवर्तनों ने समाजों में प्रतिक्रियाओं और अनुकूलन के एक जटिल अंतर को बढ़ावा दिया है, क्योंकि वे इस वैश्विक परिवर्तन के परिणामों से जूझते हैं। इन विस्तारित रुझानों के दौरान विभिन्न क्षेत्रों और राष्ट्रों को अद्वितीय चुनौतियों और अवसरों का सामना करना पड़ा जो उनकी परिस्थितियों के लिए विशिष्ट थे। रोजगार के मुद्दों, तकनीकी नवाचारों की सुरक्षा और हमारे तेजी से डिजिटल परिदृश्य में संवेदनशील डेटा की सुरक्षा के बारे में एक जागरूकता महत्वपूर्ण प्राथमिकताओं के रूप में उभरा। जैसे जैसे दुनिया अधिक परस्पर जुड़ी हुई, इन देशों के भीतर अनुभव किए गए घरेलू उथल पुथल और परिवर्तनों ने अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य पर अधिक शक्तिशाली रूप से प्रतिध्वनित करना शुरू कर दिया, वैश्विक गतिशीलता और उन तरीकों से बातचीत को प्रभावित किया जो पहले से कम स्पष्ट थे। जैसा कि हमने 2010 के निष्कर्ष पर पहुंचा, यह तेजी से स्पष्ट हो गया कि वैश्विक शासन के मूलभूत पहलू महत्वपूर्ण परिवर्तन से गुजर रहे थे। उभरते रुझानों ने प्रमुख शक्तियों के बीच बढ़े हुए अस्थिरता और गहन प्रतिद्वंद्विता की ओर एक बदलाव का सुझाव दिया, जो पहले से स्वीकार किए गए मानदंडों को प्रश्न में डालते हैं। हालांकि जो दुनिया को आश्चर्यचकित कर रहा था, वह एक भयावह घटना का आगमन था, एक महामारी जो कई पहले से ही तनावपूर्ण वैश्विक परिदृश्य के लिए एक बार साथ एक सदी के झटके के रूप में लेबल करेंगे। इसके शीर्ष पर अफगानिस्तान और यूक्रेन में संघर्षों के बाद और भी अधिक अनिश्चित भविष्य में योगदान दिया है। यह स्पष्ट है कि अब हम खुद को एक अलग अलग दुनिया में पाते हैं, एक जो बहादुरी को बाहर नहीं करता है, बल्कि कई चिंताओं और चुनौतियों को आगे बढ़ाता है। महान शक्ति प्रतिद्वंद्विता की गतिशीलता को बढ़ाना। हाल के वर्षों में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का परिदृश्य नाटकीय रूप से विकसित हुआ है, जिसमें राष्ट्र वैश्विक मंच पर खुद को मुखर करने का प्रयास करते हैं। महान बिजली प्रतियोगिता की धारणा तेजी से प्रमुख हो गई है, क्योंकि प्रमुख राज्य अपने प्रभाव और सुरक्षा को बढ़ाने के लिए एक रणनीतिक प्रतियोगिता में संलग्न हैं। इस प्रतिद्वंद्विता में सैन्य आसन, आर्थिक युद्धाभ्यास और तकनीकी प्रगति सहित कारकों की एक भीड़ की विशेषता है। प्रतियोगिता पूरी तरह से शत्रुता द्वारा परिभाषित नहीं है। इसमें राजनयिक व्यस्तताएं, गठजोड़ और मौजूदा अंतर्राष्ट्रीय आदेश को फिर से खोलने के प्रयास भी शामिल हैं।
चूंकि ये गतिशीलता जारी है, इसलिए नीति निर्माताओं और विश्लेषकों के लिए महान बिजली प्रतियोगिता की पेचीदगियों को समझना महत्वपूर्ण है। वैश्विक मामलों की हमारी समझ को प्रभावित करने वाले मूलभूत मान्यताओं में सबसे आगे आज के अंतर्राष्ट्रीय ढांचे में संयुक्त राज्य अमेरिका का निर्विवाद महत्व है। फिर भी यह स्पष्ट है कि अफगानिस्तान और इराक में लंबे समय तक सैन्य संलग्नक अक्सर दो अंतहीन युद्ध के रूप में संदर्भित किया जाता है, अमेरिकी राजनीतिक परिदृश्य पर गहरा प्रभाव पड़ा। इन संघर्षों को एक उदाहरण में अस्पष्ट उद्देश्यों के मिश्रण और दूसरे में पूरी तरह से अनावश्यक होने की भावना की विशेषता थी। जबकि दोनों युद्धों के लिए औचित्य के बारे में चर्चा उन लोगों के बीच जारी रह सकती है जो ऐसे मामलों में रुचि बनाए रखते हैं जो ट्रांसपायर्ड किया है उसे बदला नहीं जा सकता है। अंततः संयुक्त राज्य अमेरिका इन अनुभवों से काफी कमजोर स्थिति में उभरा है, जो इन क्षेत्रों में अपनी भागीदारी के गहरे और स्थायी परिणामों को दर्शाता है। इस समय सीमा के दौरान आर्थिक तनाव की एक अतिरिक्त परत बढ़ने लगी, एक ऐसी घटना जो कुछ हद तक संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा विडंबनापूर्ण रूप से उकसाया गया था। वैश्वीकरण की रूपरेखा जो अमेरिकी आबादी के एक महत्वपूर्ण हिस्से में चैंपियन थी, ने वास्तव में बहुत ताकत और क्षमताओं को कम करने के लिए शुरू कर दिया था, जो एक बार इसे बढ़ा दिया गया था। इस मॉडल को बनाए रखने के लिए अंतिम और निश्चित रूप से सबसे कम ठोस तर्क निर्भरता के महत्व के बारे में दावे पर टिकी हुई है, जो पहले से ही स्थापित हो चुकी है। हालांकि अमेरिकी विनिर्माण कौशल और इसके तकनीकी नेतृत्व के लिए नतीजे शुरू में एक राजनीतिक बैकलैश को उकसाने के लिए पर्याप्त स्पष्ट थे, जो आगे एक राष्ट्रीय सुरक्षा चिंता में क्रिस्टलीकृत हो गया। डोनाल्ड ट्रंप की अध्यक्षता ने निर्विवाद रूप से इस कथा में एक महत्वपूर्ण बदलाव का प्रतिनिधित्व किया, लेकिन इन मुद्दों के आसपास की चर्चा बिडेन प्रशासन के दौरान विकसित और गहराई हासिल करने के लिए जारी रही, अंततः हाथ में चुनौतियों के लिए एक अधिक प्रणालीगत दृष्टिकोण में प्रकट हुई। इन अनफोल्डिंग इवेंट्स के संचयी परिणाम ने संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए एक रणनीतिक परिवर्तन किया है, जो अपने विदेश नीति रुख में एक उल्लेखनीय परिवर्तन और अंतर्राष्ट्रीय जुड़ाव के लिए एक पुनर्परिभाषित ढांचा द्वारा दर्शाया गया है, जो अब वैश्विक समुदाय के लिए प्रस्तुत करता है। हम जिन वर्तमान परिस्थितियों को देख रहे हैं, वे अचानक विकसित नहीं हुई, बल्कि वे समय के साथ विकसित हुए हैं।
सार्वजनिक प्रवचन में अक्सर इस्तेमाल की जाने वाली बयानबाजी के बावजूद यह तेजी से स्पष्ट हो गया है कि वर्ष 2008 के बाद से अमेरिकी पावर प्रक्षेपण में एक उल्लेखनीय संयम रहा है। इस प्रवृत्ति के साथ साथ संयुक्त राज्य अमेरिका के पास ओवरएक्सटेंशन के मुद्दे को कम करने के प्रयास चल रहे हैं। सामना किया। यह पैटर्न तीन अलग अलग राष्ट्रपति प्रशासन के अनुरूप बना हुआ है, भले ही इस तथ्य को खुले तौर पर स्वीकार नहीं किया गया हो। जब सैन्य उपस्थिति, अंतर्राष्ट्रीय मामलों में अमेरिकी भागीदारी का दायरा या उस गतिविधियों की प्रकृति जैसे कारकों की जांच की जाती है, तो वह स्पष्ट रूप से देख सकता है कि संयुक्त राज्य अमेरिका पिछले वर्षों की तुलना में एक अलग दृष्टिकोण का प्रदर्शन कर रहा है। यह विकसित होने वाला अमेरिका अपनी क्षमताओं और वैश्विक परिदृश्य की जटिलताओं दोनों की अधिक व्यावहारिक समझ को गले लगाता है। चूंकि यह अपने अंतर्राष्ट्रीय उद्देश्यों को पूरा करने का प्रयास करता है, इसलिए ऐसा करने की दिशा में ध्यान देने योग्य बदलाव है जो अधिक आर्थिक रूप से टिकाऊ है। अमेरिकी विदेश नीति के लिए एक संभावित भविष्य में दुनिया के विभिन्न क्षेत्रों में अपतटीय संतुलन के रूप में एक व्यापक रणनीति को अपनाना शामिल है। यह दृष्टिकोण अमेरिका को अपने जोखिम को बढ़ाने के बिना अपने प्रभाव को बनाए रखने में सक्षम करेगा। इस विकसित होने वाले रुख का एक महत्वपूर्ण पहलू घरेलू प्राथमिकताओं को पुनर्जीवित करने और अपनी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के बीच अधिक अनुकूल संतुलन का पीछा करेगा। यह संतुलन अधिनियम आवश्यक है क्योंकि राष्ट्र इस बात पर प्रतिबिंबित करता है कि लगातार एक ऐसी दुनिया में स्थिति कैसे है जो लगातार बदल रही है। आज की दुनिया में एक बहुध्रुवीय परिदृश्य की ओर बदलाव और रणनीतिक स्वतंत्रता के उदय की तेजी से स्पष्ट समझ है जो हमारे वर्तमान भू राजनीतिक जलवायु को परिभाषित करती है। यह शिफ्ट राष्ट्रों को नए रास्ते और विकल्पों का पता लगाने के लिए मजबूर करती है, जबकि एक साथ स्थापित गठबंधनों को मजबूत करती है। इसके अलावा वैश्विक मंच पर संयुक्त राज्य अमेरिका की स्थिति को खतरे में डालने वाली विभिन्न चुनौतियों के बारे में एक गहरी जागरूकता मौजूद है, साथ ही इस स्वीकार्यता के साथ कि इन चुनौतियों ने महत्वपूर्ण कर्षण प्राप्त किया है। हाथ में दबाव का मुद्दा यह है कि क्या संयुक्त राज्य अमेरिका प्रभावी रूप से अपनी भूमिका को फिर से आश्वस्त कर सकता है और इस विकसित वातावरण के लिए खुद को अनुकूलित कर सकता है।
अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के लिए यह कूटनीति के लिए एक मौलिक रूप से नए दृष्टिकोण में तब्दील हो जाता है, एक जो कि उन सीमाओं का सामना करता है जो समकालीन दुनिया की जटिलताओं को दर्शाने वाली अधिक आधुनिक और सहयोगी भागीदारी को बनाने के महत्व को पहचानता है। जैसा कि हम वैश्विक मंच पर सामने आने वाली घटनाओं का निरीक्षण करते हैं, यह तेजी से स्पष्ट हो जाता है कि चीन सत्ता पर चढ़ रहा है। चीन और अन्य देशों के प्रक्षेपवक्रों के बीच यह संबंध नज़रअंदाज करना मुश्किल है। एक दुर्जेय वैश्विक शक्ति का उद्भव एक असाधारण घटना है और इस बढ़ती हुई इकाई की विशिष्ट प्रकृति, साथ ही इसकी वैचारिक रुख और सांस्कृतिक पहचान अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में परिवर्तन की धारणा के लिए महत्वपूर्ण रूप से प्रतिपादन करती है। जबकि सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक यूएसएसआर के संघ ने इस स्थिति के साथ कुछ सामान्यताओं का प्रदर्शन किया, इसमें विश्व अर्थव्यवस्था में प्रमुख भूमिका का अभाव था जो चीन के पास वर्तमान में है। नतीजतन अब हम उन परिदृश्यों का सामना कर रहे हैं जो 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में प्रबल थे। चीन की विस्तारित क्षमताओं के प्रभाव विशेष रूप से गहन हैं, खासकर जब यह विचार करते हुए कि इसकी घरेलू क्षमता वैश्विक मंच पर इसकी बातचीत को कैसे प्रभावित कर रही है। इसने कनेक्टिविटी, प्रौद्योगिकी और व्यापार जैसे क्षेत्रों में शक्ति और प्रभाव की विकसित गतिशीलता के आसपास काफी प्रवचन दिया है। इसके अतिरिक्त हमने एशिया के विभिन्न क्षेत्रों में क्षेत्रीय विवादों से संबंधित तनावों में उल्लेखनीय वृद्धि देखी है। कई समझौतों और समझ जो एक बार ठोस और विश्वसनीय लग रहे थे, अब उन्हें सवाल में कहा जा रहा है, जिससे अनिश्चितता का माहौल बन गया है। भारत विशेष रूप से अपनी खुद की चुनौतियों का सामना करना पड़ा है, विशेष रूप से वर्ष 2020 में अपने सीमा संबंधों के विषय में, जिसने इस क्षेत्र के भीतर चिंताओं को बढ़ाने में योगदान दिया है। जैसे जैसे समय बढ़ता है, हम विकसित होने वाले भू राजनीतिक परिदृश्य के बारे में अधिक अंतर्दृष्टि और उत्तरों को उजागर करने की उम्मीद कर सकते हैं। यह तेजी से स्पष्ट हो गया है कि एक बहुध्रुवीय एशिया की स्थापना न केवल इस क्षेत्र के लिए ही महत्वपूर्ण है, बल्कि वैश्विक स्तर पर एक मल्टीपोलर दुनिया के लिए एक आधारशिला के रूप में है। यह संक्रमण अब इतिहास के किसी भी पिछले क्षण की तुलना में अधिक दबाव डाल रहा है। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि यह विकास प्रमुख विश्व शक्तियों के बीच बढ़ी हुई प्रतिस्पर्धा की पृष्ठभूमि के बीच होगा, जिससे इस प्रतिद्वंद्विता की गतिशीलता को समझने के लिए आवश्यक हो जाएगा और आने वाले वर्षों में यह कैसे प्रकट हो सकता है।
दिलचस्प बात यह है कि रामायण का प्राचीन महाकाव्य मूल्यवान सबक और दृष्टिकोण प्रदान करता है, जो इन जटिल बातचीत की हमारी समझ में सहायता कर सकते हैं। रामायण के विशाल टेपेस्ट्री के भीतर एक आकर्षक कथा है, जो दो प्रतिष्ठित ऋषियों के बीच भयंकर प्रतिस्पर्धा के इर्द गिर्द घूमती है। एक ऋषि एक गहराई से घिरी हुई शक्ति का प्रतिनिधित्व करता है, जबकि दूसरा मान्यता के लिए प्रयास करने वाले एक दफन बल की भावना का प्रतीक है। उनकी प्रतिद्वंद्विता राजा कौशिका द्वारा एक दुस्साहसी प्रयास के लिए अपनी जड़ों का पता लगाती है, ताकि ऋषि वासिष्ठा से संबंधित असाधारण रूप से फलदायी गाय को जबरन प्राप्त किया जा सके। इस टकराव का समापन एक भयंकर लड़ाई में हुआ, जिसके कारण कौशिका के बेटों और उनके पूरे सैन्य बल का विनाशकारी निधन हो गया। इस हार के बाद कौशिका ने प्रतिशोध और शक्ति की मांग की, कठोर तपस्या की, जिसने उन्हें असाधारण हथियारों तक पहुंच प्रदान की। हालांकि अपनी नई शक्ति के बावजूद वह वास्तथा पर काबू पाने के अपने प्रयासों में लड़खड़ाते रहे। अविभाजित कौशिका ने अपनी प्रार्थनाओं को तेज कर दिया और धीरे धीरे ऋषियों के पदानुक्रम के माध्यम से चढ़े, केवल यह पता लगाने के लिए कि ऋषि के शिखर को प्राप्त करना एक कठिन प्रयास था। उनकी यात्रा एक महत्वपूर्ण दोष से जटिल थी, उनके स्वभाव के आगे झुकने की प्रवृत्ति अक्सर तुच्छ उत्तेजनाओं पर उनकी क्षमताओं को बर्बाद कर देती है। ये उकसावे न केवल वासिष्ठा के साथ उनकी लंबे समय से दुश्मनी से उत्पन्न हुए, बल्कि दूसरों द्वारा उनके रास्ते में रखे गए लगातार विकर्षणों से भी। भगवान ब्रह्मा से राजऋषि के रूप में मान्यता नहीं देने की इच्छा रखते हुए कौशिका ने एक ब्रह्मर्षि की सम्मानित स्थिति के लिए खुद को ऊंचा करने की आकांक्षा की। फिर भी उनकी महत्वाकांक्षा ने उन्हें वासिष्ठा से सीधे सत्यापन की तलाश की, महत्वपूर्ण मान्यता प्राप्त करने के बाद भी उनके असंतोष को रेखांकित किया। दो ऋषियों की यह गाथा समकालीन वैश्विक राजनीति की गतिशीलता के साथ गहराई से गूंजती है। बढ़ती शक्तियां लगातार अपनी जगह को बाहर निकालने का प्रयास करती हैं, अक्सर स्थापित प्रतिमानों के खिलाफ खुद को मापती हैं। इन उभरती हुई संस्थाओं में से कुछ को पिछली शिकायतों से प्रेरित किया जाता है, जबकि अन्य अपने रास्तों को शांति की अधिक भावना के साथ नेविगेट करते हैं। हालांकि बिजली की गतिशीलता को फिर से व्यवस्थित करने की जटिल प्रक्रिया में केवल मौजूदा शक्तियों के सम्मान को अर्जित करना अक्सर कम हो जाता है। एक समान प्रतिभागी के रूप में औपचारिक पावती के लिए एक अंतर्निहित तड़प मौजूद है।
इस तरह के प्रयासों को बढ़ाने वाली जलती हुई महत्वाकांक्षा एक मानसिकता को बढ़ावा दे सकती है जो किसी भी कीमत पर जीत को प्राथमिकता देती है। प्रतिस्पर्धा का यह बाजार विश्व स्तर पर एक नियमाधारित आदेश की स्थापना के लिए एक दुर्जेय चुनौती पर जोर देता है। प्रासंगिक रूप से किसी को यह याद रखना चाहिए कि संलग्न शक्तियां बहुत कुछ ऋषि वासिष्ठा की तरह महत्वपूर्ण प्रभाव को कम करते हैं जो आसानी से सबविटेड नहीं होता है। यदि कोई पूरे इतिहास में एक निरंतरता की पहचान करता है तो यह राजनीतिक संदेह का लगातार धागा होगा। अंततः सार्वजनिक भावना की परवाह किए बिना यहाँ तक कि निकटतम सहयोगियों को अक्सर विचलन के संकेतों के लिए सावधानी से देखा जाता है। इसका एक मार्मिक चित्रण क्वीन कैकेयी के अशांत विचारों में पाया जाता है, जो राम के राज्याभिषेक दिवस पर उनके बेटे भरत की अनुपस्थिति के दौरान है। उनके भविष्य के बारे में उनकी चिंताओं की संभावना उनके जोड़ तोड़ की नौकरानी मंथरा द्वारा बढ़ी थी, जिन्होंने अपनी असुरक्षाओं को रोक दिया और राजा दशरथ द्वारा दी गई दो वरदानों में निहित अनुचित मांगों पर कार्रवाई करने का आग्रह किया। यह स्थिति यह उदाहरण देती है कि एक छोटी इकाई एक अधिक शक्तिशाली एक की कमजोरियों का फायदा उठा सकती है, एक ऐसा व्यवहार जो हमारे वर्तमान भू राजनीतिक परिदृश्यों में रुझानों को दर्शाता है। व्यक्तिगत गतिशीलता से परे अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की मूलभूत वास्तविकताएं प्रतिस्पर्धा और लाभों की खोज पर टिका होती हैं। वैश्वीकरण और सामूहिक अच्छे के बारे में व्यापक चर्चा के बावजूद राष्ट्र अक्सर ठंडे रूप से गणना किए गए निर्णयों में संलग्न होते हैं जो अपने तत्काल हितों का पक्ष लेते हैं। दुनिया वास्तव में विकसित हो सकती है, फिर भी कई मायनों में यह अक्सर अपने अतीत को दर्पण करना जारी रखता है। वेस्टफेलियन राजनीति से परे परिदृश्य की खोज। वेस्टफेलियन राजनीति का ढांचा, जो सत्रहवीं शताब्दी के मध्य में वेस्टफेलिया की शांति से उभरा, ने राज्य संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता के सिद्धांतों की स्थापना की। हालांकि जैसा कि हम खुद को एक तेजी से परस्पर जुड़ी हुई दुनिया में पाते हैं, इस पारंपरिक प्रतिमान से परे उन जटिलताओं और चुनौतियों में तल्लीन करना आवश्यक है। वैश्वीकरण, तकनीकी प्रगति और जलवायु परिवर्तन और प्रवासन जैसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों ने राजनीतिक अधिकार और शासन को कैसे समझते हैं, इसका पुनर्मूल्यांकन करने की आवश्यकता है।
इस स्थानांतरण गतिशील में हमें सहयोग और जुड़ाव के नए रूपों पर विचार करना चाहिए जो राष्ट्रीय सीमाओं को पार करते हैं, साथ ही साथ गैर राज्य अभिनेताओं और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के निहितार्थ भी। अंततः वेस्टफेलियन प्रणाली से परे झूठ बोलने वाली राजनीतिक वास्तविकताओं की जांच करना हमें उन रिश्तों के जटिल वेब को बेहतर ढंग से नेविगेट करने में सक्षम करेगा जो समकालीन वैश्विक मामलों को परिभाषित करते हैं और भविष्य के लिए अधिक न्यायसंगत और उत्तरदायी शासन को बढ़ावा देते हैं। हालांकि संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के बीच के विकास को परस्पर जुड़े घटनाओं के रूप में देखना सहज हो सकता है, यह पूरी तरह से शून्य राशि प्रतियोगिता के रूप में व्याख्या करने के ओवरसिम्प्लिफिकेशन से बचने के लिए महत्वपूर्ण है। दोनों राष्ट्र वर्तमान में चल रहे एक व्यापक वैश्विक विद्रोह के महत्वपूर्ण घटकों का प्रतिनिधित्व करते हैं। एक शक के बिना उनके कार्यों और नीतियों ने एक दूसरे को प्रभावित किया है और कई कारण लिंक हैं जिन्हें पहचाना जा सकता है। उदाहरण के लिए, विभिन्न वैश्विक व्यस्तताओं से संयुक्त राज्य अमेरिका की रणनीतिक वापसी ने चीन के प्रभाव के विस्तार के लिए अतिरिक्त अवसर पैदा किए हैं। विशेष रूप से यह कई क्षेत्रों की अनुमति देता है। जैसा कि दुनिया भर के देश उपनिवेशवाद की विरासत से परे चले गए, आर्थिक गतिविधि के नए हब स्वाभाविक रूप से उभरे। हालांकि यह स्वीकार करना महत्वपूर्ण है कि इस परिवर्तन की गति और प्रभावशीलता काफी हद तक राजनीतिक निर्णयों द्वारा आकार की थी, विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा बनाई गई। पिछली शताब्दी के दौरान चीन ने यकीनन शिफ्टिंग जियोपॉलिटिकल लैंडस्केप से एक महत्वपूर्ण लाभ प्राप्त किया है। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि अमेरिका के खड़े होने में वर्तमान कमियों को केवल चीन की क्षमताओं के तेजी से विकास और विस्तार से दूर नहीं किया जा सकता है। यह स्थिति आंशिक रूप से विशाल प्रभाव से उपजी है और पहुंचती है कि संयुक्त राज्य अमेरिका ने विश्व स्तर पर स्थापित किया है, जिसे आसानी से दोहराया नहीं गया है। इसके अतिरिक्त दो राष्ट्रों की राजनीतिक प्रणालियों की मूलभूत विशेषताओं और संरचनाओं में एक आवश्यक अंतर मौजूद है, जो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में खेल में गतिशीलता को और जटिल करता है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने लंबे समय से सार्वभौमिकता की अवधारणा में एक मजबूत विश्वास रखा है, अपने पूरे इतिहास में इन मूल्यों को सक्रिय रूप से बढ़ावा देने और मनाने के लिए। इसके विपरीत चीन खुद को एक अलग इकाई के रूप में देखता है, वैश्वीकरण के लिए अपने दृष्टिकोण के साथ आसानी से एक सार्वभौमिक ढांचे में अनुवाद नहीं करता है।
जैसा कि दोनों राष्ट्र वैश्विक परिदृश्य को नेविगेट करते हैं, वे निस्संदेह अपने संबंधित लाभों को भुनाने के लिए करेंगे। यह गतिशील एक आकर्षक रस बना देता है। यूएस दुनिया भर से प्रतिभाओं को आकर्षित करने के लिए अपनी अनूठी क्षमता को बढ़ाने के लिए अपने खुलेपन और समृद्ध विविधता का उपयोग करेगा, जबकि चीन वैश्विक प्रभावों को प्रभावी ढंग से एकीकृत करके अपनी शक्तिशाली क्षमताओं को विकसित करना जारी रखेगा, क्योंकि यह अपनी स्वतंत्र ताकत को बढ़ाता है। उल्लेखनीय नवाचार और तालमेल के माध्यम से। विडंबना यह है कि दोनों देशों को एक आपसी चुनौती का सामना करना पड़ता है, अपने अनूठे विशेषताओं को दुरुपयोग करने या दूसरे द्वारा कम करने से, क्योंकि वे प्रत्येक तेजी से परस्पर जुड़े दुनिया में अपनी व्यक्तिगत पहचान बनाए रखना चाहते हैं। हमारी चर्चा के लिए जो महत्वपूर्ण है, वह वैश्विक मुद्दों के बारे में विभिन्न देशों द्वारा आयोजित दृष्टिकोण में कम संरेखण है। इस बदलाव के परिणामस्वरूप अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में अनिश्चितता, प्रतिबंध और तनाव की विशेषता एक महत्वपूर्ण अवधि में परिणाम है। ये चुनौतियां विशेष रूप से परस्पर जुड़े सिस्टम जैसे सप्लाई चेन और डेटा एक्सचेंजों में स्पष्ट होंगी, साथ ही साथ समुद्री सुरक्षा, सार्वजनिक स्वास्थ्य संकट जैसे कि पैंडेमिक्स और आतंकवाद के चल रहे खतरे जैसे मुद्दों को दबाने में। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि हम न केवल राष्ट्रों के बीच सत्ता के वितरण में बदलाव का अनुभव कर रहे हैं, बल्कि उन लोगों के लक्षणों और विशेषताओं में भी परिवर्तन कर रहे हैं जो विश्व मंच पर अधिक प्रभाव प्राप्त कर रहे हैं। इस सवाल से परे कि क्या ये प्रभावशाली संस्थाएं प्रभावी ढंग से सहयोग कर सकती हैं, हमें यह भी विचार करना चाहिए कि वे प्रबुद्ध स्वार्थ की अवधारणा को कैसे देखते हैं। इसके अतिरिक्त हमें इस बात पर विचार करने की आवश्यकता है कि उनकी प्रेरणाएं उन्हें साझा वैश्विक संसाधनों के संरक्षण और संरक्षण में सक्रिय रूप से भाग लेने के लिए किस हद तक ड्राइव करेगी। ये दबाव वाले प्रश्न हैं जो विचारशील अन्वेषण और समझ की मांग करते हैं, क्योंकि हम इस विकसित भूराजनीतिक परिदृश्य को नेविगेट करते हैं। भारत वर्तमान में एक महत्वपूर्ण रूप से बदले हुए परिदृश्य को नेविगेट कर रहा है, न केवल इंडो पैसिफिक के पूर्वी भागों में बल्कि पश्चिमी क्षेत्र में भी, जो अपने पड़ोसी देशों को शामिल करता है। इस समीपवर्ती क्षेत्र में राजनीतिक गतिशीलता स्पष्ट रूप से स्थानांतरित हो रही है, विशेष रूप से अफगानिस्तान से संयुक्त राज्य अमेरिका की वापसी के बाद।
जबकि संयुक्त राष्ट्र के राजनयिकों ने आतंकवाद, कट्टरपंथीकरण, महिलाओं और अल्पसंख्यकों के अधिकारों के साथ साथ आंदोलन की स्वतंत्रता और समावेशी शासन की आवश्यकता जैसे मुद्दों के बारे में वैश्विक समुदाय की चिंताओं को आवाज दी है, क्षेत्रीय क्षेत्र में भी जागरूकता बढ़ रही है। रणनीतिकार वे यह स्वीकार करने के लिए मजबूर हैं कि इस क्षेत्र के लिए भविष्य की संभावनाएं अब तेजी से अनिश्चित और खुले अंत में हैं। नतीजतन इस विकसित परिदृश्य में सभी प्रासंगिक अभिनेता विभिन्न मूल्यों, विचारधाराओं और हितों के बीच जटिल संतुलन का सावधानीपूर्वक मूल्यांकन कर रहे हैं, जो अंततः भू राजनीतिक परिदृश्य को आकार देंगे। जैसा कि हम आगे देखते हैं, हम अमेरिकी नेतृत्व में बदलाव और ईरान की परमाणु महत्वाकांक्षाओं और इस क्षेत्र में इसकी भूमिका के बारे में चल रही चर्चा के कारण एक महत्वपूर्ण विकास का निरीक्षण कर सकते हैं। इन वार्ताओं के परिणाम निस्संदेह भू राजनीतिक परिदृश्य पर गहरा प्रभाव पड़ेगा। एक विरोधाभासी मोड़ में पश्चिम एशिया पारंपरिक राजनीतिक सीमाओं के एक महत्वपूर्ण पुनरुत्थान और मौजूदा तनावों की वृद्धि दोनों का अनुभव कर रहा है। जबकि अब्राहम समझौते के आसपास के आशावाद ने एक बार सहयोग के एक नए युग का वादा किया था, हाल ही में इजरायल को लक्षित करने वाले आतंकवादी हमलों के उछाल ने उन आशाओं पर एक छाया डाल दी है। संतुलन जो उभरा है, हालांकि अस्थायी और अनिश्चित है, भविष्य के बारे में कई सवाल उठाता है। हालांकि एक बात स्पष्ट है, पश्चिम एशिया में राजनीति के मूलभूत पहलू एक मौलिक परिवर्तन से गुजर रहे हैं। यह दर्शाता है कि इस क्षेत्र की गतिशीलता एक महत्वपूर्ण बदलाव के लिए तैयार है। हाल के दिनों में पश्चिमी उदारवादी राजनीति ने तेजी से कई देशों में विभिन्न शासन के आराम स्तर के साथ खुद को टकराव किया है। इस कलह ने राजनीतिक रुख का पुनर्मूल्यांकन किया है, विशेष रूप से वैश्विक परिदृश्य में मौजूद स्थानांतरण गतिशीलता से प्रभावित है। इस संदर्भ में एक महत्वपूर्ण विकास अब्राहम समझौते हैं, जो न केवल लंबे समय तक पदों से उनके विचलन के लिए उल्लेखनीय है, बल्कि वे संभावित रूप से वे ले जाने की क्षमता के लिए भी हैं, विशेष रूप से आर्थिक सहयोग और संवर्धित कनेक्टिविटी के बारे में। इसके अलावा आई दो यू दो समूह की स्थापना विचारों का एक नया सेट पेश करती है, जो अंतर्राष्ट्रीय मामलों में गहरी भारतीय भागीदारी के लिए मार्ग प्रशस्त कर सकती है। हालांकि इस विकासशील संबंध को भारत के लिए एकमात्र अवसर नहीं माना जाना चाहिए। विशेष रूप से सऊदी अरब का भारत सहित एशियाई देशों के साथ संबंधों को बढ़ाने पर जोर दिया गया है, जो सहयोग के लिए अतिरिक्त रास्ते प्रस्तुत करता है।
यह भारत मध्य पूर्व यूरोपीय आर्थिक गलियारे आईएमईसी जैसी पहलों में अनुकरणीय है, जो कनेक्टिविटी, लॉजिस्टिक्स और ऊर्जा संसाधनों जैसे क्षेत्रों में साझेदारी का वादा करता है। यह बहुमुखी दृष्टिकोण ऐतिहासिक कनेक्शनों के पुनरुद्धार का प्रतीक है, जो लंबे समय से भारत और यूरोप के बीच मौजूद हैं, अक्सर अरब प्रायद्वीप के माध्यम से प्रसारित होते हैं। अंततः लंबे समय से स्थापित राजनीतिक प्रतिमानों और आर्थिक अवसरों के बढ़ते ज्वार के बीच का अंतर वैश्विक मंच पर क्षेत्र के महत्व को आकार देने में महत्वपूर्ण होगा। यूरोप में स्थिति पर विचार करते समय यह स्पष्ट है कि यूक्रेन के संघर्ष के कारण होने वाली उथल पुथल से पहले भी महाद्वीप ने अपने सोचने के तरीके से मुक्त होना शुरू कर दिया था। यह बदलाव तेजी से स्पष्ट हो गया क्योंकि यूरोपीय देशों ने अधिक वैश्विक मंच पर अपने हितों को पहचानना शुरू कर दिया। इस नए दृष्टिकोण की एक महत्वपूर्ण अभिव्यक्ति यूरोपीय संघ यूरोपीय संघ की नीतियों का निर्माण था, जिसका उद्देश्य इंडो पैसिफिक क्षेत्र के साथ जुड़ाव और अंतर्राष्ट्रीय कनेक्टिविटी को बढ़ाना था। इन घटनाक्रमों ने एक बदलते परिप्रेक्ष्य के मजबूत संकेतक के रूप में कार्य किया। हालांकि यूक्रेन में संकट की भयावहता ने न केवल व्यक्तिगत देशों के लिए बल्कि पूरे यूरोप के लिए सुरक्षा परिदृश्य को फिर से आकार दिया है। इसने रणनीतिक वैश्विकता की ओर कदम बढ़ाया है, यूरोपीय नेताओं को परिणामों का विश्लेषण करने और इस व्यापक ढांचे के भीतर प्रतिक्रियाएं तैयार करने के लिए मजबूर किया है। इन प्रगति के बावजूद यूरोप उल्लेखनीय चुनौतियों का सामना करता है। एक महाद्वीप जो पहले व्यापार के माध्यम से प्रगति को प्राप्त करने में विश्वास के लिए दृढ़ था और अपने स्वयं के हितों के बारे में अत्यधिक सावधानी पूर्वक था, अब वैश्विक समुदाय के समर्थन और समझ की मांग कर रहा है। यह संक्रमण इस तथ्य से जटिल है कि जबकि यूरोप ने अपनी नीतियों के कुछ अधिक गंभीर प्रभावों से खुद को ढालने में कामयाब रहा है, यह कड़े उपायों की वकालत करना जारी रखता है जो सीधे आर्थिक रूप से वंचित राष्ट्रों को प्रभावित करते हैं। इस विरोधाभास को विशेष रूप से रूस से ऊर्जा आयात के संदर्भ में स्पष्ट किया गया है, लेकिन यह व्यापार के विभिन्न अन्य क्षेत्रों में भी प्रासंगिक है। जैसा कि यूरोप इस नई वास्तविकता को नेविगेट करता है, विश्व मंच पर अपनी स्थिति की जटिलताएं तेजी से स्पष्ट हो जाती हैं। यहाँ तक कि अगर स्थिति कुछ हद तक स्थिर होने लगती है, तो एक प्रमुख पहलू जो भारत की रुचि को बढ़ावा देगा, वह यह है कि यूरोप के रिश्ते अटलांटिक महासागर में और यूराल पर्वत की ओर दोनों कैसे विकसित हो रहे हैं।
ये बदलाव भारत को एशियाई भू राजनीतिक परिदृश्य के भीतर अपनी बातचीत को फिर से आश्वस्त करने के लिए प्रेरित करने के लिए तैयार हैं। महत्वपूर्ण अनिश्चितताओं के बीच जर्मनी के भविष्य के रुख को निहित है, जो कि 20 वर्षों की अवधि में सावधानीपूर्वक तैयार किया गया है, और अन्य राष्ट्र जर्मनी की वर्तमान चुनौतियों का शोषण कर सकते हैं। जब यह एशिया की बात आती है तो यूरोप का परिप्रेक्ष्य संयुक्त राज्य अमेरिका से भिन्न होता है, क्योंकि यह अब वैश्विक मंच पर अपनी प्रमुख स्थिति को बनाए रखने का प्रयास नहीं करता है। फिर भी यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि विभिन्न जोखिमों के बारे में जागरूकता हाल के वर्षों में निस्संदेह बढ़ गई है। अंततः परिणामी परिदृश्य संभवतः तत्काल दबावों और दीर्घकालिक रणनीतिक गणनाओं के बीच एक नाजुक संतुलन को प्रतिबिंबित करेंगे। आज की तेजी से बदलती दुनिया में संयुक्त राज्य अमेरिका एक महत्वपूर्ण बल ड्राइविंग परिवर्तन के रूप में बाहर खड़ा है। देश के भीतर विशेषज्ञों और प्रभावशाली आंकड़ों ने तर्क दिया है कि जैसे जैसे अमेरिका का सामना वैश्विक प्रभुत्व को कम करता है, यह अब आर्थिक रूप से उदार रुख को बनाए नहीं रख सकता है, जो इसकी पिछली नीतियों की विशेषता है। इन चिंताओं में अब मुद्दों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है, जो कि वैश्विक आपूर्ति श्रृंखलाओं के महत्वपूर्ण मूल्यांकन को शामिल करने के लिए केवल मुक्त व्यापार समझौतों से परे चल रहा है, जो देश पर निर्भर करता है। नतीजतन घरेलू आर्थिक परिस्थितियों से जुड़े रहने के दौरान विदेशों में आर्थिक भागीदारी को बढ़ाने के उद्देश्य से रचनात्मक पहलों में ध्यान देने योग्य वृद्धि हुई है। इस पारी का एक प्रमुख चित्रण Indo Pacific economic framework IPEF है, जिसे टोक्यो में आयोजित 2022 क्वाड समिट के दौरान लॉन्च किया गया था। 2023 Asia Pacific economic cooperation APEC की बैठक के समय तक आईपीईएफ ने पहले से ही महत्वपूर्ण प्रगति की थी, जो अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंधों के लिए एक नए दृष्टिकोण को दर्शाता है, जो घरेलू प्राथमिकताओं के साथ विदेशी जुड़ाव को संतुलित करता है। संयुक्त राज्य अमेरिका केवल एक नए दृष्टिकोण से अवसरों की खोज नहीं कर रहा है, यह हाल के वैश्विक संघर्षों के प्रकाश में अपने रणनीतिक दृष्टिकोण को भी फिर से परिभाषित कर रहा है, विशेष रूप से यूक्रेन की स्थिति के संबंध में। इस विकसित रणनीति ने प्रभावी रूप से उन कमजोरियों को रेखांकित किया है जो हमारे वर्तमान युग की विशेषता है।
संक्षेप में, खेल में गतिशीलता एक प्रतियोगिता की ओर स्थानांतरित हो गई है, जहां प्रत्येक पार्टी दूसरे पर अपने लाभों को प्रभावी ढंग से भुनाने का प्रयास करती है। यह विचार का एक महत्वपूर्ण बिंदु एक ही समय में कई महत्वपूर्ण चुनौतियों का प्रबंधन और निपटने के लिए अमेरिका की क्षमता है। यह क्षमता एक परिभाषित करने वाली विशेषता है जो हमारी उम्र की अग्रणी शक्ति को दूसरों से अलग करती है। इसके अलावा अमेरिकी नेताओं के बीच रणनीतिक प्रतिस्पर्धा के बारे में जागरूकता बढ़ाई गई है, जो अब राष्ट्रीय हितों को बढ़ाने और सुरक्षा के लिए एक तत्काल घरेलू ड्राइव के साथ संयुक्त है। अधिक हाल के परिवर्तनों के साथ लंबे समय से चली आ रही घटनाओं का संयोजन अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और वैश्विक बिजली संरचनाओं में वास्तव में परिवर्तनकारी अवधि को दर्शाता है। आज हम खुद को जो स्थिति में पाते हैं वह विभिन्न प्रकार की चिंताओं से प्रभावित है जो वेस्टफेलियन राजनीति के पारंपरिक विचारों से परे हैं। यह स्वीकार करना महत्वपूर्ण है कि शीत युद्ध के दौरान महत्वपूर्ण प्रणालीगत प्रतिद्वंद्विता थी जिसका उद्देश्य एक वैचारिक ढांचे के दूसरे पर प्रभुत्व को बढ़ावा देना था। हालांकि इस प्रतियोगिता को संप्रभुता के प्रति जागरूकता और संवेदनशीलता से विफल कर दिया गया था, जो औपनिवेशिक युग के बाद की विशेषता थी। इस अवधि के दौरान एक काफी समझौता स्थापित किया गया था, जहां राष्ट्रों ने आमतौर पर एक दूसरे के आंतरिक मामलों को सम्मानित किया, जिससे केवल मानवाधिकारों के उल्लंघन या आक्रामकता के विशेष रूप से गंभीर मामलों में अपवाद बन गए। बहरहाल, यहाँ तक कि इन अपवादों को सावधानी से प्रबंधित किया गया था और रणनीतिक विचारों से भारी प्रभावित किया गया था। इस निहित समझ के सभी उल्लंघनों को समानता या प्रतिक्रिया के समान स्तर के साथ नहीं माना गया था। अर्थशास्त्र के दायरे में लेन देन की अवधारणा हावी थी, अक्सर पूरे समाजों को ब्लैक बॉक्स के रूप में मानती थी जो जटिल गतिशीलता को अस्पष्ट करती थी। मैक्रोइकोनॉमिक स्तर पर किए गए विकल्पों को व्यक्तिगत पहचान से अलग देखा गया था। यह शामिल मानव तत्वों के बजाय केवल लाभ और हानि के बारे में था। इन रूपक बक्से के भीतर सामने आने वाली जटिल गतिविधियों को हमारे चिंता के दायरे से परे माना जाता था। हालांकि जैसे जैसे वैश्वीकरण आगे बढ़ा और विभिन्न समाजों के अधिक गहन एकीकरण को प्रोत्साहित किया, इस परिप्रेक्ष्य ने अपनी वैधता खोना शुरू कर दिया। हमने अपने क्षेत्रों में विभिन्न बाहरी हितधारकों को आमंत्रित करना शुरू कर दिया, ऐसे व्यक्ति जो संचालन के अलग अलग मान्यताओं, मूल्यों और तरीकों को पकड़ सकते हैं।
यह मुद्दा केवल विदेशी वस्तुओं को एक गहरी बातचीत में आयात करने से बदल गया, जहां ये बाहरी संस्थाएं हमारे स्थानीय बाजारों में सक्रिय भागीदार बन रही थीं। इसके अलावा, जबकि इस घटना के भौतिक निहितार्थ हो सकते हैं, डिजिटल युग, विशेष रूप से कृत्रिम बुद्धिमत्ता के आगमन के साथ, इन इंटरैक्शन पर महत्वपूर्ण महत्व रखता है। इस प्रकार हमारी चिंताएं मूर्त आदान प्रदान से परे अच्छी तरह से विस्तार करती हैं। अब वे उन तरीकों को शामिल करते हैं जो एआई हमारे निर्णय लेने, सामाजिक संरचनाओं और आर्थिक परिदृश्य को प्रभावित करते हैं। इस तरह के एक्सपोजर ने अनिवार्य रूप से पारदर्शिता और विभिन्न प्रणालियों की भरोसेमंदता के आसपास महत्वपूर्ण चिंताओं को जन्म दिया है। यह केवल स्वाभाविक है कि हम परेशान महसूस करते हैं यदि सुरक्षा उपायों और सीमाओं को हम मानते हैं कि मानक अभ्यास दूसरों द्वारा पारस्परिक नहीं है। इसके अतिरिक्त अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में देखे गए शिफ्टिंग व्यवहार ने वैश्विक परिदृश्य को ही फिर से आकार देना शुरू कर दिया है। अधिक स्थिर अवधि के दौरान हमारा प्राथमिक ध्यान क्षमता बढ़ाने और बाजार में प्रतिस्पर्धा बनाए रखने पर था। फिर भी बाजार के शेयरों और वैश्विक अन्योन्याश्रयता को रणनीतिक उपकरणों के रूप में नियोजित किया जाना शुरू हो गया। इस परस्पर जुड़े हुए क्षेत्र में हमारे स्तर का प्रदर्शन राष्ट्रीय सुरक्षा के मामले में तेजी से उभरा है। यद्यपि पहले से पर्याप्त व्यस्तताएं मौजूद थीं, लेकिन वे इस तरह से एक विशिष्ट तरीके से शोषण नहीं करते थे जैसे कि वे आज हैं। इस बात से कोई इनकार नहीं है कि हमने राजनयिक जुड़ाव के एक नए युग में संक्रमण किया है, एक जो कम प्रतिबंधों और जबरदस्त रणनीति में वृद्धि की विशेषता है। पिछले एक दशक में सबसे उल्लेखनीय बदलावों में से एक वह तरीका रहा है जिसमें पहले की साधारण प्रथाओं को हथियारबंद किया गया था। इसमें विभिन्न क्षेत्र जैसे व्यापार, पर्यटन, संचार नेटवर्क और वित्त शामिल हैं। नतीजतन अब सभी डोमेन में सुरक्षात्मक उपायों के लिए एक दबाव की आवश्यकता है। इन बढ़ती चिंताओं ने भी आपूर्ति श्रृंखलाओं से संबंधित मुद्दों के साथ परस्पर जुड़ा हुआ है। प्रभावी रूप से राजनीतिक उदासीनता का युग अपने निष्कर्ष पर पहुंच गया है। भाग्य के एक मोड़ में अफगानिस्तान में सामने आने वाली स्थिति को अपेक्षित परिणामों से प्रस्थान के रूप में देखा जा सकता है। कई पर्यवेक्षकों के लिए मुख्य मुद्दे ने राष्ट्र के भीतर विदेशी हस्तक्षेप की सीमा में निवास किया है, विशेष रूप से राष्ट्र निर्माण की आड़ में एक दृष्टिकोण जिसने काफी बैकलैश का सामना किया है।
यह बहस की बात है कि क्या 11 सितंबर के आतंकवादी हमलों के बाद अफगानिस्तान में स्थापित विदेशी सैन्य उपस्थिति ने नकारात्मक नतीजों को ट्रिगर किए बिना एक कम प्रोफाइल बनाए रख सकते थे। हालांकि जांच की यह पंक्ति हमें एक अनावश्यक बहस में ले जा सकती है। वास्तविक बाधा उद्देश्यों की महत्वाकांक्षी प्रकृति में नहीं है, बल्कि अफगानिस्तान के जटिल सांस्कृतिक और भू राजनीतिक परिदृश्य की समझ में है। दो दशकों के अंतराल में संयुक्त राज्य अमेरिका एक विचित्र विरोधाभास से जूझ रहा था, बहुत ही राष्ट्र जो अपनी सुरक्षा के लिए खतरा पैदा करता था, इसके तार्किक समर्थन के लिए भी महत्वपूर्ण था। हितों का यह टकराव उस बिंदु तक बढ़ गया जहां पाकिस्तान में सीमा पार ओसामा बिन लादेन का मात्र अस्तित्व खेल में जटिल मुद्दों को हल करने में विफल रहा। इस भविष्यवाणी को पाकिस्तानी सेना द्वारा इन चुनौतीपूर्ण गतिशीलता को नेविगेट करने में प्रदर्शित होने वाली निपुणता का पालन नहीं करना चाहिए। अंततः अमेरिकी सैन्य और राजनीतिक नेताओं की एक पूरी पीढ़ी को छोड़कर, जो निष्ठाओं की एक गड्ढे की समझ के साथ संघर्ष कर रहे हैं, अक्सर अनिश्चित जो कि सहयोगी बनाम प्रतिकूल के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। वर्तमान समय में वैश्विक समुदाय खुद को एक विपरीत दुविधा के साथ सामना करता है। एक उत्साही इच्छा मौजूद है जो कि अफगान समाज के भीतर होने वाली किसी भी बदलाव या परिवर्तन की परवाह किए बिना कोई भी प्रतिकूल नतीजा नहीं होगा जो अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में फैल गया। अलग अलग राष्ट्र अलग अलग तरीकों से इन संभावित निहितार्थों की व्याख्या करते हैं। कुछ के लिए ध्यान मुख्य रूप से आतंकवाद के खतरों और कट्टरपंथी विचारधाराओं के उदय पर है। इस बीच अन्य लोग इस अशांत संदर्भ में शरणार्थियों के आंदोलन या महिलाओं के उपचार और अधिकारों से जुड़े जोखिमों के बारे में अधिक चिंता व्यक्त करते हैं। अंततः एक निर्विवाद वास्तविकता बनी रहती है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध तेजी से जुड़े वैश्विक परिदृश्य में तेजी से विपरीत संस्कृतियों को सामंजस्य बनाने के लिए प्रभावी समाधान खोजने की चुनौती के साथ संघर्ष करना जारी रखते हैं। यह चल रहे तनाव में अलग अलग सांस्कृतिक दृष्टिकोणों को प्रबंधित करने के लिए एक सामंजस्यपूर्ण दृष्टिकोण स्थापित करने में शामिल जटिलताओं पर प्रकाश डाला गया है। वैकल्पिक संस्थाओं का उद्भव। प्रचलित परिस्थितियों में मौजूद विभिन्न घर्षण बिंदुओं ने विशिष्ट हितों को बढ़ावा देने के लिए सबसे प्रभावी रणनीतियों के आसपास चर्चाओं को जन्म दिया है। रणनीतिक दूरदर्शिता की कमी की विशेषता वाले समय से परिणामों को सुधारने के प्रयास में द्वियुग्मन के संभावित लाभों और व्यावहारिकता के बारे में एक जीवंत बहस सामने आई है।
कई अवधारणाओं के साथ यह अत्यधिक कट्टरपंथी व्याख्याओं को स्पष्ट करने के लिए विवेकपूर्ण है जो शामिल जटिलताओं की देखरेख कर सकते हैं। वर्तमान युग में वैश्विक अर्थव्यवस्था को इस हद तक पूरी तरह से परस्पर जुड़ा हुआ है कि इसे राष्ट्रीय स्तर पर पूरी तरह से अलग करना लगभग असंभव है। यह अंतरसंबंध कुछ ऐसा है जिसे कोई भी व्यक्तिगत राष्ट्र अवहेलना करने के लिए बर्दाश्त नहीं कर सकता है। यही कारण है कि एक पूर्ण पृथक्करण की अत्यधिक संभावना नहीं है। बहरहाल, रणनीतिक प्रतिस्पर्धा की धारणा के आसपास एक बढ़ती प्रवचन है जिसे केवल नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। वैश्विक मंच पर प्रतिस्पर्धा करने वाले राष्ट्रों को एक दूसरे के लिए अनारक्षित विश्वास का विस्तार करने की संभावना नहीं है। कोई भी पारस्परिक संबंध, चाहे वह व्यापार समझौतों, संसाधन एक्सचेंजों, परिवहन नेटवर्क या ऊर्जा पाइपलाइनों से संबंधित हो, आमतौर पर राष्ट्र द्वारा अधिक से अधिक लाभ के लिए उपयोग किया जाएगा जो या तो अधिक मुखर है या इन कनेक्शनों को प्रभावी ढंग से लाभ उठाने के लिए दूरदर्शिता के अधिकारी हैं। बहुत खुलापन जो नवाचार और विकास को बढ़ावा देता है, कमजोरियों को भी उजागर करता है। इन वास्तविकताओं के प्रकाश में यह संभावना है कि देश विशिष्ट क्षेत्रों में अधिक स्वायत्तता और सुरक्षात्मक उपायों के लिए प्रयास करेंगे, साथ ही साथ अन्य क्षेत्रों में अतिरेक और विश्वसनीयता स्थापित करने की मांग करेंगे जो महत्वपूर्ण हैं। यह बदलाव अनिवार्य रूप से निर्यात नियंत्रण और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के सावधानीपूर्वक प्रबंधन पर जोर देगा। इस प्रवृत्ति का एक प्रमुख चित्रण चिप्स और सेमीकंडक्टर्स के दायरे में देखा जा सकता है, जो विभिन्न उद्योगों में आवश्यक घटक बन गए हैं। इसके अलावा, इन परिवर्तनों के समाजशास्त्रीय प्रभाव को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि राष्ट्र अपनी नीतियों और परिचालन दृष्टिकोणों को कम ट्रस्ट की माहौल के अनुसार संशोधित करेंगे। इस कम भरोसेमंद वातावरण का प्रभाव कई क्षेत्रों में महसूस किया जाएगा, जिसमें शैक्षणिक सहयोग से लेकर व्यावसायिक भागीदारी तक, वैज्ञानिक अनुसंधान से लेकर अंतर्राष्ट्रीय यात्रा तक, अगले दशक में वैश्विक परिदृश्य को आकार देना होगा। इसके अतिरिक्त, राजनीतिक अर्थव्यवस्था और पारंपरिक सुरक्षा मुद्दों की गतिशीलता इन विकासों के जवाब में विकसित होती रहेगी, जिससे राष्ट्रों के बीच परस्पर क्रिया को और अधिक जटिल हो जाएगा। यह सवाल जो लाभ के लिए खड़ा है और कौन कम लाभप्रद बाहरी परिस्थितियों के बीच पीड़ित हो सकता है, वास्तव में एक मनोरम जांच है।
शक्ति असमानताओं की गतिशीलता और उनके निहितार्थों पर चिंतन करने के लिए समान रूप से महत्वपूर्ण है। ऐसे उदाहरण हैं जिनमें कुछ प्रतिभागियों ने अपने समकक्षों के रणनीतिक दृष्टिकोण की गलत व्याख्या की है, जिसके परिणामस्वरूप अप्रत्याशित परिणाम हैं। एक ऐसी दुनिया में जो कुछ मायनों में अधिक एकीकृत दिखाई दे सकती है, फिर भी अन्य मोर्चों पर महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। हम एक विशिष्ट जटिल और पेचीदा परिदृश्य का सामना करने की संभावना रखते हैं। राष्ट्रों की प्रतिक्रिया शिफ्टिंग परिस्थितियों में स्वाभाविक रूप से उनके वातावरण में परिवर्तन से प्रभावित होती है। इस प्रकार वैश्विक स्तर पर हो रहे चल रहे संरचनात्मक परिवर्तनों को पहचानने और समझने के लिए यह महत्वपूर्ण हो जाता है। वर्तमान परिदृश्य से पता चलता है कि मौजूदा ढांचे का कमजोर होना संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमाओं और चीन के बढ़ते प्रभाव के कारण अन्य देशों के लिए खुद को मुखर करने के अवसर पैदा हुए हैं। हालांकि हम दो प्रमुख शक्तियों की पहचान कर सकते हैं, यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि वे पूरी तरह से समान पायदान पर नहीं हैं, जो आगे एक द्विध्रुवी दुनिया की पारंपरिक धारणा को जटिल करता है। आज हम अंतर्राष्ट्रीय मंच पर नए खिलाड़ियों की भीड़ के उद्भव को देख रहे हैं, प्रत्येक के साथ साथ विकास के लिए अपने स्वयं के रास्ते हैं जो स्वतंत्र और स्वायत्त हैं। ये राष्ट्र वैश्विक मामलों में अधिक महत्वपूर्ण वजन उठाने लगे हैं। उनकी रणनीतियां और कार्य विविध होंगे। कुछ अंतर्राष्ट्रीय आदेश में मौजूदा अंतराल का फायदा उठाने की कोशिश करेंगे, जबकि अन्य महान शक्तियों के बीच प्रतिस्पर्धा का लाभ उठाएंगे। व्यक्तिगत राष्ट्रों को अपने स्वयं के पूर्वाग्रहों, समानताओं और राष्ट्रीय हितों के आधार पर सीमाओं का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि एक सामान्य प्रवृत्ति के रूप में इन देशों के लिए अधिक दूर की शक्तियों के कार्यों के आसपास की अनिश्चितताओं और अस्पष्टताओं को भुनाने की प्रवृत्ति है। इसके अतिरिक्त गठबंधनों के भीतर अलग अलग हित भी इस जटिल नए युग में अपने व्यवहार को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि गठबंधन केवल एक वैक्यूम में मौजूद नहीं हैं, वे विभिन्न परिस्थितियों और कारकों के आकार के हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका ने वर्षों से खेती की गई गठबंधनों के व्यापक और लचीला नेटवर्क की नकल करने का प्रयास करना बहुत मुश्किल है, अगर असंभव नहीं है। वर्तमान में कोई अन्य राष्ट्र इस तरह की व्यापक संरचना को दोहराने के लिए भी शुरू करने की क्षमता नहीं रखता है। हालांकि जैसा कि दुनिया महत्वपूर्ण परिवर्तनों से गुजरती है, हम सहयोग और साझेदारी के विभिन्न मॉडलों के उद्भव को देख रहे हैं।
वैश्विक पदानुक्रम के अथक विकास के परिणामस्वरूप विशिष्ट रूपों और विन्यासों में परिणाम होने की संभावना है, जो समकालीन वास्तविकताओं को दर्शाते हैं। इस स्थानांतरण परिदृश्य में एक नए वैश्विक आदेश के गठन में आर्थिक एकीकरण और अन्योन्याश्रयता तेजी से आवश्यक हो रही है। इसलिए इस विचार के लिए खुला रहना महत्वपूर्ण है कि वैकल्पिक मॉडल और दृष्टिकोण उभर सकते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की हमारी पारंपरिक समझ को चुनौती देते हैं। वैश्विक परिदृश्य विभिन्न देशों के बीच सत्ता के अधिक समान वितरण की ओर एक बदलाव का गवाह है, जो स्थापित संरचनाओं में कम कठोरता की विशेषता है। यह घटना विविध वैश्विक खिलाड़ियों के उद्भव के लिए प्रतीक है, जिसे अक्सर अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में दूसरों के रूप में संदर्भित किया जाता है। इस वर्गीकरण के भीतर एक स्पेक्ट्रम मौजूद है। कुछ देशों में विश्व मंच पर अपने प्रभाव को पेश करने की एक लंबी परंपरा है, जबकि अन्य सगाई के छोटे इतिहास के साथ प्रमुखता में बढ़ रहे हैं। इसके अतिरिक्त यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि इनमें से कुछ देश भविष्य में अग्रणी शक्तियों की रैंक पर चढ़ने की आकांक्षा कर सकते हैं, जबकि अन्य बस अपने ऐतिहासिक लाभों की सुरक्षा पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। इसके अलावा ए आज के परस्पर जुड़े और वैश्विक परिदृश्य में यह स्पष्ट हो गया है कि एक राष्ट्र को अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में उत्कृष्टता प्राप्त करने के लिए अपनी शक्ति के हर क्षेत्र की खेती करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बजाय विशिष्ट पहलुओं के विकास पर ध्यान केंद्रित करने से देश के प्रतिस्पर्धी बढ़त में काफी वृद्धि हो सकती है। यह विभिन्न रूपों में प्रकट हो सकता है, जैसे कि एक मजबूत सैन्य उपस्थिति जो पिछले युगों में अत्यधिक मूल्यवान था, प्रचुर मात्रा में प्राकृतिक या वित्तीय संसाधन, एक भौगोलिक रूप से लाभप्रद स्थिति, अभिनव प्रौद्योगिकियां जो इसे परिवर्तन में सबसे आगे रखती हैं, या सगाई के लिए एक कुशल और प्रभावशाली मंच। जब इन कारकों को रणनीतिक रूप से संयुक्त किया जाता है, तो वे वैश्विक मंच पर एक राष्ट्र के बढ़े हुए प्रभाव के लिए एक सम्मोहक तर्क बनाते हैं। इन उभरती हुई शक्तियों का प्रभाव क्षेत्रीयवाद की ओर एक ध्यान देने योग्य बदलाव के माध्यम से तेजी से स्पष्ट होता जा रहा है। अफ्रीका, पश्चिम एशिया, खाड़ी क्षेत्र और ओशनिया सहित दुनिया के विभिन्न हिस्सों में देश अपने अद्वितीय मतभेदों और संघर्षों से निपटने के लिए शुरू कर रहे हैं, जो केवल बाहरी हस्तक्षेप पर भरोसा करने के बजाय स्थानीय समाधानों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। यह परिवर्तन पर्याप्त अवसर पैदा कर रहा है, जो न केवल बड़े राष्ट्रों को भुनाने के लिए कर सकते हैं, बल्कि छोटे राज्य भी अपने स्वयं के पदों को बढ़ाने और इन विकासों का लाभ उठाने के तरीके खोज रहे हैं।
इन क्षेत्रों में होने वाले गतिशील परिवर्तन रिश्तों और रणनीतियों के पुनः संयोजन के लिए अनुमति दे रहे हैं, जो क्षेत्रीय सहयोग और समझ को प्राथमिकता देते हैं। दुनिया के कुछ क्षेत्रों ने क्षेत्रीय गतिशीलता की जटिलताओं को पश्चिम एशिया के रूप में स्पष्ट रूप से चित्रित किया है। दुनिया के इस हिस्से में देखे गए ऊंचे क्षेत्रवाद को संघर्ष और तनावों की एक श्रृंखला के माध्यम से प्रकट किया जाता है, मुख्य रूप से स्थानीय अभिनेताओं द्वारा, बड़े और छोटे दोनों। जबकि विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय शक्तियां इस क्षेत्र में काफी हितों को बनाए रखती हैं, उनकी इच्छा और हस्तक्षेप करने की क्षमता समय के साथ कम हो गई है। प्राकृतिक संसाधनों का शोषण इन क्षेत्रों में एक लंबे समय से अभ्यास किया गया है, लेकिन अब इसे उन्नत प्रौद्योगिकियों के रचनात्मक उपयोग द्वारा पूरक किया गया है। यमन के संघर्ष क्षेत्रों से लेकर गाजा में संघर्ष तक हम देख रहे हैं कि कैसे स्थायी मुद्दों को फिर से परिभाषित किया गया है और स्ट्राइकिंग आधुनिक रूपों पर लिया गया है जो आज शक्तिशाली रूप से गूंजते हैं। इस विकसित परिदृश्य ने क्षेत्रीय खिलाड़ियों, विशेष रूप से मध्य शक्तियों के बीच प्रतिस्पर्धा में वृद्धि में भी योगदान दिया है, क्योंकि वे पश्चिम एशिया के भीतर प्रभावों और चुनौतियों के जटिल वेब को नेविगेट करते हैं। आज की परस्पर जुड़ी दुनिया में खिलाड़ियों की बढ़ती संख्या में बढ़ी हुई निष्ठा और कम सीमाओं के साथ अपने वातावरण को नेविगेट कर रहे हैं, जो एक व्यावहारिक दृष्टिकोण के लिए दृढ़ता से वकालत करते हैं। विभिन्न मामलों में पारस्परिक हितों के अभिसरण में वैचारिक या प्रणालीगत विभाजन को पार करने की क्षमता होती है, जो पारंपरिक रूप से इन संस्थाओं को अलग रखेगा। यह घटना विशेष रूप से ऊर्जा, संचार और प्रौद्योगिकी जैसे क्षेत्रों में स्पष्ट है, जहां प्रतिभागियों ने अन्यथा आम तौर पर कम साझा करने वाले प्रतिभागियों को अपनी व्यक्तिगत खोज को आगे बढ़ाने के लिए गठजोड़ किया है। फिर भी यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि ये सहयोग व्यापक संरचनात्मक बलों द्वारा भी नियंत्रित होते हैं, जो वर्तमान परिदृश्य को आकार देते हैं। यह स्पष्ट हो गया है कि किसी भी एक राष्ट्र से एकतरफा शक्ति पर पूरी तरह से भरोसा करना अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के लिए एक मार्गदर्शक सिद्धांत के रूप में अस्थिर है। 1990 के दशक की भू राजनीतिक गतिशीलता अब अतीत में दृढ़ता से है और आज के वैश्विक क्षेत्र में बढ़ती शक्तियों के सबसे दुर्जेय शक्तियों द्वारा भी पुनर्जीवित नहीं किया जा सकता है।
हाल के दिनों में हमारी दुनिया के सामने आने वाली चुनौतियां तेजी से जटिल हो गई हैं, जिससे इन मुद्दों को संबोधित करने के लिए एक विश्वसनीय साधन के रूप में किसी भी द्विपक्षीय संबंध को अपर्याप्त बना दिया गया है। जबकि बहुपक्षवाद एक ऐसा दृष्टिकोण जो लंबे समय से सिद्धांत रूप में कई लोगों द्वारा समर्थित है, एक संभावित समाधान की पेशकश करने के लिए यह अपनी कमजोरियों और सीमाओं के साथ भयावह साबित हुआ है। ये कमियां प्रत्येक गुजरते दिन के साथ अधिक स्पष्ट हो रही हैं। न केवल यह प्रणाली पुरानी दिखाई देती है, बल्कि यह अक्सर एक मौलिक आधार रेखा पर संचालित होती है जो प्रभावशीलता से समझौता करती है, मोटे तौर पर चर्चाओं पर हावी होने वाले हितों के प्रभाव के कारण। नतीजतन यह वास्तविकता राष्ट्रों और संस्थाओं को अस्थायी गठजोड़ या व्यवस्थाओं को बनाने के लिए मजबूर करती है, जो हाथ में जटिल वैश्विक समस्याओं के प्रभावी और सहयोगी समाधानों पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय अपने स्वयं के एजेंडे की सेवा करते हैं। वैश्विक मुद्दों की एक विस्तृत सरणी में विभिन्न संयोजनों में मिनिलेटरलिज्म तेजी से लागू किया जा रहा है। जैसे जैसे यह अभ्यास होता है, हम प्लुरलिज्म की अधिक मजबूत संस्कृति के विकास को देख रहे हैं। जबकि यह अवधारणा अब गति प्राप्त कर रही है, यह पूरी तरह से अभूतपूर्व नहीं है। अतीत में ऐसे उदाहरण हैं जहां क्षेत्रीय संबद्धता ने राष्ट्रों के बीच सहयोग के लिए एक मजबूत आधार प्रदान किया है। उदाहरण के लिए यूरोपीय संघ EU, association of South East एशियाई राष्ट्र आसियान, साउथ एशियाई association for regional cooperation SAARC और गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल जीसीसी जैसे संगठन भौगोलिक निकटता बढ़ते हुए थे। सदस्य राज्यों के बीच साझा लक्ष्य और गतिविधियां। इसके अलावा देशों ने समुद्री सुरक्षा, आतंकवाद रोधी प्रयासों, निर्यात नियंत्रण नियमों, गैर प्रसार संधियों और जलवायु परिवर्तन की पहल जैसी विशिष्ट चुनौतियों का समाधान करने के लिए एक साथ आए हैं। ये सहयोगी प्रयास अक्सर न केवल तत्काल चिंताओं को संबोधित करने के लिए बल्कि व्यापक रुझानों को प्रभावित करने के लिए भी काम करते हैं, जैसे कि शक्ति की गतिशीलता को स्थानांतरित करना और एक बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था को बढ़ावा देना। महत्वपूर्ण रूप से फलदायी अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी का पीछा भौगोलिक बाधाओं द्वारा सख्ती से सीमित नहीं है। एक उल्लेखनीय उदाहरण ब्रिक्स है, जो सहयोग के लिए एक ही मंच में चार अलग अलग महाद्वीपों से राष्ट्रों को एक साथ लाता है। यह दर्शाता है कि सहयोग भौगोलिक सीमाओं को पार कर सकता है और आज के वैश्विक परिदृश्य की जटिल वास्तविकताओं के अनुकूल हो सकता है।
अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का परिदृश्य विकसित हो रहा है और एक उल्लेखनीय बदलाव समूहों का विस्तार है जो एक साथ अपने प्रयासों के ध्यान को बढ़ाते हुए उद्देश्यों की एक विस्तृत श्रृंखला को अपनाते हैं। चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, जिसे आमतौर पर क्वाड के रूप में जाना जाता है, इन परिवर्तनकारी समयों के प्रतीक के रूप में कार्य करता है। इस प्रारूप के प्रमुख लाभों में से एक इसके काफी कम प्रशासनिक बोझों में निहित है। पारंपरिक गठबंधनों के विपरीत, जिन्हें अक्सर व्यापक संधियों, बाध्यकारी प्रतिबद्धताओं, संस्थागत ढांचे या कठोर प्रोटोकॉल की आवश्यकता होती है, क्वाड एक अधिक लचीले दृष्टिकोण के साथ काम करता है जो औपचारिक तंत्र की जटिलता के बिना सहयोग को बढ़ावा देता है। इससे पता चलता है कि आज की राजनयिक जलवायु में सादगी और दक्षता को गले लगाते हुए तेजी से एक मूल्यवान संपत्ति के रूप में देखा जाता है। इस संदर्भ में लागत प्रभावशीलता का सिद्धांत मजबूत अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को बढ़ावा देने में एक मार्गदर्शक कारक के रूप में उभरता है। आज की दुनिया में बहुध्रुवीयता की अवधारणा का विश्लेषण करने में हमें यह पहचानना चाहिए कि यह एक जटिल घटना है जिसे एक सरलीकृत ढांचे का उपयोग करके पर्याप्त रूप से मूल्यांकन नहीं किया जा सकता है। यह जटिल प्रणाली विभिन्न प्रकार के शक्तिशाली देशों को दर्शाती है, प्रत्येक उनकी बातचीत और संबंधों के माध्यम से समग्र वैश्विक गतिशीलता में योगदान देता है। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि देशों ने अलग अलग क्षमताएं विकसित की हैं जो उन्हें विभिन्न डोमेन के लिए विशिष्ट तरीके से संचालित करने के लिए प्रेरित करती हैं। इस बिंदु को आगे बताने के लिए भारत को एक केस स्टडी के रूप में लें। राजनीतिक बहुध्रुवीयता पर विचार करते समय हम प्रमुख खिलाड़ियों के एक परिभाषित सेट का सामना करते हैं, जैसे कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी के पांच स्थायी सदस्य, साथ ही साथ यूरोपीय संघ ईयू और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के एसोसिएशन जैसे प्रभावशाली समूह आसियान अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रीय खिलाड़ियों के साथ। इसके विपरीत आर्थिक बहुध्रुवीयता एक अधिक जटिल परिदृश्य प्रस्तुत करती है जो विभिन्न प्रभावों और गतिशीलता के आकार का होती है। भारत के लिए प्रमुख व्यापारिक भागीदारों में यूरोपीय संघ, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, खाड़ी राज्यों और आसियान देशों जैसे प्रमुख आर्थिक संस्थाएं शामिल हैं, जो एक बहुमुखी व्यापार नेटवर्क का प्रदर्शन करती हैं।
इसके अलावा जब हम ऊर्जा संसाधनों के संदर्भ की जांच करते हैं तो परिदृश्य और भी अधिक जटिल हो जाता है। यहाँ भारत के प्राथमिक भागीदार इराक, सऊदी अरब, रूस, संयुक्त अरब अमीरात, यूएई और अमेरिका के देशों में ऊर्जा व्यापार की विविध प्रकृति के देश हैं। हमारे ध्यान को प्रौद्योगिकी पर स्थानांतरित करते हुए यह स्पष्ट हो जाता है कि भारत के रिश्ते पश्चिमी अर्थव्यवस्थाओं के प्रति अधिक भारी हैं, जिन्हें इस क्षेत्र में नेताओं के रूप में देखा जाता है। अंत में गतिशीलता और कौशल विनिमय के संदर्भ में खाड़ी क्षेत्र निश्चित रूप से एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, अपने आर्थिक अवसरों को देखते हुए। हालांकि यह अंतः पश्चिमी देश हैं जो मूल्य और विशेषज्ञता के संदर्भ में अधिक वृद्धि प्रदान करते हैं। इस प्रकार जैसा कि हम इस बहुमुखी वैश्विक परिदृश्य को नेविगेट करते हैं, राष्ट्रों के बीच बारीक बातचीत और विभिन्न क्षेत्रों में बहुध्रुवीयता के विभिन्न निहितार्थों की सराहना करना महत्वपूर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की जटिल गतिशीलता आज एक विविध और विस्तारक वैश्विक समुदाय द्वारा बहुत बढ़ी हुई है, जो बहुपक्षीय परिणामों के बारे में चर्चा और वैश्विक चुनौतियों के बारे में चर्चा में लगी हुई है। राष्ट्र अक्सर खुद को वोटिंग ब्लॉक्स में संरेखित करते हैं, जिसका अर्थ है कि भारत का राजनयिक दृष्टिकोण विशेष रूप से इन समूहों के साथ प्रतिध्वनित होने के लिए तैयार किया गया है। यह बहुमुखी परिदृश्य हमारे समकालीन युग में विदेश नीति निर्णय की तेजी से जटिल प्रकृति पर प्रकाश डालता है। विश्व मंच पर एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी के लिए, विशेष रूप से एक जो एक वैश्विक शक्ति के रूप में उभर रहा है, यह पहचानना आवश्यक है कि एक रणनीतिक ढांचे को क्राफ्टिंग करना सरल, एक आयामी सोच से परे होना चाहिए और कारकों की एक विस्तृत श्रृंखला द्वारा सूचित किया जाना चाहिए। हमारी आधुनिक दुनिया को विशेष रूप से आकर्षक बनाता है यह वास्तविकता है कि प्रत्येक राष्ट्र प्राथमिकताओं और रणनीतियों के अपने अनूठे सेट का अनुसरण कर रहा है, जो दुनिया भर में मौजूद हितों और प्रेरणाओं की विविधता को दर्शाता है। अगस्त 2023 में दक्षिण अफ्रीका में अपनी विधानसभा के दौरान ब्रिक्स गठबंधन के विस्तार के बारे में हालिया चर्चा गहन विश्लेषण के योग्य है। टिप्पणी की एक महत्वपूर्ण राशि ने सुझाव दिया कि संयुक्त राज्य अमेरिका और अधिक व्यापक रूप से पश्चिमी देश कार्यवाही को प्रभावित करने वाली प्राथमिक अनजाने उपस्थिति थे। हालांकि वास्तविकता काफी विपरीत थी।
वार्ता के परिणाम वास्तविक प्रतिभागियों के बीच आपसी समझ को प्राप्त करने के उद्देश्य से जटिल चर्चाओं का परिणाम थे। इसमें शामिल प्रत्येक सदस्य के पास एक अद्वितीय प्रक्षेपवक्र का पीछा करने के लिए अपनी प्रेरणा थी और उनके बीच समानता के उल्लेखनीय क्षेत्र थे। छह देशों को शामिल करने के लिए आमंत्रित किया गया था, अर्थात सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, ईरान, मिस्र, इथियोपिया और अर्जेंटीना ने भारत के साथ साथ ब्रिक्स के अन्य सदस्यों के साथ भी मजबूत और स्थापित साझेदारी की। उनकी सामूहिक प्रवृत्ति एक बहुध्रुवीय वैश्विक क्रम की ओर निर्णायक रूप से झुकी हुई है। इस घटना ने एक महत्वपूर्ण क्षण को चिह्नित किया, जिससे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी के भीतर सुधार की मांग की पर्याप्त लहर पैदा हुई। तात्कालिकता के इस माहौल ने अंततः ब्रिक्स राष्ट्रों के सामूहिक रुख में एक उल्लेखनीय बदलाव को उत्प्रेरित किया। वर्तमान और आकांक्षी दोनों सदस्यों के बीच समझौते का एक प्रमुख क्षेत्र उनकी संबंधित राष्ट्रीय मुद्राओं में आयोजित व्यापार लेन देन को आगे बढ़ाने की पारस्परिक इच्छा थी। यह शामिल देशों के बीच संरेखण के एक महत्वपूर्ण बिंदु का प्रतिनिधित्व करता है। सारांश में, अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली का वर्तमान परिदृश्य अधिक स्वतंत्रता और विविधीकरण की ओर विकसित होता है। इस परिवर्तन की व्याख्या केवल एक पश्चिमी विरोधी लेंस के माध्यम से पूरी तरह से गलत होगी, क्योंकि इस तरह का दृष्टिकोण खेल में गतिशीलता की जटिलताओं और बहुमुखी प्रकृति को पकड़ने में विफल होगा। आपका ज्ञान और समझ अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी पर आधारित है। उत्तर युद्ध के बाद का युग। आगे देखने के दौरान अक्सर महत्वपूर्ण चुनौतियां पेश कर सकती हैं। कुछ भी वास्तव में हमें कोविड उन्नीस महामारी के भारी पैमाने के लिए सुसज्जित नहीं है। खोए हुए जीवन की सरासर संख्या चौंका देने वाली थी और हमारे दैनिक दिनचर्या में विघटन की भयावहता बस अथाह थी। इस अभूतपूर्व विघटन को काफी हद तक इस तथ्य के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है कि पिछले वैश्विक स्वास्थ्य संकटों के दौरान, जैसे कि स्पेनिश फ्लू, दुनिया का परस्पर संबंध लगभग उतना उन्नत नहीं था जितना कि यह आज है। इन दो घटनाओं के बीच विपरीत हमारे वैश्विक समाज के नाटकीय विकास को रेखांकित करता है। इसके अलावा ये अनुभव स्वास्थ्य संकटों के लिए प्रभावी प्रतिक्रियाओं के बारे में हमारी अपेक्षाओं को आकार देते हैं और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के महत्व को उजागर करते हैं। हालांकि महामारी के प्रभाव का मूल्यांकन केवल समस्याओं और समाधानों की पहचान करने से परे है, इसमें मौलिक रूप से हमारी सामूहिक मानसिकता में बदलाव शामिल है।
वैश्विक कूटनीति के परिणाम गहरा और व्यापक हैं। कोविड 19 के साथ अनुभव ने प्रचलित वैश्वीकरण ढांचे पर सवाल उठाया है, जो पिछले 30 वर्षों में हावी है। जबकि विभिन्न क्षेत्रों में दक्षता का एक अथक पीछा किया गया है, यह अब सावधानी और जोखिम प्रबंधन की भावना से असंतुलित हो गया है। इसके अतिरिक्त वैक्सीन वितरण के आसपास के विकास ने वैश्विक दक्षिण में अपनी जरूरतों और प्राथमिकताओं के बारे में वैश्विक दक्षिण में देशों में जागरूकता में वृद्धि की है। परिप्रेक्ष्य में इस बदलाव से उनकी भूमिकाओं का पुनर्मूल्यांकन हो सकता है और अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में आगे बढ़ने में प्रभाव हो सकता है। जबकि चल रहे महामारी को हाल के इतिहास में हमारे द्वारा सामना किए गए सबसे गंभीर संकटों में से एक माना जा सकता है, इसे केवल एक विलक्षण घटना के बजाय एक लगातार चुनौती के रूप में पहचानना आवश्यक है। यह स्थिति सहयोग के अभूतपूर्व स्तरों के लिए कहती है जो अतीत में अकल्पनीय थे। यहाँ तक कि सबसे बड़े राष्ट्रों के काफी संसाधनों के बावजूद यह स्पष्ट हो गया है कि इस वैश्विक मुद्दे के पैमाने को संबोधित करने के लिए किसी भी देश की क्षमताएं पर्याप्त रूप से मजबूत नहीं हैं। इसके अलावा इन राष्ट्रों के अतिरिक्त संसाधन, जबकि महत्वपूर्ण, अक्सर दुनिया भर में आवश्यकताओं को पूरा करने से कम हो जाते हैं। अब हमें कल्पना करने का प्रयास करना चाहिए कि भविष्य में इस तरह के स्मारकीय संकटों से प्रभावी ढंग से निपटने के लिए दुनिया कैसे संचालित होती है। इसमें एक मौलिक परिवर्तन है। महामारी ने आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन, अंतर्राष्ट्रीय शासन, कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी और नैतिक विचारों जैसे महत्वपूर्ण विषयों के बारे में गहन चर्चा की है। इसके अलावा यह हमारे वर्तमान वैश्विक परिदृश्य के गहन मूल्यांकन के लिए एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है, जिससे हमें अधिक प्रभावी रणनीतियों को विकसित करने और यह सुनिश्चित करने की अनुमति मिलती है कि हम उन चुनौतियों के लिए बेहतर तरीके से सुसज्जित हैं जो आगे झूठ बोलते हैं। इस प्रकार, जैसा कि हम इस समय की अवधि के माध्यम से नेविगेट करते हैं, जो भी नई चुनौतियों का सामना कर सकता है, उसके लिए बेहतर तैयारी के लिए एकता और अभिनव सोच की भावना को बढ़ावा देना तेजी से महत्वपूर्ण हो जाता है। जैसा कि दुनिया भर के देश मामलों की वर्तमान स्थिति को दर्शाते हैं, यह निर्विवाद है कि कोविड 19 महामारी ने सार्वजनिक चिंता और सुरक्षा के बारे में चिंताओं को काफी बढ़ाया है। इस बदलाव ने राष्ट्रीय सुरक्षा का गठन करने की व्यापक व्याख्या की है।
ऐतिहासिक रूप से राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए विचार मुख्य रूप से पारंपरिक क्षेत्रों जैसे सैन्य रक्षा, राजनीतिक रणनीति और खुफिया संचालन पर केंद्रित थे। हालांकि इन गणनाओं के दायरे में अतिरिक्त डोमेन जैसे संसाधन प्रबंधन, ऊर्जा स्थिरता और तकनीकी उन्नति को शामिल करने के लिए विस्तारित किया गया है। पिछली बार में मजबूत राष्ट्रीय सुरक्षा की आवश्यकता अक्सर वैश्विक व्यापार, आर्थिक प्रभावकारिता और प्रचलित सामाजिक व्यवहारों की वास्तविकताओं के खिलाफ संतुलित थी। फिर भी हाल के वर्षों में ये पहलू एक दूसरे को सुदृढ़ करने के लिए लग रहे थे। विशेष रूप से वैश्वीकरण की विचारधारा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के ताने बाने में अधिक उलझ गई। इन विविध तत्वों के बीच परस्पर क्रिया एक परिवर्तन पर प्रकाश डालती है कि सरकारें तेजी से जुड़ी दुनिया में सुरक्षा और स्थिरता को कैसे देखती हैं। वैश्विक महामारी ने मौलिक रूप से विभिन्न महत्वपूर्ण क्षमताओं पर हमारे दृष्टिकोण को बदल दिया, हमारे सिस्टम में कमजोरियों को उजागर किया और यह पता लगाया कि प्रतिबद्धताएं अक्सर कैसे अधूरी थीं। हमने आपूर्ति श्रृंखलाओं और रसद में पर्याप्त व्यवधानों का अनुभव किया, जिसके परिणामस्वरूप महत्वपूर्ण वस्तुओं की महत्वपूर्ण कमी आई। यह विशेष रूप से व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण, पीपीई, दवाओं और वेंटिलेटर जैसे आवश्यक वस्तुओं में स्पष्ट था, जिसने हमें स्वास्थ्य सुरक्षा के महत्व का सामना करने के लिए मजबूर किया। जैसा कि व्यक्तियों ने महसूस किया कि उनकी महत्वपूर्ण आपूर्ति खतरे में थी, यह स्पष्ट हो गया कि खाद्य सुरक्षा कितनी आवश्यक है। इसके अलावा, जैसा कि अर्थव्यवस्थाओं को इन भौतिक व्यवधानों के कारण मंदी का सामना करना पड़ा, हमने विनिर्माण सुरक्षा के लिए एक नई सराहना की। चाहे राष्ट्रीय खरीद को प्राथमिकता देने के रूप में संदर्भित किया गया हो, मध्यम वर्ग की चिंताओं के लिए खानपान, दोहरी परिसंचरण रणनीतियों में संलग्न होना या आत्मनिर्भरता की वकालत करना, मुख्य संदेश काफी हद तक समान है। जबकि बाहरी क्षमताओं पर निर्भरता में समृद्ध समय के दौरान मुनाफा हो सकता है, इस तरह की निर्भरता को अब चुनौतीपूर्ण अवधि के दौरान हमें बनाए रखने के लिए बहुत अप्रत्याशित माना जाता है। कोविड महामारी ने पारदर्शिता के बारे में कई दबाव वाले मुद्दों को महत्वपूर्ण रूप से उजागर किया है, जिन्हें किसी भी समय अनदेखा नहीं किया जा सकता है। संकट के विभिन्न पहलुओं के आसपास की स्पष्टता की कमी दुनिया भर के देशों और समुदायों के लिए गंभीर प्रभाव साबित हुई है।
प्रारंभ में संकट काफी परेशान था क्योंकि यह व्यक्तियों और राष्ट्रों को समान रूप से खतरनाक कमी और व्यापक व्यवधानों से निपटने के लिए मजबूर करता था। हालांकि जो मामलों को और भी अधिक महत्वपूर्ण बना दिया, वह इन चुनौतियों के लिए गंभीर दबाव बिंदुओं में विकसित होने की संभावना थी जो स्थिति को और बढ़ा सकती थी। इसके अतिरिक्त इस बात की चिंता बढ़ रही है कि महामारी द्वारा उकसाए गए वित्तीय कठिनाइयों से नई कमजोरियों को जन्म दिया जा सकता है, जो अर्थव्यवस्थाओं को अप्रत्याशित तरीके से प्रभावित कर सकता है। नतीजतन रणनीतिक स्वायत्तता की अवधारणा के आसपास की चर्चा कर्षण प्राप्त कर रही है। कई लोग आत्मनिर्भरता बढ़ाने, मजबूत साझेदारी की स्थापना और विकल्पों के विविधीकरण की वकालत कर रहे हैं। इन दृष्टिकोणों को तेजी से अनिश्चित वातावरण में जोखिम को कम करने के आवश्यक साधनों के रूप में देखा जा रहा है। इन बदलावों के निहितार्थ व्यक्तिगत देशों से परे विस्तार कर सकते हैं, संभावित रूप से भविष्य में भूआर्थिक गतिशीलता को फिर से आकार दे सकते हैं। यह विकसित करने वाला परिदृश्य देशों के लिए अपनी रणनीतियों पर पुनर्विचार करने और एक ऐसी दुनिया के अनुकूल होने की आवश्यकता को रेखांकित करता है, जहां पारदर्शिता, लचीलापन और सहयोग पहले से कहीं अधिक महत्वपूर्ण हैं। व्यवहार कारकों के प्रभाव ने खुलासा स्थिति में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। व्यक्तियों द्वारा अनुभव किए गए दबावों और उपभेदों ने स्वार्थ की अधिक विवश व्याख्याओं को जन्म दिया, जिससे सहयोगी प्रयासों में गिरावट आई। बहुत से व्यक्तियों ने उन सिद्धांतों का पालन नहीं किया जिनकी उन्होंने वकालत की, और कुछ ने पूरी तरह से सामूहिक कार्रवाई के लिए अपने कॉल को छोड़ने के लिए इतनी दूर तक चले गए। हालांकि यह अनपेक्षित बदलाव संस्कृति, व्यक्तिगत हितों और मुख्य मूल्यों के बीच जटिल संबंधों के बारे में प्रकाश मूल्यवान समझ में लाया गया। यह स्पष्ट हो गया कि बहुलवाद की विशेषता वाले समाजों ने अधिक से अधिक वैश्विक सगाई को बढ़ावा दिया, जो उनके सदस्यों के बीच एकजुटता की एक मजबूत भावना को दर्शाता है। इसके अलावा, जो लोग दुनिया को न केवल लेन देन के एक बाजार के रूप में मानते थे, बल्कि अवसरों और रिश्तों से भरे एक कार्यस्थल के रूप में दूसरों के साथ परस्पर जुड़े रहने के लिए अधिक गहन प्रतिबद्धता का प्रदर्शन करते थे। हमारे सामने आने वाली चुनौतियों के बावजूद हमारे युग की मौलिक सत्य निर्विवाद हैं।
हमारे वैश्वीकरण की सीमा गहन और व्यापक दोनों है और यह निस्संदेह हमारे कार्यों और योजनाओं को आगे बढ़ाने के लिए प्रभावित करेगा। कोविड महामारी ने वैश्वीकरण की वर्तमान स्थिति में निहित कुछ विशिष्ट कमजोरियों को रोशन किया है। जैसा कि हम आगे बढ़ते हैं, हमारा प्राथमिक लक्ष्य अन्य महत्वपूर्ण उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए प्रयास करते हुए इन जोखिमों को कम करना होगा, जैसे कि एक तेज और मजबूत आर्थिक सुधार। हमारी परस्पर जुड़ी दुनिया की जटिलताओं को नेविगेट करने के लिए इन प्राथमिकताओं को संतुलित करना आवश्यक होगा। हर समाधान जो हम अनिवार्य रूप से विकसित करते हैं, वह नई चुनौतियों के उद्भव की ओर जाता है। डिजिटल परिदृश्य, जो सेवाओं और बातचीत की एक भीड़ की सुविधा देता है, एक साथ गोपनीयता और सुरक्षा के बारे में महत्वपूर्ण चिंताओं को उठाता है। यह चिंता और भी अधिक स्पष्ट हो जाती है क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आगे बढ़ता है और हमारे जीवन में अधिक प्रचलित हो जाता है। जैसा कि दुनिया ऊर्जा, परिवहन और संचार में परिवर्तनकारी परिवर्तन से गुजरती है, महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों की प्रासंगिकता नाटकीय रूप से बढ़ जाती है। यह सुनिश्चित करना आवश्यक है कि नई आपूर्ति श्रृंखलाओं का गठन अनजाने में वैश्विक कमजोरियों और जोखिमों में वृद्धि नहीं करता है। भारत के लिए इन मुद्दों को संबोधित करना इसके राजनयिक प्रयासों में एक प्राथमिकता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ द्विपक्षीय चर्चा में संलग्न जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ त्रिपक्षीय संवाद और क्वाड फ्रेमवर्क के भीतर सहयोगात्मक पहल। इसके अतिरिक्त व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद सहयोग यूरोपीय संघ के साथ एक पूरक प्रयास के रूप में कार्य करता है। इस बहुमुखी दृष्टिकोण का उद्देश्य आधुनिक प्रौद्योगिकी और वैश्विक आपूर्ति श्रृंखलाओं द्वारा उत्पन्न जटिल चुनौतियों को संबोधित करते हुए मजबूत अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी को बढ़ावा देना है। यह स्पष्ट हो गया है कि कोविड 19 महामारी के कारण होने वाले व्यवधानों ने एक अधिक गहन चुनौती को उजागर किया है, राष्ट्रों के बीच विश्वसनीय और भरोसेमंद सहयोग की आवश्यकता। वास्तव में डेमोक्रेटिक सोसाइटीज के साथ साथ बाजार अर्थव्यवस्थाओं का ढांचा विश्वास का एक स्तर प्रदान करता है, जिसे वैश्विक समुदाय द्वारा आवश्यक रूप से देखा जाता है क्योंकि हम आगे बढ़ते हैं। इस परिप्रेक्ष्य की मान्यता में एक विस्तारित समझ है कि मुक्त व्यापार समझौतों एफटीए से संबंधित निर्णयों को व्यापक रणनीतिक उद्देश्यों के साथ विचार से गठबंधन किया जाना चाहिए। यह देखते हुए कि भारत में क्षितिज पर पर्याप्त विकासात्मक लक्ष्य हैं, यह जरूरी है कि हम आवश्यक साझेदारी की खेती पर ध्यान केंद्रित करें और उन संसाधनों को सुरक्षित करें जिन्हें हमें अपनी महत्वाकांक्षाओं को प्राप्त करने की आवश्यकता है।
वैश्विक मामलों में भारत की भागीदारी अपने हितों से परे है। ग्लोबल साउथ के राष्ट्र, जो अभी भी कोविड महामारी के आफ्टर शॉक्स से जूझ रहे हैं, अब यूक्रेन में चल रहे संघर्ष द्वारा लाए गए अतिरिक्त कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं। इस स्थिति ने तीन एफ एस भोजन, ईंधन और उर्वरक की उपलब्धता के आसपास के मौजूदा संकट को बढ़ा दिया है। व्यापार और पर्यटन में व्यवधानों ने केवल इन चुनौतियों को तेज किया है। इन देशों में उनके संघर्षों के प्रति धनी राष्ट्रों से सहानुभूति की स्पष्ट कमी के बारे में बढ़ती निराशा है। चूंकि बढ़ती कमी के बीच खुले बाजारों के महत्व के बारे में चर्चा जारी है, इसलिए कई लोग इस बात से चिंतित हैं कि वैक्सीन वितरण में उनके सामने आने वाली असमानताएं अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रों में पुनर्जीवित होंगी। वर्तमान परिदृश्य में भारत को न केवल उत्पादन के लिए अपनी क्षमताओं का दोहन करना चाहिए, बल्कि एकजुट होने और प्रेरित करने की अपनी क्षमता का भी लाभ उठाना चाहिए। यहाँ तक कि विभिन्न चुनौतियों के सामने हमने दक्षिणी गोलार्ध की आर्थिक भलाई की वकालत करने में अग्रणी भूमिका निभाई है। एक मजबूत मिसाल कायम करके हम दुनिया को एक सम्मोहक संदेश भेजते हैं। कोविड उन्नीस महामारी के दौरान हमने कई बाधाओं के खिलाफ दृढ़ता से आयोजित किया, यह सुनिश्चित करते हुए कि हमारे नागरिकों का कल्याण समझौता किए बिना सर्वोच्च प्राथमिकता रहे। ऊर्जा सुरक्षा के लिए लड़ाई एक अलग चुनौती प्रस्तुत करती है, एक समानता के साथ एक, और इस दायरे में हमारे द्वारा किए गए कार्यों में निहितार्थ हैं जो हमारी सीमाओं से बहुत आगे बढ़ते हैं। आइए हम उन वर्तमान वैश्विक परिदृश्य को प्रतिबिंबित करने के लिए एक क्षण लेते हैं जिनका हम सामना कर रहे हैं। स्थापित विश्व व्यवस्था, जो लगभग आठ दशकों से सहन कर रही है, प्रतीत होती है कि वह अपनी सीमा तक पहुंच गया है और अब एक परिवर्तनकारी बदलाव के लिए तैयार है। यह परिवर्तन न केवल प्रमुख देशों की आकांक्षाओं और चुनौतियों से प्रेरित है, बल्कि वैश्विक असंतुलन और एक बहुध्रुवीय दुनिया के उदय के संचयी प्रभावों से भी है। इन कारकों के अलावा हम एक अत्यधिक परस्पर जुड़े, प्रौद्योगिकी चालित और बड़े पैमाने पर सीमाहीन वातावरण की जटिलताओं के साथ जूझ रहे हैं, जहां शक्ति और प्रभाव की पारंपरिक धारणाएं महत्वपूर्ण तरीकों से विकसित हुई हैं। इस पहले से ही जटिल स्थिति को कम करना अभूतपूर्व महामारी है, जो हाल के इतिहास में देखे गए किसी भी स्वास्थ्य संकट को पार करता है। हम भूराजनीतिक तनावों के साथ भी संघर्ष कर रहे हैं, जो दुनिया के सबसे आत्मसंतुष्ट क्षेत्रों में भी गूंजते हैं।
उदाहरण के लिए, अफगानिस्तान में छोड़ी गई पावर वैक्यूम में महत्वपूर्ण चुनौतियां हैं, जबकि पश्चिम एशिया में चल रही गतिशीलता दोनों से प्रस्थान करती है और बढ़ती अस्थिरता के बीच स्थापित गठबंधनों की पुनः पुष्टि करती है। इन शिफ्टिंग डायनामिक्स के जवाब में कुछ प्रमुख वैश्विक खिलाड़ियों को अपने पदों की अनिश्चितता के बारे में तेजी से पता चला है, जबकि अन्य ने मटी के मुखर प्रदर्शनों के साथ जवाब दिया है। हम निस्संदेह विभिन्न मोर्चों में कई रणनीतिक प्रतियोगिताओं द्वारा विशेषता एक नए युग में प्रवेश कर रहे हैं। नतीजतन स्थिति वैश्विक स्तर पर अराजक और अव्यवस्थित दिखाई देती है। इसके लिए अपार लचीलापन, दृढ़ संकल्प और एक सभ्यतावादी राजनीति की स्थायी ताकत की आवश्यकता होगी, जैसे कि भारत इन गुंबददार पानी को प्रभावी ढंग से नेविगेट करने के लिए। अध्याय पाँच उल्लेखनीय परिवर्तन का एक दशक। आपका ज्ञान और प्रशिक्षण अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी पर आधारित है। वर्ष 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक महत्वपूर्ण उच्चारण किया, जिससे भारत की महत्वाकांक्षा को एक प्रमुख वैश्विक शक्ति के रूप में उभरने के लिए। जबकि कुछ व्यक्तियों ने इस घोषणा को उपलब्धि के निशान के रूप में व्याख्या की, सच्चाई यह है कि यह एक दीर्घकालिक आकांक्षा के प्रतिबिंब के रूप में था। पिछले एक दशक के दौरान यह तेजी से स्पष्ट हो गया है कि इस दृष्टि को साकार करने के लिए पर्याप्त प्रयास चल रहे हैं। 2023 में भारत मंडपम के उद्घाटन के दौरान पीएम मोदी ने इस प्रतिबद्धता की पुष्टि की, जिससे भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में बदलने के अपने संकल्प पर जोर दिया गया। इसके अलावा एक साल पहले उन्होंने राष्ट्र को पारंपरिक शासन की समय सीमा से परे देखने और केवल अपने प्रशासन की अवधि के बजाय एक पूरे युग की योजना बनाने में संलग्न होने का आग्रह करके एक अभूतपूर्व कदम उठाया। इस परिवर्तनकारी चरण को अमृत काल के रूप में नामित किया गया है, जो एक पूरी तरह से विकसित राष्ट्र की स्थिति के लिए भारत को ऊंचा करने के महत्वाकांक्षी उद्देश्य के साथ 25 साल की अवधि का प्रतिनिधित्व करता है। इनमें से प्रत्येक कथन विदेश नीति के लिए महत्वपूर्ण निहितार्थ वहन करता है, खासकर जब से उन्हें न केवल अस्पष्ट आकांक्षाओं के रूप में व्यक्त किया जा रहा है, बल्कि स्पष्ट रूप से परिभाषित लक्ष्यों और उद्देश्यों के साथ भी है जो भारत सक्रिय रूप से योजना बना रहा है। पिछले दस वर्षों की उपलब्धियां वैश्विक मंच पर पर्याप्त उपस्थिति स्थापित करने के लिए एक सुसंगत और पद्धतिगत दृष्टिकोण का संकेत देती हैं।
यह व्यवस्थित जमीनी कार्य अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में एक दुर्जेय खिलाड़ी होने के लिए भारत की प्रतिबद्धता को दर्शाता है और उनकी दीर्घकालिक दृष्टि के पीछे रणनीतिक सोच को उजागर करता है। उसी क्षण से उन्होंने प्रधानमंत्री की भूमिका निभाई। नरेंद्र मोदी ने भारत के विदेशी संबंधों के लिए एक विशिष्ट छाप छोड़ना शुरू कर दिया। 2014 में अपने उद्घाटन से उन्होंने पड़ोसी देशों के नेताओं को अपने शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेने के लिए आमंत्रित करके अपनी अभिनव राजनयिक शैली का प्रदर्शन किया, एक साहसिक पहल जिसे परंपरावादियों ने भी विचार नहीं किया था। इसके बाद बाद में संयुक्त राज्य अमेरिका की उनकी यात्रा ने उसी वर्ष सार्वजनिक कूटनीति के एक नए युग की शुरुआत की, एक अधिक गतिशील और लगे हुए दृष्टिकोण पर जोर दिया। उनके नेतृत्व में भारत की विदेश नीति का एक महत्वपूर्ण पुनरुद्धार हुआ है, जिसमें आउटरीच और प्रतिबद्धता के स्तर की विशेषता है, जो पिछले प्रशासन के साथ स्पष्ट रूप से विपरीत है। इन वर्षों में पीएम मोदी ने ऊर्जा, जलवायु परिवर्तन, काउंटर आतंकवाद और बुनियादी ढांचे की कनेक्टिविटी सहित विभिन्न क्षेत्रों और क्षेत्रों में फैले नए विचारों और पहलों का ढेर पेश किया है। वैश्विक चुनौतियों को दबाने के साथ उनकी सक्रिय जुड़ाव ने उन्हें विश्व मंच पर परिणामों को प्रभावित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने की अनुमति दी है। इन प्रयासों के माध्यम से मोदी ने भारत के अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के परिदृश्य को बदल दिया है, देश को वैश्विक मामलों में एक प्रमुख खिलाड़ी के रूप में स्थान दिया है। यह व्यक्ति केवल पूर्ववर्तियों द्वारा रखी गई नींव पर विस्तार करने के लिए समझौता नहीं करता है, इसके बजाय उन्होंने स्पष्टता, वैचारिक नींव और विदेश नीति की निष्पादन में काफी वृद्धि की है। उनके दृष्टिकोण को एक अधिक रणनीतिक दृष्टि की विशेषता है, जो न केवल उस तरह से स्पष्ट है जिस तरह से वह पड़ोसी देशों के साथ संलग्न है, बल्कि यह भी कि वह अधिक दूर के देशों तक कैसे पहुंचता है। यह बदलाव मौजूदा वैश्विक आदेश के विचारशील विश्लेषण और महत्वपूर्ण वैश्विक बिजली केंद्रों के साथ गहरे संबंधों की स्थापना में परिलक्षित हुआ है। इसके अलावा विभिन्न क्षेत्रों और उपक्षेत्रों में मध्य शक्तियों के साथ संबंधों को बढ़ावा देने के लिए एक जानबूझकर प्रयास किया गया है, जो विश्व मंच पर वैश्विक दक्षिण के हितों के लिए उनकी मजबूत वकालत का पूरक है। इन क्षेत्रों में भारतीय परियोजनाओं के कार्यान्वयन ने एक उल्लेखनीय परिवर्तन देखा है। उन्हें एक नए भारत के रूप में संदर्भित किए जाने वाले प्रमुख मार्करों में बदल दिया गया है।
इन प्रगति के अलावा संकट के समय में विदेशों में अपने नागरिकों के लिए देश के समर्पण को प्रदर्शित करते हुए आपात स्थितियों पर तेजी से जवाब देने के लिए भारत की क्षमता के उल्लेखनीय प्रदर्शन थे। इन पहलों के परिणामस्वरूप अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में तेजी से प्रभावशाली भूमिका में योगदान करते हुए अभिनव रणनीतिक विचारों और नए सहयोगी ढांचे की एक श्रृंखला सामने आई है। विभिन्न प्रयासों के संयुक्त परिणाम आज वैश्विक मंच पर भारत की बेहतर स्थिति में स्पष्ट रूप से प्रकट हुए हैं। विभिन्न परिस्थितियों में कोई भी इस अवधि को वास्तव में परिवर्तनकारी दशक के रूप में वर्णित कर सकता है। हालांकि स्थापित किए गए बुलंद लक्ष्यों को देखते हुए ऐसा प्रतीत होता है कि वास्तविक संक्रमण केवल आकार लेना शुरू कर रहा है। इन आकांक्षाओं को पूरी तरह से महसूस करने से पहले आगे एक महत्वपूर्ण यात्रा बनी हुई है। राष्ट्र और व्यक्ति अपनी शक्ति और क्षमताओं के प्रदर्शनों के माध्यम से परिपक्वता तक पहुंचते हैं। इसका एक सम्मोहक चित्रण रामायण की महाकाव्य कहानी में पाया जाता है, विशेष रूप से उस समय जब राम नायक सफलतापूर्वक शिव के दुर्जेय धनुष को तार देता है। यह महत्वपूर्ण घटना मिथिला के राजा जनक की उनकी यात्रा के दौरान होती है। अपनी अद्वितीय ताकत के लिए मान्यता प्राप्त धनुष को एक समय के दौरान स्वयं देवता शिव द्वारा जनक के पूर्वज देवताथ को सौंपा गया था, जब शिव को अपनी भावनाओं को ठीक से प्रबंधित करने में आत्मविश्वास का अभाव था। राजा जनक ने एक निर्णायक व्रत बनाया, वह केवल उस व्यक्ति को अनुमति देगा जो अपनी प्यारी बेटी सीता से शादी करने के लिए इस शक्तिशाली हथियार को उठा सकता है और स्ट्रिंग कर सकता है। इस स्मारकीय उपलब्धि ने न केवल राम की सीता से शादी का मार्ग प्रशस्त किया, बल्कि उनकी यात्रा में एक महत्वपूर्ण बिंदु को दर्शाते हुए योद्धाओं के दायरे में उनके प्रवेश को भी चिह्नित किया। राम के कौशल को जल्द ही परीक्षा में डाल दिया गया क्योंकि उन्होंने परशुराम का सामना किया, एक ऋषि जो योद्धा वर्ग के साथ अपने अथक संघर्ष के लिए जाना जाता है। राम ने विष्णु के धनुष को टटोलते हुए उन पर विजय प्राप्त की, जो एक कलाकृतियों को खगोलीय वास्तुकार विश्वकर्म द्वारा तैयार किया गया था, जो शिव के धनुष के लिए एक समकक्ष था, जिसमें उन्हें सिर्फ महारत हासिल थी। यह प्रभावशाली कार्य हालांकि केवल परीक्षणों की एक श्रृंखला की शुरुआत थी जो राम को सहना होगा। प्रत्येक मोड़ पर उन्होंने उन चुनौतियों का सामना किया जिन्होंने उन्हें अपनी पूरी क्षमता तक पहुंचने के करीब पहुंचाया। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि महत्वपूर्ण परीक्षण अप्रत्याशित रूप से दिखाई नहीं देते हैं, बल्कि वे अक्सर सार्थक अनुभवों की एक श्रृंखला से पहले होते हैं जो विकास को बढ़ावा देते हैं।
यह पैटर्न व्यक्तियों और राष्ट्रों दोनों के प्राकृतिक विकास को समान रूप से दर्शाता है। राम के लिए महत्वपूर्ण परीक्षण तब शुरू हुए जब ऋषियों ने उनके पवित्र अनुष्ठानों को बाधित करने वाले राक्षसों का मुकाबला करने के लिए उनकी मदद मांगी। प्रारंभ में उनके पिता राजा दशरथ अंततः अपने बेटे की सुरक्षा के लिए उनकी चिंताओं के बावजूद मदद के लिए कॉल करने के लिए परिचित कर गए। यह अनिच्छा उभरते खतरों का सामना करने पर अधिकांश देशों में देखी गई एक सामान्य प्रतिक्रिया है। राम की शुरुआती चुनौती में कामाश्रमा के जंगल के भीतर महिला दानव ताटाक को हराकर शामिल किया गया था। इसके बाद उन्होंने सिद्ध शर्मा में और भी अधिक दुर्जेय दुश्मनों का सामना किया। राक्षस मारीचा और सुबाहु एक को वंचित कर दिया और दूसरे को घेर लिया। इसके बाद राम और उनके भाई लक्ष्मण ने ऋषि गौतम के हर्मिटेज का दौरा किया, जहां राम को ऋषि की पत्नी अहल्या को भुनाने के लिए तैयार किया गया था, जो पिछले अभिशाप से पीड़ित थे। इन महत्वपूर्ण करतबों के बाद ही भाइयों ने शिव के धनुष को बढ़ावा देने के दुर्जेय कार्य को पूरा करने के लिए मिथिला के लिए अपना रास्ता बनाया। भारत जैसे राष्ट्र के लिए अपेक्षा कई बाधाओं का सामना करने की है, नदियों और पहाड़ों द्वारा निंदनीय, जैसा कि यह एक वैश्विक शक्ति के रूप में उभरने की आकांक्षा रखता है। ये चुनौतियां खुद को प्रत्यक्ष टकराव के रूप में पेश कर सकती हैं या व्यापक भू राजनीतिक परिस्थितियों से उत्पन्न हो सकती हैं। लॉर्ड राम द्वारा सामना किए गए परीक्षणों को प्रतिध्वनित करने वाले ऐसे मुद्दे भी हो सकते हैं जो विशेष रूप से दानव मारीचा के साथ उनकी मुठभेड़ से अनुकरणीय हैं। अंततः एक शक्ति का चढ़ना दृढ़ता, लचीलापन और मानसिक भाग्य की विशेषता है। एक समकालीन संदर्भ में भारत के लिए समानताएं विभिन्न प्रयासों में देखी जा सकती हैं, जैसे कि बुनियादी ढांचे को बढ़ाना, मानव क्षमता को आगे बढ़ाना, क्षेत्रीय चिंताओं को संबोधित करना, मजबूत शक्तियों की खेती करना, परमाणु विकल्पों पर विचार करना और शासन मानकों में सुधार करना। जैसे जैसे भारत अपने विकास के अगले चरण में आगे बढ़ता है, उसे अपने क्षितिज का विस्तार करना चाहिए, अपने प्रतिद्वंद्वियों के प्रति सतर्क रहना चाहिए और एक सफल भविष्य के लिए अपनी समग्र राष्ट्रीय शक्ति को मजबूत करना चाहिए। आपको अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी पर प्रशिक्षण प्राप्त हुआ है। किसी भी स्थिति का मूल्यांकन करते समय परिवर्तन के प्रमाण के रूप में विशिष्ट घटनाओं और परिणामों की पहचान करना अक्सर काफी सीधा होता है।
जबकि यह दृष्टिकोण कुछ वैधता रखता है, यह पूरे कथा को पकड़ने में विफल रहता है। यहाँ तक कि उन उल्लेखनीय बदलाव या विभक्ति बिंदु केवल व्यापक चल रहे रुझानों पर जोर देते हैं। भारत की विशाल महत्वाकांक्षाओं को ध्यान में रखते हुए, जो भारत का उद्देश्य लंबे समय तक आगे बढ़ाना है, अपने उद्देश्यों को पूरा करने के लिए एक समग्र रणनीति का अनुमान लगाना पूरी तरह से उचित है। वास्तव में इस तरह का एक व्यापक ढांचा धीरे धीरे इस समय सीमा के दौरान आकार ले रहा है, स्पष्ट रूप से कार्रवाई में एक रणनीतिक योजना का संकेत देता है। कुछ पहलुओं को प्रकाश में लाने के लिए एक विशेष घटना की आवश्यकता थी, जैसा कि वर्ष 2015 में मॉरिशस की एक प्रधानमंत्री यात्रा के दौरान सागर दृष्टि की प्रस्तुति द्वारा सचित्र है। इसके विपरीत ऐसे उदाहरण थे जहां कार्रवाई के बाद तर्क आए थे, जैसे दो शून्य एक चार के उद्घाटन समारोह के बाद कई महीनों के बाद पड़ोस की पहली नीति की स्थापना। इसके अतिरिक्त आसियान और उससे परे के संदर्भ में अधिक सक्रिय एक्ट ईस्ट रणनीति में विकसित होने के लिए प्रारंभिक लुक ईस्ट नीति के लिए और आयामों को शामिल करना आवश्यक हो गया। अधिक स्पष्ट सामरिक विकल्पों के अलावा महत्वपूर्ण रणनीतिक निर्णय भी थे जिन्होंने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, विशेष रूप से इंडो पैसिफिक क्षेत्र की अवधारणा को बढ़ावा देने के लिए दृढ़ संकल्प। कई बार कुछ घटनाओं को जानबूझकर ताजा पहल शुरू करने के लिए ऑर्केस्ट्रेट किया गया था। एक ऐसा उदाहरण भारत पैसिफिक आइलैंड्स सहयोग फिपिक के लिए मंच के शिखर सम्मेलन है। विभिन्न क्षणों के दौरान अद्वितीय स्थितियों ने पहले से अपरिचित विचारों को सतह के लिए प्रेरित किया है। इसका एक उल्लेखनीय उदाहरण ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन की आवाज़ है, जो कोविड महामारी द्वारा उत्पन्न चुनौतियों और यूक्रेन में चल रहे संघर्ष की प्रतिक्रिया के रूप में उभरा। जैसा कि हम इस दशक के निष्कर्ष पर पहुंचते हैं, यह काफी स्पष्ट हो गया है कि समग्र रणनीतिक दृष्टिकोण की तुलना में कहीं अधिक परिभाषित है। विभिन्न पृथक तत्वों ने कनेक्ट करना शुरू कर दिया है, अंतः सामंजस्यपूर्ण रेखाएं बनाते हैं और यहां तक कि शामिल राष्ट्रों के बीच पारस्परिक हित के संकेंद्रित हलकों का निर्माण करते हैं। तब उस व्यापक ढांचे का गठन करता है जो समकालीन समय में दुनिया में अपने स्थान पर भारत के दृष्टिकोण को बढ़ाता है। इस ढांचे की नींव पर अपने तत्काल पड़ोसियों पर ध्यान केंद्रित किया गया है, एक ऐसा विषय जो 2014 में प्रधानमंत्री मोदी के उद्घाटन समारोह के दौरान विशेष रूप से परिलक्षित होता है।
यहाँ की रणनीति में उपमहाद्वीप के भीतर भारत की विशिष्ट और प्रभावशाली भूमिका को स्वीकार करना शामिल है। इसकी स्थिति के रूप में एक स्थिति है जो कि इसके काफी रूप से आकार की स्थिति है, जो कि काफी हद तक आकार की स्थिति है, जो कि काफी हद तक आकार लेती है, जो कि काफी हद तक आकार लेती है, जो कि काफी हद तक आकार लेती है, जो कि इसके काफी स्थान पर है। आकार, भौगोलिक स्थान और एक बढ़ता आर्थिक कद। यह स्पष्ट रूप से भारत के एक ऐसे वातावरण को बढ़ावा देने के लिए सबसे अच्छा हित है जहां उसके पड़ोसी देश पारस्परिक जरूरतों के लिए स्थिर, सुरक्षित और उत्तरदायी हैं। आज के प्रतिस्पर्धी वैश्विक परिदृश्य में इस लक्ष्य को प्राप्त करने से भारत से अपने व्यापक क्षेत्र का समर्थन करने के लिए एक प्रतिबद्धता की आवश्यकता होती है, जबकि एक साथ बढ़ी हुई कनेक्टिविटी, सहयोग और संचार चैनलों में निवेश किया जाता है जो अधिक एकीकृत भौगोलिक क्षेत्र बनाने में योगदान करते हैं। हालांकि इन उद्देश्यों का पीछा करना बाधाओं के बिना नहीं है। भारत को ऐतिहासिक शिकायतों, समाजशास्त्रीय गतिशीलता और आर्थिक असमानताओं से उपजी जटिल चुनौतियों को नेविगेट करना चाहिए। इन बाधाओं को संबोधित करते हुए महत्वपूर्ण है। पड़ोस की पहली नीति का सार भारत के सबसे करीबी पड़ोसियों को असंख्य लाभों के लिए मनाने के इर्द गिर्द घूमता है जो तंग बंधन को फोर्जिंग से आते हैं। इसके बाद ध्यान इस दृष्टि को जमीन पर कार्रवाई योग्य परिणामों में अनुवाद करने पर है। इस ओवरआर्चिंग रणनीति को प्रभावी ढंग से व्यवहार में रखा गया है और वर्ष 2014 से देखा गया है, जो क्षेत्रीय संबंधों को मजबूत करने के लिए एक प्रतिबद्धता का प्रदर्शन करता है। आज की दुनिया में हम सीमलेस बॉर्डर क्रॉसिंग की सुविधा के साथ साथ interconnected trans border transmission grid, व्यापक ईंधन पाइपलाइनों, कुशल रोडवेज, रेलवे और जलमार्ग द्वारा विशेषता एक हड़ताली परिवर्तन देख रहे हैं। ये तत्व हमारे समकालीन समाज की परिभाषाएं बन गए हैं। यह अंतर संबंध काफी हद तक एक दूसरे की ताकत और संसाधनों का लाभ उठाने के द्वारा समर्थित है, चाहे माल के परिवहन के संदर्भ में बंदरगाह सुविधाओं का उपयोग या ऊर्जा उत्पादन में सहयोग। इस तरह के सहयोग ने पूरे क्षेत्र के लिए महत्वपूर्ण लाभ प्रदान किए हैं, जिससे बड़े परिचालन तराजू और ऊंचाई की गई दक्षता होती है। नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी का सच्चा उपाय उस आर्थिक संकट के दौरान परीक्षण के लिए रखा गया था जिसने श्रीलंका को पकड़ लिया था। भारत की तेज और सक्रिय प्रतिक्रिया ने न केवल कुछ चुनौतियों का सामना करने में सहायता की, बल्कि पहल के लिए अपनी प्रतिबद्धता की विश्वसनीयता और ईमानदारी को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
फोकस का अगला महत्वपूर्ण क्षेत्र भारत के आसपास का विस्तारित पड़ोस है। मोदी प्रशासन ने सावधानीपूर्वक सभी आसन्न क्षेत्रों में सगाई के लिए एक व्यापक रणनीति तैयार की है। जब यह एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियाई राष्ट्रों, आसियान और प्रशांत में राष्ट्रों की बात आती है तो यह बढ़ाया सहयोग विभिन्न क्षेत्रों में स्पष्ट है, जिसमें सुरक्षा, विकासात्मक पहल और डिजिटल प्रगति शामिल हैं। नतीजतन एसीटी ईस्ट पॉलिसी दोहरे उद्देश्यों को पूरा करती है। यह न केवल दक्षिण पूर्व एशिया में भारत के प्रभाव को मजबूत करता है, बल्कि भारत को प्रशांत और अन्य क्षेत्रों के लिए एक महत्वपूर्ण प्रवेश द्वार के रूप में भी स्थापित करता है। हाल के दिनों में लिंक वेस्ट पहल ने विभिन्न क्षेत्रों में गतिविधियों में उल्लेखनीय वृद्धि की है, विशेष रूप से खाड़ी क्षेत्र के साथ संबंधों के विषय में। विशेष रूप से संयुक्त अरब अमीरात के साथ हमारी साझेदारी ने इन क्षेत्रों में प्रगति में काफी वृद्धि की है। यह स्पष्ट है कि भारत इन घटनाक्रमों का पूरा लाभ उठा सकता है, क्योंकि अन्य राष्ट्र इस गतिशील परिदृश्य में अपनी पैर जमाने का प्रयास करते हैं। ऐतिहासिक रूप से खाड़ी पर भारत का दृष्टिकोण काफी हद तक ऊर्जा संसाधनों और श्रम बाजारों के विचारों तक ही सीमित था। हालांकि इस दृष्टिकोण में एक परिवर्तनकारी विकास हुआ है, जो अब प्रौद्योगिकी, शिक्षा, नवाचार, निवेश और सुरक्षा जैसे डोमेन की एक विस्तृत श्रृंखला को शामिल करता है। एक बार ऐसा लग रहा था कि ऊर्जा पर एक संकीर्ण ध्यान व्यापक हो गया है, जिससे अधिक व्यापक भारतीय सगाई और विविध क्षेत्रों में भागीदारी की अनुमति मिलती है। इसके अलावा खाड़ी क्षेत्र एक रणनीतिक प्रवेश द्वार के रूप में उभरा है, जिससे अफ्रीका के साथ गहरे कनेक्शन और सहयोग की सुविधा मिलती है। इस प्रकार महाद्वीप पर भारत के पदचिह्न को बढ़ाते हैं। जैसा कि हम इन रिश्तों की खेती करना जारी रखते हैं, आपसी विकास और सहयोग की क्षमता आशाजनक लगती है, जो अधिक परस्पर जुड़े भविष्य के लिए मार्ग प्रशस्त करती है। दक्षिणी क्षेत्र में सागर विजन एक व्यापक दृष्टिकोण को बढ़ावा देकर हमारे समुद्री पड़ोसियों के बीच सहयोग को बढ़ावा देता है। उदाहरण के लिए श्रीलंका और मालदीव जैसे राष्ट्र हमारी पड़ोस की पहली नीति के साथ निकटता से संरेखित करते हैं, जो आपसी विकास के लिए एक नींव की खेती करते हैं। हालांकि इस क्षेत्र में अन्य देश हैं जो बढ़ाया ध्यान और पर्याप्त संसाधनों को मान्यता देने के लिए शुरू कर रहे हैं, जो भारत क्षेत्रीय विकास की ओर आवंटित करने के लिए तैयार है।
इसका एक प्रमुख उदाहरण मॉरिशस के साथ हमारी साझेदारी है, जो क्षेत्र में प्रभावी विकास सहयोग के लिए एक मॉडल बन गया है। इसके अलावा इन राष्ट्रों के बीच स्थापित समुद्री सहयोग एक सुरक्षा गठबंधन के गठन के लिए एक उत्प्रेरक के रूप में सेवा कर रहा है, जो सहयोगी रणनीतियों को प्रोत्साहित करता है और क्षेत्रीय सुरक्षा के दायरे में साझेदारी को मजबूत करता है। उत्तरी क्षेत्र में स्थित कनेक्ट सेंट्रल एशिया नीति एक महत्वपूर्ण घटक के रूप में खड़ा है, जो सांस्कृतिक समानताओं को साझा करने वाले भागीदारों के साथ संबंधों को एकीकृत और बढ़ाता है। इस पहल का प्राथमिक फोकस कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने, डिरेडिकलाइजेशन प्रयासों को बढ़ावा देने और विकासात्मक लक्ष्यों को आगे बढ़ाने के लिए घूमता है। इस क्षेत्र के कई देशों के लिए भारत मूल्यवान विकल्प प्रस्तुत करता है, जो विभिन्न मोर्चों पर अपनी रणनीतिक स्थिति को मजबूत और सुदृढ़ करता है। जिस तरह से भारत अपने विभिन्न प्रयासों में आगे बढ़ता है, वह प्रमुख वैश्विक शक्तियों के साथ अपने संबंधों की ताकत और प्रकृति से काफी प्रभावित होता है। कुछ स्थितियों में, विशेष रूप से यूरोप के साथ, समूह को एक समरूप इकाई के रूप में इलाज करने के बजाय इन बड़े गठबंधनों के भीतर व्यक्तिगत देशों के साथ जुड़ना आवश्यक है। इनमें से प्रत्येक राष्ट्र में अलग अलग क्षमताएं हैं, कुछ भारत के उद्देश्यों को बढ़ावा दे सकते हैं और उनका समर्थन कर सकते हैं, जबकि अन्य अपने रास्ते में बाधाओं के रूप में कार्य कर सकते हैं। जैसे इन इंटरैक्शन में एक इष्टतम संतुलन के लिए प्रयास करने का हमारा निरंतर प्रयास है। इस संतुलन को प्राप्त करना केवल एक तटस्थ रुख अपनाने या हाथ में अधिक चुनौतीपूर्ण मुद्दों से बचने के द्वारा पूरा नहीं किया जा सकता है। स्पष्ट रूप से हमारे राजनयिक दृष्टिकोण में सावधानी और दृढ़ संकल्प दोनों के महत्व के लिए एक सम्मोहक तर्क मौजूद है। हालांकि सावधानीपूर्वक विश्लेषण करने के लिए एक और भी महत्वपूर्ण आवश्यकता है कि कौन से संबंध विशिष्ट मुद्दों पर भारत के लिए सबसे बड़ा लाभ प्राप्त करते हैं। नतीजतन कूटनीति के लिए हमारा दृष्टिकोण अक्सर एक सीधी प्रक्षेपवक्र के बजाय आंदोलनों की एक जटिल श्रृंखला जैसा दिखता है। हमारे राजनयिक प्रयासों की प्रभावशीलता को अंततः इस बात पर मूल्यांकन किया जाना चाहिए कि क्या वे एक प्रतिस्पर्धी वैश्विक परिदृश्य में भारत की स्थिति को आगे बढ़ाते हैं।
इसलिए हमारी रणनीतियों के नियमित मूल्यांकन को पूरा करना महत्वपूर्ण हो जाता है, यह सुनिश्चित करते हुए कि वे न केवल प्रभावी हैं, बल्कि बदलती परिस्थितियों और चुनौतियों को पूरा करने के लिए आवश्यक रूप से अपनाते हैं। एक महत्वपूर्ण वैश्विक उपस्थिति स्थापित करने का एक महत्वपूर्ण पहलू अंतर्राष्ट्रीय बातचीत की विविधता और गहराई को बढ़ाना है। वास्तविकता यह है कि काफी समय के लिए देशों की एक भीड़ ने भारत से केवल सतही जुड़ाव का अनुभव किया है। उल्लेखनीय रूप से अभी भी ऐसे राष्ट्र हैं जो अब तक अपने ऐतिहासिक समयरेखा में पहली बार एक भारतीय विदेश मंत्री का स्वागत कर रहे हैं। इस स्थिति को समझते हुए पिछले दस वर्षों में हमारी पहल हमारे वैश्विक राजनयिक प्रयासों को पूरा करने के लिए अधिक प्रभावी तरीकों की खोज के आसपास केंद्रित है। वर्तमान प्लेटफार्मों में सक्रिय रूप से संलग्न होना, जबकि नए निर्माण भी इस चुनौती से निपटने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इंडो पैसिफिक क्षेत्र में क्वाड और एफआईपीआईसी, पश्चिम एशिया में आई दो यू दो सहयोग और यूरोप में भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन जैसी महत्वपूर्ण पहल उच्चस्तरीय राजनयिक प्रयासों के प्रमुख उदाहरणों के रूप में काम करती है। इसके अतिरिक्त अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल इकोनॉमिक कॉरिडोर आईएमईसी को हाल ही में इस प्रभावशाली सूची में जोड़ा गया है। इसके अलावा आसियान, यूरोपीय संघ, अफ्रीका और ब्रिक्स के साथ हमारे संबंध तेजी से विकसित होते रहते हैं। हालांकि अब मध्य यूरोप, कैरिबियन और मध्य अमेरिका के साथ मंत्रिस्तरीय स्तर के संवादों पर एक बढ़ाया ध्यान केंद्रित है, जो इन चल रहे प्रयासों को पूरक करते हैं। उसी तरह से कि हम यूरोप और एशिया के साथ एक पूरे के रूप में अधिक रणनीतिक रूप से संलग्न हो सकते हैं, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका जैसे व्यापक क्षेत्रों के साथ कनेक्शन को बढ़ावा देना महत्वपूर्ण है, जो उनके संबंधित उपक्षेत्रों के माध्यम से उनसे संपर्क कर रहा है। इस रणनीति के एक महत्वपूर्ण पहलू में नए दूतावासों की स्थापना शामिल है, विशेष रूप से अफ्रीका में, जो हमारी अंतर्राष्ट्रीय उपस्थिति और सहयोग को मजबूत करने के लिए एक बड़े इरादे का हिस्सा है। भारत के लचीलापन और प्रगति में योगदान देने वाला एक महत्वपूर्ण कारक बढ़ते निवेश, व्यापार उद्यमों और विदेशी भूमि में भारतीय उद्यमों द्वारा किए गए विभिन्न परियोजनाओं में निहित है।
वर्तमान में भारत अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में स्थित कई देशों के लिए शीर्ष पांच आर्थिक भागीदारों में से एक है। इसके अतिरिक्त विदेशों में भारतीय पेशेवरों की आवाजाही गहरे कनेक्शन और सहयोग को बढ़ावा देकर राजनयिक संबंधों को बढ़ा रही है। इसके अलावा वैश्विक दक्षिण में 78 देशों में अनुदान और रियायती ऋणों के माध्यम से वित्त पोषित विभिन्न विकास पहल न केवल भारत की क्षमता को उजागर करते हैं, बल्कि स्थानीय आवश्यकताओं को प्रभावी ढंग से संबोधित भी करते हैं। राष्ट्रीय ब्रांडिंग के दायरे से परे भारत की बहुमुखी उपस्थिति विविध क्षेत्रों के माध्यम से चापलूसी की गई समाजों की चेतना में एक स्थायी छाप पैदा कर रही है, यहाँ तक कि उन लोगों को भी जो हजारों मील दूर स्थित हैं। स्थानिक मंडला एक संबंधित वैचारिक ढांचे द्वारा पूरक है। समकालीन भारतीय विदेश नीति तेजी से राष्ट्रीय सुरक्षा के महत्वपूर्ण महत्व को स्वीकार करने के लिए आई है, जो प्राथमिकताओं को निर्धारित करने और निर्णय लेने में एक मार्गदर्शक बल के रूप में है। हालांकि सुरक्षा की समझ अधिक विस्तारक और गहन परिभाषा को शामिल करने के लिए विकसित हुई है। आत्मनिर्भर भारत अभियान और मेक इन इंडिया जैसी पहल को केवल आर्थिक संरक्षणवाद के उदाहरणों के रूप में या खोखले राजनीतिक नारों के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए। इसके बजाय वे गहरी राष्ट्रीय क्षमताओं की खेती करने और अधिक रणनीतिक स्वतंत्रता स्थापित करने के लिए एक वास्तविक प्रयास का प्रतिनिधित्व करते हैं, जो वैश्विक मंच पर प्रमुखता की मांग करने वाले राष्ट्र के लिए आवश्यक है। इसके अलावा यह कभी अधिक स्पष्ट हो रहा है कि आर्थिक सुरक्षा तकनीकी सुरक्षा के साथ जटिल रूप से जुड़ी हुई है, जो देश के हितों की सुरक्षा में एक एकीकृत दृष्टिकोण के लिए आवश्यकता को उजागर करती है। डिजिटल परिदृश्य भारत की महत्वाकांक्षाओं की सबसे प्रमुख अभिव्यक्तियों में से एक के रूप में कार्य करता है, लेकिन यह निश्चित रूप से अभिव्यक्ति का एकमात्र एवेन्यू नहीं है। भारत के उद्देश्य पूर्ण आत्मनिर्भरता के लिए तैयार नहीं हैं, बल्कि राष्ट्र का उद्देश्य उन क्षमताओं को बनाने का लक्ष्य है जो इसे वैश्विक मंच पर एक दुर्जेय दावेदार के रूप में स्थापित करेंगे। मजबूत और भरोसेमंद आपूर्ति श्रृंखलाओं की बढ़ती आवश्यकता एक महत्वपूर्ण अवसर प्रस्तुत करती है, जिसे भारत सही नीतियों को लागू करने पर कैपिटल कर सकता है। इसके अतिरिक्त ज्ञान अर्थव्यवस्था विकास के लिए एक जबरदस्त संभावना के रूप में सामने आती है, जहां विश्वसनीय और पारदर्शी डेटा एक्सचेंज दुनिया के मोर्चे पर भारत के मूल्य को बढ़ाते हैं, एक ऐसा मूल्य जिसे पूरी तरह से मान्यता प्राप्त और दोहन किया जाना चाहिए।
वैश्विक आर्थिक क्षेत्र में अधिक गहराई से जुड़ने के लिए भारत को न केवल आगे की सोच वाले रवैये और रणनीतिक तैयारियों की खेती करने की आवश्यकता होगी, बल्कि एक कुशल कार्यबल की भी आवश्यकता होगी जो इन नई चुनौतियों को प्रभावी ढंग से पूरा कर सके। आधुनिक युग के लिए आवश्यक कौशल वाले व्यक्तियों को लैस करने पर ध्यान केंद्रित करने से अब स्टार्टअप और ड्राइविंग इनोवेशन की स्थापना के माध्यम से भारतीय प्रतिभा को बढ़ाने के लिए ठोस प्रयासों द्वारा मिलान किया जा रहा है। ये पहल केवल आर्थिक या सामाजिक उद्देश्यों को पार करती है, वे वैश्विक राजनयिक संबंधों के लिए महत्व से समृद्ध रणनीतिक युद्धाभ्यास का प्रतिनिधित्व करते हैं। यह याद रखना महत्वपूर्ण है कि भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच विकसित साझेदारी का एक महत्वपूर्ण कारक एच एक बी वीजा कार्यक्रम के माध्यम से पेशेवरों की आमद थी। घरेलू स्तर पर नागरिकों की बढ़ती आकांक्षाओं को पूरा करते हुए एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी महत्वाकांक्षाओं को सुविधाजनक बनाना अनिवार्य रूप से एक ही ओवरआर्चिंग चुनौती के दो परस्पर जुड़े पहलू हैं। अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी के आधार पर आपका ज्ञान विकसित किया गया है। भारत की कथा। जिस तरह से हम वैश्विक परिदृश्य के साथ बातचीत करते हैं, वह अब अधिक विचारशील और जानबूझकर हो सकता है, फिर भी हमारी सफलता का सही उपाय अंततः इस समय अंतर्राष्ट्रीय समुदाय द्वारा माना जाता है कि इस समय अंतर्राष्ट्रीय समुदाय द्वारा माना जाएगा। इस संदर्भ को देखते हुए दुनिया द्वारा भारत की विकसित धारणाओं पर विचार करना आवश्यक हो जाता है। यह परिवर्तन काफी हद तक आर्थिक और तकनीकी दोनों क्षेत्रों में हमारे देश की महत्वपूर्ण प्रगति में है। एक व्यापक अवधि के लिए एक प्रचलित धारणा थी कि भारत ने कई वैश्विक कंपनियों के लिए बैक ऑफिस के रूप में कार्य किया। हालांकि यह धारणा नाटकीय रूप से विकसित हुई है, भारत ने उस संकीर्ण दृश्य को पार कर लिया है और अब वैश्विक मंच पर एक प्रमुख खिलाड़ी के रूप में मान्यता प्राप्त है। ज्ञान अर्थव्यवस्था में हमारी भूमिका ने हमें विभिन्न देशों के लिए एक महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकी भागीदार के रूप में तेजी से तैनात किया है, जो केवल समर्थन कार्यों से परे हमारे प्रभाव को बढ़ाता है। चर्चा अब जटिल क्षेत्रों जैसे रक्षा विनिर्माण और अर्धचालक उत्पादन में अधिक परिष्कृत सहयोग के लिए आगे बढ़ गई है। हमने अपने बुनियादी ढांचे को बढ़ाने में जो प्रगति की है, वह व्यवसाय संचालन को सरल बनाने के उद्देश्य से पहल के साथ संयुक्त रूप से भारत को विदेशी प्रत्यक्ष निवेश एफडीआई के लिए अग्रणी गंतव्य के रूप में सबसे आगे बढ़ा है।
इसके अलावा कोविड 19 महामारी द्वारा उत्पन्न चुनौतियों ने भारत को फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड का शीर्षक अर्जित करते हुए अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन करने की अनुमति दी। भारत ने कितनी प्रभावी रूप से महामारी को प्रबंधित किया है, इसकी अंतर्राष्ट्रीय स्वीकृति व्यापक है, फिर भी यह बाद का आर्थिक रिबाउंड है, जिसे हमारे राष्ट्र के लिए एक महत्वपूर्ण क्षण के रूप में मान्यता प्राप्त है। यह पुनरुत्थान न केवल हमारे लचीलापन को उजागर करता है, बल्कि वैश्विक मोर्चे पर भारत के लिए एक परिवर्तनकारी अवधि को भी दर्शाता है। भारत के विकास के आसपास के अधिकांश, विशेष रूप से अंतर्राष्ट्रीय चर्चाओं में, शासन में किए गए महत्वपूर्ण प्रगति पर केंद्र। इस तरह के विशाल पैमाने पर डिजिटल सेवाएं प्रदान करने की उल्लेखनीय उपलब्धि ने कई का ध्यान और प्रशंसा पर कब्जा कर लिया है। सतत विकास लक्ष्यों एसडीजी की ओर प्रगति आगे एक ऐसे समाज की धारणाओं को बढ़ाती है जो गतिशील और आगे बढ़ने वाला है। यह जटिल टेपेस्ट्री कई तत्वों से बना है, जो स्वास्थ्य सेवा में प्रगति से लेकर जैसे टीकाकरण की पहल, 5G रोलआउट और महत्वाकांक्षी अंतरिक्ष अन्वेषण प्रयासों जैसी अत्याधुनिक प्रौद्योगिकियों तक है। इसमें शैक्षिक पहल और मेक इन इंडिया अभियान के परिणामों में प्रगति भी शामिल है, जो सभी समग्र कथा में योगदान करते हैं। भारत के हालिया जी बीस राष्ट्रपति पद के लिए बुनियादी ढांचे और शासन में चल रहे सुधारों के लिए नीति निर्माताओं और प्रमुख प्रभावितों की एक विविध सरणी को शुरू करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। प्रभावी डिलीवरी पर इस मजबूत फोकस के परिणामस्वरूप अंतर्राष्ट्रीय परियोजना प्रतिबद्धताओं का अधिक सफल निष्पादन हुआ है। बजटीय विचारों को संरेखित करने के लिए दिए गए सावधानीपूर्वक ध्यान ने कूटनीति की जटिल प्रकृति को उजागर किया, यह रेखांकित किया कि यह अक्सर मिनट के विवरण पर कैसे टिका होता है। इसके अलावा एक संपन्न प्रवासी का प्रभाव वैश्विक मंच पर भारत की इस सकारात्मक धारणा को बढ़ाता है, जो महत्वपूर्ण परिवर्तन के दौर से गुजरने वाले देश के रूप में देश की प्रतिष्ठा को मजबूत करता है। नेतृत्व की गतिशीलता और निर्णय लेने के इतिहास पर चर्चा करते समय कई महत्वपूर्ण घटक खेल में आते हैं। सबसे पहले, रणनीतिक स्पष्टता के एक ऊंचे स्तर ने भारत को अपनी पहल को अधिक प्रभावी ढंग से प्राथमिकता देने और बेहतर योजना प्रथाओं में संलग्न करने के लिए सुसज्जित किया है।
इस दृष्टिकोण का एक स्पष्ट चित्रण नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के कार्यान्वयन के माध्यम से प्रदर्शित किया गया है, जो उस गंभीरता पर प्रकाश डालता है जिसके साथ भारत अपने क्षेत्रीय संबंधों को संबोधित कर रहा है। इसके अतिरिक्त विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका और व्यापक पश्चिमी दुनिया के विषय में ऐतिहासिक आरक्षणों को आगे बढ़ाने के लिए एक महत्वपूर्ण प्रयास किया गया है। विशेष रूप से भारत अमेरिकी प्रशासन में बदलाव के बावजूद राजनयिक लक्ष्यों की खोज में भारत स्थिर रहा है। समवर्ती रूप से राष्ट्र ने अपने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में संतुलन बनाए रखने के लिए लगन से काम किया है, यह सुनिश्चित करते हुए कि ये प्रयास सुचारू रूप से और प्रभावी ढंग से किए गए हैं। रणनीतिक स्पष्टता की स्थापना के अलावा रणनीतिक संचार पर उल्लेखनीय जोर दिया गया है। भारत ने उपयुक्त चैनलों के माध्यम से लगातार अपने हितों और इरादों को व्यक्त किया है, यह सुनिश्चित करते हुए कि संदेश विकसित वैश्विक परिदृश्य के लिए अनुकूलित है। इसमें विभिन्न विषय शामिल हैं जैसे कि इंडो पैसिफिक क्षेत्र, महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकियों में प्रगति, कोविड संबंधित चुनौतियों के लिए प्रतिक्रियाएं और यूक्रेन में चल रही स्थिति। नतीजतन हमारे अंतर्राष्ट्रीय भागीदारों को हमारी रणनीतिक सोच या हमारे इरादों के बारे में संदेह के बारे में कोई अस्पष्टता नहीं है। इसके अलावा भारत के दृढ़ता से स्वतंत्र दृष्टिकोण ने देश को एक ऐसी दुनिया के माध्यम से पैंतरेबाजी करने के लिए तैनात किया है जो तेजी से बहुध्रुवीय है और डिवीजनों की विशेषता है। जलवायु परिवर्तन, चल रहे महामारी, आतंकवाद और डिजिटल बुनियादी ढांचे के विकास सहित महत्वपूर्ण वैश्विक चुनौतियों को प्रभावित करने और संबोधित करने के लिए एक जानबूझकर प्रयास चल रहा है। इस पहल का उद्देश्य विभिन्न डोमेन में अभिनव विचारों की अधिकतम क्षमता का उपयोग करना है, जैसे कि सौर ऊर्जा समाधान, प्राकृतिक आपदाओं के खिलाफ लचीलापन, स्थायी जीवन प्रथाओं, खाद्य सुरक्षा पहल और यहाँ तक कि कल्याण में सुधार। इसके अलावा इस प्रयास को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारतीय परंपराओं, ऐतिहासिक आख्यानों और सांस्कृतिक विरासत को और अधिक प्रमुखता से दिखाने और दिखाने के लिए एक ठोस प्रयास द्वारा समर्थित है, जिससे वैश्विक संवाद को समृद्ध किया गया है। न्यू इंडिया की अवधारणा न केवल अपनी सीमाओं के भीतर बल्कि वैश्विक मंच पर भी एक महत्वपूर्ण कथा के रूप में कार्य करती है। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि यह केवल एक मजबूत और अधिक सक्षम भारत की धारणा नहीं है जो दुनिया के साथ प्रतिध्वनित होता है, बल्कि यह एक ऐसे राष्ट्र का प्रतीक है जो वास्तविक और समावेशी दोनों है।
यह समकालीन भारत एक आरामदायक संतुलन प्रदर्शित करता है, अपनी राष्ट्रवादी पहचान को गले लगाता है, जबकि सक्रिय रूप से अंतर्राष्ट्रीय मामलों में योगदान करता है और योगदान देता है। भारत के साथ जुड़ाव को गहरा करने के लिए वर्तमान उत्साह स्पष्ट रूप से विभिन्न क्षेत्रों में स्पष्ट है। विशेष रूप से जब हम तकनीकी प्रगति और आर्थिक विकास पर ध्यान केंद्रित करते हैं, तो विश्वसनीय विनिर्माण से जुड़ी चुनौतियों को संबोधित करने में भारत की महत्वपूर्ण भूमिका की बढ़ती पावती होती है। इस धारणा ने गति प्राप्त की है, विशेष रूप से इस तथ्य के प्रकाश में कि आधुनिक विनिर्माण प्रक्रियाएं डेटा एनालिटिक्स से गहराई से प्रभावित होती हैं। इस विश्वसनीयता में योगदान देने वाला एक प्रमुख कारक हमारे राजनीतिक और सामाजिक ढांचे का अनूठा मिश्रण है। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि भारत एक सच्चे राजनीतिक लोकतंत्र के रूप में खड़ा है, जो अपने विविध और बहुलवादी समाज की विशेषता है, साथ ही साथ एक मजबूत बाजार अर्थव्यवस्था भी है। इसलिए हमारे मूलभूत विशेषताएं विनिर्माण और प्रौद्योगिकी के वैश्विक क्षेत्र में विश्वास और विश्वसनीयता स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। जैसा कि हम एक प्रौद्योगिकी केंद्रित युग में आगे बढ़ते हैं, वैश्विक जनसांख्यिकी और कुशल श्रम की मांग के बीच बढ़ती असमानता अंतर्राष्ट्रीय बाजार के भीतर हमारे मानव संसाधनों के महत्व को उजागर कर रही है। यूरोपीय संघ के साथ साथ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद का गठन इस क्षेत्र में उभरते रुझानों और प्राथमिकताओं के स्पष्ट संकेत के रूप में कार्य करता है। हमने संयुक्त राज्य अमेरिका के सहयोग से विशेष रूप से महत्वपूर्ण प्रगति देखी है और क्वाड एलायंस में अन्य दो भागीदारों के साथ भी। ये विकास वैश्विक अर्थव्यवस्था की विकसित जरूरतों के साथ हमारी कार्यबल क्षमताओं को संरेखित करने के लिए एक ठोस प्रयास की ओर इशारा करते हैं। विचार करने के लिए एक महत्वपूर्ण पहलू यह है कि हम वैश्विक कॉमन्स में स्थिरता और सुरक्षा को बढ़ावा देने में भूमिका निभाते हैं, विशेष रूप से इंडो पैसिफिक के गतिशील क्षेत्र के भीतर। इसी समय एक मूल्यवान भागीदार के रूप में भारत की स्थिति विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय मंचों जैसे ब्रिक्स और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ में स्पष्ट है। हमारा राजसी और स्वतंत्र दृष्टिकोण हमें संघर्षों को कम करने या हल करने के उद्देश्य से विभिन्न पहलुओं में संलग्न होने की अनुमति देता है, क्योंकि हम इस संबंध में किसी भी सार्थक प्रयास में सहयोग के लिए खुले रहते हैं।
इसके अलावा कोविड उन्नीस महामारी के लिए हमारी केंद्रित प्रतिक्रियाएं, डिजिटल पहल और विभिन्न विकास परियोजनाओं के लिए हमारी प्रतिबद्धता के साथ मिलकर वैश्विक दक्षिण में राष्ट्रों के साथ एक मजबूत नेटवर्क में योगदान दिया है। यह उल्लेखनीय है कि जैसा कि हमने अपनी जी बीस प्रेसिडेंसी को बंद कर दिया, हमने वैश्विक दक्षिण शिखर सम्मेलन की आवाज़ का आयोजन करके समावेशिता के लिए हमारी प्रतिबद्धता का एक स्पष्ट प्रदर्शन किया। समान रूप से महत्वपूर्ण है जी बीस में अफ्रीकी संघ के समावेश के लिए हमारी वकालत वैश्विक स्तर पर प्रतिनिधित्व और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए हमारे समर्पण का संकेत है। पिछले दस वर्षों में यह स्पष्ट हो गया है कि भारत की विकास की पहलें वास्तव में अपनी आबादी की जरूरतों और मांगों के प्रति उत्तरदायी हैं, बजाय इसके कि यह उल्टे उद्देश्यों से प्रेरित है। इस पारदर्शिता ने वैश्विक मंच पर देश की विश्वसनीयता को मजबूत करने में मदद की है। समकालीन वैश्विक राजनीति की विशेषता वाले महत्वपूर्ण विभाजन और चुनौतियों को नेविगेट करने और संबोधित करने की भारत की क्षमता दुनिया भर में अपनी प्रतिष्ठा और प्रभाव को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। मोदी प्रशासन की राजनयिक रणनीतियों का विश्लेषण। इस प्रकार हमारे विश्लेषण ने भारत ने वैश्विक समुदाय के साथ अपनी बातचीत में उन अद्वितीय दृष्टिकोणों पर ध्यान केंद्रित किया है और इन अलग अलग रणनीतियों ने राष्ट्र की अंतर्राष्ट्रीय धारणाओं को कैसे प्रभावित किया है। हालांकि इस विषय की बारीकियों को पूरी तरह से समझने के लिए हमें विदेश नीति की विकसित परिभाषा और गर्भाधान पर भी विचार करना चाहिए। शुरू में ध्यान में एकमात्र परिवर्तन प्रतीत हो सकता है, वास्तव में एक अधिक गहरा परिवर्तन जो हमारी गहन परीक्षा के हकदार है। इस विकास की जटिलताओं को समझना विश्व मंच पर भारत की भूमिका की पूरी सराहना के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की गतिशील प्रकृति के लिए महत्वपूर्ण है। आज के वैश्विक परिदृश्य में विदेश नीति राष्ट्रीय प्रगति को बढ़ाने और आधुनिकीकरण को बढ़ावा देने के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण में विकसित हुई है। जोर एक ऐसा वातावरण बनाने की दिशा में स्थानांतरित हो गया है जो प्रौद्योगिकी, पूंजी निवेश और सर्वोत्तम प्रथाओं को अपनाने को आकर्षित करता है। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के साथ जुड़ने के प्रयास निवेशकों से अपील करने के उद्देश्य से पहल में तेजी से परिलक्षित हो रहे हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि व्यवसाय के संचालन की प्रक्रिया को यथासंभव सहज बना दिया गया है। वैश्विक निवेशकों के साथ बातचीत विभिन्न क्षेत्रों में प्रौद्योगिकी इनोवेटर्स और नेताओं के साथ नियमित और महत्वपूर्ण हो गई है।
दो प्रमुख पहल, आत्मनिर्भर भारत अभियान और भारत में मेक, व्यापक रूपरेखा के रूप में काम करते हैं, जो इन रणनीतिक प्रयासों को रेखांकित करते हैं। वे उत्पादन लिंक्ड इंसेंटिव पीएलआई योजना जैसे लक्षित कार्यक्रमों द्वारा आगे बढ़े हुए हैं, जिसका उद्देश्य विनिर्माण को प्रोत्साहित करना है और गति शक्ति, जो बुनियादी ढांचे के विकास को बढ़ाने पर केंद्रित है। ये एकीकृत दृष्टिकोण न केवल विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए बल्कि देश के भीतर आत्मनिर्भरता और स्थायी विकास को बढ़ावा देने के लिए भी डिजाइन किए गए हैं। उन्नत प्रौद्योगिकी और प्रभावी प्रथाओं का पीछा प्रधानमंत्री के विदेशी कार्यक्रम में स्पष्ट है, जो विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय पहलों में गहरी रुचि को दर्शाता है। इसमें संयुक्त राज्य अमेरिका में एक अत्याधुनिक बैटरी भंडारण सुविधा, दक्षिण कोरिया में अभिनव नदी सफाई के प्रयासों, जापान में high speed bullet train system, Singapore में कौशल वृद्धि कार्यक्रम और आधुनिक रेलवे स्टेशन डिजाइन शामिल हैं। जर्मनी। चूंकि इस बाहरी केंद्रित मानसिकता को गले लगाया गया था, इसलिए इसने उन परियोजनाओं, उत्पादों और सेवाओं के निर्यात को बढ़ावा दिया जिन्होंने वैश्विक मंच पर भारत की बढ़ी हुई क्षमताओं को प्रदर्शित किया। यह न केवल दक्षिण एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में फैलने वाली बुनियादी ढांचा परियोजनाओं, बेहतर कनेक्टिविटी समाधानों और आवश्यक सार्वजनिक सुविधाओं की एक विविध सरणी को शामिल करता है, बल्कि देशों के एक विस्तार रोस्टर में रक्षा निर्यात में उल्लेखनीय वृद्धि का भी संकेत देता है। इस पहल के निहितार्थ केवल आर्थिक विकास से परे हैं, क्योंकि वे अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और विकास में एक प्रमुख खिलाड़ी के रूप में भारत की विकसित भूमिका को उजागर करते हैं। समग्र परिणाम वैश्विक मंच पर एक महत्वपूर्ण भागीदार के रूप में भारत के एक विकसित परिप्रेक्ष्य को दर्शाता है। इस बदलाव ने भारत के निर्यात को सकारात्मक रूप से प्रभावित किया है और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों तक पहुंच में सुधार किया है, जो देश के भीतर ही लाभकारी परिणामों को बढ़ावा देता है। जब प्रधानमंत्री इन मामलों पर अपने प्रत्येक राजदूत के साथ व्यक्तिगत रूप से संलग्न होने के लिए समय लेते हैं, तो यह अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के लिए भारत के दृष्टिकोण में होने वाले एक महत्वपूर्ण परिवर्तन का संकेत देता है। यह एक स्पष्ट संकेत है कि राष्ट्र वैश्विक क्षेत्र में अपनी भूमिका को सक्रिय रूप से गले लगा रहा है और अपने भविष्य को फिर से आकार दे रहा है। कई मामलों में विदेशी नीति निर्णय लेने का परिदृश्य वर्तमान युग की मांगों के साथ संरेखित करने के लिए विकसित हुआ है। इस परिवर्तन का एक प्रमुख पहलू पारंपरिक रूप से विभिन्न क्षेत्रों के भीतर और बीच में मौजूद बाधाओं को तोड़ने के लिए जानबूझकर पहल है।
यह प्रतिक्रिया के लिए अधिक एकीकृत समन्वय, मजबूत रणनीतिक योजना और बढ़ाया चैनलों के माध्यम से प्राप्त किया जा रहा है। चाहे वैश्विक व्यापार वार्ता की जटिलताओं को संबोधित करना, जटिल राष्ट्रीय सुरक्षा चुनौतियों को नेविगेट करना या निर्णायक बहुपक्षीय विकास के मुद्दों के साथ जूझना, ध्यान सहयोगात्मक चर्चाओं और समावेशी निर्णय लेने की प्रक्रियाओं को बढ़ावा देने की ओर स्थानांतरित हो गया है। यह सक्रिय दृष्टिकोण जो मंत्रियों और सचिवों जैसे उच्च रैंकिंग अधिकारियों से उत्पन्न होता है, ने स्वाभाविक रूप से व्यापक नौकरशाही प्रथाओं को प्रभावित किया है, यह सुनिश्चित करते हुए कि सहयोग पूरे सरकारी संरचनाओं में अनुमति देता है। महत्वपूर्ण भागीदारों के साथ संबंधों और हाथ में दबाव वाले मुद्दों की जांच करते समय एक ही परिप्रेक्ष्य स्पष्ट है। यह विशेष रूप से विभिन्न प्लेटफार्मों में ध्यान देने योग्य है, जैसे कि सिंगापुर के साथ गतिशील मल्टीमिनिस्ट्रियल सगाई, यूरोपीय संघ के साथ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद की बातचीत और दो प्लस दो संवादों के साथ रक्षा और बाहरी मामलों में निर्णायक देशों के साथ। इन पहलों को रेखांकित करना एक विचारशील प्रक्रिया थी जिसका उद्देश्य भारत के अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को प्राथमिकता, अनुकूलन और मजबूत करना था। इस दृष्टिकोण के एक महत्वपूर्ण पहलू में उच्चस्तरीय एक्सचेंजों पर ध्यान केंद्रित किया गया, जैसे कि रिपब्लिक डे समारोह के लिए मुख्य अतिथि का चयन, जो कूटनीति में व्यापक रणनीति के साथ संरेखित करता है। इसे सुविधाजनक बनाने के लिए प्रतिक्रिया तंत्र को राष्ट्रीय स्तर के समर्थक सक्रिय शासन और समय पर कार्यान्वयन प्रागट पहल के माध्यम से बढ़ाया गया, विशेष रूप से भारत की विदेश नीति के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए अनुरूप किया गया। दानेदार विवरणों में सामान्य देरी, बाधाओं और नीति कार्यान्वयन में चुनौतियों को प्रभावी ढंग से पहचाना और निपटाया गया। इन ठोस प्रयासों के परिणामस्वरूप कई विदेशी विकास परियोजनाओं ने उनकी दक्षता और निष्पादन में सुधार देखना शुरू कर दिया है। सिस्टम में महत्वपूर्ण प्रगति कोविड उन्नीस महामारी के दौरान प्रमुखता से प्रदर्शित किया गया था, विशेष रूप से वंदे भारत मिशन और वैक्सीन मैत्री कार्यक्रम जैसी पहलों में स्पष्ट रूप से स्पष्ट किया गया था। ये सुधार न केवल महामारी के लिए उनकी प्रतिक्रिया में दिखाई दे रहे थे, बल्कि विभिन्न निकासी कार्यों के दौरान भी उजागर किए गए थे। संघर्ष क्षेत्रों और संकट से ग्रस्त क्षेत्रों से व्यक्तियों को सुरक्षित रूप से खाली करने के प्रयासों में यमन, नेपाल, अफगानिस्तान, यूक्रेन और सूडान सहित कई राष्ट्रों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है, जो मिशन की बढ़ी हुई क्षमताओं और शीघ्रता का प्रदर्शन करती है।
2014 के बाद से एक प्रचलित धारणा है कि भारत को वैश्विक एजेंडे को प्रभावित करने में अधिक सक्रिय भूमिका निभाने की आवश्यकता है। स्पष्ट रूप से कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे जो भारत के लिए महत्वपूर्ण महत्व रखते हैं, जैसे कि आतंकवाद और कर चोरी, को अंतर्राष्ट्रीय चर्चाओं और मंचों के लिए ध्यान देने योग्य स्तर प्राप्त नहीं हुआ है। इसके अतिरिक्त विभिन्न क्षेत्र हैं, जैसे समुद्री सुरक्षा, जहां भारत में आवश्यक योगदान प्रदान करने की क्षमता है, अपनी रणनीतिक स्थिति और क्षमताओं का लाभ उठाते हैं। जैसे जैसे समय बढ़ता गया, खासकर जब कनेक्टिविटी के बारे में महत्वपूर्ण बातचीत हुई, तो मोदी प्रशासन के मजबूत आत्मविश्वास ने इसे इन चर्चाओं में एक नेतृत्व की भूमिका संभालने में सक्षम बनाया। 2014 से पहले भारत को अक्सर जलवायु चुनौतियों के आसपास के प्रवचन में एक हिचकिचाहट प्रतिभागी के रूप में देखा जाता था। हालांकि इसके बाद के वर्षों में राष्ट्र ने जलवायु कार्रवाई और जलवायु न्याय दोनों के लिए खुद को एक विश्वसनीय वकील में बदल दिया है। इसने अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में एक प्रमुख उदाहरण के रूप में खुद को स्थापित करके महत्वपूर्ण प्रगति को आगे बढ़ाया है और जलवायु से संबंधित मुद्दों से निपटने के लिए पर्याप्त संसाधनों की आवश्यकता को सक्रिय रूप से बढ़ावा दिया है। एक प्रचलित धारणा मौजूद थी कि हम मुख्य रूप से हमारे स्वयं के अभिनव विचारों को सक्रिय रूप से योगदान देने के बजाय दूसरों द्वारा शुरू किए गए प्रस्तावों और गतिविधियों पर प्रतिक्रिया दे रहे थे। बहरहाल, चाहे वह संयुक्त राष्ट्र जी बीस शिखर सम्मेलन या पार्टियों सीओपी के सम्मेलनों जैसे मंचों में हो, विचारों की प्रारंभिक धाराएं धीरे धीरे अधिक स्पष्ट रूप से परिभाषित और संरचित प्रस्तावों में विकसित हुईं। इसने अंतर्राष्ट्रीय सोलर एलायंस आईएसए और द गठबंधन for disaster resilient infrastructure CDRI जैसी महत्वपूर्ण पहल की। रचनात्मकता की भावना ने माफ नहीं किया है, वास्तव में यह जारी है और हाल ही में एक sun one world one grid ओसोवोग lifestyle for environment life और इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स जैसे 2023 में मनाया गया। जब भी आवश्यक हो नई साझेदारी और सहयोग की तलाश करने के लिए एक उल्लेखनीय इच्छा है। उल्लेखनीय सहयोगों में चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, Quad, India UA US OCCCL alliance I दो यू दो और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ शामिल हैं, जिनमें से सभी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
जैसे जैसे वैश्विक चुनौतियों में मूल्यवान योगदान देने में हमारा विश्वास बढ़ता गया, हमारे दृष्टिकोण में विविधता आई। इसमें सहयोगी प्रयास शामिल थे, जैसे कि अफ्रीका के लिए एक केंद्रित विकास एजेंडा, अधिक व्यक्तिगत कार्यों के साथ वैक्सीन मैत्री पहल द्वारा अनुकरणीय, जिसने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोविड उन्नीस टीके प्रदान करने की मांग की थी। लगातार प्रयास और अभिनव सोच के माध्यम से वैश्विक मंच पर एक मजबूत उपस्थिति का दावा करने के लिए हमारे समुदाय की प्रारंभिक आकांक्षाएं मूर्त परिणामों में बदल गई हैं, जो अब हमारी वास्तविकता को आकार देते हैं। भारत के विकास में बाधा डालने वाली विभिन्न व्यावहारिक चुनौतियों का सामना करने में एक महत्वपूर्ण मात्रा में चिंतन किया गया है कि कैसे प्रभावी रूप से स्थिति और भारत को एक राष्ट्र के रूप में बढ़ावा देने के लिए एक संपन्न सभ्य राज्य के सार का प्रतीक है। स्थिति की वास्तविकता यह है कि लगभग 200 साल के औपनिवेशिक शासन ने वैश्विक आख्यानों को गंभीर रूप से विकृत कर दिया। पश्चिमी सभ्यताओं को समृद्ध विरासत, संस्कृतियों और अन्य समाजों की परंपराओं को हाशिए पर रखते हुए एक कुर्सी पर रखा। इस तिरछी धारणा ने न केवल इन देशों की पहचान को नुकसान पहुंचाया है, बल्कि विश्व मंच पर खुद को आत्मविश्वास से पेश करने की उनकी क्षमता को भी प्रभावित किया है। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि इस प्रतिकूल स्थिति के लिए दोष का हिस्सा कई विकासशील देशों में नेतृत्व के साथ है। प्रगति की अपनी खोज में वे अक्सर गलती से आधुनिकता और पश्चिमी आदर्शों और प्रथाओं के अनियंत्रित को अपनाने के साथ उन्नति की। विभिन्न वैचारिक मान्यताओं और राजनीतिक एजेंडों से प्रभावित कई नेताओं ने अपने स्वयं के ऐतिहासिक आख्यानों की अवहेलना और विश्वास किया, जिससे उनके देशों के रास्तों को सतत विकास और आत्म पहचान के लिए जटिल किया गया। विकसित वैश्विक परिदृश्य के प्रकाश में एक सांस्कृतिक पुनरावृत्ति की आवश्यकता है, जो आर्थिक और राजनीतिक क्षेत्रों के साथ संरेखित करता है, तेजी से महत्वपूर्ण हो गया है। प्रधानमंत्री मोदी ने इस पहल को आगे बढ़ाने में सक्रिय भूमिका निभाई है। उनके नेतृत्व का एक प्रमुख उदाहरण 2015 में प्रदर्शित किया गया था जब उन्होंने योग की दुनिया भर में मान्यता की वकालत की थी, एक ऐसा प्रयास जिसने वैश्विक स्तर पर उल्लेखनीय सफलता और प्रतिध्वनि प्राप्त की है। इसी तरह हमारे पारंपरिक चिकित्सा और कल्याण प्रथाओं को साझा करने और बढ़ावा देने के लिए एक महत्वपूर्ण धक्का दिया गया है, जो अब एक व्यापक दर्शकों को खोज रहे हैं और सकारात्मक प्रतिक्रिया प्राप्त कर रहे हैं। इसके अलावा पर्यावरणीय वकालत के संदर्भ में जीवनशैली परिवर्तनों को प्रोत्साहित करने पर जोर दिया गया है, जो न केवल टिकाऊ हैं, बल्कि ग्रह के लिए भी फायदेमंद हैं।
आहार विकल्पों का महत्व इस आंदोलन का एक पहलू है, विशेष रूप से भारत के मिलेट की खेती और खपत को बढ़ावा देने के प्रयासों में देखा गया है, जो हमारे कृषि इतिहास में गहरी जड़ों वाले प्राचीन अनाज हैं। इस तरह की पहल आधुनिक जरूरतों को पूरा करते हुए हमारी पारंपरिक प्रथाओं में लौटने की प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करती है। इसके अतिरिक्त यह सांस्कृतिक बदलाव अक्सर उस तरीके से परिलक्षित होता है जिसमें हमारा नेतृत्व इन मूल्यों का संचार करता है और उनका प्रतीक होता है जो विश्वासों और कार्यों के अंतर को दर्शाता है, जो अधिक संतुलित और टिकाऊ भविष्य की ओर आबादी को प्रेरित करने और जुटाने के तरीके के रूप में है। चल रही चुनौती का एक महत्वपूर्ण पहलू जटिल और गहराई से निहित अवधारणाओं को संबोधित करने में निहित है, साथ ही साथ लंबे समय तक धारणाएं जो आधुनिक अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की विशेषता है। जबकि इस क्षेत्र को और ध्यान और प्रभावी समाधान की आवश्यकता है, यह एक विकसित प्रक्रिया है। हमें उम्मीद है कि जैसे जैसे समय बढ़ता है, हम इस महत्वपूर्ण क्षेत्र में सार्थक प्रगति देखेंगे। मोदी प्रशासन के दौरान प्रचलित कूटनीति की एक महत्वपूर्ण विशेषता लोगों पर इसका अलग ध्यान केंद्रित है। विदेशी संबंधों में मानव तत्व पर जोर दिया गया, यह स्पष्ट रूप से कई ड्राइविंग कारकों के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। सबसे पहले, यह एक व्यापक घरेलू पहल के साथ संरेखित करता है, जिसका उद्देश्य विकास मैट्रिक्स को बढ़ाने और देश के भीतर सामाजिक कल्याण कार्यक्रमों को व्यापक बनाने के उद्देश्य से है। यह घरेलू फोकस स्वाभाविक रूप से भारतीय प्रवासी तक फैली हुई है, क्योंकि यह विदेश में रहने वाले नागरिकों को समर्थन और सहायता प्रदान करने के लिए सही समझ में आता है। इस तरह के दृष्टिकोण ने अपने लोगों के प्रति सरकार की प्रतिबद्धता पर जोर दिया, जिससे भारत की घरेलू नीतियों और इसके अंतर्राष्ट्रीय आउटरीच प्रयासों के बीच संबंध को मजबूत किया गया। इसके अतिरिक्त यह स्पष्ट हो गया कि भारत को ज्ञान अर्थव्यवस्था की मांगों को पूरा करने के लिए खुद को लगातार तैयार करना चाहिए। इस तैयारी के लिए एक आगे की सोच के दृष्टिकोण की आवश्यकता थी, जो एक वैश्विक कार्यस्थल की कल्पना करता था, जो केवल एक ट्रेडिंग हब होने की पारंपरिक धारणा को पार करता था। इस दृष्टि को प्राप्त करने के लिए हमारे नागरिकों को समर्थन और मार्गदर्शन के बिना गतिशीलता उद्योग के अप्रत्याशित इलाके को नेविगेट करने की अनुमति देने के बजाय आवश्यक संस्थागत ढांचे और प्रथाओं को विकसित करना महत्वपूर्ण था। इस तरह की एक व्यापक रणनीति यह सुनिश्चित करेगी कि व्यक्ति एक परस्पर जुड़े, ज्ञानचालित दुनिया में पनपने के लिए सुसज्जित थे।
हाल के वर्षों में विदेशों में रहने वाले भारतीय व्यक्तियों की महत्वपूर्ण भूमिका और योगदान के बारे में जागरूकता में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है, चाहे वे छात्रों को शिक्षा का पीछा कर रहे हों, विभिन्न क्षेत्रों में काम करने वाले कुशल पेशेवर या दीर्घकालिक निवासियों को जो विदेशी भूमि में बस गए हैं। यह तेजी से स्पष्ट हो गया है कि उनकी भलाई में भाग लेना केवल शिष्टाचार की बात नहीं है, बल्कि एक नैतिक जिम्मेदारी है जो हमारे अत्यधिक ध्यान और प्रतिबद्धता की मांग करती है। इसके अलावा यह बदलाव भारत की एक विकसित धारणा को दर्शाता है, एक राष्ट्र के रूप में जो एक वैश्विक शक्ति के रूप में उभर रहा है। यह आवश्यक है कि हम अपने नागरिकों को विदेशों में चुनौतियों और कठिनाइयों का सामना करने की अनुमति न दें। इस तरह की समर्थन की कमी न केवल हमारी प्रतिष्ठा को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धूमिल कर देगी, बल्कि विदेशों में अवसरों पर विचार करते समय भारतीयों के इच्छुक विश्वास और विश्वास को भी नष्ट कर सकती है। इस प्रकार यह जरूरी है कि हम अपने प्रवासी के लिए एक सहायक वातावरण को बढ़ावा दें, यह सुनिश्चित करते हुए कि वे हमारे महान राष्ट्र के प्रतिनिधियों के रूप में मूल्यवान और संरक्षित महसूस करते हैं। व्यापक कल्याणकारी उपायों को लागू करना जो हमारी राष्ट्रीय सीमाओं से परे हैं, हमारे नागरिकों को संकटों से बचने में सहायता करते हैं और प्रत्यावर्तन प्रयासों का समन्वय करते हैं जो कि कोविड उन्नीस महामारी के दौरान किया गया था, जो इस संबंध में आवश्यक हैं। इन सुधारों की ओर यात्रा वास्तव में घरेलू रूप से शुरू होती है, जिसमें पासपोर्ट आवेदन प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करने के उद्देश्य से महत्वपूर्ण सुधार होते हैं। इन परिवर्तनों के साथ साथ भारतीयों के लिए आंदोलन की स्वतंत्रता को बढ़ाने के प्रयास किए गए हैं, साथ ही साथ उन्हें किसी भी रूप में भेदभाव के किसी भी रूप के खिलाफ सुरक्षा के लिए। ऑस्ट्रेलिया और जर्मनी सहित विभिन्न राष्ट्रों के साथ migration and mobility partnership agreements MMPA की स्थापना इन दबावों वाले मुद्दों को संबोधित करने के लिए हमारी प्रतिबद्धता के लिए एक वसीयतनामा है। सहयोगी समझौतों की पूर्ति। भारत ने पिछले दस वर्षों में जो प्रगति की है, वह प्रभावशाली और प्रेरणादायक से कम नहीं है। देश ने अपने राजनयिक प्रयासों और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर व्यस्तताओं में उल्लेखनीय वृद्धि का प्रदर्शन किया है, जिससे वैश्विक नेताओं के बीच अपनी स्थिति में काफी वृद्धि हुई है। प्रधानमंत्री मोदी एक प्रमुख वैश्विक व्यक्तित्व के रूप में उभरे हैं। वह न केवल भारत के हितों को प्राथमिकता देता है, बल्कि एक व्यापक दृष्टि भी रखता है जो सामान्य वैश्विक उद्देश्यों के लिए काम करने के महत्व पर जोर देता है।
अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में उत्पन्न होने वाली बहुमुखी चुनौतियों से निपटने में भारत को उनसे बचने के बजाय कठिन विकल्पों का सामना करने की इच्छा के लिए तेजी से मान्यता प्राप्त है। यह बदलाव वैश्विक जिम्मेदारियों को साझा करने के लिए एक गहरी प्रतिबद्धता को दर्शाता है और भारत को वैश्विक चर्चा और निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में एक प्रमुख खिलाड़ी के रूप में स्थान देता है। 2014 के बाद से उपमहाद्वीप के भीतर क्षेत्रीय गतिशीलता की धारणा एक परिवर्तन से गुजरना शुरू हो गई है। जबकि यह विकास सीधे तरीके से नहीं हुआ है, कनेक्टिविटी, सहयोग और पारस्परिक संबंधों के संदर्भ में महत्वपूर्ण प्रगति की एक सामान्य पावती है। इसके अतिरिक्त पड़ोसी देशों ने अपने उद्देश्यों के लिए भारत की नए सिरे से प्रतिबद्धता पर ध्यान दिया है। विशेष रूप से एक विस्तारित अंतराल के बाद उच्चस्तरीय यात्राओं को फिर से शुरू करने से उजागर किया गया है। वैश्विक मंच पर प्रमुख शक्तियों ने भारत की इच्छा को भी अधिक विश्वास और स्वायत्तता के साथ अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के दृष्टिकोण के लिए मान्यता दी है। यह बदलाव भारत के विभिन्न भागीदारों के साथ रक्षा, प्रौद्योगिकी और ऊर्जा जैसे विभिन्न भागीदारों के साथ सक्रिय जुड़ाव में स्पष्ट है। इसके अलावा भारत ने अपने राष्ट्रीय हितों को बनाए रखने के लिए अपने दृढ़ संकल्प का प्रदर्शन किया है, जो बाहरी दबावों के खिलाफ पूरी तरह से खड़ा है, जो इसकी संप्रभुता को खतरे में डाल सकता है। कुल मिलाकर ये विकास भारत की भूमिका और क्षेत्र में और उससे आगे के प्रभाव में एक विश्वास को दर्शाते हैं। भारत की उन्नति केवल एक राष्ट्रीय चिंता नहीं है, यह एक महत्वपूर्ण वैश्विक निहितार्थ है जो समान रूप से महत्वपूर्ण है। कई मामलों में हम सक्रिय रूप से अंतर्राष्ट्रीय चुनौतियों के एक विविध सरणी के साथ जुड़े हुए हैं जो आज हम जिस दुनिया में रहते हैं उसे मौलिक रूप से प्रभावित करते हैं। ऋण राहत पहल की वकालत करने से वैश्विक न्यूनतम कर की स्थापना का समर्थन करते हुए अधिक न्यायसंगत बाजार पहुंच के लिए जोर देने के लिए भारत आवश्यक वैश्विक संवादों में एक दुर्जेय भागीदार के रूप में उभरा है। आतंकवाद के दबाव के मुद्दे के संबंध में हमारे राष्ट्र ने आतंकवादी गतिविधियों के वित्तपोषण पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से घरेलू काउंटर आतंकवाद के प्रयासों और अंतर्राष्ट्रीय सहयोगों के माध्यम से एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। हमारी पहलों ने स्वीकृत आतंकवादियों द्वारा उत्पन्न खतरों के बारे में वैश्विक जागरूकता बढ़ाई है।
इसके अतिरिक्त हमने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में समुद्री सुरक्षा चर्चाओं को चैंपियन बनाया है और यह इंडो पैसिफिक क्षेत्र में फैले मूर्त परियोजनाओं में सक्रिय रूप से शामिल हैं, जिसमें क्षेत्रीय सुरक्षा सहयोग के लिए डिजाइन किए गए एक महत्वपूर्ण संलयन केंद्र की मेजबानी करने की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी शामिल है। भारत ने कनेक्टिविटी के आसपास बातचीत को फिर से आकार देने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, खुद को वैश्विक मंच पर एक प्रमुख खिलाड़ी के रूप में स्थापित किया है। राष्ट्र के नीति निर्माताओं ने एक समग्र और अच्छी तरह से परिभाषित ढांचे को अपनाया, जिसने उनके दृष्टिकोण को निर्देशित किया, जिससे चर्चा हुई कि उन्होंने पारदर्शिता को बढ़ाया और व्यवहार्यता में सुधार किया। फिर भी शायद भारत की दुनिया की धारणा पर सबसे महत्वपूर्ण प्रभाव कोविड उन्नीस महामारी के दौरान अपने कार्यों से उपजा है। 100 से अधिक देशों को टीके की आपूर्ति और 150 देशों में दवाओं और आवश्यक सामग्रियों के साथ सहायता बढ़ाने से भारत ने वैश्विक जिम्मेदारी का एक उल्लेखनीय स्तर प्रदर्शित किया जो इसे दूसरों से अलग करता है। समर्थन और एकजुटता के इस प्रदर्शन ने काफी सद्भावना को बढ़ावा दिया है, जो कि पर्याप्त वैश्विक परिवर्तन द्वारा चिह्नित अवधि के दौरान भारत की अंतर्राष्ट्रीय छवि को आकार देता है। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के दायरे में सफलता की कुंजी अक्सर एक वादे के अनुसार कार्य करने के लिए वास्तविक प्रतिबद्धता पर टिका है। कई वर्षों के लिए हमारी प्रतिष्ठा उनके विकास की पहल का समर्थन करने के लिए विभिन्न देशों के साथ साझेदारी बनाने के लिए हमारे समर्पण में निहित है। इसने ऐतिहासिक रूप से प्रशिक्षण कार्यक्रमों, सांस्कृतिक आदान प्रदान और कुछ अवसरों पर विशिष्ट परियोजनाओं के कार्यान्वयन के माध्यम से आकार लिया है। हालांकि पिछले दस वर्षों में हमने इन सहकारी प्रयासों में एक उल्लेखनीय तीव्रता देखी है। क्षमता निर्माण में पर्याप्त निवेश के साथ साथ क्रेडिट और अनुदान सहायता की लाइनों के लिए निर्देशित हमारे वित्तीय संसाधनों में एक स्पष्ट वृद्धि हुई है। इसके अलावा हमने बुनियादी ढांचे और आर्थिक विकास परियोजनाओं में अपनी भागीदारी का विस्तार किया है, साथ ही साथ मानव संसाधनों को बढ़ाने के उद्देश्य से पहल की है। यह विकास हमारे अंतर्राष्ट्रीय भागीदारों के सहयोग से सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए हमारी मजबूत प्रतिबद्धता को दर्शाता है। हमारे प्रयासों की सरासर परिमाण से परे जो वास्तव में रूपांतरित हुआ है, वह दक्षता है जिसके साथ हम परिणाम देते हैं।
निरंतर निगरानी और मजबूत ओवरसाइट के साथ पहले की स्थिर परियोजनाएं अंततः सफल समापन तक पहुंच गई हैं, जबकि नई पहल को व्यावसायिकता के एक ऊंचे स्तर के साथ लॉन्च किया गया है। महत्वपूर्ण सुधारों को देखने वाले प्रमुख क्षेत्रों में हमारे पड़ोसी क्षेत्रों के भीतर कनेक्टिविटी, सामाजिक आर्थिक सुविधाएं, रसद और ऊर्जा शामिल हैं। डिलीवरी के इस ऊंचे मानक के उल्लेखनीय उदाहरणों को नेपाल में भूकंप के बाद के पुनर्निर्माण के प्रयासों और मॉरिशस में बुनियादी ढांचा विकास में देखा जा सकता है। कोविड महामारी द्वारा उत्पन्न चुनौतियों का सामना करने के बावजूद भारत ने अफ्रीकी देशों के लिए अपनी अधिकांश प्रतिबद्धताओं को बनाए रखने में प्रभावशाली रूप से कामयाब रहा है, जो भारत अफ्रीका फोरम शिखर सम्मेलन आईएफएस के दौरान बनाए गए थे। यह लचीलापन अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी और विकासात्मक लक्ष्यों के लिए हमारे समर्पण को दर्शाता है। अक्टूबर 2023 तक आपका ज्ञान आधार उस तिथि तक उपलब्ध जानकारी के साथ विकसित किया गया है। हाल ही में भारत ने अपनी वैश्विक भागीदारी के दायरे को काफी व्यापक बनाया है, जिससे दुनिया भर के विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय प्रगति हुई है। इसके सहयोगी प्रयास अब पहल की एक प्रभावशाली सरणी को शामिल करते हैं, जिसमें प्रशांत द्वीपों में अक्षय ऊर्जा परियोजनाओं और कैरिबियन में सामुदायिक विकास उद्यम शामिल हैं। मंगोलिया में एक रिफाइनरी की स्थापना से लेकर मॉरिशस में मेट्रो एक्सप्रेस का निर्माण करने के लिए और यहां तक कि केन्या में एक कपड़ा कारखाना स्थापित करने के लिए भारत की सगाई तंजानिया में जल आपूर्ति प्रणालियों जैसे महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचा परियोजनाओं तक फैली हुई है। ये उदाहरण अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने और विविध क्षेत्रों में सतत विकास को बढ़ाने के उद्देश्य से एक व्यापक रणनीति को दर्शाते हैं। भारत द्वारा समर्थित प्रयास उन राष्ट्रों के लिए परिवर्तनकारी साबित हुए हैं जिन्होंने इसके साथ भागीदारी की है। इन पहलों ने न केवल स्थानीय समुदायों को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित किया है, बल्कि इन देशों में विभिन्न क्षेत्रों में विकास को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। हाल के वर्षों में भारत ने अपनी अंतर्राष्ट्रीय उपस्थिति को काफी मजबूत किया है, नए गठबंधनों की स्थापना की है जो वैश्विक मंच पर अपनी महत्वपूर्ण भूमिका को स्वीकार करते हैं। इस बढ़ते प्रभाव का एक प्रमुख उदाहरण क्वाड पहल है, जिसने न केवल अपने सदस्यों के बीच गहन सहयोग की सुविधा प्रदान की है, बल्कि प्रौद्योगिकी, आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन, शिक्षा, समुद्री सुरक्षा और बहुत कुछ जैसे क्षेत्रों में विभिन्न इंडो पैसिफिक व्यस्तताओं को भी प्रेरित किया है।
बड़े क्षेत्रीय ढांचे में भारत की भागीदारी भी उल्लेखनीय रही है, विशेष रूप से 2017 में शंघाई सहयोग संगठन एससीओ में प्रवेश के साथ। इस सदस्यता ने इस संगठन के सामूहिक एजेंडे के भीतर भारत के रणनीतिक महत्व को रेखांकित किया। इसके अलावा इस समय के दौरान भारत ने मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण शासन, ऑस्ट्रेलिया समूह और वासेनार व्यवस्था सहित कई निर्यात नियंत्रण व्यवस्थाओं का हिस्सा बनने में प्रगति की है, जो कि भारत ने चैंपियन के साथ साथ आवश्यक रूप से साबित कर चुके हैं स्थिरता का दायरा। ये विकास एक व्यापक पैटर्न के संकेत हैं जो विश्व मंच पर भारत की चढ़ाई और इस विकास के लिए वैश्विक प्रतिक्रिया को दर्शाता है। भारत अफ्रीका फोरम शिखर सम्मेलन आईएफएस में सभी चौवन अफ्रीकी देशों की उत्साही उपस्थिति, 2018 गणतंत्र दिवस समारोह के दौरान सभी 10 आसियान नेताओं की उपस्थिति और 2021 में पोर्टो में 27 यूरोपीय संघ के सदस्यों के प्रतिनिधियों के साथ भारत की सगाई भारत के बढ़ते कद के लिए वसीयतनामा के रूप में। इसके अतिरिक्त 2023 में ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन में 125 देशों की भागीदारी ने भारत की विस्तारित राजनयिक पहुंच और अंतर्राष्ट्रीय मामलों में इसके बढ़ते प्रभाव को और दिखाया। अक्सर उस दावे की वैधता का मूल्यांकन अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के भीतर आयोजित चुनावों के माध्यम से किया जाता है। सामान्य तौर पर भारत उल्लेखनीय सफलता के साथ इन चुनौतियों को नेविगेट करने में कामयाब रहा है। वास्तव में विभिन्न प्रकार के अंतर्राष्ट्रीय प्लेटफार्मों में हमारी भागीदारी के लिए बढ़ती कॉल, कई प्रारूपों में हमारी सक्रिय भागीदारी और विविध घटनाओं में हमारी उपस्थिति सभी वैश्विक मंच पर हमारे द्वारा आयोजित किए गए उच्च संबंध और प्रतिष्ठा का संकेत देती है। यह प्रवृत्ति विश्व मामलों में भारत की भूमिका और प्रभाव के महत्व को रेखांकित करती है। आप ज्ञान और जानकारी से लैस हैं जो अक्टूबर 2023 तक फैली हुई है। यह फाउंडेशन आपको विभिन्न चुनौतियों और पूछताछ के लिए अपने स्वयं के उत्तरों की तलाश करने और खोजने में सक्षम बनाता है। जैसा कि दुनिया धीरे धीरे कोविड महामारी के प्रभावों से उभरती है, भारत कई अन्य देशों की तरह अपने व्यय की जांच करने का अवसर ले रहा है। यह उन अनुभवों को प्रतिबिंबित करता है जो इसके बारे में बताते हैं और इस चुनौतीपूर्ण अवधि से मूल्यवान सबक निकालते हैं। यह दावा करना उचित है कि भारत अपने कई वैश्विक समकक्षों की तुलना में इस संकट के माध्यम से अधिक प्रभावी ढंग से नेविगेट करने में कामयाब रहा है।
देश की मजबूत आर्थिक नींव और विचारशील नीति निर्माण ने भारत को अपनी यात्रा पर अच्छी तरह से तैनात किया है, जो भविष्य में एक प्रमुख वैश्विक शक्ति बनने की दिशा में है। इस महत्वाकांक्षा को प्राप्त करने से हमारी क्षमताओं में चल रही प्रगति पर बहुत अधिक भरोसा होगा। फिर भी भारत के लिए अपनी क्षमता के बारे में एक साहसिक और आशावादी दृष्टिकोण बनाए रखना समान रूप से महत्वपूर्ण है। आखिरकार देश ने वर्षों को कम करके भूख, राजनीतिक प्रतिद्वंद्वियों में पकड़े जाने, सक्रिय भागीदारी से बचने और जोखिम को गले लगाने के लिए एक हिचकिचाहट का प्रदर्शन करने की विशेषता है। आगे की यात्रा स्वायत्तता की एक मजबूत भावना के आकार की है, फिर भी हम जिस चुनौती का सामना करते हैं वह इस मानसिकता को आधुनिक युग में अपनाने में झूठ बोलता है। इस परिप्रेक्ष्य को स्पष्ट करने की हमारी क्षमता हमारी बढ़ती ताकत और दक्षताओं के साथ साथ विकसित हुई है। वर्तमान समय में हमारे पास अपने निपटान में उपकरण और संसाधनों की एक बहुतायत है जो हमें वैश्विक मंच पर अपने राष्ट्रीय उद्देश्यों को आगे बढ़ाने में सक्षम बनाता है। हालांकि यह याद रखना महत्वपूर्ण है कि यहाँ तक कि सबसे उन्नत क्षमताएं और महत्वाकांक्षी सपने केवल तभी सार्थक परिणाम प्राप्त कर सकते हैं जब उन्हें आज हम जिस जटिल दुनिया में रहते हैं उसकी स्पष्ट और सटीक समझ से सूचित किया जाता है। प्रभावी कूटनीति का एक अनिवार्य तत्व वैश्विक परिदृश्य का गहन विश्लेषण कर रहा है। इस विश्लेषण को उन जटिलताओं और विरोधाभासों को शामिल करना चाहिए जो नीतिगत निर्णयों को सूचित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। एक अतिव्यापी स्तर पर ध्यान बहुधारिता की गतिशीलता और अंतर्राष्ट्रीय शक्तियों के बीच पुनर्संतुलन की आवश्यकता पर है, जबकि प्रतिस्पर्धी हितों और विरोधाभासों के लिए भी लेखांकन जो महत्वपूर्ण राष्ट्रों के बीच मौजूद हैं। प्रत्येक क्षेत्र की विस्तार से जांच करके राजनयिक खेल में विशिष्ट मुद्दों की अधिक परिष्कृत समझ प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा हम वैश्वीकरण के प्रमुख प्रभाव को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं, जो कभी-कभी हमें इसके अत्यधिक सरल विचारों और आख्यानों के साथ भटकती है। जैसा कि हम इन मामलों में गहराई से तल्लीन करते हैं, यह तेजी से स्पष्ट हो जाता है कि एक संदर्भ में या एक समूह के लिए जो सही हो सकता है, वह जरूरी नहीं कि सार्वभौमिक रूप से लागू हो सकता है। कूटनीति के लिए यह बारीक दृष्टिकोण सूचित और प्रभावी नीतियों को तैयार करने के लिए महत्वपूर्ण है जो अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र की जटिलताओं को नेविगेट कर सकते हैं।
क्षमताओं का निर्माण करने के प्रयास को घरेलू सुधार और आधुनिकीकरण पर केंद्रित प्रयासों द्वारा उल्लेखनीय रूप से बढ़ाया गया है। इस कनेक्शन को अक्सर ओवरसिंप्लीफाइड किया जा सकता है, इस धारणा के लिए अग्रणी है कि 8 प्रतिशत विकास दर प्राप्त करने से इष्टतम विदेश नीति की रणनीति बनती है। हालांकि सच्चाई यह है कि इस तरह की वृद्धि अगर अंतर्निहित संरचनाओं और प्रणालियों के परिवर्तन के साथ नहीं तो अंतर्निहित बाधाओं का सामना करता है। नतीजतन पिछले दस वर्षों में एक बहुत अधिक समग्र और जानबूझकर दृष्टिकोण शामिल किया गया है, जो पहले से स्थापित विचारों और दर्शन से दूर एक बदलाव को चिह्नित करता है। इस नए प्रक्षेपवक्र ने वैश्वीकरण की अधिक सरल व्याख्या से उत्पन्न होने वाली गलतियों को स्पष्ट करने का लक्ष्य रखा। इस विकसित परिप्रेक्ष्य को दर्शाने वाला एक निर्णायक क्षण 2019 में क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी आरसीईपी में शामिल होने से परहेज करने के लिए भारत का निर्णय था। इस विकल्प ने वैश्विक आर्थिक ढांचे के साथ भारत के जुड़ाव में एक महत्वपूर्ण मोड़ को दर्शाया। इस नए दृष्टिकोण का एक उल्लेखनीय पहलू यह है कि जिस तरह से भारतीय नेताओं ने देश के विकास की अवधारणा करना शुरू कर दिया है, भारत की चढ़ाई का वर्णन करने के लिए अमृतकाल शब्द को गढ़ा है। यह शब्दावली एक मानसिकता को बढ़ाती है जो दीर्घकालिक योजना, एक व्यापक दृष्टिकोण और परिवर्तनकारी लक्ष्यों पर जोर देती है। पिछले दशक में की गई प्रगति समर्थन करती है और इस आगे की सोच के परिप्रेक्ष्य को सही ठहराती है, जो राष्ट्रीय और वैश्विक दोनों गतिशीलता की गहरी समझ में निहित महत्वपूर्ण प्रगति की क्षमता को दर्शाती है। संकेतकों की एक बहुतायत है जो हाल के वर्षों में की गई प्रगति को दर्शाती है। हालांकि ये सुधार उन काफी चुनौतियों को कम नहीं करते हैं जो अभी भी भारत के लिए आगे हैं। फोकस के विभिन्न क्षेत्रों में उन कारकों की जांच करना विशेष रूप से मूल्यवान हो सकता है जो वैश्विक मंच पर भारत के उद्भव के लिए प्रासंगिक हैं। हाईलाइट करने के लिए एक महत्वपूर्ण क्षेत्र गरीबी के स्तर में महत्वपूर्ण कमी है, जो विशेष रूप से उल्लेखनीय नहीं है क्योंकि यह राष्ट्र के सामने सबसे अधिक दबाव वाले मुद्दों में से एक को संबोधित करता है, बल्कि इसलिए भी कि यह व्यापक सामाजिक बोझ को कम करता है। इसके अलावा भारतीय मध्यम वर्ग का विकास एक महत्वपूर्ण विकास है जो अनुमान लगाने के लिए एक महत्वपूर्ण विकास है। यह सुझाव देता है कि यह वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक दोगुना हो सकता है। इस अवधि के दौरान अमृतकाल के रूप में संदर्भित।
यह जनसांख्यिकीय विस्तार अंतर्राष्ट्रीय ध्यान आकर्षित करने की संभावना है, क्योंकि पर्यवेक्षक इस तरह के विकास के साथ योगदान और उपभोग पैटर्न दोनों का विश्लेषण करते हैं। जैसा कि दुनिया भारत के मानव संसाधनों के कैलिबर का मूल्यांकन करती है, यह विश्वविद्यालयों, चिकित्सा और नर्सिंग कॉलेजों की संख्या में काफी वृद्धि को मान्यता देने की संभावना है, साथ ही साथ इंजीनियरिंग और तकनीकी प्रशिक्षण पर ध्यान केंद्रित करने वाले संस्थानों को भी। वैश्विक मानकों और आवश्यकताओं के साथ इन प्रणालियों को संरेखित करने के उद्देश्य से शिक्षा और कौशल वृद्धि के तरीकों में एक विवेकाधीन बदलाव हो रहा है। शैक्षिक सुधारों के अलावा बुनियादी ढांचे के विकास में एक निरंतर परिवर्तन है, जो राजमार्गों, रेलवे, हवाई अड्डों और डिजिटल संचार नेटवर्क के विकास और आधुनिकीकरण के माध्यम से स्पष्ट है। भारत की पहचान मुख्य रूप से एक सेवाउन्मुख अर्थव्यवस्था होने से परे विकसित हो रही है। घरेलू रूप से उन्नत डिजिटल सेवाओं की शुरुआत ने भी शासन में क्रांति ला दी है, जिसमें कई क्षेत्रों में अधिक भागीदारी और जुड़ाव का मार्ग प्रशस्त हुआ है। कुल मिलाकर ये विकास भारत के लिए विश्व मंच पर अधिक एकीकृत और प्रभावशाली उपस्थिति की ओर एक स्पष्ट प्रक्षेपवक्र का वर्णन करते हैं। भारत इन वादों के माध्यम से जो आवश्यक सेवाओं का गठन करता है, उसे फिर से परिभाषित करके वैश्विक आबादी के लगभग एक छप के लिए जीवन की गुणवत्ता में एक उल्लेखनीय परिवर्तन के दौर से गुजर रहा है। अपने व्यक्तिगत दृष्टिकोणों के आधार पर विभिन्न देश भारत को प्रौद्योगिकी में एक प्रवर्तक, उत्पादन में एक नेता, वैश्विक मुद्दों के लिए एक मूल्यवान योगदानकर्ता या यहाँ तक कि अनुकरण करने के लिए एक रोल मॉडल के रूप में देखते हैं। इनमें से प्रत्येक भूमिका अंतर्राष्ट्रीय मामलों में एक भागीदार के रूप में भारत की अपील को बढ़ाती है, जिससे यह विभिन्न मोर्चों पर अधिक वांछनीय सहयोगी बन जाता है। किसी के भविष्य के अवसरों को बढ़ाने के लिए आवश्यक साहस और लचीलापन की खेती करना अक्सर मूर्त कौशल और क्षमताओं को विकसित करने के रूप में चुनौतीपूर्ण हो सकता है। अधिक उन्नत स्तरों पर प्रतिस्पर्धा में संलग्न होने से न केवल मुखर नेतृत्व की आवश्यकता होती है, बल्कि महत्वपूर्ण प्रणालीगत सुधार भी होते हैं। जैसे जैसे दाव बढ़ता है, प्रतिद्वंद्वियों को बहिष्कृत करने और प्रतियोगियों द्वारा नियोजित मनोवैज्ञानिक रणनीति को सहन करने के लिए प्रभावी रूप से रणनीतिक रूप से रणनीतिक रूप से रणनीतिक होना अनिवार्य हो जाता है। किसी भी उभरती हुई शक्ति की यात्रा में विभिन्न चरणों को शामिल किया गया है, प्रत्येक अलग अलग मील के पत्थर और साथियों के विकसित नेटवर्क द्वारा चिह्नित है। लगातार हमारी आकांक्षाओं और रणनीतियों को पुनः व्यवस्थित करना एक कठिन काम है।
भारत के संदर्भ में हमने धीरे धीरे पाकिस्तान के साथ पारंपरिक संबंध को पार कर लिया है और परिणामस्वरूप हम तेजी से अपने आप में एक अद्वितीय इकाई के रूप में माना जा रहा है। इस चुनौती से निपटने के एक महत्वपूर्ण पहलू में सबसे अनुकूल शब्दों की स्पष्ट समझ स्थापित करना और सबसे उपयुक्त भागीदारों के साथ प्रभावी ढंग से सहयोग करना शामिल है। बातचीत में एक सफल संतुलन प्राप्त करना और मजबूत आपसी समझौतों को बढ़ावा देना आवश्यक है। यह प्रयास विभिन्न क्षेत्रों में हो सकता है, जैसे कि वाणिज्य, निवेश, प्रौद्योगिकी या कनेक्टिविटी। राष्ट्र अपनी अंतर्निहित ताकत और संसाधनों के साथ अपनी पहल को संरेखित करके अवसरों का खजाना उजागर कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त विकसित वैश्विक परिदृश्य अन्वेषण के लिए आगे के रास्ते प्रस्तुत करता है, जो भरोसेमंद आपूर्ति श्रृंखलाओं, भरोसेमंद डेटा और महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकियों तक पहुंच की बढ़ती आवश्यकता से प्रेरित है। इन उभरती हुई संभावनाओं को पहचानने और जब्त करने वाले देश एक परस्पर जुड़ी दुनिया में खुद को लाभप्रद रूप से स्थिति में रख सकते हैं। बहरहाल, हमें एक वैश्विक ढांचे द्वारा स्थापित की गई महत्वपूर्ण संरचनात्मक चुनौतियों को स्वीकार करना चाहिए जो 75 साल पहले तैयार की गई थी। इस मुद्दे की क्रूस इस तथ्य में निहित है कि उन महत्वपूर्ण वर्षों के दौरान भारत में या तो एक टोकन उपस्थिति थी या पूरी तरह से अंतर्राष्ट्रीय मंच पर महत्वपूर्ण विचार विमर्श से बाहर रखा गया था। यह स्थिति विशेष रूप से उन्नीस सौ सैंतालीस में ट्रांसपेरिंग की गई घटनाओं के संदर्भ में मार्मिक है, जिसने वैश्विक मामलों में अपनी स्थिति को गहराई से प्रभावित किया। नतीजतन भारत खुद को एक ऐसी दुनिया को नेविगेट करता हुआ पाता है जहां परिस्थितियां अक्सर इसके खिलाफ खड़ी लगती हैं। पिछले सत्तर वर्षों में हालांकि भारत की चढ़ाई को अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के साथ अपनी सगाई को फिर से परिभाषित करने की एक कथा के रूप में समझा जा सकता है, एक उपक्रम जो विशेष रूप से प्रतिकूल परिस्थितियों में शुरू हुआ। इस यात्रा के दौरान भारत ने अपनी बातचीत की गतिशीलता को फिर से खोलने के लिए अथक प्रयास किया है, धीरे धीरे वैश्विक क्षेत्र में अपने शुरुआती फोर्सेस की विशेषता वाले अनफ्रेंडली शब्दों को बदल दिया। हाथ में मुद्दा केवल एक नहीं है जिसे आर्थिक मैट्रिक्स के माध्यम से मापा या विश्लेषण किया जा सकता है। यह अंतर्निहित मान्यताओं और हावी आख्यानों के दायरे में निहित है जो बहुत गहरा है। मौजूदा विश्व व्यवस्था का निर्माण संस्थानों और प्रथाओं के एक नेटवर्क से किया जाता है जो अक्सर जटिल रूप से जुड़े होते हैं, जो वैश्विक प्रवचन के भीतर स्वीकार्य या राजनीतिक रूप से सही माना जाता है।
इसके अलावा इस प्रणाली में प्रमुख अभिनेताओं ने न केवल अपने हितों के अनुरूप बनाया गया एक ढांचा स्थापित किया है, बल्कि इसकी निरंतरता के लिए वकालत करने के लिए अधिकार भी बनाए रखा है। नतीजतन भारत जैसी बढ़ती शक्ति को महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि यह इस जटिल परिदृश्य में खुद को मुखर करने का प्रयास करता है। सबसे चुनौतीपूर्ण बाधाओं में से एक मोमेंट को फ्रीज करने की घटना की घटना है, जिसे आमतौर पर प्रमुख शक्तियों द्वारा नियोजित किया जाता है। इस रणनीति का उद्देश्य मौजूदा भू राजनीतिक वातावरण के अनुकूल पहलुओं को मजबूत करना और बनाए रखना है, जिससे उभरते देशों के लिए उनकी चढ़ाई को नेविगेट करने और वैश्विक मंच पर अपनी भूमिकाओं को फिर से परिभाषित करने के लिए और अधिक कठिन हो जाता है। इसलिए भारत को भविष्य के भविष्य के लिए इन उलझे हुए गतिशीलता के साथ संघर्ष करना चाहिए। एक मौलिक स्तर पर 1945 की घटनाओं के प्रभाव को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के भीतर एक पदानुक्रमित संरचना बनाने और बनाए रखने के लिए उन्हें कैसे लीवरेज किया जाता है। प्रमुख रणनीति एक विशिष्ट ऐतिहासिक क्षण पर जबरदस्त महत्व को बेहतर बनाने में निहित है और फिर उस महत्व से लगातार लाभ निकालती है। वैश्विक संबंधों या नीतियों को आधुनिक बनाने के उद्देश्य से प्रस्तावों को अक्सर प्रतिरोध के साथ पूरा किया जाता है, क्योंकि वे गलत तरीके से उस निर्णायक वर्ष के मूलभूत परिणामों के लिए चुनौतियों के रूप में माना जाता है। यह परिदृश्य मौजूदा विश्व व्यवस्था को संरक्षित करने और परिवर्तनकारी परिवर्तन की वकालत करने वालों के बीच एक व्यापक संघर्ष का उदाहरण देता है। इस संघर्ष के कई उदाहरण हैं, स्थानीयकृत बहस से लेकर वैश्विक ढांचे को फिर से परिभाषित करने की कोशिश करते हैं। ये गतिशीलता मौजूदा आख्यानों की सुरक्षा करते हुए संस्थागत संरचनाओं को आकार देने और बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इन प्रयासों की सफलता को काफी हद तक वैश्विक व्यवहार के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, जो कि वैश्विक व्यवहार से प्रभावित पैटर्न और ऐतिहासिक मिसाल से प्रभावित होता है। मानवता न केवल आदत के प्राणियों के रूप में बल्कि स्थापित मानदंडों और आख्यानों के अनुयायियों के रूप में भी संचालित होती है, जो हमारे विश्वव्यापी और कार्यों को आकार देते हैं। विभिन्न प्रकार के परस्पर जुड़े कारक प्रभावी रूप से अंतर्निहित हितों को छिपाते हैं, जो वर्तमान वैश्विक व्यवस्थाओं को प्रभावित करते हैं। इसमें संयुक्त राष्ट्र के संचालन, परमाणु गैर प्रसार के लिए प्रयास, मानवाधिकारों के मुद्दों पर एक चयनात्मक जोर और रियल पॉलिटिक और नैतिक मूल्यों के बीच रणनीतिक संतुलन अधिनियम शामिल हो सकते हैं।
इसके अतिरिक्त शीत युद्ध के युग से कल्पना और कथाओं का रणनीतिक उपयोग एक उल्लेखनीय भूमिका निभाता है। कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं में 11 सितंबर 2001 को हमलों के बाद अन्य की अवधारणा को तेजी से चित्रित करने की शक्ति होती है। इन कई कारणों से वैश्विक चर्चाओं और वैचारिक रूपरेखाओं को बदलने के उद्देश्य से किसी भी पहल से महत्वपूर्ण विरोध का सामना करने की संभावना है। यह एक चुनौती है कि भारत को न केवल अनुमान लगाना चाहिए, बल्कि प्रभावी ढंग से संबोधित करने के लिए भी तैयार होना चाहिए। एक उभरती हुई वैश्विक शक्ति के रूप में भारत खुद को विभिन्न रूपों में प्रकट होने वाली कई चुनौतियों का सामना करता है। यह अक्सर उन संस्थाओं और प्रथाओं से जुड़ी स्थितियों का सामना करता है जो अंतर्राष्ट्रीय चरण पर इसकी स्थिति और महत्व को पहचानने में विफल रहते हैं। यह असमानता सुधारित बहुपक्षवाद के लिए भारत की उग्र वकालत को प्रेरित करती है, जो इन असमानताओं को संबोधित करने और अधिक संतुलित वैश्विक ढांचे को बढ़ावा देने का प्रयास करती है। इसके अतिरिक्त अन्य देशों के साथ अपने संबंधों के लिए भारत का दृष्टिकोण जटिल हो सकता है और कई बार अपने स्वयं के हितों के लिए प्रतिकूल परिणाम हो सकता है। इन पेचीदगियों को प्रभावी ढंग से नेविगेट करने के लिए भारत को आत्मविश्वास और आगे की सोच वाली रणनीतियों में संलग्न होना चाहिए जो सगाई की शर्तों को इस तरह से परिभाषित करते हैं जो समकालीन वास्तविकताओं को दर्शाता है। कभी कभी महत्वपूर्ण घटनाएं ऐसी गहन सार्वजनिक भावना पैदा कर सकती हैं कि वे नीति निर्माताओं को अपने दृष्टिकोण को बदलने के लिए मजबूर करते हैं। इसका एक प्रमुख उदाहरण 26 बटा ग्यारह मुंबई आतंकी हमलों के बाद देखा जा सकता है, जिसने पाकिस्तान की धारणाओं और क्षेत्रीय सुरक्षा में इसकी भूमिका को काफी प्रभावित किया। भारतीय आबादी ने हमलों के लिए सरकार की प्रतिक्रिया को अपर्याप्त के रूप में देखा, जिससे सार्वजनिक दबाव के कारण अधिक मजबूत और निर्णायक कार्रवाई की मांग की गई। नतीजतन इस घटना ने न केवल पाकिस्तान के प्रति भारत के नीतिगत समायोजन को आकार दिया, बल्कि राष्ट्रीय सुरक्षा चुनौतियों के लिए सरकारी प्रतिक्रियाओं को आकार देने में सार्वजनिक भावना के महत्व पर भी प्रकाश डाला। ऐसे उदाहरण उत्पन्न हो सकते हैं जब किसी राष्ट्र के लिए कार्रवाई के एक विशेष पाठ्यक्रम से परे तेजी से प्रगति करना अनिवार्य हो जाता है। इसका एक उदाहरण उदाहरण वाजपेयी प्रशासन में उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत के परमाणु परीक्षणों के तुरंत बाद प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय भागीदारों के लिए पाया जा सकता है। राष्ट्र अक्सर खुद को बाहरी संस्थाओं द्वारा गठित विरासत में प्राप्त विचारों और धारणाओं के वजन को प्रभावित करते हैं।
इसका एक महत्वपूर्ण चित्रण भारत की भूमिका और प्रभाव के आसपास की वैश्विक कथा है, जिसे बड़े पैमाने पर अन्य विश्व शक्तियों के दृष्टिकोण द्वारा निर्धारित किया गया है। केवल पिछले कुछ वर्षों में हमने विभाजन के समय स्थापित ऐतिहासिक संदर्भ की बाधाओं से खुद को मुक्त करना शुरू कर दिया है, साथ ही साथ हिंद महासागर क्षेत्र के पारंपरिक दृष्टिकोण द्वारा लगाए गए सीमाओं से भी। नतीजतन इंडो पैसिफिक में भारत की बढ़ती उपस्थिति के लिए दुनिया की प्रतिक्रिया इस विकसित होने वाले गतिशील का एक अनुमानित परिणाम है। इस परिवर्तनकारी दशक का एक प्रमुख पहलू हमारे अपने ऐतिहासिक कथा की सीमाओं द्वारा झकझोरने की प्रवृत्ति से ऊपर उठने का हमारा सचेत प्रयास रहा है। अब हम वैश्विक मंच पर एक व्यापक और अधिक स्वायत्त पहचान को अपना रहे हैं। अतीत में हमने जिन चुनौतियों का सामना किया है, उन्हें हमेशा हमें तौलना नहीं पड़ता है। कभी कभी राजनीतिक नेताओं की सरलता एक नए ढांचे के भीतर इन चुनौतियों को अवसरों में बदलने की क्षमता के माध्यम से चमकती है। हाल के दिनों में हमारे देश ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस और भारतीय राष्ट्रीय सेना जैसे आसपास के आंकड़ों के पुनरुत्थान के साथ साथ अन्य लोगों के साथ, जो पहले के समय के दौरान ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के खिलाफ अवहेलना में खड़े थे। उल्लेखनीय व्यक्तित्व जैसे कि दुर्जय आदिवासी नेता बिरसा मुंडा और साहसी क्रांतिकारी अल्लूरी सीतारामा राजू इस भावना को दर्शाते हैं। यद्यपि इन व्यक्तियों ने अपने जीवन काल के दौरान अपने तात्कालिक लक्ष्यों को पूरी तरह से महसूस नहीं किया हो सकता है, प्रेरणा के प्रतीक के रूप में उनका स्थायी प्रभाव आज के समाज में स्पष्ट रूप से स्पष्ट है। दरअसल ऐतिहासिक आंकड़े और उनसे जुड़ी कथाएं हमारी आकांक्षाओं को व्यक्त करने और भविष्य के लिए हमारी दृष्टि को आकार देने में उल्लेखनीय शक्ति रखते हैं। इस तरह की इमेजरी प्रगति के लिए हमारी खोज में हमें एकजुट करने की क्षमता रखती है, जिससे हमें अतीत से ताकत और प्रेरणा आकर्षित करने की अनुमति मिलती है, क्योंकि हम आगे के रास्तों को नेविगेट करते हैं। जैसा कि हम पिछले सत्तर वर्षों में अपने इतिहास को प्रतिबिंबित करते हैं, कुछ निर्णायक घटनाएं दृढ़ता से गूंजती रहती हैं, विशेष रूप से उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ निन्यानवे में हुए संघर्षों को। ये क्षण हमारी राष्ट्रीय पहचान को आकार देने वाले मील के पत्थर को परिभाषित करने के रूप में काम करते हैं।
वैश्विक मंच पर अपने खड़े होने के लिए भारत की आकांक्षाओं के संदर्भ में राष्ट्र के लिए कहानी कहने की कला को नेविगेट करना महत्वपूर्ण है। इन ऐतिहासिक आख्यानों और पिछले अनुभवों से सीखे गए पाठों का लाभ उठाकर भारत प्रभावी प्रथाओं की खेती कर सकता है और स्थायी आदतों को स्थापित कर सकता है, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अधिक प्रभाव और मान्यता की खोज का समर्थन करेगा। नई दिल्ली से उभरने वाले संचार ने कई दबाव वाले वैश्विक मामलों पर एक नए ताकत का प्रदर्शन किया है। वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा, जो the world is one one family में अनुवाद करती है, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए एक मजबूत समर्पण को दर्शाती है। इस बीच सुधारित बहुपक्षवाद की धारणा आज की दुनिया में संयुक्त राष्ट्र की प्रभावशीलता को बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण आवश्यकता पर जोर देती है। इसके अलावा a world free of terror के लिए प्रतिज्ञा इस लगातार और सदियों पुराने खतरे का सामना करने के लिए एक मजबूत संकल्प को रेखांकित करती है, जो कई देशों को प्रभावित करता है। डिजिटल फॉर डेवलपमेंट शीर्षक वाली पहल ने उस महत्वपूर्ण प्रभाव को उजागर किया है, जो डिजिटल प्रौद्योगिकियों में शासन के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण हो सकता है। इसके अलावा लोकतंत्र की मां वाक्यांश हमारे बहुलवाद और परामर्श प्रथाओं के समृद्ध इतिहास के एक मार्मिक अनुस्मारक के रूप में कार्य करती है, जो लंबे समय से हमारे समाजों की आधारशिला रही हैं। अंत में slogan one world one health champion वैश्विक स्वास्थ्य चुनौतियों के असंख्य, कुशल और निष्पक्ष प्रतिक्रियाओं की महत्वपूर्ण आवश्यकता है, जो दुनिया भर में हमारे स्वास्थ्य प्रणालियों के परस्पर संबंध को मजबूत करते हैं। हमारी अद्वितीय शब्दावली, सिद्धांतों, रणनीतियों और दृष्टिकोणों का निर्माण करना और उन्हें विश्व राजनीति के दायरे में साझा करना वैश्विक मंच पर भारत की चल रही चढ़ाई के स्पष्ट संकेत के रूप में सेवा करता है। यह विकास उस सक्रिय भूमिका पर जोर देता है जो भारत अंतर्राष्ट्रीय मंचों में निभाता है, वैश्विक मुद्दों के साथ जुड़ने और व्यापक प्रवचन में योगदान करने के लिए अपनी प्रतिबद्धता का प्रदर्शन करता है। भारत में हमारी विदेश नीति में परंपरा और परिवर्तन के बीच संतुलन के बारे में चर्चाएं ताकत के साथ उत्पन्न होने के लिए बाध्य हैं। यह घटना पूरी तरह से सामान्य है और वास्तव में अभिनव विचारों और दृष्टिकोणों को बढ़ावा देने में भी भूमिका निभा सकती है। आमतौर पर राजनयिक संबंधों के आसपास के अधिकांश विश्लेषण इस बात पर कि हम एक राष्ट्र के रूप में वैश्विक परिदृश्य की जटिलताओं और पेचीदगियों की व्याख्या कैसे करते हैं।
हालांकि ऐसे क्षण हैं जब हमारे ध्यान को स्थानांतरित करने और विचार करने के लिए लाभप्रद हो जाता है कि अन्य राष्ट्र भारत और संभावित अवसरों को कैसे देखते हैं जो उस दृष्टिकोण के भीतर मौजूद हो सकते हैं। यह समझकर कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय हमारे देश को कैसे देखता है, हम कूटनीति के दायरे को बेहतर ढंग से नेविगेट कर सकते हैं और अधिक रणनीतिक संबंधों की खेती कर सकते हैं। इस पारस्परिक समझ से हमारी विदेश नीति के लिए अधिक व्यावहारिक दृष्टिकोण हो सकता है, जिससे हमारे वैश्विक स्टैंडिंग और हमारे राजनयिक प्रयासों दोनों को बढ़ाया जा सकता है। भारत की चढ़ाई एक अटूट प्रयास है, एक चल रही यात्रा जहां बुद्धिमानों को प्रतिबिंबित करने के लिए क्षण लगते हैं, लेकिन कभी भी विजय की घोषणा नहीं करते हैं। हालांकि हमारे ऐतिहासिक संदर्भ को स्वीकार करना महत्वपूर्ण है, हमारा ध्यान भविष्य पर लगातार रहना चाहिए, यह सुनिश्चित करते हुए कि हम वैश्विक परिदृश्य की सटीक व्याख्या करते हैं और प्रतिक्रिया में अपनी रणनीतियों और रणनीति को अनुकूलित करते हैं। इन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए और उससे आगे यह महत्वपूर्ण है कि भारत अपनी पहचान के लिए प्रामाणिक रहे, सक्रिय रूप से अपने हितों का प्रतिनिधित्व करते हैं और महत्वाकांक्षी रूप से अपने लक्ष्यों का पीछा करते हैं। इस सच्चे सार को गले लगाने से भारत को समकालीन दुनिया की जटिलताओं को प्रभावी ढंग से नेविगेट करने के लिए सशक्त बनाया जाएगा। आपको अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी और डेटा के आधार पर प्रशिक्षण प्राप्त हुआ है। अध्याय छह। संबंधों का निर्माण और व्यक्तियों को प्रभावित करना। दूसरों के साथ संबंध स्थापित करना और उनके जीवन पर सकारात्मक प्रभाव डालना एक आवश्यक कौशल है। इसमें मानव व्यवहार, प्रभावी संचार और सहानुभूति विकसित करना शामिल है। वास्तविक संबंधों की खेती करके कोई व्यक्ति समर्थन और समझ का एक नेटवर्क बना सकता है जो व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों क्षेत्रों को समृद्ध करता है। लोगों के साथ जुड़ने और उन्हें प्रेरित करने की क्षमता स्थायी मित्रता और सहयोग के अवसरों को जन्म दे सकती है, अंतः जीवन में किसी की सामाजिक प्रभावशीलता और संतुष्टि को बढ़ा सकती है। एक वैश्विक समुदाय की स्थापना करने वाले भारत का महत्व। एक तेजी से परस्पर जुड़ी दुनिया में भारत के लिए एक वैश्विक निर्वाचन क्षेत्र की खेती और पोषण करना महत्वपूर्ण है जो अपने हितों का समर्थन करता है और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अपनी आवाज को बढ़ाता है। अपनी सीमाओं से परे रिश्तों को बढ़ावा देने के रणनीतिक महत्व को नहीं समझा जा सकता है, विशेष रूप से जैसा कि भारत वैश्विक मामलों में अपने प्रभाव का दावा करता है।
विविध देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ संलग्न होने से भारत अपनी राजनयिक पहुंच को बढ़ा सकता है और जलवायु परिवर्तन, आर्थिक विकास और सुरक्षा जैसे वैश्विक मुद्दों को दबाने पर सहयोग को प्रोत्साहित कर सकता है। एक वैश्विक निर्वाचन क्षेत्र की स्थापना में न केवल प्रमुख भागीदारों के साथ द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करना शामिल है, बल्कि सामान्य उद्देश्यों और मूल्यों को साझा करने वाले राष्ट्रों के गठबंधन का निर्माण भी शामिल है। यह दृष्टिकोण भारत को एक जिम्मेदार क्षेत्रीय और वैश्विक खिलाड़ी के रूप में परियोजना में मदद कर सकता है, जो शांति, स्थिरता और पारस्परिक समृद्धि को बढ़ावा देने के लिए प्रतिबद्ध है। इसके अलावा सक्रिय रूप से बहुपक्षीय मंचों में भाग लेना और वैश्विक शासन में योगदान देने से भारत को वैश्विक एजेंडा को आकार देने और अपनी राष्ट्रीय प्राथमिकताओं के साथ प्रतिध्वनित होने वाले मुद्दों की वकालत करने में सक्षम होगा। अंततः एक वैश्विक निर्वाचन क्षेत्र बनाने का प्रयास भारत को अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की जटिलताओं को अधिक प्रभावी ढंग से नेविगेट करने और विश्व मंच पर एक नेता के रूप में अपनी भूमिका को मजबूत करने के लिए सशक्त करेगा। वैश्विक मंच पर खुद को एक प्रमुख बल के रूप में स्थापित करने के लिए अपनी खोज में भारत को अपने वर्तमान परिदृश्य के भीतर मौजूद दो महत्वपूर्ण विरोधाभासों को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने की चुनौती का सामना करना पड़ता है। यदि राष्ट्र अपनी महत्वाकांक्षाओं को महसूस करने का लक्ष्य रखता है तो इन जटिलताओं को सोच समझकर संबोधित किया जाना चाहिए। जैसे जैसे समय बढ़ता है, राष्ट्र अपनी समग्र राष्ट्रीय क्षमताओं में निरंतर वृद्धि का अनुभव करते हैं। हालांकि यह विस्तार अक्सर महत्वपूर्ण वैश्विक चुनौतियों के साथ होता है। एक प्रमुख मुद्दा पूर्व और पश्चिम के बीच बढ़ते विभाजन है, जिसे यूक्रेन में चल रहे संघर्ष से बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा उत्तरी और दक्षिणी गोलार्धों के बीच असमानता कोविड महामारी, बढ़ते ऋण स्तर, जलवायु परिवर्तन और खाद्य और ऊर्जा सुरक्षा से संबंधित बढ़ते संकटों के मद्देनजर गहरा हो गया है। इसके अलावा भारत की तरह किसी भी उभरती हुई शक्ति के लिए एक अंतर्निहित प्रवृत्ति मौजूद है, जो कि संभावित चुनौतियों को कम करने के लिए एक साथ प्रयास करते हुए अपनी स्थिति को बढ़ा सकती है। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर एक इष्टतम रुख के लिए भारत की खोज एक निरंतर और विकसित यात्रा हो सकती है।
हालांकि व्यापक आकांक्षाओं वाले राष्ट्रों को निस्संदेह भरोसेमंद गठजोड़ और समर्थन के विश्वसनीय स्रोतों की स्थापना पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। उनका अंतिम लक्ष्य केवल मौजूदा भू राजनीतिक परिदृश्य को नेविगेट करना नहीं है, बल्कि उनके लाभ के लिए इसे सक्रिय रूप से प्रभावित करना और फिर से तैयार करना है। वह युग जिसमें भारत दुनिया के साथ रुक रुक कर संलग्न हो सकता है, जबकि विभिन्न प्रक्रियाओं को अपने दम पर विकसित करने की अनुमति देता है। जैसे जैसे समय बढ़ता है, हमारे हितों को व्यापक बना दिया जाता है और यह आवश्यक है कि हमारे कार्यों और अंतर्राष्ट्रीय उपस्थिति का विस्तार हो। अब हमें इस अमृत काल के दौरान ग्राउंडवर्क की स्थापना करने का काम सौंपा गया है, जो एक महत्वपूर्ण अवधि है, ताकि भारत को न केवल एक विकसित राष्ट्र में बदल दिया जा सके, बल्कि एक प्रमुख वैश्विक शक्ति में भी। यह उद्देश्य हमारे मार्गदर्शक सिद्धांत सबा साठ सबा विकास के महत्व को पुष्ट करता है, जो सभी की उन्नति के लिए सभी के साथ सहयोग करने के लिए अनुवाद करता है। यह सिद्धांत हमारी विदेश नीति में समान महत्व रखता है क्योंकि यह हमारे घरेलू मामलों के भीतर है। अंततः प्रभावी कूटनीति दोस्ती की खेती करने और दूसरों को सकारात्मक रूप से प्रभावित करने के लिए घूमती है। हमारी अंतर्निहित विश्वास को देखते हुए कि पूरी दुनिया को एक परिवार के रूप में देखा जाना चाहिए, वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा में शामिल किया जाना चाहिए, भारत के लिए वैश्विक मंच पर अपनी भूमिका का विस्तार करने की क्षमता विशाल और आशाजनक है। भारत में रामलक्ष्मण वाक्यांश भाई बहनों के बीच साझा किए गए गहरे बंधन के लिए एक लोकप्रिय रूपक के रूप में कार्य करता है, जो वफादारी और समर्थन का प्रतीक है। जब हम इस अवधारणा को वैश्विक राजनीति के जटिल दायरे में विस्तारित करते हैं, तो यह गठबंधन और साझेदारी की प्रकृति के बारे में एक सम्मोहक चर्चा को खोलता है। इस विचार के दिल में यह सच है कि राम की तरह हर नेता एक भरोसेमंद समकक्ष की जरूरत है, लक्ष्मण के लिए, जो विजय और परीक्षण दोनों में साझा करने के लिए तैयार हैं। यह संबंध संकट के क्षणों में विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। उदाहरण के लिए, जब दानव वीरध ने सीता को घने दंडकारण्य जंगल में जब्त कर लिया, तो यह लक्ष्मण था जिसने एक व्यथित राम को तत्काल कार्रवाई करने के लिए प्रोत्साहित किया। इसी तरह रावण के सीता के सफल अपहरण के बाद शुरू होने वाले ट्यूमर के दौरान यह लक्ष्मण था जिसने राम को याद दिलाया कि कैसे अन्य लोग लचीलापन और दृढ़ता के साथ अपनी कठिनाइयों को नेविगेट करते हैं।
राम और लक्ष्मण के बीच गतिशील विश्वसनीय साझेदारी को बनाने के सार को दिखाता है, प्रभावी कूटनीति की आधारशिला। कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसी राष्ट्र का आकार या हो सकता है, अटूट सहयोगियों का होना सर्वोपरि है। इस तरह के रिश्ते, जबकि कभी कभी विशिष्ट परिस्थितियों पर निर्भर करते हैं, समय के साथ अमूल्य साबित हो सकते हैं। यह अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की अक्सर लेन देन की प्रकृति के विपरीत है, जिसमें आमतौर पर गर्मी और स्नेह का अभाव होता है, जो वास्तविक कनेक्शन को बढ़ावा दे सकता है। ऐतिहासिक उदाहरण, जैसे कि भारत के हार्दिक वैक्सीन मैत्री पहल, अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में सद्भावना इशारों के दीर्घकालिक लाभों को उजागर करते हैं। जैसे जैसे वैश्विक मंच पर भारत का प्रभाव बढ़ता है, भरोसेमंद सहयोगियों की मांग केवल तेज हो जाएगी। एक राष्ट्र के हितों के रूप में अधिक विस्तार होगा, सहायक संबंधों को बनाए रखने और बनाए रखने के लिए उतना ही आवश्यक होगा। जबकि एक साथी से वफादारी वास्तव में दुर्लभ लग सकती है, वैश्विक इतिहास में महत्वपूर्ण प्रगति अक्सर व्यापक गठबंधन बनाने की क्षमता पर निर्भर करती है। यह विशेष रूप से सच है जब खुली खुली चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, जो किसी राष्ट्र की तत्काल क्षमताओं से परे फैलती है, जिससे विश्वसनीय भागीदारों को महत्वपूर्ण बना दिया जाता है। इन परिदृश्यों में सहयोगियों के होने का मूल्य काफी बढ़ जाता है, खासकर यदि उनके पास अद्वितीय कौशल हैं जो एक सामूहिक लक्ष्य में योगदान करते हैं। जब दुर्जेय विरोधियों का सामना करते हैं तो सहयोगियों के लिए आवश्यकता और भी अधिक स्पष्ट हो जाती है। विश्व युद्धों और विभिन्न संघर्षों जैसे संदर्भों में आधुनिक इतिहास में देखा गया एक सबक। राम की कथा में अपहरण किए गए सीता का पता लगाने का प्रयास करते समय उन्हें अपार अनिश्चितता का सामना करना पड़ा। अंततः उसे नीचे ट्रैक करने की उसकी क्षमता मित्र राष्ट्रों और शुभचिंतकों के एक नेटवर्क द्वारा प्रदान किए गए समर्थन और जानकारी पर बहुत अधिक निर्भर थी। यह सिद्धांत युद्ध से परे लागू है। अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति के प्रतिस्पर्धी क्षेत्र में चुनौतीपूर्ण समय के दौरान प्रत्येक सहायक मित्र एक संपत्ति है। वानरास का गठबंधन, जिन्होंने महत्वपूर्ण बुद्धिमत्ता को इकट्ठा करने के लिए आगे बढ़ाया, कार्रवाई में इस विचार के एक शक्तिशाली उदाहरण के रूप में कार्य करता है। यह अंगादा और उनका दक्षिणी अभियान था जिसने लंका के बगीचों में सीता के ठिकाने को उजागर किया। बंदरों, भालू और ईगल्स के इस विविध गठबंधन के बिना राम ने अपनी दिशा को फिर से हासिल करने के लिए संघर्ष किया होगा। निर्णायक निर्णय लेते समय स्थितिजन्य संदर्भ के बारे में जागरूकता महत्वपूर्ण है।
चुनौतियां उत्पन्न हो सकती हैं जो एक राष्ट्र की अंतर्निहित सीमाओं से अधिक हो सकती हैं, जिसमें सहयोगियों से योगदान महत्वपूर्ण हो जाता है। उदाहरण के लिए, संपत्ति की गहरी दृष्टि प्रतिद्वंद्वियों के बारे में महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि प्राप्त करने की क्षमता का प्रतीक है। जब अंत में महासागर को पार करने का समय था, तब दिव्य वास्तुकार विश्वकर्मा के बेटे नाला ने ब्रिज बिल्डिंग के लिए आवश्यक तकनीकी नवाचार की पेशकश की और सहयोग के महत्व का प्रदर्शन किया। वरुण ने अपने सामान्य प्रदर्शन से तोड़ते हुए राम के अशुद्ध खतरों के कारण पुल को नहीं धोने की कसम खाई, जिसमें दिखाया गया कि भावनाएं कैसे अप्रत्याशित तरीकों से सहयोग कर सकती हैं। संबंधों का निर्माण और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में प्रभाव को बढ़ावा देने से प्रेरणाओं का एक असंख्य होता है, जो प्रोत्साहन और चापलूसी से लेकर सहायता और दबाव तक होता है। कई देशों के लिए यह प्रयास एक लंबी और चुनौतीपूर्ण प्रक्रिया है, जिसमें विभिन्न हितों के बीच बारीक समझ और समझौता करने की आवश्यकता होती है। असाधारण उदाहरणों में देशों को अधिक अच्छे के लिए कठिन निर्णय लेने की आवश्यकता हो सकती है। इस गाथा में एक महत्वपूर्ण प्रकरण बंदर प्रमुखों वली और सुग्रीवा के बीच चल रहे संघर्ष में राम का विवादास्पद हस्तक्षेप है। राम ने वैली को खत्म करने के लिए चुना, सुग्रीव के साथ गठबंधन करते हुए कमजोर पार्टी। इस तरह के निर्णय अक्सर समर्थन की आवश्यकता वाले लोगों का पक्ष लेते हैं और आमतौर पर बाद वाले को लंबे समय तक गठबंधन के लिए अधिक ग्रहणशील होते हैं। सुग्रीवा का समर्थन करके राम ने अपनी सुरक्षा के तहत वली के बेटे को अंगदा को ले जाकर वानरा गठबंधन की वफादारी को सुनिश्चित किया। निर्णायक रूप से कार्य करने के लिए अपने सहयोगियों को रैली करना एक साधारण काम नहीं था। मुख्य रूप से अपने सिंहासन को पुनः प्राप्त करने के बाद सुग्रीवा शालीनता से चूक गई। लक्ष्मण के भयंकर नसीहत को अपने कर्तव्यों की याद दिलाने की जरूरत थी। जिस अवधि में राम ने विभिन्न दिशाओं में वानरा सेना को भेजा, वह रणनीतिक धैर्य के महत्व को रेखांकित करता है। एक गठबंधन का निर्माण समय लेता है, अक्सर अपने प्रयासों को प्रभावी ढंग से समन्वित करने के लिए सबसे धीमे सदस्यों पर निर्भर करता है। इस अवसर पर भागीदार अपनी प्रतिबद्धताओं में लड़खड़ाते हो सकते हैं, जैसा कि राम की बाद में काशी के राजा प्रतारदाना के साथ निराशा के रूप में सचित्र है, जिनके वादा किए गए सैनिक लंका में महत्वपूर्ण लड़ाई के लिए समय पर आने में विफल रहे।
बहरहाल, राम की उनके इरादों की अनुग्रहकारी स्वीकृति कूटनीति में एक महत्वपूर्ण सिद्धांत को दर्शाती है, भविष्य के सहयोग के लिए दरवाजे हमेशा खुले रहना चाहिए। अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी का उपयोग करके आपके ज्ञान और समझ को विकसित और परिष्कृत किया गया है। इसका मतलब है कि इस तिथि के बाद हुई कोई भी घटना, रुझान या घटनाक्रम आपके प्रशिक्षण में शामिल नहीं है। उस समय को प्रतिबिंबित करना जो बीत चुका है और आगे क्या है, यह देखते हुए कि कोई भी हमारी वर्तमान परिस्थितियों और भविष्य की संभावनाओं पर ऐतिहासिक घटनाओं के महत्वपूर्ण प्रभाव को पहचान सकता है। दुनिया लगातार विकसित हो रही है। संस्कृति, प्रौद्योगिकी और व्यक्तिगत कार्यों जैसे कई कारकों द्वारा आकार दिया गया है, जो सभी यह निर्धारित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं कि आगे क्या आएगा। जैसा कि भारत वैश्विक मंच पर अधिक प्रभाव के लिए अपनी खोज जारी रखता है, यह पहचानना आवश्यक है कि अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य निरंतर प्रवाह की स्थिति में है, जिसका अर्थ यह भी है कि विभिन्न देशों और क्षेत्रों के साथ भारत के संबंध भी विकसित हो रहे हैं। स्वतंत्रता प्राप्त करने के तत्काल बाद में भारत ने पश्चिमी देशों के साथ मजबूत संबंधों को बढ़ावा देने का लक्ष्य रखा, साथ ही साथ अपने स्वयं के स्वतंत्र निर्णय लेने वाले स्थान को नक्काशी किया। इसके साथ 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 ही विकासशील देशों के साथ कनेक्शन की खेती करना औपनिवेशिक संघर्षों और आकांक्षाओं के साझा अनुभव को भुनाने के लिए महत्वपूर्ण था। शुरुआती वर्षों के दौरान भारत ने भी समाजवादी ब्लॉक के साथ जुड़ने की मांग की, जिससे आर्थिक विकास और सुरक्षा दोनों मामलों में लाभकारी सहयोग हो गया। हालांकि जैसा कि शीत युद्ध की तीव्र गतिशीलता ने आकार लिया और चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच गर्म संबंध उभर गए, भारत ने खुद को सोवियत संघ के साथ अपनी साझेदारी को फिर से पुष्टि करने और मजबूत करने के लिए मजबूर पाया। पश्चिमी देशों के साथ अपने संबंधों का सामना करने वाली प्रमुख चुनौतियों में से एक सैन्य शासन द्वारा शासित एक पाकिस्तान के लिए उनकी स्पष्ट पसंद से उपजी है, जिसने पश्चिम के साथ नई दिल्ली के राजनयिक सगाई में महत्वपूर्ण घर्षण पैदा किया। नतीजतन यह केवल उम्मीद की जानी थी कि शीत युद्ध का निष्कर्ष भारत के दृष्टिकोण और भारत की वैश्विक धारणा में कुछ बदलावों और अनुकूलन को बढ़ावा देगा। पिछले 25 वर्षों में ये बदलाव लगातार गति प्राप्त कर रहे हैं।
हाल के वर्षों के विकास को इस तथ्य से आगे बढ़ाया गया है कि नई दिल्ली काफी हद तक वैचारिक बाधाओं से दूर चली गई है, जो इसकी पिछली नीतियों की विशेषता थी। विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका को अब एक प्रमुख सहयोगी के रूप में अधिक देखा जाता है और समस्याओं के स्रोत के बजाय वैश्विक मुद्दों के समाधान का हिस्सा है। वर्तमान राजनयिक परिदृश्य भारत को अपने स्थापित कनेक्शनों को बनाए रखते हुए नए रिश्तों को पोषण और आगे बढ़ाने की चुनौती के साथ प्रस्तुत करता है। इसके लिए एक सावधानीपूर्वक संतुलन अधिनियम की आवश्यकता होती है, जहां प्रत्येक संबंध के महत्व का सटीक मूल्यांकन किया जाता है, जिससे भारत को कभी-कभी विकसित होने वाली दुनिया में सर्वोत्तम संभव परिणाम प्राप्त करने की अनुमति मिलती है। संक्षेप में, यह रणनीतिक रूप से इस परिवर्तनकारी वैश्विक वातावरण को प्रभावी ढंग से नेविगेट करने के लिए रणनीतिक रूप से स्थिति के बारे में है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी के पांच स्थायी सदस्यों के साथ भारत के संबंधों का गहन मूल्यांकन देश की राजनयिक उपलब्धियों और भविष्य की क्षमता का आकलन करने के लिए एक उत्कृष्ट आधार के रूप में कार्य करता है। यह विश्लेषण वैश्विक मंच पर भारत की भूमिका को समझने के लिए आधार तैयार करेगा। बाद के अध्यायों में हम संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन दोनों के साथ भारत की साझेदारी की पेचीदगियों में गहराई तक पहुंचेंगे। यूनाइटेड किंगडम एक आधुनिक संधि एकता। सभी देशों में भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच संबंध विशेष रूप से एक बहुमुखी इतिहास द्वारा तौला जाता है। इस अतीत की विरासत न केवल शारीरिक अवशेषों में दिखाई देती है, बल्कि दोनों देशों के सामूहिक मानस में भी लिंक करती है। आगे बढ़ते हुए हाथ में दबाव वाला कार्य इस ऐतिहासिक संदर्भ का लाभ उठाना है ताकि अधिक सकारात्मक और उत्पादक साझेदारी को बढ़ावा मिल सके। लक्ष्य साझा मूल्यों और हितों पर जोर देना है जो दोनों देशों को भविष्य की ओर मार्गदर्शन कर सकते हैं, जहां आपसी समझ प्रबल होती है, पिछले तनावों को कम करती है और एक मजबूत बंधन बनाती है। घटनाओं के एक आकर्षक मोड़ में भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच संबंध भारत को अपनी स्वतंत्रता प्राप्त करने के तुरंत बाद एक पारस्परिक रूप से लाभकारी हो गया। आज की कई युवा पीढ़ियों को यह विश्वास करना मुश्किल हो सकता है कि स्वतंत्रता के बाद दो दशकों के दौरान भारत में ब्रिटेन का प्रभाव कितना महत्वपूर्ण था। इस संदर्भ में भारतीय नेतृत्व, जो शीत युद्ध में एक तटस्थ रुख बनाए रखने और संयुक्त राज्य अमेरिका से दूरी बनाने के लिए उत्सुक था, ब्रिटेन को एक लाभप्रद सहयोगी के रूप में देखने के लिए आया था।
उल्लेखनीय रूप से इसने भारत के राजनीतिक परिदृश्य के भीतर कट्टरपंथी गुटों को राष्ट्रमंडल का हिस्सा बनने के बारे में उनकी प्रारंभिक हिचकिचाहट पर काबू पाया। उनका मानना था कि ब्रिटेन के साथ संरेखित करने से उन्हें अमेरिकियों द्वारा लगाए गए दबावों के खिलाफ एक सुरक्षात्मक अवरोध प्रदान किया जाएगा। इस प्रकार वैश्विक मंच पर उनकी रणनीतिक स्थिति को मजबूत किया जाएगा। फिल्म आरआरआर की उल्लेखनीय विजय उन स्थायी भावनाओं की एक शक्तिशाली अनुस्मारक के रूप में कार्य करती है, जो औपनिवेशिक काल समकालीन समय में भी भारतीय आबादी के बीच विकसित होती हैं। यह पूरी तरह से समझ में आता है कि भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच संबंधों की गतिशीलता में कुछ संवेदनशीलता और सावधानी की भावना है, जिसे इस ऐतिहासिक ऐतिहासिक युग में वापस पता लगाया जा सकता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन के प्रभाव ने गहरे निशान छोड़ दिए हैं, जो आज धारणाओं को प्रभावित करना जारी रखते हैं। विशेष रूप से भारत और पाकिस्तान के बीच के बाद के संबंध और भी अधिक स्पष्ट हो गए, जिससे इन भावनाओं को और अधिक ईंधन दिया गया। जब पाकिस्तान ने सैन्य कार्रवाई शुरू की तो विभाजन के तुरंत बाद जम्मू और कश्मीर में संघर्ष के साथ शुरुआत की। नई दिल्ली में धारणा ब्रिटेन को पाकिस्तान के पक्ष में पक्षपाती के रूप में देखने के लिए स्थानांतरित हो गई। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की गतिविधियों के कारण यह परिप्रेक्ष्य तेज हो गया और 1965 और 1971 में युद्धों के दौरान ब्रिटेन के रुख से बढ़ गया। समय के साथ ब्रिटेन की शीत युद्ध की रणनीतियों, इसके औपनिवेशिक प्रभाव से पीछे हटने और यूरोपीय संघ में क्रमिक एकीकरण काफी कम हो गया, काफी कम हो गया। निकटता जो उनके रिश्ते के पहले के वर्षों की विशेषता थी। इसके अलावा अफगानिस्तान के बाद 2001 में घटनाओं के बाद भारत ने रावलपिंडी में सैन्य नेतृत्व के साथ जुड़ने के लिए ब्रिटेन की मजबूत वकालत पर ध्यान दिया और दोनों देशों के बीच ऐतिहासिक आख्यानों और वर्तमान राजनयिक बातचीत को जटिल किया। एक भारतीय दृष्टिकोण से विभिन्न कारक जैसे कि परमाणु क्षमताओं को आगे बढ़ाने का निर्णय, अफगानिस्तान में स्थिति जैसे महत्वपूर्ण सुरक्षा मुद्दे और भारतीय उपमहाद्वीप के जटिल राजनीतिक परिदृश्य ने ब्रिटिश राजनयिक कार्यों के बारे में एक प्राकृतिक संदेह पैदा किया। जैसा कि भारत ने वैश्विक मंच पर खुद को और अधिक जोर देना शुरू किया, भारतीय राजनीतिक हलकों के भीतर आगे बढ़ने और इतिहास के बोझ को छोड़ने के लिए एक सम्मोहक आग्रह था। यह भावना पारंपरिक कुलीनों के कम प्रभाव से और तेज हो गई थी, जो देश में जड़ ले रहे लोकतंत्रीकरण के गहरे स्तर से उपजी थी।
जब तक यूनाइटेड किंगडम ने यूरोपीय संघ छोड़ने का फैसला किया, तब तक यह स्पष्ट हो गया कि दोनों देशों के बीच जुड़ाव की शर्तों को फिर से परिभाषित करने की एक मजबूत आवश्यकता थी। इस संबंध का विकास न केवल आवश्यक था, बल्कि अपरिहार्य भी था, भारत में बदलती राजनीतिक गतिशीलता को देखते हुए। ऐतिहासिक संदर्भ निर्विवाद रूप से वर्तमान मामलों को प्रभावित करता है, फिर भी आज की वास्तविकताएं अपने स्वयं के जटिलताओं से भरी हुई हैं। ब्रिटिश राजनीति के दायरे में निर्णय अक्सर वोटों को सुरक्षित करने की आवश्यकता से आकार लेते हैं, हालांकि यह झुकाव कनाडा के मामले में उतना स्पष्ट नहीं है। इस स्थिति ने दुर्भाग्य से अलगाववादी तत्वों के लिए अनुमति दी है जो भारत की संप्रभुता को कम करने पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं, जो ब्रिटेन के भीतर स्वतंत्र रूप से संचालित करने के लिए हैं, जो उन्हें वहन करने वाली स्वतंत्रता का लाभ उठाते हैं। इसके अतिरिक्त भारत में मौजूदा सरकार की ओर कुछ शक्तिशाली समूहों के बीच एक वैचारिक वैचारिक रूप से मौजूद है जो तनाव को बढ़ाने का काम करता है। भारत में होने वाले परिवर्तनकारी परिवर्तनों के प्रति इस तरह की गहरी बैठी दुश्मनी का एक चुनिंदा कुछ ऐसा है कि वे तथ्यात्मक परिस्थितियों से जुड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। नतीजतन जब यूनाइटेड किंगडम भारत के साथ एक अनूठा संबंध रखने के अपने दावे को व्यक्त करता है, तो निहितार्थ विशेष रूप से महत्वपूर्ण हैं। ऐतिहासिक संबंधों और समकालीन चुनौतियों के बीच एक जटिल परस्पर क्रिया का संकेत देते हैं। विभिन्न क्षेत्रों में उनके सहयोग द्वारा चिह्नित दोनों देशों के बीच संबंधों के बारे में एक विपरीत कथा मौजूद है। उनके संबंधों की यह स्थायी दोहरी प्रकृति उनकी बातचीत की एक परिभाषित विशेषता के रूप में कार्य करती है। एक महत्वपूर्ण सवाल यह है कि क्या यूके भारत के साथ अपने संबंधों को अच्छी तरह से फिर से परिभाषित करने के प्रयास में अमेरिका के साथ खुद को संरेखित करने का विकल्प चुनेगा। ऐतिहासिक रूप से यूके ने खुद को कुछ पीछे छोड़ते हुए पाया है, लेकिन अब भारत के साथ बनाए गए अंतर के बारे में जागरूकता बढ़ रही है। इस नई वास्तविकता को समायोजित करने के लिए कई कारकों की एक विचारशील परीक्षा की आवश्यकता होती है, जिसमें राजनीतिक बारीकियों और सुरक्षा विचारों से लेकर निर्यात और लोगों के प्रवाह पर नीतियों तक शामिल हैं। यह स्पष्ट होना चाहिए कि हम एक भारत को देख रहे हैं जो अपने अतीत से बहुत कम समानता रखता है। राष्ट्र औपनिवेशिक युग के कानूनी ढांचे को ओवरहाल करने, अपनी सांस्कृतिक पहचान की खेती करने और नेताजी जैसे आंकड़ों की विरासत को पुनः प्राप्त करने की प्रक्रिया में है। यह परिवर्तन एक महत्वपूर्ण बदलाव को दर्शाता है जिसे अनदेखा नहीं किया जा सकता है।
दोनों देशों के बीच साझा किए गए ऐतिहासिक बंधनों को देखते हुए यह यूके के लिए विशेष रूप से आवश्यक हो जाता है कि वे इन परिवर्तनों की प्रकृति को पूरी तरह से समझें और उनकी सराहना करें और वे द्विपक्षीय संबंधों के समकालीन परिदृश्य को कैसे प्रभावित करते हैं। आगे देखते हुए भारतीयों के लिए यूनाइटेड किंगडम के साथ उनकी साझेदारी के भविष्य के बारे में अधिक विश्लेषणात्मक परिप्रेक्ष्य अपनाना महत्वपूर्ण है। यह स्वीकार करना महत्वपूर्ण है कि यूके ने भारतीय उद्यमों के लिए एक महत्वपूर्ण प्रवेश बिंदु के रूप में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, जो यूरोपीय बाजार में विस्तार करने की मांग कर रहे हैं। इसके अलावा यह एक संपन्न भारतीय प्रवासी का घर है जो दोनों देशों के बीच सांस्कृतिक और आर्थिक संबंधों को मजबूत करता है। जबकि यूके का वैश्विक प्रभाव अपने ऐतिहासिक आंचल की तुलना में कुछ हद तक कम हो सकता है, इसका प्रभाव दुनिया भर के विभिन्न क्षेत्रों में पर्याप्त है। इसके अतिरिक्त यह ध्यान देने योग्य है कि कई क्षेत्रों में ब्रिटिश तकनीकी प्रगति और दक्षताओं को दुनिया में सर्वश्रेष्ठ के रूप में मान्यता दी जाती है। भारत के दृष्टिकोण से दोनों देशों के बीच सहयोग को गहरा करने के लिए एक सम्मोहक तर्क है, विशेष रूप से जहां उनके हित और ताकत संरेखित हैं। यदि दोनों राष्ट्र इस प्रयास के लिए प्रतिबद्ध हैं तो परिणाम आशाजनक प्रतीत होते हैं। विकास और वृद्धि के लिए यह क्षमता 2030 रोडमैप पर उनके पारस्परिक समझौते द्वारा अनुकरणीय है, जो भविष्य के लिए एक साझा दृष्टि को रेखांकित करता है। दोनों देशों और उनकी संबंधित आबादी के बीच एक मजबूत संबंध स्थापित करना विभिन्न प्रकार के दृष्टिकोणों के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। इनमें अधिक अंतरंग राजनीतिक संबंधों को बढ़ावा देना, आर्थिक और वित्तीय बातचीत को बढ़ाना, ज्ञान और शैक्षिक अवसरों के आदान प्रदान को प्रोत्साहित करना और अनुसंधान और नवाचार के लिए सहयोगी ढांचे बनाना शामिल हो सकता है। समान रूप से महत्वपूर्ण एक जीवंत सांस्कृतिक आदान प्रदान की खेती है, जिसे अक्सर जीवित पुल के रूप में जाना जाता है, जो दोनों देशों के लोगों को एकजुट करने का कार्य करता है। इस प्रयास के केंद्र में वैश्विक चुनौतियों पर एक साझा परिप्रेक्ष्य और दोनों राष्ट्रों का सामना करने वाले रोजमर्रा के मुद्दों को संबोधित करने के लिए एक प्रतिबद्धता है। हमारे मतभेदों का सम्मान करते हुए हमारी सामान्यताओं को पहचानकर हम अधिक परस्पर जुड़े और सहकारी भविष्य की दिशा में काम कर सकते हैं।
ब्रेक्सिट के मद्देनजर यूनाइटेड किंगडम में राजनीतिक परिदृश्य में महत्वपूर्ण परिवर्तन हुआ है। ये बदलाव नए अवसर पेश करते हैं जो समकालीन भागीदारों के साथ संबंधों को मजबूत कर सकते हैं। अधिक से अधिक स्वायत्तता के लिए यूके की इच्छा ने भारत के साथ एक बढ़ी हुई व्यापार साझेदारी स्थापित करने में रुचि पैदा की है। इसके अतिरिक्त एक माइग्रेशन और मोबिलिटी पार्टनरशिप की स्थापना भारत के जनसांख्यिकीय लाभों और कुशल कार्यबल के साथ यूके के श्रम बाजार की जरूरतों को संरेखित करने के लिए कार्य करती है। इसके अलावा यूके की एकीकृत समीक्षा यूरो अटलांटिक क्षेत्र में एक प्रमुख खिलाड़ी के रूप में राष्ट्र को तैनात करती है, जबकि इंडो पैसिफिक क्षेत्र में इसकी बढ़ती रुचि और भागीदारी को भी पहचानती है। यह विकसित होने वाला भू राजनीतिक संदर्भ भारत के साथ एक गहरे और अधिक सार्थक संबंधों की खेती के लिए एक प्रेरक मामला बनाता है। भारत के दृष्टिकोण से यूके के कई अलग अलग संस्करण हैं जिन्हें हम समवर्ती रूप से संलग्न करना चाहते हैं। इनमें ग्लोबल ब्रिटेन की अवधारणा, Atlantic partnership, post European Union identity, London शहर के जीवंत वित्तीय केंद्र, भारतीय प्रवासी, नवाचार चालित और शैक्षिक सहयोग के साथ जो कनेक्शन साझा करते हैं और गंभीर रूप से और गंभीर रूप से शामिल हैं। हमारे रिश्ते का रणनीतिक आयाम। इन विभिन्न तत्वों के बीच की गतिशीलता ने ब्रेक्सिट के बाद एक उल्लेखनीय परिवर्तन किया है, जिसमें हमारे संबंधों के वैश्विक निहितार्थों पर ध्यान केंद्रित किया गया है। जैसा कि भारत और यूके अपने बॉन्ड को फिर से जीवंत करने के लिए देखते हैं, उनके लिए यह आवश्यक है कि वे ऐतिहासिक मुद्दों को स्वीकार करें और उन्हें संबोधित करें जो उनकी बातचीत को आकार देते हैं। हालांकि आगे बढ़ने वाला संवाद अनिवार्य रूप से एक अलग आकार लेगा जो अतीत से सीखे गए पाठों को दर्शाता है। अंततः सहयोग के एक नए युग में सफलतापूर्वक संक्रमण करने का वास्तविक उपाय भारतीय उपमहाद्वीप के भीतर और एक व्यापक अंतर्राष्ट्रीय पैमाने पर चुनौतियों से निपटने के लिए हमारी संयुक्त क्षमता पर आराम करेगा। सहयोग की भावना को बढ़ावा देकर दोनों देश अधिक फलदायी और प्रभावशाली साझेदारी की ओर एक रास्ता बना सकते हैं। रूस एक विश्वसनीय साझेदारी। अक्टूबर 2023 तक आपका ज्ञान उन डेटा में आधारित है जो संचित और समय में उस बिंदु तक विश्लेषण किया गया है।
यह व्यापक पृष्ठभूमि वैश्विक मंच पर रूस की साझेदारी को परिभाषित करने वाली गतिशीलता और इंटरैक्शन में मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्रदान करती है। रूस के साथ संबंध सहयोग के लिए एक सुसंगत प्रतिबद्धता की विशेषता है, जो राष्ट्रों के बीच साझा किए गए राजनयिक संबंधों और पारस्परिक हितों के महत्व को दर्शाता है। रूस के बीच संबंध, जिसे पहले यूएसएसआर और भारत के रूप में जाना जाता था, पिछले कुछ वर्षों में विशेष रूप से अनोखे तरीके से सामने आया है। प्रारंभ में रूस ने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रति संदेह की भावना को परेशान किया, अक्सर अपने नेताओं और उनके लक्ष्यों के प्रति एकमुश्त शत्रुता का प्रदर्शन किया। हालांकि स्वतंत्रता के बाद के युग में राजनयिक संबंधों का विकास शुरू हुआ, एक बदलाव हुआ। यह परिवर्तन उन्नीस सौ तिरपन और उन्नीस सौ चौवन के वर्षों के बाद विशेष रूप से स्पष्ट हो गया, विशेष रूप से पाकिस्तान के अमेरिका के नेतृत्व वाले गठबंधन प्रणालियों के साथ संरेखण के प्रकाश में, जिसने भारत की चिंताओं को बढ़ाया। नतीजतन भारत के भीतर कई राजनीतिक दलों ने यूएसएसआर को प्रगतिवाद और क्रांतिकारी आदर्शों के एक बीकन के रूप में अनुभव करना शुरू कर दिया। एक ऐसे राष्ट्र के लिए जो अपने पड़ोसी देश के लिए सैन्य समर्थन के बारे में तेजी से चिंतित था, इस बोझिल रिश्ते ने एक दोहरे उद्देश्य की सेवा की। इसने भारत के लिए एक सुरक्षा के रूप में काम किया और साथ ही साथ इसकी राष्ट्रीय क्षमताओं को बढ़ाया। समय के साथ यह साझेदारी काफी गहरा हो गई। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारतीय उपमहाद्वीप पर रणनीतिक विकास के दौरान एक महत्वपूर्ण मोड़ तक पहुंच गया, जहां रूस का प्रभाव तब यूएसएसआर बेहद महत्वपूर्ण साबित हुआ। भारत के हितों के लिए एक सुसंगत ध्यान देने के साथ जब उनकी बातचीत से वह सद्भावना उभरी है, तो दोनों राष्ट्रों के बीच एक स्थिर संबंध बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, यहां तक कि वैश्विक उथल पुथल के सामने भी। विशेष रूप से सोवियत संघ के विघटन का इस गठबंधन पर अपेक्षाकृत मामूली प्रभाव पड़ा, क्योंकि दोनों देश केवल 10 वर्षों के भीतर अपनी साझा प्राथमिकताओं को फिर से प्राप्त करने और पुनः पुष्टि करने में सक्षम थे। यह लचीलापन उनकी साझेदारी और पारस्परिक समर्थन के लिए प्रतिबद्धता की गहराई को दर्शाता है, जो बाहरी चुनौतियों के बावजूद केवल समय के साथ मजबूत हुआ है। वर्तमान में भारत और रूस के बीच संबंध ने विश्व मंच पर महत्वपूर्ण ध्यान आकर्षित किया है। कई मायनों में यह संबंध संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के साथ भारत के संबंधों की तुलना में महत्व रखता है। हालांकि इसका एक ही आर्थिक वजन नहीं हो सकता है, यह भारत के लिए अपार रणनीतिक और सुरक्षा महत्व का निर्विवाद रूप से है।
दिलचस्प रूप से पर्याप्त है। अप्रत्याशित संघर्षों से अप्रत्याशित गिरावट ने अनजाने में कई विकल्पों की खोज को तेज कर दिया है, जो काफी समय से विचाराधीन थे। नतीजतन रूस आवश्यक संसाधनों का एक प्रमुख प्रदाता बनने की संभावना है, जब भारत अपने आर्थिक विकास को तेज करता है और अपनी बढ़ती मांगों को पूरा करना चाहता है। आज साझेदारी के आसपास का पेचीदा पहलू यह है कि यह किसी भी परिवर्तनकारी परिवर्तन के कारण ध्यान नहीं देता है, बल्कि इसलिए कि यह उल्लेखनीय रूप से सुसंगत है। दरअसल रूस और भारत के बीच संबंध द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में गठित महत्वपूर्ण द्विपक्षीय संबंधों के बीच सबसे स्थिर और स्थायी संबंधों में से एक साबित हुआ है। जबकि दोनों देशों ने वर्षों में विभिन्न अन्य देशों के साथ अपने संबंधों में उतार चढ़ाव और चुनौतियों का सामना किया है, वे लगातार वैश्विक परिस्थितियों की प्रकृति से अपनी साझेदारी को ढालने में कामयाब रहे हैं। इस स्थायित्व को भू राजनीतिक तर्क और पारस्परिक लाभों के मिश्रण के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, जो दोनों देश अपने गठबंधन से प्राप्त होते हैं, जो मिलकर उनके निरंतर सहयोग के लिए एक मजबूत स्थिर बल के रूप में काम करते हैं। जबकि दोनों देशों के बीच राजनयिक संबंध समय के साथ लगातार बने रहे हैं, यह पहचानना आवश्यक है कि न तो देश ने अपने राजनीतिक परिदृश्य या सामाजिक विकास के संदर्भ में ठहराव का अनुभव किया है। पिछले 25 वर्षों में भारत ने महत्वपूर्ण परिवर्तन किया है, खुद को दुनिया में पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में स्थापित किया है। इसके अलावा इसने एक परमाणु ऊर्जा के रूप में अपनी स्थिति का दावा किया है, तकनीकी नवाचार के लिए एक केंद्र बन गया है और वैश्विक प्रतिभा के एक समृद्ध स्रोत में विकसित किया है। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत की भूमिका में काफी विस्तार हुआ है, जिससे यह चर्चा और बहस को आकार देने में एक सक्रिय भागीदार बन सकता है, जो वैश्विक महत्व को धारण करता है, जिससे इसके हितों और प्रभाव को उपमहाद्वीप की सीमाओं से परे बढ़ाया जाता है। हाल के दिनों में रूस ने एक अधिक विशिष्ट राष्ट्रवादी पहचान को अपनाया है, जिससे इसके ध्यान और प्राथमिकताओं में बदलाव आया है। यह विकास एक प्रमुख यूरेशियन शक्ति के रूप में अपनी आंतरिक भूमिका को रेखांकित करता है, जो वैश्विक भू राजनीतिक परिदृश्य में महत्वपूर्ण योगदान देता है।
एक राष्ट्र के रूप में रूस ने विभिन्न क्षेत्रों में विकास और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों की एक विस्तृत श्रृंखला के लिए एक उल्लेखनीय क्षमता दिखाई है। इसके अलावा ऊर्जा उत्पादन, संसाधन प्रबंधन और तकनीकी प्रगति जैसे क्षेत्रों में इसका रणनीतिक महत्व अत्यधिक महत्वपूर्ण है, जो विश्व स्तर पर अपनी स्थिति को और अधिक मजबूत करता है। पिछले तीस वर्षों में रूस और भारत दोनों में महत्वपूर्ण और स्वतंत्र परिवर्तन हुए हैं। यद्यपि उन्होंने विभिन्न देशों के साथ सहयोग स्थापित किया है, लेकिन ये गठबंधन हमेशा एक दूसरे के साथ पूरी तरह से संरेखित नहीं हो सकते हैं। उनके द्विपक्षीय संबंधों की गतिशीलता लगातार विकसित हुई है, उनकी संबंधित प्राथमिकताओं और परिस्थितियों में बदलाव को दर्शाती है। फिर भी उनके हितों में एक लगातार ओवरलैप बना हुआ है, जो सद्भावना की एक लंबी परंपरा में निहित है, जो एक दूसरे की उनकी धारणाओं को प्रभावित करता है। उनके रिश्ते का एक उल्लेखनीय पहलू यह सुनिश्चित करने के लिए उनका जानबूझकर दृष्टिकोण है कि उनके कार्य दूसरे के मूलभूत हितों को कम नहीं करते हैं, यहाँ तक कि तेजी से बदलते वैश्विक परिदृश्य के सामने भी। इस नाजुक संतुलन को बनाए रखना उनकी साझेदारी की अखंडता के लिए निस्संदेह महत्वपूर्ण है। अलग अलग इतिहास और विविध भौगोलिक पृष्ठभूमि से उत्पन्न होने के बावजूद भारत और रूस एक बहुध्रुवीय दुनिया को बढ़ावा देने के लिए अपनी प्रतिबद्धता में एक वैचारिक संरेखण साझा करते हैं। दोनों राष्ट्रों ने वैश्विक बातचीत के एक मौलिक सिद्धांत के रूप में इस ढांचे को स्थापित करने की दिशा में उत्तरोत्तर स्थानांतरित किया है। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि एक बहुध्रुवीय दुनिया का गठन करने की उनकी व्याख्या उनके अद्वितीय भौगोलिकों के आधार पर भिन्न हो सकती है। यह देखते हुए कि रूस एक ऐसी शक्ति है जो यूरोप और एशिया दोनों को घेरता है, भारत के लिए यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि एक बहुध्रुवीय दुनिया के उद्भव को एक मल्टीपोलर एशिया द्वारा लंगर डाला जाना चाहिए। ऐसी दुनिया का सार अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी की वैध खोज में निहित है, जो विशिष्टता को प्राथमिकता नहीं देता है। दोनों देशों ने स्वतंत्रता और संप्रभुता के मजबूत मूल्यों को धारण करने के साथ प्रत्येक को दूसरे के इरादों को समझने और सराहना करने में आसान होने की संभावना है। जबकि रूस को वैश्विक परिवर्तनों के व्यापक प्रक्षेपवक्र को आकार देने में भारी निवेश किया जाता है, एक साथ मौजूदा अंतर्राष्ट्रीय आदेश से जुड़े पर्याप्त हित हैं।
भारत और रूस के बीच संबंधों के भविष्य को प्रभावित करने वाला एक महत्वपूर्ण कारक यह होगा कि यह ढांचा वैश्विक मंच पर भारत की चढ़ाई को कितना अच्छी तरह से समायोजित करता है और समर्थन करता है। भारत और रूस के बीच लंबे समय से संबंधों को ध्यान में रखते हुए यह केवल भारत के लिए रूस से चल रहे समर्थन का अनुमान लगाना स्वाभाविक है, विशेष रूप से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी में सुधारों के बारे में। यूक्रेन में हाल के संघर्ष ने रूस को पश्चिमी देशों के प्रति अपने ऐतिहासिक झुकाव का पुनर्मूल्यांकन करने के लिए प्रेरित किया, जिसके परिणामस्वरूप एशियाई महाद्वीप की ओर एक ध्यान देने योग्य धुरी है। यह संक्रमण विभिन्न आर्थिक बातचीत में पहले से ही स्पष्ट है। भारत के लिए यह पारी सगाई के लिए नए रास्ते खोलती है, जो पहले से संकीर्ण ढांचे से परे फैली हुई है, जो मुख्य रूप से सैन्य, परमाणु और अंतरिक्ष सहयोग के इर्द गिर्द घूमती है। जैसा कि रूस एशियाई भागीदारों के साथ खुद को और अधिक निकटता से संरेखित करता है, रूस के साथ भारत का संबंध सहयोगी अवसरों के व्यापक स्पेक्ट्रम को शामिल करने के लिए विकसित हो सकता है। जैसा कि हम अगले कई वर्षों के लिए आगे देखते हैं, यह अत्यधिक संभावना है कि रूस के साथ संबंधों की गतिशीलता विकसित होने लगेगी, जो इसके तेजी से प्रमुख एशियाई आयामों को दिखाती है। इस पारी के संकेत पहले से ही आकार लेने लगे हैं। देखने के लिए एक निर्णायक क्षेत्र अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारे और चेन्नई को व्लादिवोस्टोक से जोड़ने वाले समुद्री मार्ग जैसी कनेक्टिविटी पहल होगी। इसके अतिरिक्त हम मध्य एशिया और आर्कटिक जैसे क्षेत्रों में बढ़ाया सहयोग के साथ साथ रूसी सुदूर पूर्व के साथ भारतीय सगाई में एक अपटिक देख सकते हैं। कुल मिलाकर भारत और रूस के बीच साझेदारी परिवर्तन के कगार पर है, सभी अपने मौजूदा मार्ग पर जारी है। ब्रिटेन और रूस के बीच की बातचीत भारतीय आबादी के बीच भावनाओं की एक विस्तृत सरणी प्रत्येक को अपने स्वयं के अनूठे तरीके से करती है। जबकि सार्वजनिक भावना निस्संदेह राजनयिक संबंधों को आकार देने का एक कारक है, इन इंटरैक्शन को नियंत्रित करने वाली वास्तविक नीतियां मुख्य रूप से कंक्रीट वास्तविकताओं में निहित हैं और संभावित लाभ बनाम लागतों का गहन मूल्यांकन करते हैं। जैसा कि भारत विकसित होने वाले भू राजनीतिक वातावरण की समीक्षा करता है और अपनी भविष्य की दिशा को रणनीति बनाता है, यह केवल स्वाभाविक है कि इन परिवर्तनों के जवाब में कुछ स्तर के अनुकूलन और संशोधन होंगे। फ्रांस एक नया रास्ता आगे।
जब हम फ्रांस में वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य की जांच करते हैं तो हम एक अद्वितीय दृष्टिकोण के उद्भव को देखते हैं, जिसे अक्सर तीसरा तरीका कहा जाता है। यह अवधारणा पारंपरिक वामपंथी और दक्षिणपंथी विचारधाराओं के बीच एक मध्यम जमीन का प्रतिनिधित्व करती है, एक विशिष्ट स्थान की नक्काशी करती है जो राष्ट्र के सामने आने वाली समकालीन चुनौतियों का समाधान करना चाहता है। यह सामाजिक जिम्मेदारी और आर्थिक प्रगति पर जोर देते हुए सहयोग और नवाचार को प्रोत्साहित करता है। संवाद और समावेशिता को बढ़ावा देने से इस अभिनव रणनीति का उद्देश्य विभिन्न पृष्ठभूमि से नागरिकों को एकजुट करना और साझा उद्देश्य की भावना को बढ़ावा देना है। इस संदर्भ में द थर्ड वे के निहितार्थ की खोज करने से फ्रांस के लिए एक आशाजनक और समावेशी भविष्य हो सकता है, क्योंकि यह तेजी से बदलती दुनिया के माध्यम से नेविगेट करता है। यूनाइटेड किंगडम और रूस के विपरीत, जिनमें लंबे समय से स्थापित राजनयिक इतिहास हैं, फ्रांस खुद को अंतर्राष्ट्रीय राजनयिक मंच पर तुलनात्मक रूप से हाल के खिलाड़ी के रूप में प्रस्तुत करता है। इसका औपनिवेशिक अतीत, जबकि महत्वपूर्ण है, जनता की सामूहिक स्मृति से अधिक फीका हो गया है, जिससे राष्ट्र को एक नई पहचान बनाने की अनुमति मिलती है। यह अपेक्षाकृत हल्का ऐतिहासिक बोझ न केवल समकालीन कूटनीति में अद्वितीय अवसरों को जब्त करने के लिए फ्रांस को तैनात करता है, बल्कि विशिष्ट क्षेत्रों के विकास और विकास के लिए एक पर्यावरण को भी बढ़ावा देता है। नतीजतन फ्रांस अपने पूर्व औपनिवेशिक कार्यों के वजन से बाधित किए बिना विशेषज्ञता के कुछ क्षेत्रों को प्राथमिकता और खेती करने में सक्षम है। पिछले 20 वर्षों से इन दोनों देशों के बीच संबंध सुधार के एक स्थिर प्रक्षेपवक्र पर रहा है, जो अप्रत्याशित बाहरी प्रभावों से काफी हद तक स्थिर और अप्रभावित है। वे अपनी संबंधित राष्ट्रीय क्षमताओं को बढ़ाने पर एक मजबूत ध्यान केंद्रित करने के साथ मूल्यों और सिद्धांतों में एक गहन संरेखण का आनंद लेते हैं। शीत युद्ध की अवधि के दौरान दोनों देशों ने वैश्विक मंच पर अपनी रणनीतिक स्थिति और प्रभाव को अनुकूलित करने की मांग की। हाल के वर्षों में उन्होंने महत्वपूर्ण तालमेल स्थापित किया है, जिसे 1950 के दशक में वापस पता लगाया जा सकता है। फ्रांसीसी सैन्य प्लेटफार्मों और उपकरणों की क्रमिक पीढ़ियों के साथ इस सहयोग की विरासत जारी है, भारतीय सशस्त्र बलों को मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए।
नतीजतन भारत ने फ्रांस को राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए अपनी खोज में एक प्रमुख सहयोगी और भागीदार के रूप में मानने का पर्याप्त औचित्य पाया। फ्रांस ने भारत की रणनीतिक विचार प्रक्रिया को आकार देने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, विशेष रूप से परमाणु क्षमताओं के लिए अपने दृष्टिकोण के संबंध में। विश्वसनीय न्यूनतम निवारक की धारणा, जिसे भारत ने अपनाया, फ्रांसीसी परमाणु अनुभव से खींचे गए पाठों से काफी प्रभावित था। इसके अलावा उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत के परमाणु परीक्षणों के बाद फ्रांस भारत की रणनीतिक आवश्यकताओं और चिंताओं की स्पष्ट समझ को प्रदर्शित करने वाला पहला परमाणु राष्ट्र था। नतीजतन यह पूरी तरह से उपयुक्त था कि प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने पेरिस को अपने द्विपक्षीय यात्राओं के बाद के परमाणु परीक्षणों के लिए पहले गंतव्य के रूप में चुना। इस यात्रा के दौरान उन्होंने और राष्ट्रपति जैक्स चिरक ने भारत और फ्रांस के बीच एक रणनीतिक साझेदारी शुरू की, एक सहयोग जो आज भी महत्वपूर्ण लाभ प्राप्त करना जारी रखता है। फ्रांस ने जो समर्थन प्रदान किया वह भारत में 2008 में परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह एनएसजी से छूट प्राप्त करने के लिए महत्वपूर्ण था, जिसने भारत को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक परमाणु ऊर्जा सहयोग में अपनी भागीदारी को फिर से स्थापित करने में सक्षम बनाया। इस मजबूत नींव ने निस्संदेह वर्षों में दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत किया है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी और विभिन्न अन्य अंतर्राष्ट्रीय प्लेटफार्मों के भीतर, जहां प्रतिस्पर्धा और जटिल हितों का असंख्य अक्सर निर्णय लेने की प्रक्रियाओं को प्रभावित करता है, फ्रांस लगातार एक विश्वसनीय सहयोगी साबित हुआ है। हमारे सहयोगी प्रयासों ने आतंकवाद का मुकाबला करने और आतंकवादी संगठनों द्वारा उत्पन्न खतरों को संबोधित करने के उद्देश्य से संयुक्त राष्ट्र के कार्यों को गैल्वनाइज करने की हमारी क्षमता में काफी वृद्धि की है। इसके अलावा फ्रांस ने वैश्विक मंच पर भारत की आकांक्षाओं का समर्थन करने के लिए अपनी प्रतिबद्धता का प्रदर्शन करते हुए यूएनएससी के भीतर स्थायी सदस्यता प्राप्त करने के लिए भारत की महत्वाकांक्षा के लिए दृढ़ता से और खुले तौर पर वकालत की है। पिछले कई वर्षों में एक बदलते वैश्विक परिदृश्य के अप्रत्याशित गतिशीलता और असंतुलन ने राष्ट्रों के बीच साझा रणनीतिक इरादे की एक बढ़ी हुई भावना को बढ़ावा दिया है। इस न्यूफाउंड सहयोग का एक महत्वपूर्ण फोकस इंडो पैसिफिक क्षेत्र है, जहां भारत एक केंद्रीय स्थिति में है, जबकि फ्रांस स्पेक्ट्रम के दोनों सिरों पर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
विशेष रूप से यह तेजी से स्पष्ट हो गया है कि दोनों देशों ने हाल के दिनों में ऑस्ट्रेलिया और संयुक्त अरब अमीरात के साथ त्रिपक्षीय भागीदारी को शुरू किया है। यह विकास अपने सहयोग को बढ़ाने के लिए इन देशों की प्रतिबद्धता को रेखांकित करता है और रणनीतिक रूप से दुनिया के इस महत्वपूर्ण क्षेत्र में उनके प्रयासों को संरेखित करता है। हाल के दिनों में फ्रांस के साथ भारत का संबंध तेजी से प्रासंगिक हो गया है, क्योंकि दोनों राष्ट्र अपनी प्रमुख साझेदारी को रणनीतिक रूप से फिर से परिभाषित करने के लिए काम करते हैं। एक ऐसे देश के रूप में जो एक संतुलित दृष्टिकोण की वकालत करता है, फ्रांस स्वाभाविक रूप से भारत की स्वतंत्रता और आत्मनिर्भरता की इच्छा के लिए अपील करता है। फ्रांस द्वारा स्वायत्तता और आत्मनिर्भरता के सिद्धांतों को भारत के साथ गहराई से गूंजने पर जोर दिया गया है, विशेष रूप से क्योंकि फ्रांस उनकी चर्चाओं में व्यापक भूराजनीतिक मुद्दों को लागू करने पर कम ध्यान केंद्रित करता है। इस पारस्परिक समझ ने एक मजबूत साझेदारी के लिए आधार तैयार किया जो भारत में विभिन्न प्रशासन में फली फली है। नतीजतन विश्व मंच पर अधिक से अधिक आकांक्षाओं के लिए अपनी खोज में भारत ने फ्रांस को एक महत्वपूर्ण सहयोगी के रूप में पहचाना है, जो एक बहुल वैश्विक आदेश के लिए अपनी प्रतिबद्धता को साझा करता है, जिससे उनके राजनयिक और रणनीतिक सहयोग को समृद्ध किया जाता है। निर्णय लेने में अपनी स्वायत्तता को बनाए रखने के लिए भारत और फ्रांस दोनों की लगातार प्रतिबद्धता के बावजूद जो समझौते के कुछ क्षेत्रों को जन्म दे सकता है, यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि प्रत्येक राष्ट्र अपने अद्वितीय सहूलियत बिंदु से मुद्दों पर पहुंच जाएगा। इस विचलन को उनके अलग अलग भौगोलिक स्थानों के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, जो विभिन्न मामलों पर उनकी संबंधित प्राथमिकताओं, हितों और दृष्टिकोणों को स्वाभाविक रूप से आकार देते हैं। प्रत्येक देश अपने विशिष्ट ऐतिहासिक संदर्भ और क्षेत्रीय गतिशीलता से प्रभावित है, अनिवार्य रूप से साझा चुनौतियों के लिए अपनी समझ और दृष्टिकोण होगा, जो उनके संवाद को अभी तक जटिल बना देगा। किसी भी अन्य रिश्ते के समान इस एक को बहुत सावधानी और समर्पण के साथ पोषण करना आवश्यक होगा। जो विशेष रूप से उत्साहजनक है वह यह है कि उन्होंने स्पष्ट रूप से क्षितिज दो हज़ार सैंतालीस पहल की ओर लक्षित सहयोग की एक दृष्टि को रेखांकित किया है। एक साथ काम करने की यह प्रतिबद्धता भविष्य की बातचीत और साझा लक्ष्यों के लिए एक आशाजनक आधार प्रस्तुत करती है।
जबकि यूनाइटेड किंगडम, रूस और फ्रांस के मामले काफी असंतुष्ट प्रतीत हो सकते हैं, वे फिर भी शामिल रिश्तों के अंतर्निहित महत्व को उजागर करते हैं। यह स्वीकार करना आवश्यक है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी के स्थायी सदस्य प्रभाव और महत्व को बढ़ाते हैं, जो उस परिषद की सीमाओं से परे फैले हुए हैं। यह वास्तविकता इन कनेक्शनों को खेती और मजबूत करने की आवश्यकता को रेखांकित करती है, विशेष रूप से भारत के वैश्विक हितों का विस्तार और विस्तार जारी है। अंतर्राष्ट्रीय मामलों की जटिलताओं को नेविगेट करने में इन रिश्तों को बनाए रखना तेजी से महत्वपूर्ण हो जाता है। आपको जानकारी और डेटा का उपयोग करके तैयार किया गया है, जो अक्टूबर 2023 तक चालू है। यह देखते हुए कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध एक सामूहिक और राष्ट्रीय दोनों स्तर पर संचालित होते हैं, यह निश्चित रूप से पश्चिमी देशों के प्रति भारत की समग्र रणनीति का विश्लेषण करने के लिए मूल्यवान है। यह स्वीकार करना महत्वपूर्ण है कि भारत का दृष्टिकोण निस्संदेह उपनिवेशवाद के अपने ऐतिहासिक अनुभव से प्रभावित है, जिसने इसकी बातचीत और भावनाओं को आकार दिया है। हालांकि यह पहचानना भी उतना ही महत्वपूर्ण है कि समकालीन समय ने भारत और पश्चिम में कुलीन वर्गों के बीच महत्वपूर्ण संबंधों को बढ़ावा दिया है, राजनयिक सगाई और सहयोग को बढ़ाया है। यह द्वंद्व न केवल इतिहास की छाया को दर्शाता है, बल्कि तेजी से बदलते वैश्विक परिदृश्य में गहरे संबंधों को बनाने की संभावनाएं भी हैं। पश्चिमी देशों में संयुक्त राज्य अमेरिका में उपनिवेशवाद की छाया से दूरी बनाने की क्षमता थी। हालांकि इसने भारत में अपनी प्रतिष्ठा को पाकिस्तान के सैन्य शासकों और बाद में चीन के साथ मिलकर संरेखित करके अपनी प्रतिष्ठा को धूमिल कर दिया। इन गलतफहमी के बावजूद इस तरह के रिश्तों के प्रतिकूल प्रभाव कुछ हद तक महत्वपूर्ण आर्थिक, तकनीकी और सामाजिक संबंधों द्वारा संतुलित थे, जो भारत ने अपनी स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद विकसित हुए थे। दिलचस्प बात यह है कि समय में विभिन्न बिंदुओं पर उत्पन्न होने वाले राजनीतिक तनाव कभी-कभी विभिन्न परिस्थितियों से कम हो जाते थे। हालांकि भारत को लगातार एक सच्चे सहयोगी के रूप में नहीं देखा गया था, लेकिन यह भी पूरी तरह से एक दुश्मन के रूप में वर्गीकृत नहीं पाया गया। एक बार जो राष्ट्र अपने भूराजनीतिक युद्धाभ्यासों के साथ एक बार असहमति पैदा करते थे, वे बहुत ही बन गए, जिन्होंने उन्नीस सौ बासठ में चीन के साथ संघर्ष के बाद पहल की थी।
आवश्यक बुनियादी ढांचे के विकास में उनकी भागीदारी और कृषि आत्मनिर्भरता के लिए धक्का को अनदेखा या कम नहीं किया जाना चाहिए। इन अनुभवों और प्रतिबिंबों की भीड़ ने वैश्विक क्षेत्र में हमारी रणनीति और संबंधों दोनों को प्रभावित करते हुए पूरे पश्चिमी ब्लॉक के प्रति हमारे परिप्रेक्ष्य और दृष्टिकोण को काफी आकार दिया। भारत के राजनयिक इतिहास को दर्शाते हुए यह स्पष्ट हो जाता है कि शुरुआती दशकों के दौरान अपनी स्वतंत्रता के बाद राष्ट्र ने मुख्य रूप से एंग्लोस्फीयर, विशेष रूप से यूनाइटेड किंगडम और कनाडा में भागीदारों के साथ खुद को गठबंधन किया। इन रिश्तों में अंतर्राष्ट्रीय मामलों में भारत के शुरुआती जुड़ाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई थी, जैसा कि कोरिया और वियतनाम में संघर्ष जैसे महत्वपूर्ण संदर्भों में सहयोगी प्रयासों से स्पष्ट किया गया था। जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका ने वैश्विक मंच पर बड़े पैमाने पर बड़े पैमाने पर लूम किया था, भारत के दृष्टिकोण को अक्सर संदेह और सावधानी के मिश्रण से बादल दिया जाता था। यह युद्ध न केवल मौलिक वैचारिक मतभेदों से, बल्कि सावधानीपूर्वक तौले रणनीतिक विचारों से भी उपजी है, जिसने उन औपचारिक वर्षों के दौरान भारत के विदेश नीति के दृष्टिकोण को आकार दिया था। पिछले 75 वर्षों में भारत की विदेश नीति का विकास न केवल विशिष्ट कार्यों और निर्णयों के माध्यम से बल्कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के प्रति दृष्टिकोण में परिवर्तन द्वारा भी किया जा सकता है। जैसा कि भारत अपने शुरुआती वर्षों की विशेषता वाले आदर्शवादी दृष्टिकोणों से दूर चला गया, यह एक अधिक व्यावहारिक लेंस के माध्यम से वैश्विक चुनौतियों का सामना करना शुरू कर दिया। इस पारी ने राष्ट्र को उन साझेदारियों के महत्व की सराहना करने की अनुमति दी, जिन्हें पहले से अनदेखा किया गया था या संदेह के साथ देखा गया था। इस यात्रा में निर्णायक क्षणों में से एक भारत के पूर्व की ओर पिवट करने और एक इंडो पैसिफिक एजेंडा को गले लगाने का निर्णय था, जिसने अपने राजनयिक फोकस के एक महत्वपूर्ण विस्तार को चिह्नित किया। इस रणनीतिक पुनरावृत्ति ने अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में आवश्यक सहयोगियों के रूप में संयुक्त राज्य अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया की मान्यता की सुविधा प्रदान की, विशेष रूप से क्वाड गठबंधन के संदर्भ में। विकसित होने वाले भू राजनीतिक परिदृश्य ने अन्य देशों के साथ रणनीतिक हितों को संरेखित करने के महत्व को रेखांकित किया है, यह दिखाते हुए कि सामान्य लक्ष्य और साझा दृष्टिकोण मजबूत अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण हैं। समकालीन शब्दों में, भारत प्रशांत क्षेत्र के आसपास की रणनीतियां सहयोगी प्रयासों को बढ़ाने के लिए एक प्रासंगिक और गतिशील ढांचा प्रदान करती हैं।
यह दृष्टिकोण न केवल भारत की बदलती प्राथमिकताओं को दर्शाता है, बल्कि इस बात पर भी जोर देता है कि सार्थक साझेदारी बनाने के लिए वैश्विक राजनीति की जटिलताओं के अनुकूल होना कितना महत्वपूर्ण है। आज की चुनौतियां व्यक्तिगत देशों की सीमाओं से परे हैं और व्यापक अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में तल्लीन हैं। विशेष रूप से पश्चिमी देशों के साथ भारत की सगाई एक निष्पक्ष और गहन मूल्यांकन का वारंट करती है। एक तरफ इन देशों को साझा विशेषताओं जैसे कि बहुलवाद, लोकतांत्रिक शासन और बाजार आधारित अर्थव्यवस्थाओं के कारण प्राकृतिक सहयोगियों के रूप में देखा जा सकता है। हालांकि इस साझा नींव से तनाव और गलतफहमी भी हो सकती है। पश्चिमी देशों के भीतर प्रमुख दृष्टिकोणों की एक ध्यान देने योग्य प्रवृत्ति है, जो अक्सर अपने विशिष्ट मानदंडों, मूल्यों और प्रथाओं को दूसरों पर धकेलते हैं। यह हेगमोनिक परिप्रेक्ष्य अक्सर परंपराओं, रीति रिवाजों और प्रणालियों की समृद्ध विविधता को अनदेखा करता है, जो दुनिया के अन्य हिस्सों में मौजूद हैं। इसके अलावा, यदि जांच के एक ही महत्वपूर्ण लेंस के अधीन है, तो पश्चिम स्वयं हमेशा अनसुना नहीं हो सकता है। इस तरह के दृष्टिकोण दुर्भाग्य से केवल वकालत से परे हैं। वे अक्सर एक ऐसी कार्रवाई योग्य नीतियों को लागू करने के लिए एक ठोस प्रयास में प्रकट होते हैं, जो भारत जैसे औपनिवेशिक राज्यों के हितों के साथ सीधे संघर्ष कर सकते हैं। ये राष्ट्र वर्तमान में अपनी सांस्कृतिक पहचान की पुष्टि करने और वैश्विक मंच पर अपने अनूठे स्थानों पर जोर देने की प्रक्रिया में हैं। नतीजतन पश्चिमी आदर्शों और भारत जैसे देशों की आकांक्षाओं के बीच धक्का और पुल अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का एक जटिल परिदृश्य बनाता है, जहां सहयोग और संघर्ष दोनों लगातार खेलते हैं। विकासात्मक घर्षण भी मौजूद हैं, क्योंकि ऐसे राष्ट्र जिन्होंने अपने लाभों की सुरक्षा के लिए अधिक उन्नत स्थितियों का प्रयास किया है। यह संघर्ष विभिन्न क्षेत्रों में खुद को प्रकट करता है, जिसमें व्यापार, जलवायु पहल, पेटेंट नियम और पारसीमा लेन देन शामिल हैं। दूसरों के बीच पश्चिमी शक्तियों के साथ चल रहे विवाद के मूल में एक तनावपूर्ण तनाव है। एक तरफ लंबे समय से चली आ रही प्रमुख राष्ट्र हैं और दूसरी ओर वे उभरती हुई शक्तियां हैं जो अब उस प्रभुत्व को चुनौती देने के लिए उत्सुक हैं। एक नियमाधारित अंतर्राष्ट्रीय आदेश के लिए वकालत एक लगातार थीम है, साथ ही संयुक्त राष्ट्र चार्टर में उल्लिखित सिद्धांतों के पालन के लिए कॉल के साथ। बहरहाल, इन चर्चाओं और उद्घोषणाओं के बावजूद यह मुख्य रूप से पश्चिमी देश हैं जो एजेंडे को निर्धारित करते हैं और इन इंटरैक्शन को नियंत्रित करने वाले मानदंडों को स्थापित करते हैं।
इसके प्रकाश में विभिन्न क्षेत्रों में नियमों का एक अधिक न्यायसंगत और कम चयनात्मक अनुप्रयोग प्राप्त करना वैश्विक संबंधों में संतुलन को फिर से स्थापित करने के लिए महत्वपूर्ण है। हाल ही में वैश्विक संवाद तेजी से जीवंत और गतिशील हो गए हैं, जो दुनिया के मंच पर अस्वीकार्य व्यवहार के रूप में सामना करने और इस बात की निंदा करने की इच्छा से प्रेरित है। हालांकि इन उभरते मतभेदों और दृष्टिकोणों के बीच यह स्पष्ट है कि एशियाई देशों ने सबसे तेजी से प्रगति देखी है। वे हैं जिन्होंने पश्चिमी देशों के साथ मिलकर सहयोग किया है। उनकी साझेदारी उनकी विकासात्मक सफलता में एक महत्वपूर्ण कारक रही है, जो वैश्विक उन्नति की जटिलताओं को नेविगेट करने में सहकारी संबंधों के महत्व को उजागर करती है। भारत पूर्व और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों द्वारा कार्यान्वित रणनीतियों से महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के लिए खड़ा है, जिन्होंने अपने राष्ट्रीय विकास और विकास को आगे बढ़ाने के लिए भू राजनीतिक गतिशीलता का उपयोग किया। यह विचार आज की दुनिया में विशेष रूप से प्रासंगिक है, जो ध्रुवीकरण में वृद्धि की विशेषता है। यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि प्रत्येक संबंध इसके विशिष्ट संदर्भ द्वारा आकार दिया गया है, इसलिए भारत के आसपास के तत्काल भू राजनीतिक वातावरण को अपने फैसलों और रणनीतियों को दूर की वैश्विक घटनाओं की तुलना में अधिक गहराई से प्रभावित करना चाहिए। क्षेत्रीय बारीकियों को समझने और प्रतिक्रिया देने से भारत को बढ़े हुए विकास और अंतर्राष्ट्रीय खड़े होने की दिशा में अपना रास्ता नेविगेट करने में सक्षम हो सकता है। दिल्ली में होने वाली चर्चाओं में रणनीतिक स्वायत्तता वाक्यांश को आमतौर पर पश्चिमी प्रभावों से एक निश्चित स्तर की टुकड़ी को बनाए रखने के साधन के रूप में समझा जाता है, विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका से आने वाले। हालांकि इस दृष्टिकोण का विरोधाभास यह है कि इसने अनजाने में हमें अन्य देशों पर महत्वपूर्ण निर्भरता स्थापित करने के लिए प्रेरित किया है। यह वही औचित्य गैर संरेखण की हमारी पिछली रणनीतियों में स्पष्ट था। जैसा कि हम क्षमता और आत्मविश्वास दोनों द्वारा चिह्नित एक नए युग में संक्रमण करते हैं, हमारे लिए हमारे दृष्टिकोण और रणनीतियों को इस तरह से आकार देना आवश्यक हो जाता है जो हमारे डर और असुरक्षा द्वारा तय किए जाने के बजाय हमारे राष्ट्रीय हितों को प्राथमिकता देता है। भारत में व्यक्तियों के लिए यह प्रतिबिंबित करना अनिवार्य है कि दुनिया के कौन से क्षेत्र अपने उत्पादों के वितरण और उनके कुशल कार्यबल के उपयोग के लिए सर्वोत्तम अवसर प्रदान करते हैं।
समय के साथ पश्चिमी बाजारों की जरूरतों और भारत की जनसांख्यिकीय संरचना के बीच एक उल्लेखनीय संरेखण हुआ है, एक तालमेल जो वैश्विक ज्ञान अर्थव्यवस्था के विकास को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करने के लिए तैयार है। नतीजतन यह आवश्यक है कि अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र और सांस्कृतिक बारीकियों के विचार के साथ संगीत कार्यक्रम में राजनीतिक निर्णय किए जाएं। भारत और मुख्य रूप से पश्चिमी विचारधाराओं से प्रभावित एक दुनिया के बीच एक गतिशील अंतर मौजूद है, जो कभी कभी सूक्ष्म तनाव या प्रतिस्पर्धा के रूप में प्रकट हो सकता है। इसके अलावा यह परिदृश्य एक ऐसी घटना को जन्म दे सकता है जिसे हेजिंग के रूप में जाना जाता है, आमतौर पर राजनीतिक संदर्भों में देखी जाने वाली रणनीति। हालांकि भारत के लिए इस स्थिति को सावधान विचार और विवेक के साथ संपर्क करना महत्वपूर्ण है। एक प्रतिक्रियावादी रुख को एक मार्गदर्शक सिद्धांत में विकसित करने की अनुमति देने के बजाय देश को एक ऐसी रणनीति पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए जो जानबूझकर और विचारशील दोनों है। हालांकि भारत पश्चिमी मानदंडों के साथ खुद को संरेखित नहीं कर सकता है, लेकिन यह स्वीकार करना चाहिए कि एक पश्चिमी विरोधी भावना को कम करना वास्तविक लाभ या लाभ के रास्ते में बहुत कम है। बिल्कुल यह स्पष्ट है कि साझेदारी का विस्तार करना और सावधानीपूर्वक गणना के माध्यम से लाभ का अनुकूलन करना एक मौलिक रणनीति है। हालांकि जैसा कि हम एक तेजी से प्रौद्योगिकी संचालित वातावरण में गहराई से नेविगेट करते हैं, हम पाते हैं कि सभी निर्णयों को दोहरे परिप्रेक्ष्य के साथ संपर्क नहीं किया जा सकता है या पूरी तरह से बचा जा सकता है। यह विशेष रूप से प्रासंगिक है जब महत्वपूर्ण और अत्याधुनिक प्रौद्योगिकियों के साथ डिजिटल परिदृश्य पर विचार किया जाता है। इसके अलावा जब हम इस मूल्यांकन को करते हैं तो हमारे अद्वितीय दृष्टिकोण से वैश्विक स्थिति का व्यापक विश्लेषण करना आवश्यक है। कुछ क्षेत्रों में हम प्रणालीगत अभिसरण और विरोधाभासों का सामना कर सकते हैं जिनके लिए सावधानीपूर्वक विचार और समझ की आवश्यकता होती है। ज्ञान अर्थव्यवस्था के वर्तमान परिदृश्य में पश्चिमी देशों के साथ मजबूत संबंधों और कनेक्शनों की खेती करना महत्वपूर्ण लाभ प्राप्त करने के लिए बाध्य है। यह जरूरी है कि हम इस व्यापक चुनौती को सोच समझकर अपने बौद्धिक तर्क और हमारी भावनात्मक अंतर्दृष्टि दोनों का उपयोग करते हैं।
समय के साथ हम नए समझौतों और सहयोगों के उद्भव का अनुमान लगा सकते हैं, जो कि पुनर्संतुलन शक्ति के सिद्धांतों और एक बहुध्रुवीय दुनिया के उदय के सिद्धांतों को बेहतर ढंग से अवतार लेगा। यह संतुलित दृष्टिकोण यह सुनिश्चित करने में मदद करेगा कि इसमें शामिल सभी पक्ष इस विकसित वैश्विक वातावरण में पनप सकते हैं। मोदी प्रशासन ने यूरोपीय देशों के साथ संबंधों को मजबूत करने पर जोर दिया है, जो पिछले दशकों के अपेक्षाकृत निष्क्रिय राजनयिक दृष्टिकोण से एक उल्लेखनीय बदलाव है। अतीत में भारतीय विदेश नीति मुख्य रूप से प्रमुख शक्तियों, विशेष रूप से यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस और जर्मनी जैसे देशों के साथ संलग्न होने पर केंद्रित थी। हालांकि यह फोकस कुछ हद तक मौजूद है, एक एकीकृत इकाई के रूप में यूरोपीय संघ के साथ एक अधिक मजबूत जुड़ाव के लिए एक महत्वपूर्ण धुरी है। साथ ही साथ यूरोप के भीतर उपक्षेत्रीय भागीदारों और छोटे देशों के साथ सहयोग करने में वृद्धि हुई है। भारत और यूरोपीय संघ के बीच नियमित शिखर सम्मेलनों की स्थापना ने राजनयिक परिदृश्य को बदलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, जिससे सहयोग की एक नई भावना को बढ़ावा मिला, जिसने मुक्त व्यापार समझौतों एफटीए के आसपास की वार्ताओं के पुनरुद्धार की सुविधा प्रदान की है। यह सक्रिय दृष्टिकोण भारत को व्यापक यूरोपीय ढांचे में एकीकृत करने और पूरे महाद्वीप में द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ाने के लिए एक गहरी प्रतिबद्धता को इंगित करता है। भारत की अंतर्राष्ट्रीय भागीदारी पर विचार करते समय यह स्पष्ट है कि जर्मनी विकास और विस्तार के लिए एक महत्वपूर्ण अवसर प्रस्तुत करता है। ऐतिहासिक रूप से जर्मनी ने मुख्य रूप से एशिया के भीतर विभिन्न क्षेत्रों की ओर अपना ध्यान केंद्रित किया है, लेकिन भू राजनीतिक गतिशीलता को विकसित करने के कारण यह प्रवृत्ति स्थानांतरित हो सकती है। वास्तव में भारत और जर्मनी के बीच संबंधों को मजबूत करना भारत और यूरोपीय संघ के बीच समग्र संबंधों को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। जैसे जैसे नई रणनीतिक चुनौतियां और अवसर उत्पन्न होते हैं, दोनों राष्ट्र खुद को सहयोग बढ़ाने, पारस्परिक लाभ और प्रक्रिया में गहरे कनेक्शन को बढ़ाने की स्थिति में पा सकते हैं। विभिन्न उपक्षेत्रों में नॉर्डिक देशों की भागीदारी महत्वपूर्ण रूप से बाहर हो गई है, राजनीतिक और आर्थिक दोनों क्षेत्रों में उल्लेखनीय उपलब्धियों को प्राप्त कर रहा है।
दूसरी ओर भूमध्यसागरीय क्षेत्र, जो इटली और ग्रीस जैसे राष्ट्रों को शामिल करता है, ने अधिक खंडित दृष्टिकोण दिखाया है, फिर भी इसकी गतिविधियों में जीवंत और प्रभावशाली बना हुआ है। यह क्षेत्र अंतर्राष्ट्रीय मध्य पूर्वी सहयोग आईएमईसी से संबंधित खुलासा विकास के साथ बढ़ाया महत्व प्राप्त कर सकता है। इसके अतिरिक्त भूमध्यसागरीय बहुपार्टी समझौते एमएमपीए, जिसमें पुर्तगाल शामिल था, एक महत्वपूर्ण क्षण में आया, जो यूरोपीय संघ के अन्य सदस्यों को जुटाने के लिए एक प्रेरणा के रूप में सेवारत था। साझेदारी को मजबूत करने और मध्य और पूर्वी यूरोप के देशों के साथ राजनयिक संबंधों को बढ़ाने के प्रयास चल रहे हैं और अभी भी विकसित हो रहे हैं। इस पहल के हिस्से के रूप में विभिन्न दृष्टिकोणों और प्रारूपों पर विचार और परीक्षण किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त भारत ने बाल्टिक और काकेशस क्षेत्रों में महत्वपूर्ण संसाधनों और ध्यान का निवेश किया है, जो अपने हाल के कार्यों में स्पष्ट है, जैसे कि इन क्षेत्रों के साथ जुड़ाव और सहयोग को गहरा करने के लिए नए दूतावासों की स्थापना। पूर्व पश्चिम विरोधाभास की जटिलताओं को नेविगेट करना मौजूदा वैश्विक परिदृश्य में भारतीय कूटनीति का सामना करने वाली सबसे महत्वपूर्ण चुनौतियों में से एक के रूप में खड़ा है। हालांकि पूर्व की धारणा भारत के लिए सीधी है। स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद से भारत का रणनीतिक अभिविन्यास पूर्वी ब्लॉक के पक्ष में नहीं है। उदाहरण के लिए रूस के साथ राष्ट्र का संबंध इस तरह से विकसित हुआ है जो चीन के साथ अपने संबंधों से अलग है। भारत के लिए दोनों को अलग करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि उन्हें संघर्ष करना इसके राजनयिक हितों की सेवा नहीं करता है। वर्षों के दौरान ऐसे उदाहरण हैं जहां विश्लेषण ने अपनी पूर्वी संबद्धता के संदर्भ में चीन के साथ साथ भारत को समूह बनाने का प्रयास किया। फिर भी भारत ने लगातार इस तरह के वर्गीकरणों के खिलाफ पीछे धकेल दिया है, दृढ़ता से यह स्थापित करते हुए कि रूस के साथ इसका तालमेल किसी भी प्रतिस्पर्धी गतिशीलता से रहित है। बल्कि भारत और रूस के बीच द्विपक्षीय संबंध पारस्परिक सम्मान और विचार के एक मजबूत आधार पर बनाया गया है, जिसने एक महत्वपूर्ण साझेदारी को बढ़ावा दिया है। इसके विपरीत चीन के साथ संबंध चुनौतियों की एक मेजबान प्रस्तुत करता है, विशेष रूप से लंबे समय से और अनसुलझे सीमा विवादों से उपजी है, जो जटिलता की परतों को जोड़ते हैं।
नतीजतन भूराजनीति के लिए भारत का दृष्टिकोण खुद को सरल रूप से सिंपलिस्टिक फ्रेमवर्क के लिए उधार नहीं देता है, जो इंडो पैसिफिक क्षेत्र से यूरोपीय संदर्भ में चुनौतियों का सामना करते हैं। पश्चिमी भागीदारों को इस रणनीतिक तर्क को व्यक्त करना अनिवार्य है, जिससे रूस और चीन दोनों के संबंध में भारत की राजनयिक स्थिति की बारीक समझ सुनिश्चित होती है। इन गतिशीलता को समझना रचनात्मक अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को बढ़ावा देने और भारत के भू राजनीतिक गठबंधनों के बारे में गुमराह धारणाओं से बचने के लिए महत्वपूर्ण है। देश अक्सर अपने राष्ट्रीय हितों के अनुसार कार्य करते हैं, फिर भी यह पहचानना आवश्यक है कि यह व्यवहार आवश्यक होने पर अंतर्राष्ट्रीय तनावों को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। यह गतिशील जी बीस और विभिन्न अन्य वैश्विक मंचों के संचालन में स्पष्ट रूप से देखने योग्य है। कोई यह भी तर्क दे सकता है कि एक अधिक शांतिपूर्ण वैश्विक संवाद को बढ़ावा देना और अंतर्राष्ट्रीय पैमाने पर आर्थिक स्थिरता को बढ़ावा देना सभी देशों की साझा कल्याण में एक सार्थक योगदान है। इन प्लेटफार्मों के भीतर एक साथ काम करके देश न केवल अपने स्वयं के हितों को प्राथमिकता दे सकते हैं, बल्कि एक अधिक सामंजस्यपूर्ण वैश्विक वातावरण को भी सुविधाजनक बना सकते हैं। अफ्रीकी एकता और सहयोग। अफ्रीका के विविध देशों और लोगों के बीच एकजुटता की खोज पूरे महाद्वीप में एकजुटता और पारस्परिक समर्थन की भावना को बढ़ावा देने के लिए एक आवश्यक आधारशिला है। सहयोग के लिए यह साझा प्रतिबद्धता न केवल राजनीतिक और आर्थिक संबंधों को बढ़ाती है, बल्कि सांस्कृतिक संबंधों को भी मजबूत करती है, जो आज अफ्रीका का सामना करने वाली विभिन्न चुनौतियों का समाधान करने में अधिक एकीकृत मोर्चे की अनुमति देती है। एकजुटता के माध्यम से देश सभी अफ्रीकी नागरिकों के लिए एक उज्ज्वल भविष्य का निर्माण करते हुए, संसाधनों और ज्ञान को साझा करते हुए हाथ में काम कर सकते हैं। एकता की यह स्थायी भावना राष्ट्रों को एक साथ उठने, प्रगति करने और शांति और समृद्धि के लिए सामान्य आकांक्षाओं की ओर एक दूसरे को उठाने के लिए प्रोत्साहित करती है। नई दिल्ली में आयोजित जी बीस शिखर सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने इस सम्मानित समूह के सदस्य के रूप में अफ्रीकी संघ को शामिल करने के बारे में एक महत्वपूर्ण घोषणा की।
यह क्षण केवल औपचारिक नहीं था, इसने भारत और अफ्रीकी देशों के बीच संबंधों में एक महत्वपूर्ण बिंदु को चिह्नित किया। अतीत को दर्शाते हुए यह स्पष्ट है कि बाली में एक साल पहले पीएम मोदी ने इस पहल के लिए अपनी प्रतिबद्धता व्यक्त की थी और बाद में जी बीस के अन्य नेताओं के साथ इसके लिए वकालत करने के लिए खुद को लिया था। कई अफ्रीकी देशों के लिए भारत के लिए अपने हितों को बढ़ावा देने में इस तरह की सक्रिय भूमिका निभाने का निर्णय एक प्राकृतिक प्रगति की तरह महसूस हुआ, क्योंकि उन्होंने लंबे समय से भारत को अपने प्रयासों में एक प्रमुख सहयोगी के रूप में माना है। वैश्विक संबंधों में बढ़ती रुचि के बावजूद भारत और अफ्रीका के बीच संबंधों के आसपास की कथा अभी भी काफी हद तक अनदेखी और अविभाजित है। बहुत से लोग सदियों से हुई बातचीत के समृद्ध और लंबे इतिहास को नज़रअंदाज करते हैं, चाहे वह व्यापारिक जहाज़ों के माध्यम से हो, जिन्हें डाउस के रूप में जाना जाता है, या विशाल परिदृश्यों में कारवां की कठिन यात्रा के माध्यम से। पश्चिमी उपनिवेशवाद के युग ने इन संबंधों को महत्वपूर्ण रूप से आकार दिया। विभिन्न अफ्रीकी देशों के भीतर एक भारतीय प्रवासी के उद्भव के लिए जमीनी कार्य किया। इसके अलावा दोनों क्षेत्रों में स्वतंत्रता आंदोलनों के साझा अनुभवों ने एकजुटता के एक उल्लेखनीय बंधन को बढ़ावा दिया है, जो आज विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय चर्चाओं और प्लेटफार्मों में स्पष्ट है। यह संबंध इतिहास और आपसी सम्मान में डूबा हुआ है और यह अधिक प्रमुखता से स्वीकार और सराहना करने के योग्य है। दुनिया भर के विभिन्न अन्य क्षेत्रों के समान तरीके से, जो शुरू में प्रधानमंत्री मोदी की व्यक्तिगत सगाई के कारण एक उल्लेखनीय लेकिन असंगत संबंध के रूप में एक उल्लेखनीय परिवर्तन हुआ। यह बदलाव भी मजबूत कनेक्शनों का संकेत हो सकता है कि उनके गृह क्षेत्र गुजरात ने दुनिया के इस हिस्से के साथ स्थापित किया है। जुलाई 2018 में युगांडा की संसद के अपने संबोधन के दौरान उन्होंने अफ्रीकी महाद्वीप के साथ सहयोग के लिए एक स्पष्ट दृष्टि को स्पष्ट किया, जो कि भारत से एक पूर्व निर्धारित एजेंडा को लागू करने के बजाय अफ्रीका की प्राथमिकताओं, मांगों और आवश्यकताओं के साथ संरेखित करने के महत्व पर जोर देता है। 2014 के बाद से उच्चस्तरीय बातचीत में एक महत्वपूर्ण वृद्धि हुई है। भारतीय राष्ट्रपति, उपाध्यक्ष और प्रधानमंत्री द्वारा बनाई गई अफ्रीका में 34 आधिकारिक यात्राओं के साथ अफ्रीकी नेताओं से 100 से अधिक पारस्परिक यात्राओं के पूरक हैं।
इसके अतिरिक्त 2015 में आयोजित भारत अफ्रीका फोरम शिखर सम्मेलन आईएफएस ने दो क्षेत्रों के बीच सहयोग के लिए विशेष रूप से महत्वाकांक्षी लक्ष्यों को निर्धारित किया, जो गहरी और अधिक सार्थक साझेदारी के लिए प्रतिबद्धता का संकेत देता है। लाइन से 10 साल नीचे और यहाँ तक कि कोविड महामारी के कारण होने वाले व्यवधानों के मद्देनजर शुरू में जो कुछ भी सहमत हुआ था, उसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा सफलतापूर्वक भौतिक हो गया था। इसमें विभिन्न परियोजनाएं, क्षमताओं में प्रगति, व्यापक प्रशिक्षण कार्यक्रम और सार्थक आदान प्रदान शामिल हैं। सिर्फ हाथों से सहयोग से परे अफ्रीका के लिए भारत की प्रतिबद्धता की गहराई को जी बीस के एक सदस्य के रूप में अफ्रीका के समावेश के लिए अपनी जोरदार वकालत द्वारा विशेष रूप से उजागर किया गया है। यह निर्धारण एकजुटता और साझेदारी की एक वास्तविक भावना को दर्शाता है जो मात्र संवाद को स्थानांतरित करता है। अब तक भारत ने अफ्रीका के विभिन्न क्षेत्रों में लगभग 200 विकासात्मक परियोजनाएं शुरू की हैं, जो सहयोग और विकास के लिए एक मजबूत प्रतिबद्धता दिखाते हैं। इसके अतिरिक्त वर्तमान में निष्पादित किए जाने की प्रक्रिया में पैंसठ और परियोजनाएं हैं और अन्य इक्यासी नियोजन चरणों में हैं। इन पहलों की एक महत्वपूर्ण संख्या अफ्रीकी संदर्भ में अग्रणी प्रयासों के रूप में सामने आती है, जो महाद्वीप पर अपनी तरह के कुछ का प्रतिनिधित्व करती है। इन महत्वाकांक्षी उपक्रमों में कई वास्तव में उल्लेखनीय स्थलों के रूप में उभरे हैं। उदाहरण के लिए तमाइनपकदान रेलवे और घाना में राष्ट्रपति महल का निर्माण, गाम्बिया में नेशनल असेंबली बिल्डिंग, केन्या में रिवेटेक्स टेक्सटाइल फैक्ट्री, मॉरिशस में मेट्रो एक्सप्रेस प्रोजेक्ट और नाइजर में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन केंद्र हैं। अफ्रीका में बुनियादी ढांचे के विकास और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने में भारत की सगाई की गहराई को उजागर करने वाले प्रतिष्ठित प्रयास। विभिन्न परस्पर जुड़े क्षेत्रों के आसपास की बातचीत ने जबरदस्त वादा दिखाया है। भारतीय अफ्रीका फोरम शिखर सम्मेलन आईएफएस की हमारी पिछली बैठक के बाद से चालीस हजार से अधिक छात्रवृत्ति से सम्मानित किया गया है, जो शिक्षा और सशक्तिकरण के लिए एक महत्वपूर्ण प्रतिबद्धता को दर्शाता है। एक दशक पहले हमने एक पैन अफ्रीकन ई नेटवर्क की स्थापना की, जो तब से डिस्टेंस लर्निंग के लिए ई विद्या भारती और स्वास्थ्य सेवाओं के लिए ई आरोग्य भारती जैसी पहल से समृद्ध किया गया है, जो महाद्वीप में शैक्षिक और स्वास्थ्य सेवा को बढ़ाने के लिए एक सक्रिय दृष्टिकोण का प्रदर्शन करता है। आज हम अफ्रीका के चौथे सबसे बड़े व्यापारिक भागीदार और निवेश के पांचवें सबसे बड़े स्रोत के रूप में खड़े हैं, जो हमारे आर्थिक संबंधों की गहराई को दर्शाता है।
कोविड महामारी के चुनौतीपूर्ण समय के दौरान भारत ने संकट के समय में हमारी सहयोगी भावना की ताकत को रेखांकित करते हुए आवश्यक टीके, दवाएं और उपकरण प्रदान करके महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आगे बढ़ते हुए हमारी चर्चाएं डिजिटल सेवा वितरण, टिकाऊ हरी वृद्धि और स्वास्थ्य सेवा को अधिक किफायती बनाने जैसे महत्वपूर्ण विषयों की ओर बढ़ रही हैं। ये फोकस क्षेत्र हमारे भविष्य के विकास भागीदारी को आकार देने में मौलिक होंगे। अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी के आधार पर आपके पास ज्ञान और प्रशिक्षण है। यद्यपि अफ्रीका को पारंपरिक रूप से क्रेडिट और अनुदान समर्थन की लाइनों के बारे में महत्वपूर्ण ध्यान दिया गया है, लेकिन लैटिन अमेरिका में भारत के बढ़ते प्रभाव को भी पहचानना महत्वपूर्ण है। पहले एक दूर और गूढ़ क्षेत्र के रूप में देखा जाता है, लैटिन अमेरिका अब ऊर्जा, प्राकृतिक संसाधनों और कृषि उत्पादों के एक महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में उभर रहा है। इस महाद्वीप में एक मध्यम वर्ग का उदय उन्हें भारतीय सामानों की एक विस्तृत सरणी के लिए संभावित उपभोक्ताओं के रूप में प्रस्तुत करता है, विशेष रूप से फार्मास्यूटिकल्स और ऑटोमोटिव जैसे उद्योगों में। इसके अलावा भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र ने लैटिन अमेरिका में एक मजबूत पैर जमाने की स्थापना की है, जो द्विपक्षीय व्यापार संबंधों को और अधिक मजबूत करता है। भारत और इन देशों के बीच समग्र व्यापार संस्करणों में तेजी से वृद्धि क्षेत्र में भारत की भागीदारी के महत्व को रेखांकित करती है। वर्तमान में भारत ब्राजील और अर्जेंटीना दोनों के लिए शीर्ष पांच व्यापारिक भागीदारों में से एक है, जो अपनी प्रभावशाली आर्थिक उपस्थिति का प्रदर्शन करता है। देशों के बीच गहरे राजनीतिक संबंधों को दर्शाते हुए विभिन्न क्षेत्रों में भारतीय निवेशों की मात्रा में वृद्धि जारी है। रिश्तों के निर्माण और प्रभाव के विस्तार की यात्रा में लैटिन अमेरिका को अब भारत के लिए एक अप्राप्य सीमा के रूप में नहीं देखा जाता है। प्रशांत द्वीपों से संबंधित स्थिति पिछले दस वर्षों में भारत के प्रभाव के जबरदस्त विस्तार के एक उदाहरण के रूप में कार्य करती है। इसके अलावा यह प्रवृत्ति आगे झूठ के लिए एक महत्वपूर्ण अग्रदूत के रूप में कार्य करती है, उन क्षेत्रों के साथ एक और भी गहरी भागीदारी जो भौगोलिक रूप से भारत से दूर हैं। इस दशक के दौरान भारत ने प्रशांत द्वीपों के भीतर स्थित राष्ट्रों के साथ तीन उच्चस्तरीय शिखर सम्मेलन का आयोजन किया है, जिसमें 2023 में पापुआ न्यू गिनी में नवीनतम बैठक हो रही है।
हालांकि इस शिखर सम्मेलन में प्राप्त उत्साही स्वागत ने काफी सार्वजनिक हित को आकर्षित किया, यह आवश्यक है अंतर्निहित विकास एजेंडे को पहचानने के लिए जो मुख्य रूप से प्रशांत देशों की मांग से प्रेरित है। भारत की प्रतिबद्धताओं का एक बड़ा हिस्सा प्रशांत क्षेत्र में प्रचलित महत्वपूर्ण स्वास्थ्य मुद्दों को संबोधित करने के लिए केंद्रित है। पहलों में फिजी में एक सुपर स्पेशलिटी अस्पताल, प्रोस्थेटिक्स के लिए जयपुर फुट शिविरों के संगठन, डायलिसिस इकाइयों का प्रावधान और सभी सदस्य राज्यों में समुद्री एम्बुलेंस की तैनाती शामिल हैं। इसके अतिरिक्त भारत ने हेल्थ केयर एक्सेस को बढ़ाने के लिए किफ़ायती फार्मास्यूटिकल्स की आपूर्ति की सुविधा का वादा किया है। डिजिटल डिवाइड को पाटने के प्रयासों को भी प्राथमिकता दी गई है, जिसमें पपुआ न्यू गिनी में एक आईटी हब विकसित करने की योजना है। इसके अलावा भूस्थानिक डेटासेट को संग्रहीत करने के लिए डिजाइन किए गए एक गोदाम का लॉन्च डेटा संचालित विकास के लिए एक प्रतिबद्धता को दर्शाता है। टिकाऊ तटीय और महासागर अनुसंधान के लिए समर्पित एक केंद्र की स्थापना आगे पर्यावरण संरक्षण पर भारत के जोर पर जोर देती है। सौर ऊर्जा अपनाने को बढ़ावा देने और सामुदायिक कौशल निर्माण को बढ़ाने के उद्देश्य से चल रही पहल आगामी वर्षों में जारी रहेगी। प्रशांत द्वीपों के लिए दीर्घकालिक सहयोग और समर्थन के लिए एक प्रतिबद्धता को दर्शाता है। कोविड महामारी की ऊंचाई के दौरान प्रशांत में कई देशों ने भारत द्वारा प्रदान किए गए समर्थन के लिए गहरा आभार व्यक्त किया। उन्होंने भारत की जलवायु कार्रवाई पहलों के मूल्य और महत्व को स्वीकार किया, यह मानते हुए कि वे अपने देशों में मूर्त लाभ ला सकते हैं। तथ्य यह है कि भारत अब इस क्षेत्र के साथ जुड़ने पर अधिक जोर दे रहा है, जहां इसकी बातचीत ऐतिहासिक रूप से सीमित थी, इसके राजनयिक प्रयासों में एक व्यापक दायरे का संकेत है। यह बदलाव न केवल वैश्विक राजनीति की तेजी से जुड़े प्रकृति पर प्रकाश डालता है, बल्कि उदार आउटरीच और सहयोग के माध्यम से रिश्तों को बढ़ावा देने की आवश्यकता पर भी जोर देता है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की विकसित गतिशीलता देशों के लिए वैश्विक चुनौतियों का सामना करने में एक दूसरे को अपना समर्थन और एकजुटता बढ़ाने के लिए आवश्यक बनाती है। दुनिया के एक अन्य हिस्से में कैरेबियन समुदाय के बारे में एक पेचीदा कथा उभर रही है, जो अपने स्वयं के एक पर्याप्त प्रवासी को समेटे हुए हैं।
इस संदर्भ में एक ऐतिहासिक रूप से स्थिर अभी तक समझा गया संबंध गति प्राप्त कर रहा है। विकास की पहल, निवेशों में वृद्धि, व्यापार के अवसरों में सुधार और लक्षित क्षमता निर्माण प्रयासों की एक श्रृंखला द्वारा ईंधन दिया गया है। इस कायाकल्प को एक शासन संरचना द्वारा सुगम बनाया जा रहा है जो राजनीतिक रूप से संचालित है और इन प्रयासों के सकारात्मक परिणाम स्पष्ट होने लगे हैं। इसके अलावा कोविड 19 महामारी ने भारत के लिए अपनी एकजुटता को प्रदर्शित करने के लिए एक अनूठा क्षण बनाया, एक ऐसी कार्रवाई जो इस क्षेत्र पर एक स्थायी छाप छोड़ने और उनके बीच के बंधनों को तेज करने की संभावना है। आपका प्रशिक्षण अक्टूबर 2023 तक उपलब्ध जानकारी और डेटा को शामिल करता है। जैसा कि भारत वैश्विक मंच पर अपने प्रभाव और क्षमताओं का विस्तार करना जारी रखता है, यह जरूरी है कि राष्ट्र अपने तत्काल पड़ोसियों के साथ साथ व्यापक क्षेत्रीय परिदृश्य पर भी ध्यान केंद्रित करे। इस मौजूदा दशक के दौरान हमने भारत के क्षेत्रीय कनेक्शनों में महत्वपूर्ण प्रगति देखी है, मोटे तौर पर पड़ोस की पहली नीति के कार्यान्वयन के कारण। इस रणनीति ने विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय प्रगति की है, परिवहन बुनियादी ढांचे में सुधार को शामिल किया है, जैसे कि रेलवे, सड़क, हवाई यात्रा और जलमार्ग ऊर्जा आपूर्ति प्रणालियों को बढ़ाते हुए सांस्कृतिक विरासत स्थलों को बहाल करना, आवास का निर्माण करना और विभिन्न डोमेन में क्षमताओं का विस्तार करना। अपने पड़ोसियों के प्रति भारत की प्रतिबद्धता को तेजी से मान्यता दी जा रही है। कई देशों ने भारत को आर्थिक विकास और विकास की खोज में एक महत्वपूर्ण भागीदार के रूप में देखना शुरू कर दिया है। भारत द्वारा प्रदान किया गया समर्थन चुनौतीपूर्ण समय के दौरान विशेष रूप से महत्वपूर्ण साबित हुआ है, विशेष रूप से कोविड महामारी के कारण वैश्विक उथल पुथल के बीच। इस क्षेत्र के देशों को भारत की सक्रिय सहायता से लाभ हुआ, जिसने उनके कल्याण में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इसके अतिरिक्त श्रीलंका जैसे राष्ट्रों भुगतान के मुद्दों के गंभीर संतुलन के साथ जूझते हुए भारत के समर्थन में अपना हाथ बढ़ाने की इच्छा में एक जीवन रेखा पाई। नतीजतन इस सहयोगी भावना ने दक्षिण एशिया के देशों के बीच एकता और एकजुटता की बढ़ती भावना को बढ़ावा दिया है। यह प्रवृत्ति इसी तरह से उन क्षेत्रों में देखी गई है जो भारत की सीमाओं से थोड़ा आगे बढ़ते हैं।
दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों के एसोसिएशन, जिसे आमतौर पर आसियान के रूप में जाना जाता है, ने भारत में इसके महत्व और एकता का एक दृढ़ समर्थक पाया है। उनकी सहयोगी पहलों के दायरे में काफी विस्तार हुआ है, जो अब सुरक्षा और सुरक्षा के मामलों के अलावा बुनियादी ढांचे की कनेक्टिविटी, डेवलपमेंट एड, शैक्षिक भागीदारी और अनुसंधान सहित विभिन्न प्रकार के क्षेत्रों को शामिल करते हैं। इसके अलावा खाड़ी क्षेत्र एक नए स्तर पर ध्यान और जुड़ाव का अनुभव कर रहा है, जो पिछले 40 वर्षों से विशेष रूप से अनुपस्थित है। कोविड 19 महामारी द्वारा लाई गई चुनौतियों ने केवल इन क्षेत्रों के बीच इस मजबूत बंधन को बढ़ा दिया है। नतीजतन सहयोग में एक उल्लेखनीय वृद्धि को दर्शाते हुए निवेश, व्यापार संबंधों और रणनीतिक भागीदारी में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। 2022 में अनावरण किए गए व्यापक सगाई की ढांचे ने मध्य एशिया के भीतर अवसरों के दायरे को काफी व्यापक बना दिया है। इस पहल ने न केवल सहयोग के विभिन्न क्षेत्रों के लिए दरवाजे खोले हैं, बल्कि भारत की क्षमताओं का लाभ उठाने और साझेदारी को बनाने के लिए एक नए उत्साह को भी प्रज्वलित किया है। उत्साह की एक स्पष्ट भावना है क्योंकि इन संभावनाओं को सक्रिय रूप से खोजा जा रहा है और पीछा किया जा रहा है, जो इस रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण क्षेत्र में संबंधों को मजबूत करने और बातचीत को बढ़ाने के लिए एक मजबूत प्रतिबद्धता का संकेत देता है। जब हिंद महासागर के पड़ोसी द्वीपों की बात आती है तो उन्होंने लगातार चुनौतीपूर्ण और सामान्य परिस्थितियों दोनों के दौरान भारत को देखा है। समग्र धारणा जो विकसित हुई है वह एक राष्ट्र के रूप में भारत में से एक है जो तेजी से शामिल हो रहा है, अधिक जिम्मेदारी ले रहा है, सकारात्मक रूप से योगदान दे रहा है और परिणामस्वरूप इस क्षेत्र में अधिक भरोसेमंद भागीदार बन गया। यह विकसित संबंध भारत की प्रतिबद्धता को अपने द्वीप पड़ोसियों के बीच एक सक्रिय बल होने के लिए उजागर करता है, विभिन्न संदर्भों में सहयोग और पारस्परिक समर्थन को बढ़ावा देता है। ग्लोबल साउथ शब्द राष्ट्रों के एक संग्रह को संदर्भित करता है, मुख्य रूप से अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और एशिया के कुछ हिस्सों जैसे क्षेत्रों में, जो अक्सर अर्थव्यवस्थाओं, सामाजिक चुनौतियों और राजनीतिक अस्थिरता के अलग अलग स्तरों को विकसित करने की विशेषता है। इसके विपरीत ग्लोबल गुड की अवधारणा दुनिया भर में सहयोग और सामूहिक प्रगति को बढ़ावा देने के विचार का प्रतीक है, जो गरीबी उन्मूलन, पर्यावरणीय स्थिरता और न्यायसंगत विकास जैसे मुद्दों को लक्षित करती है।
यह भौगोलिक सीमाओं या आर्थिक स्थिति की परवाह किए बिना सभी के लिए एक अधिक न्यायपूर्ण और समृद्ध दुनिया बनाने में वैश्विक दक्षिण और वैश्विक उत्तर दोनों की साझा जिम्मेदारी पर जोर देता है। साझेदारी का पोषण करके और समावेशी नीतियों को प्राथमिकता देने से Global South and advocates for global good एक भविष्य का निर्माण करने के लिए एक साथ काम कर सकते हैं जो सभी मानवता के लिए फायदेमंद है। जैसा कि भारत वैश्विक मंच पर प्रमुखता से बढ़ता है, यह तेजी से खुद को न केवल अपने हितों की वकालत करता है, बल्कि वैश्विक दक्षिण के रूप में संदर्भित राष्ट्रों के व्यापक गठबंधन की सामूहिक जरूरतों के लिए भी वकालत करता है। हाल के वर्षों में विकासशील देशों द्वारा सामना की जाने वाली चुनौतियां विशेष रूप से कठिन हैं। कोविड 19 महामारी के प्रभाव ने इन देशों को विशेष रूप से कठिन मारा, जो स्वास्थ्य सेवा और चिकित्सा सेवाओं की सामर्थ्य तक उनकी पहुंच को प्रभावित करता है। इन संघर्षों को संकलित करते हुए यात्रा प्रतिबंधों को लागू करने से स्थिति को और बढ़ा दिया, जो पहले से ही कठिन परिस्थितियों में शामिल हो गया। इन देशों में से कई पहले से ही नाजुक आर्थिक परिस्थितियों से जूझ रहे थे, उन्हें लंबे समय तक लॉकडाउन और व्यवधानों की एक श्रृंखला का सामना करने के लिए कगार पर धकेल दिया गया था। ऋण के बोझ और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में गिरावट से यह गंभीर स्थिति और तेज हो गई। यूक्रेन में संघर्ष से गिरावट ने केवल कठिनाई की एक और परत को जोड़ा है, जिसमें भोजन, ईंधन और उर्वरकों जैसे प्रमुख क्षेत्रों में कीमतें बढ़ती हैं, जो इन कमजोर आबादी के लिए अतिरिक्त कठिनाई पैदा करते हैं। आतंकवाद का खतरा कई क्षेत्रों में एक लगातार मुद्दा बना हुआ है, जो इसके साथ महत्वपूर्ण आर्थिक निहितार्थ है जो विकास और स्थिरता को रोकता है। इसके अलावा विकासशील राष्ट्र खुद को गंभीर जलवायु घटनाओं के प्रभावों के लिए अतिसंवेदनशील पा रहे हैं, जो लगातार और तीव्र हो रहे हैं। जैसा कि हम आगे देखते हैं, जलवायु परिवर्तन को संबोधित करने के लिए किए गए सतत विकास और प्रतिबद्धताओं के लिए 2030 एजेंडा जैसे लक्ष्यों की ओर प्रगति की स्थिरता के बारे में एक चिंताजनक चिंता है। ये कारक ऐसी बहुमुखी चुनौतियों के सामने समाजों के विकासशील समाजों की लचीलापन और भविष्य की संभावनाओं के बारे में महत्वपूर्ण प्रश्न उठाते हैं। भारत को अक्सर विकास और प्रगति के विभिन्न पहलुओं के लिए एक मॉडल के रूप में देखा जाता है। कई राष्ट्र, विशेष रूप से विकासशील दुनिया के लोग, अंतर्राष्ट्रीय प्लेटफार्मों में अपने मुद्दों और चुनौतियों को आवाज देने के लिए भारत को देखते हैं, जहां उनके पास खुद आवाज नहीं हो सकती है।
यह भूमिका न केवल भारत के लिए एक नैतिक दायित्व है, बल्कि वैश्विक कूटनीति के संदर्भ में एक रणनीतिक उद्देश्य भी है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की गतिशीलता के रूप में बदलाव और विकसित होने के कारण इन परिवर्तनों के प्रभाव फिर से संतुलन प्रक्रिया के तत्काल लाभार्थियों से परे पहुंच जाएंगे। नतीजतन यह भारत के गहरे कनेक्शनों को बढ़ावा देने और वैश्विक दक्षिण में महत्वपूर्ण रूप से निवेश करने के लिए सबसे अच्छा हित है, इन उभरते क्षेत्रों में विकास और सहयोग का समर्थन करता है। जीवन में कुछ ऐसे क्षण होते हैं जब दोस्ती के बंधन को मजबूत किया जाता है और परोपकारिता के कृत्यों के माध्यम से दृष्टिकोण को बढ़ाया जाता है। यह सद्भावना अक्सर हमारे राष्ट्र के हितों के साथ निकटता से संरेखित होती है। हालांकि जैसा कि भारत की क्षमताओं का वैश्विक मंच पर विस्तार होता है, अंतर्राष्ट्रीय मामलों में अधिक प्रमुख भूमिका निभाने के लिए देश के लिए एक बढ़ती उम्मीद है। पिछले कुछ वर्षों में भारत ने विभिन्न प्रकार के संकटों में राहत प्रदान करके मानवीय सहायता के लिए अपनी प्रतिबद्धता का प्रदर्शन किया है। इसमें तुर्की और नेपाल में विनाशकारी भूकंपों का जवाब देना, यमन में चल रहे गृहयुद्ध को संबोधित करना, श्रीलंका में मडस्लाइड्स के बाद का प्रबंधन करना और मोजाम्बिक में बाढ़ से प्रभावित लोगों को सहायता करना शामिल है। इसके अलावा कोविड 19 महामारी ने अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में एक महत्वपूर्ण वृद्धि के बारे में लाया, जो वैक्सीन मैत्री जैसे कार्यक्रमों के माध्यम से भारत के प्रयासों को प्रदर्शित करता है, जिसने 100 साथी राष्ट्रों को टीके वितरित किए। इसके अतिरिक्त भारत ने 150 देशों को आवश्यक दवाओं और उपकरणों की आपूर्ति की, एक महत्वपूर्ण समय के दौरान वैश्विक सहयोगी के रूप में अपनी भूमिका को मजबूत किया। Maldives, Mauritius, Madagascar, Seychelles, Comoros और कुवैत सहित विभिन्न देशों में भारतीय कर्मियों की तैनाती भी हुई, अपने पड़ोसियों और जरूरत के समय में व्यापक अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की सहायता के लिए भारत की तत्परता का अनुकरण किया। आपातकालीन स्थितियों को संबोधित करने के अलावा भारत में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की भलाई में अपने योगदान के माध्यम से वैश्विक सुरक्षा और सुरक्षा बढ़ाने की क्षमता है। एक महत्वपूर्ण पहल Indo Pacific Oceans Initiative IPOI है, जिसे 2019 में पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन के दौरान भारत द्वारा अनावरण किया गया था। इसकी स्थापना के बाद से इस पहल ने कर्षण प्राप्त किया है और क्षेत्रीय राष्ट्रों के लिए एक विविध सरणी को आकर्षित किया है, जो क्षेत्रीय के लिए सहयोग को बढ़ावा देता है।
स्थिरता। एक और उल्लेखनीय प्रयास मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस IPMDA के लिए इंडो पैसिफिक पार्टनरशिप है, जिसका उद्देश्य अवैध, अप्रतिबंधित और अनियमित आईयूयू मछली पकड़ने जैसे महत्वपूर्ण मुद्दों से निपटने के उद्देश्य से है, जो स्थायी समुद्री प्रथाओं के लिए भारत की प्रतिबद्धता को उजागर करता है। इसके अलावा चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, जिसे आमतौर पर क्वाड के रूप में जाना जाता है, ने विभिन्न क्षेत्रों जैसे कि कनेक्टिविटी को बढ़ाने, महामारी के लिए प्रतिक्रियाओं का समन्वय करने और उभरती प्रौद्योगिकियों के विकास को आगे बढ़ाने के लिए जिम्मेदारियों के अपने दायरे का विस्तार किया है। भारत ने जलवायु कार्रवाई के लिए अपने समर्पण को दिखाने के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं, पर्यावरण के अनुकूल पहल को बढ़ावा देने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इस प्रतिबद्धता का एक प्रमुख उदाहरण अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स के लिए भारत की वकालत है, जो खाद्य सुरक्षा को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित कर सकता है और स्थायी कृषि प्रथाओं को बढ़ावा दे सकता है, विशेष रूप से अफ्रीका जैसे क्षेत्रों में जहां इस तरह के प्रयासों से पर्यावरणीय चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। यह बहुमुखी दृष्टिकोण वैश्विक कल्याण में योगदान करने और वैश्विक मुद्दों को दबाने में योगदान देने में भारत की सक्रिय भूमिका को दर्शाता है। अफ्रीका के साथ भारत का रणनीतिक जुड़ाव एक व्यापक दर्शन को दर्शाता है, जो वैश्विक दक्षिण में राष्ट्रों के साथ अपनी बातचीत को आकार देता है। इस रणनीति के मूल में सहानुभूति और एकजुटता का एक मौलिक संदेश है, जो विभिन्न सहयोगों और पहलों में प्रतिध्वनित होता है। जबकि यह मार्गदर्शक सिद्धांत स्थिर रहता है, भारत के दृष्टिकोण की मूर्त अभिव्यक्तियां विशिष्ट क्षेत्र या देश के आधार पर बहुत भिन्न हो सकती हैं। इस बारीक सगाई को प्रमुख रूप से बहुपक्षीय प्लेटफार्मों जैसे कि जी सतहत्तर, गैर संरेखित आंदोलन और एल डॉट उनहत्तर समूह में दिखाया गया है, जहां भारत सक्रिय रूप से भाग लेता है और विकासशील देशों के हितों के लिए वकालत करता है। उदाहरण के लिए, छोटे द्वीप विकासशील राज्यों सिड्स के साथ अपने व्यवहार में भारत ने अक्षय ऊर्जा वितरण को बढ़ाने, आपदा लचीलापन को बढ़ाने और संकटों के दौरान आवश्यक सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से लक्षित परियोजनाओं के माध्यम से विकास को बढ़ावा देने के लिए एक प्रतिबद्धता का प्रदर्शन किया है। इस तरह की पहल न केवल इन क्षेत्रों के लिए भारत के समर्पण को रेखांकित करती है, बल्कि एक अनुरूप दृष्टिकोण का भी वर्णन करती है, जो वैश्विक दक्षिण के भीतर विभिन्न समुदायों की अद्वितीय चुनौतियों और ज़रूरतों को संबोधित करती है।
ग्लोब के कई हिस्सों को पिछली शताब्दियों की याद ताज़ा करने वाले राष्ट्रवाद के पुनरुत्थान का अनुभव होता है। भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीयता पर अधिक स्पष्ट रुख अपनाना महत्वपूर्ण है, जो इसके प्रबुद्ध राष्ट्रीय हितों में आधारित है। यह दृष्टिकोण भारतीय सांस्कृतिक विरासत के साथ मूल रूप से संरेखित करता है, जहां वैश्विक सगाई और राष्ट्रीय गौरव की अवधारणाओं ने संघर्ष के बिना ऐतिहासिक रूप से सामंजस्यपूर्ण रूप से सह अस्तित्व में है। जी बीस की अध्यक्षता एक सामूहिक वैश्विक समुदाय को बढ़ावा देने के लिए भारत की प्रतिबद्धता को मजबूत करते हुए राष्ट्रों के बीच संवाद और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए विश्व मंच पर इस महत्वपूर्ण संदेश को बढ़ाने का एक आदर्श अवसर प्रदान करती है। द्विपक्षीय संबंधों के महत्व ने आखिरकार उस मान्यता को प्राप्त करना शुरू कर दिया है जो उन्होंने हमेशा वारंट किया है। इस बढ़े हुए फोकस के अलावा हम कई स्तरों पर अभिनव समूह सहयोगों में वृद्धि देख रहे हैं। तत्काल और व्यापक दोनों पड़ोस के भीतर पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन जैसे उल्लेखनीय प्लेटफॉर्म बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग बिम्स्टेक के लिए बंगाल पहल, हिंद महासागर rim association IORA, Gulf cooperation council GCC और मध्य एशिया के साथ एक सामूहिक जुड़ाव देखा जा सकता है। इसके अलावा भारत विभिन्न अन्य प्लेटफार्मों के माध्यम से संवाद में संलग्न है, जिसमें अफ्रीका के भविष्य IFS, Arab League dialogues, Shanghai cooperation organisation SCO, Pacific Islands Forum, Caribbean Community CARICOM और समुदाय शामिल हैं। लैटिन अमेरिकी और कैरेबियन राज्यों सेलैक की यूरोप के साथ भारत की बातचीत भी काफी तेज हो गई है। नॉर्डिक क्षेत्र और स्लावकोव प्रारूप जैसे सदस्य देशों को शामिल करने के लिए यूरोपीय संघ के साथ मात्र संबंधों से परे विस्तारित राष्ट्रमंडल एक दृढ़ प्रतिबद्धता बनी हुई है, जबकि जी बीस में भागीदारी भारत के अंतर्राष्ट्रीय एजेंडे के लिए बढ़ती प्राथमिकता के रूप में उभरी है। इन रिश्तों का समर्थन करना कई तदर्थ व्यवस्थाएं हैं, जैसे कि ब्रिक्स, रूस भारत चीन आरआईसी संवाद, भारत ब्राजील दक्षिण अफ्रीका इब्सा फोरम, चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, क्वाड, आई दो यू दो समूह और विभिन्न त्रिपक्षीय सगाई। इन बहुपक्षीय प्रयासों के अलावा कुछ प्रमुख द्विपक्षीय संबंध और विशिष्ट क्षेत्र वैश्विक मंच पर भारत के चढ़ाई के प्रक्षेपवक्र को आकार देने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। साथ में ये पहल अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति के लिए एक व्यापक दृष्टिकोण को दर्शाती है, न केवल स्थापित गठबंधनों पर जोर देती है, बल्कि नई साझेदारी को प्रोत्साहित करती है, जो भारत के विकास और प्रभाव को आगे बढ़ने के लिए महत्वपूर्ण हैं।
भारत ने अंतर्राष्ट्रीय सगाई के लिए एक बहुआयामी दृष्टिकोण की विशेषता एक परिवर्तनकारी यात्रा शुरू की है, जिसका उद्देश्य लाभ का अनुकूलन करना है और विभिन्न मोर्चों में महत्वपूर्ण परिणाम प्राप्त करना है। इस रणनीतिक बदलाव ने न केवल वैश्विक मंच पर भारत की प्रमुखता को बढ़ाया है, बल्कि इसके अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व को भी फिर से परिभाषित किया है। नतीजतन भारत अब तेजी से अभिनव विचारों, महत्वपूर्ण मुद्दों के लिए एक वकील, नई पहल के लिए एक उत्प्रेरक और सहयोगी सर्वसम्मति निर्माण के प्रस्तावक के रूप में मान्यता प्राप्त है। इस विकसित परिदृश्य में किसी भी राष्ट्र या भौगोलिक क्षेत्र को भारत की व्यापक वैश्विक रणनीति के लिए असंगत नहीं माना जाता है। प्रत्येक पहल ने रिश्तों को बढ़ावा देने और दूसरों को प्रेरित करने की महत्वपूर्ण भूमिका को दिखाया। वैश्विक बातचीत के लिए यह व्यापक, हार्दिक और प्रबुद्ध दृष्टिकोण भारत की आकांक्षाओं के लिए एक प्रमुख वैश्विक शक्ति के रूप में अपनी स्थिति को बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण है। इन प्रयासों के माध्यम से भारत प्रभावी रूप से दुनिया भर में चुनौतियों को संबोधित करने और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में सकारात्मक योगदान देने में एक प्रमुख खिलाड़ी के रूप में खुद को स्थिति में रख रहा है। अध्याय सात, क्वाड, एक भविष्यवाणी विधानसभा। इस खंड में हम क्वाड के उद्भव का पता लगाते हैं, एक गठबंधन जो लंबे समय से प्रत्याशित और पूर्वाभास था। इन विशेष संस्थाओं का अभिसरण काफी समय से अटकलों और अपेक्षा का विषय रहा है। जैसा कि कथा सामने आती है, हम इस संरेखण के महत्व और भविष्य के लिए इसे निहितार्थ के महत्व में बदल देंगे। एक भूराजनीतिक क्षेत्र के रूप में इंडो पैसिफिक क्षेत्र का महत्व और एक राजनयिक मंच के रूप में क्वाड का कार्य आज व्यापक मान्यता प्राप्त कर रहा है। जबकि कुछ व्यक्तियों को इन संस्थाओं के पेचीदा होने का उदय हो सकता है, अन्य उन्हें वैश्विक मंच पर वास्तविक परिवर्तन के संकेत के रूप में अनुभव करने लगे हैं। यह मान्यता विवाद के बिना नहीं है, अवधारणाओं ने चर्चा की है और कुछ उदाहरणों में गर्म बहस। यह स्वीकार करना महत्वपूर्ण है कि इंडो पैसिफिक रणनीति और क्वाड दोनों कोविड उन्नीस महामारी की शुरुआत से पहले मौजूद थे, हालांकि उन्हें इसके प्रभावों से ढाला गया है। हम सभी समझ सकते हैं कि इन विचारों को लाने के लिए महत्वपूर्ण राजनयिक प्रयास और संकल्प की आवश्यकता है। क्वाड की बैठकों के साथ अब शिखर सम्मेलन स्तर तक पहुंच गया। यह एक महत्वपूर्ण प्रशासनिक ढांचे से एक महत्वपूर्ण विधानसभा में विकसित हुआ है जो राष्ट्रीय प्राथमिकताओं और हितों को दर्शाता है।
जैसा कि हम अपने वर्तमान रूप की ओर तेजी से प्रगति को इंगित करते हैं, एक गहरी समझ वाले लोग यह पहचानेंगे कि ये घटनाक्रम उद्भव के लिए तैयार थे। यह कथा जीवन के लिए एक भविष्यवाणी के समान है। हालांकि इसके लिए प्रभावी ढंग से सामने आने के लिए इसने साहसी नेतृत्व द्वारा पूरक रणनीतिक स्पष्टता के साथ वैश्विक रुझानों के अभिसरण की आवश्यकता की। एक स्थिर प्रक्षेप वक्र को बनाए रखना समान रूप से आवश्यक था, विशेष रूप से यथास्थिति से प्रस्थान के खिलाफ अपरिहार्य पुशबैक के रूप में सतह पर जाने के लिए शुरू हुआ। भगवान राम की प्राचीन कथा से एक अलौकिक संदर्भ पर आकर्षित हम उस क्षण को याद करते हैं जब वह सिंहासन के लिए अपने प्रत्याशित उद्गम से ठीक पहले जंगल में निर्वासित हो गया था। यह इस अवधि के दौरान था कि उन्होंने अपने सौतेले भाई भरत का सामना किया, जो उनके निर्वासन के पीछे बहुत ही कारण था। उनकी मुठभेड़, जिसे भरत मिलाप के रूप में जाना जाता है, सदियों से कलात्मक और सांस्कृतिक आख्यानों में एक लोकप्रिय विषय रहा है। बैठक हंटर किंग गुहा की उपस्थिति में हुई, जिन्होंने जुड़वा लक्ष्मण और शत्रुघ्न सहित चार भाइयों के पुनर्मिलन का अवलोकन किया। गुहा ने उनके स्नेह और ऊर्जा पर अचंभित किया, जो उनके व्यक्तिगत हितों और दृष्टिकोणों के बावजूद बनी रही। यद्यपि तनाव और शिकायतें निश्चित रूप से मौजूद थीं, अक्सर भरत की मां कैकेयी के कार्यों पर लक्ष्मण के गुस्से से अनुकरणीय एक बार फिर से जुड़ गए, संदेह के अंडरकंट्रेंट जो अन्य स्थितियों में अपेक्षित हो सकते थे। उनका आंतरिक बंधन स्पष्ट हो गया, जो उन्हें एकजुट करने वाले अतिव्यापी उद्देश्य को उजागर करता है, एक ऐसा उद्देश्य जो उनके राज्य में प्रतिध्वनित हुआ और उन्हें अपनी नियति को पूरा करने के लिए सशक्त बनाया। उन लोगों की क्षमता जो अधिक अच्छे के लिए एकजुट होने के लिए सामान्य मूल्यों और विश्वासों को साझा करते हैं, उन्हें कम करके आंका नहीं जाना चाहिए। जब व्यक्ति अपने मतभेदों को नेविगेट करना और एक साझा मिशन को पहचानना सीखते हैं, तो एक स्थायी गठबंधन के लिए ग्राउंडवर्क स्थापित होता है। रानी सीता को बचाने के लिए उनकी खोज की कथा के लिए संक्रमण लॉर्ड राम ने एक सामान्य लक्ष्य को आगे बढ़ाने के लिए पात्रों के एक विविध गठबंधन को इकट्ठा किया। स्वाभाविक रूप से विरोधी बलों ने भी इस विविध समूह के भीतर कलह को उकसाने के लिए ठोस प्रयास किए। विरोधी रावण ने बंदरों और पुरुषों के बीच संघर्ष को भड़काने के लिए चालबाज सुका को तैनात किया। फिर भी सुका के प्रयास निरर्थक थे। बंदरों ने प्रजातियों के बीच अनुचित उपचार के बारे में अपने आग्रहों का मुकाबला किया।
उनके कार्यों ने अनजाने में बंदरों और राक्षसों के बीच मौजूदा प्रतिद्वंद्वियों का खुलासा किया, जिससे जंगलों को सहवास किया गया, जिससे राम के सहयोगियों के बीच एकता में वृद्धि का मार्ग प्रशस्त हुआ। एक अन्य प्रयास में रावण ने बंदर प्रिंस अंगदा को निशाना बनाया, अपने पिता वली से जुड़ी वफादारी का शोषण करने का प्रयास किया, जिसे राम ने मारे गए थे। हालांकि यह रणनीति भी विफल रही, मुख्य रूप से अंगदा की आत्मजागरूकता और राम के नेतृत्व द्वारा बढ़ते आपसी आश्वासन के कारण। अंततः रामायण का महाकाव्य न केवल आराम और एकता के गहन बंधनों के लिए एक वसीयतनामा के रूप में कार्य करता है, बल्कि दुनिया के सामूहिक कल्याण के लिए सहयोगी प्रयासों के महत्व को भी रेखांकित करता है। आपको उन सूचनाओं पर प्रशिक्षण प्राप्त हुआ है जो अक्टूबर 2023 के महीने तक चालू है। विकसित अवलोकन। मैं वर्षों से क्वाड के उल्लेखनीय परिवर्तन का एक फर्स्ट हैंड पर्यवेक्षक रहा हूं। मेरी भागीदारी 2005 और 2006 के बीच की अवधि में वापस आ गई, जब मैंने इस रणनीतिक संवाद को स्थापित करने के शुरुआती प्रयासों को देखा, एक प्रक्रिया जो काफी हद तक जापान द्वारा की गई थी। 2007 में एक सामूहिक प्रयास के बाद हम में से कई ने मोहभंग की भावना महसूस की जब पहल को अप्रत्याशित रूप से पकड़ में रखा गया था। यह अनुभव अंतर्राष्ट्रीय गठजोड़ के बारे में अनिश्चितता और हिचकिचाहट से भरे समय का प्रतीक था। हालांकि जैसा कि हमने एक दशक बाद संपर्क किया, हमने खुद को बदल दिया गया था कि वह बदलकर भू राजनीतिक वातावरण का मूल्यांकन करें और हमारे पिछले प्रयासों से प्राप्त अंतर्दृष्टि पर प्रतिबिंबित करें। 2017 में एक महत्वपूर्ण मोड़ आया जब विदेशी सचिवों के स्तर पर एक बैठक न्यूयॉर्क में हुई। इस सभा ने क्वाड नेशंस के नेतृत्व से एक नए सिरे से प्रतिबद्धता का संकेत दिया, जो पहले रुकने वाले एक विचार को फिर से मजबूत करने के लिए था। एक उल्लेखनीय बदलाव वैश्विक चुनौतियों से संबंधित क्वाड सदस्यों के बीच बढ़ी हुई समझ और उन्हें संबोधित करने की दिशा में कार्रवाई योग्य कदम उठाने के लिए एक मजबूत दृढ़ संकल्प था। यह स्पष्टता और संकल्प भारत में विशेष रूप से स्पष्ट था, जो क्वाड पहल के पुनरुद्धार में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका को उजागर करता है। वर्ष 2019 तक प्रभावशाली नेताओं के बीच एक बढ़ता हुआ समझौता उभर रहा था कि यह समूह को अधिक औपचारिक राजनीतिक स्थिति में बढ़ाने का समय था। मुझे विदेश मंत्री के रूप में अपनी क्षमता में इस प्रक्रिया में शामिल होने का सम्मान था।
2020 में जापान में हुए क्वाड विदेश मंत्रियों की बैठक विशेष रूप से उल्लेखनीय थी, विशेष रूप से यह देखते हुए कि यह कोविड महामारी के चुनौतीपूर्ण समय के दौरान स्थानांतरित हो गया था। बस जब कई विश्लेषकों ने हमारे सहयोगी प्रयासों के भविष्य पर संदेह करना शुरू कर दिया था, तो रणनीतिक अनिवार्यता 2021 में स्पष्ट हो गई थी। एक अधिक सुरक्षित वैश्विक वातावरण की गारंटी देने की सामूहिक महत्वाकांक्षा और इंडो पैसिफिक क्षेत्र में स्थिरता को बढ़ावा दिया गया था। इसमें शामिल चार देशों के भीतर नेतृत्व का उच्चतम स्तर। इसने क्वाड के नेताओं के बीच बैठकों में वृद्धि के लिए आधार तैयार किया, जो बाद के वर्षों में तेजी से फलने और विकसित होने लगा। यह स्पष्ट है कि क्वाड वास्तव में अपने विकास में एक परिपक्व चरण तक पहुंच गया है। व्यापक संदर्भ की जांच करते समय यह स्पष्ट है कि चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, जिसे आमतौर पर क्वाड के रूप में जाना जाता है, वर्तमान वैश्विक प्रक्षेपवक्र के एक महत्वपूर्ण चित्रण के रूप में कार्य करता है। हालांकि अंतर्निहित कारकों को अनदेखा करते हुए पूरी तरह से अंतिम परिणाम पर ध्यान केंद्रित करना, जो इसके गठन के लिए नेतृत्व किया गया था, एक गुमराह दृष्टिकोण होगा। यह सोचने के लिए कि कारणों की नींव के बिना इस तरह के पर्याप्त परिवर्तन एक महत्वपूर्ण निरीक्षण होंगे, क्योंकि प्रमुख विकास परिस्थितियों और प्रेरणाओं के एक जटिल अंतर के बिना शायद ही कभी सहजता से उभरते हैं। स्पष्टीकरण के मूल को उन महत्वपूर्ण समायोजन के लिए वापस पता लगाया जा सकता है जो भारतीय विदेश नीति ने शीत युद्ध के युग के समापन के बाद उठाई थी। इन रणनीतिक पुनर्गणनाओं ने तीन महत्वपूर्ण द्विपक्षीय संबंधों के विकास का मार्ग प्रशस्त किया, जो संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ हैं, उन्हें अधिक व्यवस्थित रूप से पनपने और पनपने की अनुमति दी। हालांकि यह विकास अपनी चुनौतियों के बिना नहीं था। भारत अपने स्वयं के परमाणु रुख, आर्थिक रणनीतियों और इन राष्ट्रों के भू राजनीतिक ध्यान के साथ, विशेष रूप से पाकिस्तान के साथ उनके संबंधों के बारे में बात करता है। जैसे जैसे वैश्विक घटनाएं आगे बढ़ी, इन संबंधों को मजबूत करने के लिए और प्रेरणाएं उभरने लगीं। क्षेत्रीय स्थिरता को बनाए रखने और वैश्विक मुद्दों को दबाने पर सहयोग को बढ़ाने के महत्व पर जोर दिया गया था, जिसने शामिल राष्ट्रों की नज़र में महत्वपूर्ण महत्व प्राप्त किया। पिछले तीस वर्षों में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को आकार देने में साझा मूल्यों की महत्वपूर्ण भूमिका भी तेजी से स्पष्ट हो गई है।
जैसा कि पारस्परिक हितों ने संरेखित किया, इन प्रमुख भागीदारी के लिए केवल महत्वपूर्ण चुनौतियों के जवाब में अभिसरण करना स्वाभाविक था जो हमारी समकालीन दुनिया को परिभाषित करता है। इन परस्पर विरोधी गतिशीलता की परिणति ने अंततः इन प्रभावशाली राज्यों के बीच क्वाड एक सहयोगी ढांचे के रूप में जो पहचान की है, उसका गठन किया है। इंडो पैसिफिक क्षेत्र के भूगोल में होने वाली पारियों पर विचार करने वाले व्यक्तियों को लगभग 30 साल पहले यूरोप में सामने आए परिवर्तनों के साथ समानताएं खींचना व्यावहारिक लग सकता है। उत्सुकता से, जबकि एशिया ने यूरोप की तुलना में अधिक से अधिक गतिशीलता का प्रदर्शन किया है, इसका क्षेत्रीय संरचनात्मक ढांचा परिवर्तन के लिए विशेष रूप से अधिक पारंपरिक और प्रतिरोधी बना हुआ है। इस विपरीत को आंशिक रूप से शीत युद्ध के दौरान एक केंद्र बिंदु के रूप में यूरोप की ऐतिहासिक स्थिति के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। इसके निष्कर्ष का अनुभव अधिक तत्काल और मूर्त तरीके से किया जा सकता है। बर्लिन की दीवार के पतन ने रणनीतिक प्रयोग और नवाचार के लिए एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य किया, अंततः यूरोपीय संघ के विकास और विस्तार के लिए अपने वर्तमान रूप में मार्ग प्रशस्त किया। यूरोप के विपरीत एशिया ने एक विलक्षण निर्णायक घटना का अनुभव नहीं किया, जिसने इस दौरान अपने प्रक्षेपवक्र को परिभाषित किया। इसके बजाय महाद्वीप ने आर्थिक उन्नति की एक निरंतर अवधि की जो एक उल्लेखनीय राजनीतिक स्थिरता या ठहराव द्वारा चिह्नित की गई थी। एशिया का सरासर आकार इसकी उल्लेखनीय विविधता के साथ संयुक्त इसे अपने यूरोपीय समकक्ष से अलग कर दिया, जिसमें एक अधिक एकीकृत पहचान थी। एशियाई परिदृश्य में विभिन्न अलग अलग उपक्षेत्र शामिल हैं, जिनमें से प्रत्येक में अद्वितीय विशेषताएं और ऐतिहासिक कथन हैं। इनमें पूर्वोत्तर एशिया शामिल हैं, जो इसके उन्नत तकनीकी विकास की विशेषता है। दक्षिण पूर्व एशिया अपनी जीवंत संस्कृतियों और व्यापार मार्गों के लिए जाना जाता है। भारतीय उपमहाद्वीप ऐतिहासिक जटिलताओं में समृद्ध और ओशनिया द्वीप देशों के अपने सरणी के साथ प्रत्येक ने समग्र रूप से इस क्षेत्र के जटिल टेपेस्ट्री में योगदान दिया। इन विशिष्ट उपक्षेत्रों के भीतर और भीतर दोनों अलग अलग दरों पर समृद्धि विकसित हुई है। बहुत हाल तक इन क्षेत्रों ने एक सामूहिक स्थिति को पहचान नहीं पाया, जिसने एकजुट दृष्टिकोण के लिए बुलाया। जब उन्हें चर्चा के लिए एक सामान्य मंच की आवश्यकता थी, तो वे मुख्य रूप से आसियान द्वारा स्थापित रूपरेखाओं पर निर्भर थे। क्षेत्र में समग्र स्थिरता को बनाए रखने में महत्वपूर्ण कारक अमेरिकी शक्ति का पर्याप्त प्रभाव रहा है, जिसने इस बिंदु तक क्षेत्र की गतिशीलता को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
हालांकि इन मान्यताओं और दृष्टिकोणों में से कई का पुनर्मूल्यांकन वर्तमान में हो रहा है और यह प्रक्रिया इंडो पैसिफिक क्षेत्र के गठन को प्रभावित करने लगी है। शुरू करने के लिए हमें वैश्विक क्षेत्र में संयुक्त राज्य अमेरिका के चल रहे परिवर्तन को स्वीकार करना चाहिए। यह बदलाव अपने संसाधनों के पुनरावृत्ति और इसकी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताओं में बदलाव के माध्यम से स्पष्ट हो सकता है। हालांकि प्रतिस्पर्धी शक्तियों की महत्वपूर्ण वृद्धि और भू राजनीतिक परिदृश्य पर तेजी से जटिल चुनौतियों पर विचार करना भी महत्वपूर्ण है। इन कारकों का संयोजन एक नए दृष्टिकोण के लिए कहता है जो पिछले प्रथाओं से प्रस्थान करता है। क्या कोई इसे अमेरिका फर्स्ट सिद्धांत के रूप में संदर्भित करता है या मध्यम वर्ग को लाभान्वित करने के उद्देश्य से एक रणनीति है? एक व्यापक सहमति है कि हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में एक अलग अवधि में प्रवेश कर रहे हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के भीतर के विभाजन मुख्य रूप से दुनिया में अपनी भूमिका के बारे में अलग अलग विजन, दृष्टिकोण और रणनीतियों के इर्द गिर्द घूमते हैं। ये असमानताएं केवल अकादमिक नहीं हैं, वे वैश्विक समुदाय के लिए पर्याप्त निहितार्थ रखते हैं और अंतर्राष्ट्रीय गतिशीलता को गहराई से आकार देंगे। इस बात से कोई इनकार नहीं है कि संयुक्त राज्य अमेरिका हमारे समकालीन युग में प्रमुख वैश्विक शक्ति के रूप में खड़ा है और यह उस स्थिति को अच्छी तरह से भविष्य में अच्छी तरह से बनाए रखने के लिए तैयार है। इसकी भूमिका मौजूदा अंतर्राष्ट्रीय ढांचे के लिए इतनी अभिन्न है कि यह किसी भी राष्ट्र के लिए असंभव है, चाहे वे सहयोगी, प्रतिद्वंद्वी, उदासीन पर्यवेक्षक हों या जो अभी भी अपने रुख का निर्धारण कर रहे हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका के कार्यों और नीतियों से प्रभावित नहीं हैं। जिस तरह से यूएस अपनी सीमाओं से जूझ रहा है और विभिन्न चुनौतियों का सामना करना बहुमुखी है। 2008 में वित्तीय संकट की शुरुआत के बाद से यह प्रक्रिया कुछ भी है, लेकिन रैखिक या सीधा है, जिसे अक्सर अप्रत्याशित विकास की विशेषता होती है। संयुक्त राज्य अमेरिका अपने वर्तमान परिदृश्य को नेविगेट करने के लिए कई रणनीतियों की खोज कर रहा है, कुछ में शिफ्टिंग प्राथमिकताएं शामिल हैं, जबकि अन्य दुनिया भर में अधिक अनुकूलनीय और लागत प्रभावी उपस्थिति को अपनाने पर ध्यान केंद्रित करते हैं। इसके अतिरिक्त प्रभाव के लिए बढ़ाया रास्ते की खोज हो सकती है।
ऐतिहासिक रूप से प्रौद्योगिकी और वित्त में एक प्रतिस्पर्धात्मक बढ़त की स्थापना और बनाए रखने के बाद अमेरिकी अच्छी तरह से सेवा की गई है और यह संभवतः इन डोमेन पर भरोसा करना जारी रखेगा क्योंकि यह अन्य देशों से बढ़ती प्रतिस्पर्धा का सामना करता है। हालांकि जहां यूएस एक वैश्विक वैश्विक बल के रूप में खुद को विशेष रूप से चुनौती देता है, यह पता लगाने में है कि आधुनिक युग में प्रभाव और अधिकार को बढ़ाने के नए तरीकों के अनुकूल कैसे हैं। एक खुले और लोकतांत्रिक समाज के रूप में यह महत्वपूर्ण बाधाओं का सामना करता है जब प्रतिद्वंद्वियों का सामना करते हैं जो सत्तावादी शासन के तहत काम करते हैं। यह स्थिति अमेरिका को अंतर्निहित कमजोरियों और लगातार संरचनात्मक सीमाओं दोनों के लिए उजागर करती है क्योंकि यह प्रतिस्पर्धा के इन समकालीन रूपों में संलग्न है। यह समझना महत्वपूर्ण है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में राजनीतिक परिदृश्य वर्तमान में आत्मप्रतिबिंब की गहन प्रक्रिया से गुजर रहा है। आत्मनिरीक्षण की यह अवधि अंतर्राष्ट्रीय सगाई के लिए एक उपन्यास दृष्टिकोण के लिए मार्ग प्रशस्त कर सकती है। इस विकसित रणनीति के हिस्से के रूप में सहयोगियों के साथ साथ पारंपरिक गठबंधनों से परे फैली भागीदारी का पता लगाने की इच्छा के साथ साथ सहयोगियों के साथ साथ जिम्मेदारियों को अधिक समान रूप से साझा करने पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। एक वैश्विक स्तर पर प्रभावी समाधानों के लिए यह खोज सहकारी ढांचे के पुनर्मूल्यांकन को प्रोत्साहित करती है, एक नए प्रकार के प्लुरलिज्म के चारों ओर चर्चा को प्रेरित करती है जो भविष्य में अन्य देशों के साथ अमेरिका के साथ बातचीत को फिर से परिभाषित कर सकती है। आज हम दुनिया में जो परिवर्तनों का निरीक्षण करते हैं, उनमें से एक प्राथमिक बलों में से एक निस्संदेह चीनी शक्ति का उदय है। इस महत्वपूर्ण घटना को तीन अलग अलग अभी तक परस्पर जुड़े आयामों में विच्छेदित किया जा सकता है, जो पूरी तरह से परीक्षा का वारंट करते हैं। पहला पहलू क्षेत्रों की एक भीड़ में चीन की क्षमताओं की उल्लेखनीय वृद्धि है, जो आश्चर्यजनक से कम नहीं है। हम एक विस्तार देख रहे हैं जो प्रौद्योगिकी, सैन्य शक्ति, आर्थिक प्रभाव और सांस्कृतिक पहुंच को फैलाता है, जो चीन के वैश्विक कद में पर्याप्त वृद्धि को दर्शाता है। दूसरे आयाम में चीन की सत्ता के प्रक्षेपण में एक उल्लेखनीय बदलाव शामिल है, जो 2009 के आसपास तेज करना शुरू कर दिया और वर्ष 2012 के बाद और भी अधिक गति प्राप्त की। यह विकास एक रणनीतिक पुनर्निर्देशन को दर्शाता है, जिसने चीन को अपने अंतर्राष्ट्रीय व्यवहारों में अधिक मुखर हो गया है, लगातार साथ संलग्न है।
अन्य राष्ट्रों और क्षेत्रों को इसके प्रभाव का विस्तार करने के लिए। तीसरा पहलू जो विशेष रूप से वैश्विक महामारी के दौरान स्पष्ट हो गया, विश्व अर्थव्यवस्था में चीन की महत्वपूर्ण भूमिका पर प्रकाश डाला गया। राष्ट्रों की परस्पर संबंध तेजी से स्पष्ट हो गई है। चीन वैश्विक आपूर्ति श्रृंखलाओं और आर्थिक स्थिरता में एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी के रूप में उभर रहा है। इन रुझानों की जांच अलगाव में नहीं की जानी चाहिए, क्योंकि उनका अंतरसंबंध अन्य देशों और क्षेत्रों के लिए व्यापक निहितार्थ प्रदान करता है। सामूहिक रूप से उन्होंने वैश्विक स्तर पर आर्थिक और रणनीतिक दोनों प्रतिमानों में एक महत्वपूर्ण वास्तविकता को उकसाया है, जो मौलिक रूप से परिदृश्य को गहन तरीके से बदल रहा है। वर्तमान युग की प्रमुख वैश्विक शक्ति के रूप में संयुक्त राज्य अमेरिका कई आयामों में इन चल रहे परिवर्तनों से खुद को काफी प्रभावित करता है। इसके अतिरिक्त इन बदलावों ने वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय आदेश, साझा वैश्विक संसाधनों के प्रबंधन और मौलिक रूप से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की गतिशीलता को संपूर्ण रूप से नियंत्रित करने वाले स्थापित नियमों और प्रथाओं पर काफी प्रभाव डाला है। यह शायद ही अप्रत्याशित है कि इन विकासों के संचयी प्रभावों को विशिष्ट राष्ट्रीय हितों के लिए उनके रणनीतिक शोषण द्वारा बढ़ाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर चीन को प्रदर्शित करने वाला सुसंगत दृष्टिकोण एक गहरी परस्पर जुड़े विश्वदृष्टि की अभिव्यक्ति के रूप में देखा जा सकता है, जो कि इसकी घरेलू प्राथमिकताओं और दृष्टिकोणों द्वारा आगे आकार दिया गया है। स्पष्ट करने के लिए यह स्थिति केवल एक और महत्वपूर्ण वैश्विक शक्ति के उद्भव के बारे में नहीं है, चाहे इसकी परिमाण की परवाह किए बिना। हम खुद को अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के एक परिवर्तनकारी युग में पाते हैं, जहां चीन के पुनरुत्थान के परिणाम किसी भी बड़ी शक्ति की तुलना में अधिक गहरा प्रभाव पैदा करने के लिए तैयार हैं जो इससे पहले आए हैं। इस पारी के प्रभावों को विशेष रूप से चीन के आसपास के क्षेत्रों में स्पष्ट किया जाता है, जहां परिवर्तन सबसे अधिक महसूस किए जाते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन से जुड़े हाल के घटनाक्रमों ने वैश्विक प्रवचन के भीतर इंडो पैसिफिक अवधारणा के तेजी से उद्भव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इन घटनाओं ने स्थापित आदेश को गहराई से बाधित कर दिया है, फिर भी वे अभी तक इसे बदलने के लिए एक नया ढांचा बनाने में सफल नहीं हुए हैं। इस क्षेत्र के देश अनिच्छा से पहचानने के लिए आए हैं कि वे पूरी तरह से अमेरिकी चीन संबंधों की गतिशीलता से खुद को ढाल नहीं सकते हैं और न ही वे वैश्विक व्यापार और सुरक्षा के लिए इस संबंध के निहितार्थ के प्रति उदासीनता का एक रुख बनाए रख सकते हैं।
एक समानांतर को एक अलग, लेकिन समान रूप से एक पीढ़ी पहले यूरोप में समान रूप से परिवर्तनकारी परिदृश्य के लिए तैयार किया जा सकता है, जहां स्पष्ट भू राजनीतिक बदलाव इस क्षेत्र के बहुत कपड़े को बदल रहे थे। उस समय संयुक्त राज्य अमेरिका ने अद्वितीय प्रभाव के साथ अपनी शक्ति को मिटा दिया, जिससे यूरोप के अतीत में निहित ऐतिहासिक अनिच्छा से ऊपर उठने वाले सहयोग की एक जलवायु को बढ़ावा मिला। इसके विपरीत इंडो पैसिफिक में स्थिति अमेरिकी शक्ति पर कथित बाधाओं द्वारा आकार की है, जिसने सभी देशों को अपनी रणनीतियों और दृष्टिकोणों पर पुनर्विचार करने के लिए प्रेरित किया है। विभिन्न शिष्टाचार में दोनों संस्थाओं ने सामूहिक एकता के बारे में जागरूकता बढ़ाई है। अपने कार्यों से उन्होंने एक साथ और साझा उद्देश्य की बढ़ती भावना में योगदान दिया है। नतीजतन यह केवल स्वाभाविक था कि प्रमुख प्रतिभागियों के शक्ति, प्रभाव और कार्यों के संतुलन में इस तरह की गहन बदलाव को पूरे परिदृश्य के पुनः संयोजन की आवश्यकता होगी। दिलचस्प बात यह है कि जिन व्यक्तियों को अक्सर इस परिवर्तन के रूप में देखा जाता है, वे पूरी तरह से महसूस नहीं कर सकते हैं कि वे एक ऐसी स्थिति को नेविगेट कर रहे हैं जो समुदाय के भीतर दूसरों की सफलताओं और संघर्षों से काफी हद तक आकार ले रही है। यह गतिशील इस विकसित क्षेत्र में सभी खिलाड़ियों के अंतर संबंध को रेखांकित करता है। अधिनियम पूर्व नीति के निहितार्थ। भारत सरकार द्वारा शुरू की गई अधिनियम पूर्व नीति के दूरगामी परिणाम हैं, जो न केवल राष्ट्र बल्कि इसके पड़ोसी देशों और व्यापक क्षेत्रीय परिदृश्य को भी प्रभावित करते हैं। इस रणनीतिक दृष्टिकोण का उद्देश्य आर्थिक भागीदारी, सांस्कृतिक आदान प्रदान और सुरक्षा सहयोगों पर ध्यान केंद्रित करते हुए पूर्व और दक्षिण पूर्व एशिया के देशों के साथ भारत के संबंधों को बढ़ाना है। अधिनियम पूर्व नीति का एक महत्वपूर्ण परिणाम व्यापार और निवेश के अवसरों में वृद्धि की संभावना है। जापान, दक्षिण कोरिया और आसियान ब्लॉक के सदस्यों जैसे देशों के साथ घनिष्ठ संबंधों को बढ़ावा देकर भारत नए बाजारों में टैप कर सकता है और विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग कर सकता है, जिसमें प्रौद्योगिकी, बुनियादी ढांचा और अक्षय ऊर्जा शामिल हैं। इससे भारत के भीतर रोजगार सृजन और आर्थिक विकास हो सकता है। इसके अलावा नीति सांस्कृतिक और लोगों से लोगों की बातचीत को प्रोत्साहित करती है, जो आपसी समझ और सहयोग को मजबूत कर सकती है।
शैक्षिक आदान प्रदान, पर्यटन पहल और सांस्कृतिक कार्यक्रमों के माध्यम से भारत अपने समृद्ध विरासत को बढ़ावा दे सकता है, जबकि अपने पूर्वी भागीदारों की विविध संस्कृतियों को भी गले लगा सकता है। इसके अतिरिक्त एसीटी ईस्ट पॉलिसी क्षेत्रीय सुरक्षा और भू राजनीतिक गतिशीलता के लिए रणनीतिक निहितार्थ वहन करती है। पूर्वी एशियाई देशों के साथ जुड़कर भारत का उद्देश्य एक स्थिर और सुरक्षित क्षेत्र सुनिश्चित करने में अधिक प्रमुख भूमिका निभाना है, विशेष रूप से दक्षिण चीन सागर और अन्य पड़ोसी क्षेत्रों में बढ़ते तनाव के प्रकाश में। इसके परिणामस्वरूप रक्षा सहयोग और संयुक्त सैन्य अभ्यास हो सकते हैं जो संभावित खतरों को रोक सकते हैं। सारांश में एसीटी ईस्ट पॉलिसी आर्थिक, सांस्कृतिक और रणनीतिक आयामों को शामिल करते हुए परिणामों की एक भीड़ को लाती है। इसका सफल कार्यान्वयन भारत के अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में खड़े हो सकता है और अधिक एकीकृत और सहयोगी एशिया में योगदान दे सकता है। भारतीय और प्रशांत महासागरों के बीच ऐतिहासिक रूप से हुई आर्थिक और सांस्कृतिक गतिविधियों के व्यापक एकीकरण को उजागर करने वाले पर्याप्त मात्रा में साक्ष्य मौजूद हैं। समुद्री डोमेन अपने बहुत सार द्वारा निर्मित सीमाओं और मानव लगाए गए सीमाओं को पार करता है। सदियों के दौरान चाहे व्यापार, धार्मिक विश्वासों, लोगों की गतिशीलता, सांस्कृतिक प्रथाओं, वास्तुशिल्प स्मारकों या पारस्परिक संबंधों के संदर्भ में, यह स्पष्ट है कि समुदायों ने इन विशाल पानी को उल्लेखनीय आसानी और तरलता के साथ नेविगेट किया है। इस चल रहे एक्सचेंज ने इंटरैक्शन के एक जीवंत टेपेस्ट्री की सुविधा प्रदान की है, दोनों क्षेत्रों को समृद्ध किया है और एक साझा विरासत का निर्माण किया है जो आज भी गूंज रहा है। व्यवहार को लेबलिंग और विनियमित करने का अभ्यास इतिहास की भव्य योजना में एक अपेक्षाकृत नया विकास है। विशेष रूप से इंडो पैसिफिक क्षेत्र के विषय में आज हम जो स्पष्ट अंतर देखते हैं वह काफी हद तक उन घटनाओं के परिणामस्वरूप सामने आया है जो 1945 में ट्रांसपेरर हुई हैं। यह भेदभाव अमेरिकी प्रभाव का एक अलग निशान है जो कि प्रमुख घटनाओं और अमेरिकी हितों के आकार में है। पूर्व इस परिवर्तन को रेखांकित करने वाली प्रमुख ऐतिहासिक घटनाओं में द्वितीय विश्व युद्ध, चीन में कम्युनिस्ट विचारधारा का उदय, कोरियाई युद्ध का प्रकोप, जापान के उल्लेखनीय आर्थिक पुनरुत्थान और ट्यूमर वियतनाम युद्ध शामिल हैं।
इन महत्वपूर्ण क्षणों ने न केवल भू राजनीतिक परिदृश्य को परिभाषित किया, बल्कि आज क्षेत्र की जटिलताओं को समझने के लिए एक रूपरेखा भी स्थापित की। नतीजतन यह महत्वपूर्ण प्रभावों से पहले नहीं था कि उस थिएटर में आकार की घटनाओं को अनदेखा किया गया था, विशेष रूप से हिंद महासागर क्षेत्र से उत्पन्न होने वाले। इस संबंध में कोई पहले की अवधि के दौरान यूरोप के लिए समानताएं खींच सकता है। एक प्रमुख शक्ति की प्राथमिकताएं अपने स्वयं के उद्देश्यों के अनुरूप संपूर्ण वातावरण मोल्डिंग धारणाओं और आख्यानों को तिरछा कर सकती हैं। फिर भी यह ध्यान देने योग्य है कि हम ऐतिहासिक पैटर्न के पुनरुत्थान को देख रहे हैं, क्योंकि परिवर्तन की अपरिहार्य बल अपनी उपस्थिति को फिर से स्थापित करना शुरू कर देते हैं और पुरानी स्थिति की वापसी होती है। इंडो पैसिफिक क्षेत्र के आसपास की चर्चा कभी-कभी पुराने शीत युद्ध की मानसिकता का पालन करने के आरोपों के साथ होती है। हालांकि वास्तविकता काफी विपरीत है। यह आलोचना तब आश्चर्यजनक है जब यह विचार किया जाता है कि यह अक्सर उन लोगों से उत्पन्न होता है जो 1945 में वापस स्थापित किए गए भूराजनीतिक लाभों को बनाए रखना पसंद करते हैं। इंडो पैसिफिक की अवधारणा स्वयं एकीकरण और विविधता के आदर्शों का प्रतीक है। इसके विपरीत इस अवधारणा को अस्वीकार करना विखंडन और नियंत्रण के वातावरण को बढ़ावा देता है। इस तरह के आलोचकों का अंतर्निहित मकसद पारंपरिक शीत युद्ध के उद्देश्यों को बढ़ावा देने का एक प्रयास प्रतीत होता है, जिसका उद्देश्य राष्ट्रों के बीच एकरूपता के लिए व्यक्तिगत स्वतंत्रता और दबाव को सीमित करना है। इसके अलावा एक सरलीकृत बाइनरी लेंस के माध्यम से इंडो पैसिफिक को देखना, विशेष रूप से जब इतने सारे हित दांव पर होते हैं, वर्तमान भूराजनीतिक परिदृश्य की गहन गलतफहमी का खुलासा करता है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सात दशकों के लिए हिंद महासागर को अक्सर एक रणनीतिक बैकवाटर माना जाता था, जिसे अन्य क्षेत्रों के पक्ष में अनदेखा किया जाता था। हालांकि समकालीन समय में यह एक महत्वपूर्ण वैश्विक धमनी के रूप में उभरा है, जो मूल रूप से प्रशांत महासागर के साथ जुड़ रहा है। इंडो पैसिफिक क्षेत्र के भीतर प्रमुख शक्तियों द्वारा की गई कार्रवाई उनके सहयोगी और एकीकृत रणनीतिक दृष्टि में महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि प्रदान करती है। इसलिए जब हम केवल उनकी बयानबाजी के बजाय उनके कार्यों के आधार पर राष्ट्रों का मूल्यांकन करते हैं, तो स्थिति की एक स्पष्ट और अधिक व्यापक समझ उभरती है। अंतः अन्योन्याश्रय और अंतर्संबंध की ड्राइविंग बलों ने पुरानी अवधारणाओं और परिभाषाओं को सफलतापूर्वक पार कर लिया है।
इसके अतिरिक्त वैश्विक कॉमन्स के स्वास्थ्य और स्थिरता के बारे में बढ़ती चिंताओं ने इस बदलाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। जलवायु परिवर्तन से लेकर आर्थिक अस्थिरता तक समकालीन चुनौतियों के प्रकाश में यह साझा मूल्यों और उद्देश्यों वाले राष्ट्रों के लिए प्रभावी रूप से सहयोग करने के लिए तेजी से आवश्यक हो गया है। जब संयुक्त राज्य अमेरिका ने एकांत पथ को आगे बढ़ाने की जटिलताओं और सीमाओं को मान्यता दी, तो एकता की इस पर जोर दिया गया। इस संदर्भ में इंडो पैसिफिक क्षेत्र वैश्वीकरण द्वारा सामने लाए गए दोनों वास्तविकताओं और राष्ट्रों के बीच रणनीतिक वास्तविकता के परिणामों के एक प्रमुख उदाहरण के रूप में कार्य करता है। भारत की अधिनियम पूर्व नीति ने इस क्षेत्र के भू राजनीतिक परिदृश्य को फिर से आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। यह पहल तीन दशकों पहले से एक महत्वपूर्ण बदलाव का प्रतीक है, जब भारत ने एक अधिक उदार आर्थिक मॉडल को अपनाया, जिसने आसियान देशों और पूर्वोत्तर एशिया के साथ अपने संबंधों को मजबूत करने के लिए मार्ग प्रशस्त किया। वर्षों से यह प्रारंभिक आर्थिक जुड़ाव पहलुओं की एक व्यापक सरणी को शामिल करने के लिए विकसित हुआ है, जिसमें बढ़ी हुई कनेक्टिविटी, सहयोगी सुरक्षा उपाय, शैक्षिक आदान प्रदान और सांस्कृतिक बातचीत शामिल हैं। हालांकि फोकस के ये क्षेत्र एक दूसरे से भिन्न हैं, यह स्पष्ट है कि 1990 के दशक के बाद से इस क्षेत्र में प्रमुख खिलाड़ियों के साथ भारत के संबंध जैसे आसियान, जापान, दक्षिण कोरिया और चीन ने काफी गहराई से और राष्ट्रीय एजेंडा पर महत्व बढ़ाया है। इस गतिशील में ऑस्ट्रेलिया की भागीदारी बाद के चरण में सामने आई है, फिर भी बढ़ते राजनीतिक और सुरक्षा संरेखण ने इस साझेदारी को गहराई और महत्व के मामले में दूसरों के साथ तेजी से पकड़ने की अनुमति दी है। भारत की यात्रा, जो शुरू में एक आर्थिक मंदी की प्रतिक्रिया के रूप में शुरू हुई थी, उल्लेखनीय रूप से एक महत्वपूर्ण रणनीतिक बदलाव में विकसित हुई है। समकालीन समय में भारत व्यापार में संलग्न है, यात्रा को बढ़ावा दे रहा है और पूर्वी देशों के साथ संबंधों का निर्माण कर रहा है, क्योंकि यह स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद से अधिक मजबूत है। यह पुनरुत्थान केवल एक आधुनिक घटना नहीं है, यह एक गहरी जड़ वाले ऐतिहासिक संबंध को दर्शाता है, जिसे भारत की व्यापक समुद्री गतिविधियों में वापस पता लगाया जा सकता है, जो चीन के फुजियन तट तक पहुंच गया था। उन भाग्यशाली हैं जो अंगकोर वाट, बोरोबुदुर के राजसी मंदिरों का दौरा करने के लिए पर्याप्त हैं, या मेरे बेटे निस्संदेह इस ऐतिहासिक बंधन को दिखाने वाले स्थायी लिंक को पहचानेंगे और उनकी सराहना करेंगे।
जैसा कि हम विकसित होने वाले इंडो पैसिफिक क्षेत्र में तल्लीन करते हैं, यह स्पष्ट है कि विभिन्न नीतियों के प्रभाव चल रहे रणनीतिक प्रवचन को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। भारत के दृष्टिकोण से कई वर्षों में आसियान के नेतृत्व में संरचनाओं में लंबे समय से एकीकरण ने सभी प्रासंगिक हितधारकों के साथ एक सुसंगत और निर्बाध बातचीत को बढ़ावा दिया है। इसके अलावा, जैसा कि भारत ने उत्तरोत्तर अपने क्षितिज का विस्तार किया है, इसने न केवल आर्थिक हितों पर ध्यान केंद्रित किया है, बल्कि इसी तरह की महत्वाकांक्षाओं और लक्ष्यों को साझा करने वाले देशों के साथ राजनीतिक और सुरक्षा साझेदारी की खेती भी की है। ये भागीदारी वैश्विक प्लेटफार्मों जैसे कि जी बीस या क्षेत्रीय संस्थाओं जैसे हिंद महासागर रिम एसोसिएशन आईओआरए के रूप में प्रकट हो सकती है। दोनों में से दोनों बढ़े हुए सहयोग और सगाई के लिए मूल्यवान स्थानों के रूप में काम करते हैं। इसके अलावा तुलनीय दृष्टिकोण और मूलभूत मूल्यों वाले राष्ट्र स्वाभाविक रूप से एक साथ क्लस्टर करते हैं, गहरे संबंधों को बढ़ाते हैं। हालांकि जैसा कि पूरा क्षेत्र क्षमताओं में विभिन्न प्रकार की नई चुनौतियों और असमानताओं का सामना करता है, समान विचारधारा वाले भागीदारों के साथ संरेखित करने की ये प्रवृत्तियां तेज होने की संभावना है, जिससे साझा चिंताओं के सामने और भी अधिक मजबूत रिश्ते पैदा होते हैं। क्वाड के मूल में आश्वासन का एक महत्वपूर्ण अर्थ है, जो अपने सदस्यों के बीच विभिन्न राजनयिक संबंधों में उल्लेखनीय प्रगति से उपजा है। यह बढ़ते आराम को साझा उद्देश्यों की एक ऊंचाई की भावना से आगे बढ़ाया जाता है, विशेष रूप से क्षेत्रीय और वैश्विक दोनों चुनौतियों के जवाब में जिसमें सहयोगी प्रयासों की आवश्यकता होती है। यह स्पष्ट है कि आसानी से यह सामूहिक भावना पारस्परिक हितों और शामिल देशों के बीच कुछ साझा विशेषताओं में आधारित है। हालांकि यह सकारात्मक विकास एक वैक्यूम में नहीं हुआ, यह स्थापित अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और क्षेत्रीय संस्थाओं में निहित सीमाओं में सुधार के लिए सामना की गई लगातार बाधाओं से भी प्रेरित था। इन चुनौतियों ने प्रभावी रूप से हाथ में मुद्दों को संबोधित करने के लिए अभिनव और व्यावहारिक समाधान के लिए एक दबाव की आवश्यकता पैदा की। नतीजतन उन्होंने सहयोग और समर्थन के लिए एक रूपरेखा के रूप में क्वाड के महत्व और प्रासंगिकता को रेखांकित करने का काम किया। तीन नेकटाई की एक कथा। चतुर्भुज सुरक्षा संवाद की उत्पत्ति, जिसे आमतौर पर क्वाड के रूप में जाना जाता है, को 2004 में हिंद महासागर को मारा उस आपदा के मद्देनजर विनाशकारी सुनामी के लिए मानवीय प्रतिक्रिया के दौरान चार शामिल राष्ट्रों के प्रयासों का पता लगाया जा सकता है।
देशों ने प्रभावित क्षेत्रों को सहायता और सहायता प्रदान करने के लिए सहयोग किया। इस प्रारंभिक सहयोग के परिणामस्वरूप इन राष्ट्रों के प्रतिनिधि आगे की चर्चाओं में लगे हुए थे, जो 2007 में एक राजनयिक बैठक में समाप्त हो गए थे। हालांकि यह पहल उस समय एक औपचारिक गठबंधन में विकसित नहीं हुई थी, क्योंकि भाग लेने वाले राष्ट्रों में इच्छुक नहीं थे। प्रयास को आगे बढ़ाने के लिए आवश्यक राजनीतिक संसाधन और ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह आश्चर्य करने के लिए तार्किक है कि 2007 और 2017 के वर्षों के बीच क्या परिवर्तन हुआ। न्यूयॉर्क में क्वाड के अधिक मजबूत गठन में समापन। क्वाड का आधुनिक अवतार निश्चित रूप से अलगाव में या केवल संयोग से नहीं निकला, बल्कि यह महत्वपूर्ण विकासों की एक श्रृंखला का परिणाम है जो दशक में सामने आया। इन घटनाक्रमों में प्रमुख सदस्य राष्ट्रों की संवर्धित और पूरक क्षमताएं हैं, एक तेजी से परस्पर जुड़े भू राजनीतिक परिदृश्य और पारंपरिक ढांचे और दृष्टिकोणों को चुनौती देने के लिए एक बढ़ती इच्छा है। इन सभी कारकों ने क्वाड की पुनर्स्थापना और मजबूत होने में योगदान दिया, जिससे यह वैश्विक मंच पर एक महत्वपूर्ण इकाई बन गया। इस दशक के दौरान सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन विभिन्न महत्वपूर्ण द्विपक्षीय संबंधों में प्राप्त उल्लेखनीय उन्नति है। जबकि तीन अन्य देशों ने एक दूसरे के साथ मजबूत संबंध स्थापित किए थे, इन रिश्तों की तीव्रता ने इस समय सीमा के दौरान एक ध्यान देने योग्य वृद्धि देखी। हालांकि 2007 में जो विशेष रूप से अनुपस्थित था, वह भारत के साथ संरेखण और सहयोगात्मक प्रयासों का स्तर था जिसे 2017 तक सफलतापूर्वक विकसित किया गया था। इस प्रगति में योगदान देने वाला एक अन्य महत्वपूर्ण कारक हमारे देश में एक नेतृत्व की उपस्थिति थी जिसने वैचारिक झुकाव पर राष्ट्रीय हितों को प्राथमिकता दी थी, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के लिए एक व्यावहारिक दृष्टिकोण का प्रदर्शन। इस रणनीतिक निर्णय लेने से अधिक प्रभावी साझेदारी और विदेश नीति के उद्देश्यों में अधिक सामंजस्य की अनुमति है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की विकसित गतिशीलता तेजी से प्रमुख हो गई है, विशेष रूप से भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच संबंधों के संदर्भ में। इसकी तुलना में जापान के साथ भारत का संबंध कुछ हद तक कम है, जबकि ऑस्ट्रेलिया के साथ बातचीत ने ऐतिहासिक रूप से परिपक्व होने में अधिक समय लिया है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच संबंधों की गर्मजोशी ने केवल 2014 में हुई भारत में महत्वपूर्ण राजनीतिक बदलावों के बाद वास्तव में गति प्राप्त करना शुरू कर दिया। इन रूपांतरित रिश्तों की कथा की जांच करने में कोई भी क्वाड गठबंधन के तेजी से उद्भव में योगदान करने वाले कारकों को उजागर कर सकता है।
अमेरिका के साथ भारत की सगाई की तुलना में, जिसमें विभिन्न क्षेत्रों में कुछ ताकतें थीं, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ संबंध गहराई और चौड़ाई दोनों में विशेष रूप से सीमित थे। जबकि अमेरिकी संबंध को सार्थक आदान प्रदान और आम तौर पर मजबूत, हालांकि बारीक सहयोग की विशेषता थी, फिर भी यह बाधाओं और बाधाओं के अपने स्वयं के सेट का सामना करना पड़ा जो अधिक व्यापक बातचीत को रोकता था। इस प्रकार, जैसा कि हम इन रिश्तों को विच्छेदित करते हैं, यह स्पष्ट हो जाता है कि प्रेरणा और ऐतिहासिक संदर्भ क्षेत्र में साझेदारी के वर्तमान परिदृश्य को समझने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पिछले दस वर्षों में अपने क्वाड पार्टनर्स के साथ भारत की बातचीत में काफी गहराई से और विविध क्षेत्रों में विविधता आई है। इस विस्तार ने इन देशों के साथ एक व्यापक जुड़ाव की सुविधा प्रदान की है, जो आपसी हित के कई क्षेत्रों में सहयोग की अनुमति देता है। प्रत्येक साझेदारी ने विशिष्ट संदर्भों के आधार पर अद्वितीय चुनौतियों और अवसरों को लाया। हालांकि जैसे जैसे ये सहयोग आगे बढ़ता गया और गति विकसित हुई, एक साझेदारी से प्राप्त अंतर्दृष्टि और अनुभव दूसरों को बढ़ाने और प्रगति करने में अमूल्य साबित हुए। सीखे गए पाठों को साझा करने से भारत ने अपने क्वाड सहयोगियों के साथ अधिक सामंजस्यपूर्ण और गतिशील संबंध को प्रभावी ढंग से बढ़ावा दिया है। अमेरिका का एक पुनरावृत्ति हमारे अतीत को गले लगाना। अमेरिका को फिर से खोजने की अवधारणा इसके साथ इस विशाल राष्ट्र के समृद्ध और बहुमुखी इतिहास में गहराई से डीलिंग की धारणा को वहन करती है। यह व्यक्तियों को विविध सांस्कृतिक आख्यानों, जीवंत परिदृश्य और उन लोगों द्वारा छोड़ी गई विरासत का पता लगाने और उनकी सराहना करने के लिए आमंत्रित करता है जो हमारे सामने आए थे। यह यात्रा पहचान और उद्देश्य की एक नई भावना को प्रेरित कर सकती है, क्योंकि हम अपनी साझा विरासत के परीक्षणों और विजय के माध्यम से सीखे गए मूल्यों और पाठों पर प्रतिबिंबित करते हैं। अपने अतीत के साथ जुड़कर हमें अमेरिकी भावना को आकार देने वाले अनुभवों के असंख्य के लिए समझ और सम्मान के लिए एक मजबूत, अधिक एकीकृत भविष्य को समझने का अवसर प्रदान किया जाता है। इस रीडिस्कवरी में लिया गया प्रत्येक कदम केवल एक पूर्वव्यापी नज़र नहीं है, बल्कि आगे की पीढ़ियों के लिए विकास और एकता के लिए एक शक्तिशाली उत्प्रेरक है। चलो संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच संबंधों की जांच करके शुरू करते हैं।
इस साझेदारी के वर्तमान चरण का पता वर्ष 2000 में राष्ट्रपति बिल क्लिंटन की महत्वपूर्ण यात्रा के लिए किया जा सकता है। जबकि उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत के परमाणु परीक्षणों से राजनीतिक नतीजे के प्रबंधन की पृष्ठभूमि को स्वीकार करना महत्वपूर्ण है, इस विकसित संबंध के पीछे की सच्ची ताकत एक तेजी से परस्पर जुड़े वैश्विक परिदृश्य में प्रस्तुत अवसरों की पारस्परिक मान्यता थी। इस निर्णायक क्षण पर जोर देना महत्वपूर्ण है क्योंकि यह इस तथ्य को रेखांकित करता है कि भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका दोनों ने अपने सहयोग को बढ़ाने के लिए चुना, ऐसा करने के अंतर्निहित लाभों को पहचानते हुए। यह विशेष अवधि डॉट कॉम युग के उदय और एच एक बी वीज़ा की प्रमुखता के साथ हुई, जिसने दोनों देशों के बीच कुशल प्रतिभा के आंदोलन की सुविधा प्रदान की। इस समय के दौरान अमेरिकी प्रभाव वैश्विक मंच पर अत्यधिक मजबूत था, जो किसी भी पारंपरिक शक्ति के संतुलन प्रवचन की प्रासंगिकता को कम करता था। इसके बजाय यह भारत की बढ़ती आर्थिक समृद्धि, प्रतिभाशाली व्यक्तियों की आमद और विश्व मंच पर इसकी विस्तारित उपस्थिति थी, जिसने इसे अमेरिकी नीति निर्माताओं की नज़र में एक अधिक आकर्षक भागीदार के रूप में तैनात किया। अंतःहितों और आकांक्षाओं के इस अभिसरण ने दोनों देशों के बीच एक मजबूत और स्थायी संबंधों की नींव रखी। कई मामलों में इस विशेष संबंध का विकास एक पूर्वानुमानित विकास था, विशेष रूप से शीत युद्ध के युग की प्रतिबंधात्मक गतिशीलता कम होने लगी। यह इंगित करना महत्वपूर्ण है कि कुछ व्यक्तियों का प्रस्ताव है कि इन कनेक्शनों में आंतरिक मूल्य का अभाव है और इसके बजाय अन्य राष्ट्रों या संस्थाओं के खिलाफ उद्देश्य होना चाहिए। इस तरह के दावे एक रणनीतिक हेरफेर के रूप में काम करते हैं, जिसका उद्देश्य साझेदारी और क्वाड के बड़े ढांचे दोनों को कम करना है। यह परिप्रेक्ष्य और भी अधिक बहस योग्य है कि जो लोग इन आरोपों को आगे बढ़ाते हैं, उन्होंने पहले संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ अपने स्वयं के जुड़ाव पर पूंजी लगाई है, जब यह उनके लिए फायदेमंद था। स्पष्ट रूप से किसी भी विश्लेषण या निर्णय जो निहित स्वार्थ वाली पार्टी से आता है, उसे संदेह और इसके प्रेरणाओं के बारे में जागरूकता के साथ व्याख्या की जानी चाहिए। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच संबंधों के विकास ने राष्ट्रपति बुश के कार्यकाल के दौरान एक महत्वपूर्ण त्वरण देखा। इस प्रशासन ने आश्चर्यजनक रूप से माना कि मौजूदा परमाणु बाधाएं दोनों देशों के बीच एक गहरी और अधिक सार्थक साझेदारी को बनाने के लिए एक पर्याप्त बाधा थी। इस बिंदु तक एक ऐसे रिश्ते की खेती करने के लिए दोनों पक्षों पर एक साझा इच्छा थी जो ऐतिहासिक बोझों से अधिक पारंपरिक और रहित थी जो पहले प्रगति में बाधा थी।
नतीजतन दोनों देशों ने इस लक्ष्य को अटूट दृढ़ संकल्प के साथ आगे बढ़ाया, इस परिवर्तन के साथ घरेलू राजनीतिक बाधाओं को प्रभावी ढंग से नेविगेट किया। इसके साथ ही इस युग को संयुक्त राज्य अमेरिका के आधिकारिक अध्ययनों की एक श्रृंखला द्वारा चिह्नित किया गया था, जिसने भारत के विशाल मानव संसाधन और बौद्धिक पूंजी के वैश्विक महत्व को तेजी से रेखांकित किया। इस पृष्ठभूमि के बीच कई सहकारी पहलों ने दोनों देशों के बीच एक सकारात्मक और सहयोगी माहौल को बढ़ावा देते हुए कर्षण प्राप्त करना शुरू कर दिया। रक्षा, नागरिक उड्डयन, वैज्ञानिक और तकनीकी प्रयासों, व्यापार संबंधों और समग्र गतिशीलता सहित विभिन्न क्षेत्रों में यह बोझिल साझेदारी स्पष्ट हो गई। प्रत्येक राष्ट्र की ताकत की राजनीतिक इच्छा शक्ति और पारस्परिक मान्यता के संयोजन ने एक मजबूत और गतिशील गठबंधन के लिए आधार तैयार किया। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच परमाणु समझौते के विजयी अंतिम रूप से विभिन्न क्षेत्रों में गहरी सहयोगी पहल के लिए नए रास्ते खोल दिए हैं। यह देखना उल्लेखनीय है कि लगातार पांच अमेरिकी राष्ट्रपति प्रत्येक अपनी अलग विचारधाराओं और दृष्टिकोणों के साथ भारत के साथ संबंधों को बढ़ाने के एक सामान्य उद्देश्य के साथ आए हैं। यह संरेखण राजनयिक परिदृश्य में एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुआ है। इसी तरह भारत ने भी इस द्विपक्षीय संबंध को मजबूत करने के लिए एक सुसंगत प्रतिबद्धता बनाए रखी है। नतीजतन जो एक बार विवादों की विशेषता थी और एक निश्चित डिग्री की एक डिग्री नाटकीय रूप से बदल गई है, एक अधिक सहकारी और गतिशील साझेदारी में विकसित हो रही है। पिछले दस वर्षों से हमने एक महत्वपूर्ण बदलाव देखा है जिसे विभिन्न लेसों के माध्यम से देखा जा सकता है। इस परिवर्तन के सबसे स्पष्ट मार्करों में से एक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है, जिसने पिछले पंद्रह वर्षों में उल्लेखनीय पांच गुना वृद्धि का अनुभव किया है। जबकि निवेश को मापना कुछ हद तक अधिक जटिल और कम सीधा हो सकता है, जब यह राष्ट्रीय स्तर पर इसे परिभाषित करने की बात आती है, तो इस बात से कोई इनकार नहीं करता है कि इस समय सीमा के दौरान भी इसने काफी वृद्धि देखी है। इसके अतिरिक्त कुशल पेशेवरों का प्रवाह एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, विशेष रूप से प्रौद्योगिकी राष्ट्रों के बीच कनेक्शन का एक केंद्रीय घटक बन गया है। वास्तव में इन दोनों देशों के बीच स्थानांतरित करने के इच्छुक तकनीकी पेशेवरों को दिए गए एच माइनस एक बी वीज़ा की संख्या पिछले डेढ़ दशक में लगभग दोगुनी हो गई है। इसी तरह की नस में विदेशों में शिक्षा देने वाले भारत के छात्रों की आमद में काफी वृद्धि हुई है, जो प्रौद्योगिकी और शिक्षा के दायरे में विनिमय और सहयोग की व्यापक प्रवृत्ति का संकेत देती है।
विभिन्न क्षेत्रों में प्रगति को अक्सर रणनीतिक विकल्पों और औपचारिक समझौतों के माध्यम से निर्धारित किया जा सकता है। एक ऐसे राष्ट्र के उल्लेखनीय परिवर्तन पर विचार करें जिसने लगभग 40 वर्षों तक किसी भी अमेरिकी रक्षा उपकरण का अधिग्रहण नहीं किया था, 1965 से लेकर हाल ही में तक, फिर भी अब एक बेड़ा है जिसमें सी माइनस एक सौ तीस, सी माइनस सत्रह और पी माइनस आठ विमान शामिल हैं, साथ ही अपाचे के साथ चिनूक और एम एच साठ आर हेलीकॉप्टर। यह संक्रमण उनकी रक्षा क्षमताओं में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर का संकेत देता है। हालांकि सैन्य हार्डवेयर के व्यापार से परे इस साझेदारी के सुरक्षा पहलू का मूल्यांकन करना आवश्यक है। संयुक्त सैन्य अभ्यासों में नीतियों और भागीदारी का आदान प्रदान उनके संबंधों में एक गहरे विकास को दर्शाता है, जैसा कि सहयोग को बढ़ाने के उद्देश्य से कई समझौतों द्वारा स्पष्ट किया गया है। आज के फ्रेमवर्क और चर्चाओं में आतंकवाद रोधी प्रयास, साइबर सुरक्षा उपाय, जलवायु परिवर्तन की पहल और ऊर्जा नीतियों सहित विषयों की एक व्यापक सरणी शामिल हैं। इसके अतिरिक्त सहयोग अंतरिक्ष अन्वेषण, सार्वजनिक स्वास्थ्य, शिक्षा और घरेलू सुरक्षा जैसे स्थानों तक फैली हुई है, जो उनके गठबंधन के व्यापक दायरे को उजागर करती है। 2014 के बाद से ध्यान में एक महत्वपूर्ण बदलाव आया है, केवल सहयोग के लिए विशाल क्षमता को सक्रिय रूप से महसूस करने के लिए बाधाओं को दूर करने से विकसित हो रहा है। इस संदर्भ में 2023 में संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रधानमंत्री मोदी की राज्य यात्रा भारत यू डॉट एस के विकास में एक महत्वपूर्ण क्षण का प्रतिनिधित्व करती है। संबंध सहयोग के लिए एजेंडा व्यापक हो गया है, प्रमुख वैश्विक चर्चाओं के लिए तेजी से प्रासंगिक हो गया है, जो इस साझेदारी में की गई उल्लेखनीय प्रगति को उजागर करता है। जेट इंजन विकास और अर्धचालक उद्योग में संयुक्त प्रयासों के लिए प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के बारे में हाल के समझौते केवल व्यक्तिगत रूप से महत्वपूर्ण नहीं हैं, वे रिश्ते में एक गहरे परिवर्तन का भी प्रतीक हैं। अमेरिकी व्यवसाय भारत के बारे में अपने ऐतिहासिक संदेह को कम करने लगे हैं, जबकि अमेरिकी सेना एक ढांचे के भीतर काम करने के लिए अनुकूल है जो स्थापित गठबंधनों पर भरोसा नहीं करता है। इसके अतिरिक्त संयुक्त राज्य अमेरिका में रणनीतिक समुदाय भारत के महत्व की अधिक बारीक प्रशंसा प्राप्त कर रहा है, क्योंकि तकनीकी क्षेत्र भारतीय समकक्षों के साथ निकट सहयोग के लाभों को मान्यता देता है।
कुल मिलाकर यह स्पष्ट है कि यह द्विपक्षीय संबंध एक नए स्तर पर चढ़ गया है, एक अधिक गतिशील और सहकारी चरण को चिन्हित करता है जो न केवल शामिल राष्ट्रों को प्रभावित करने का वादा करता है, बल्कि व्यापक अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य को भी प्रभावित करता है। जबकि दोनों देशों के बीच संबंधों में महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए हैं, कुछ ऐतिहासिक अंतरों को याद रखना महत्वपूर्ण है जिन्होंने उनकी बातचीत को आकार दिया है। ये पिछले विचलन मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं जो भविष्य की कूटनीति को अधिक प्रभावी ढंग से मार्गदर्शन करने में मदद कर सकते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच तनाव का एक बड़ा हिस्सा भारतीय उपमहाद्वीप पर लंबे समय से अमेरिकी परिप्रेक्ष्य से उपजा है, जो भारत और पाकिस्तान को इंटरलिंक के रूप में देखने की प्रवृत्ति की विशेषता है, जिसे अक्सर एक हाइफन संबंध के रूप में संदर्भित किया जाता है। इस परिप्रेक्ष्य ने ऐतिहासिक रूप से अमेरिकी नीतियों और उनके द्विपक्षीय मुद्दों को मध्यस्थ करने के प्रयासों को प्रभावित किया है। इसके सबसे शानदार उदाहरणों में से एक अपेक्षाकृत उदार रुख था, जो संयुक्त राज्य अमेरिका ने 1980 और 1990 के दशक के दौरान पाकिस्तान के परमाणु प्रयासों की ओर अपनाया था, जो इस दृष्टिकोण की चरम अभिव्यक्ति का प्रतिनिधित्व करता था। इसके अलावा अफगानिस्तान में अमेरिकी सैन्य उपस्थिति ने क्षेत्रीय गतिशीलता की नई परतों को पेश किया है, जो अक्सर अमेरिकी भारत साझेदारी के साथ संघर्ष करते हैं। इन जटिलताओं को समझना महत्वपूर्ण है क्योंकि दोनों राष्ट्र अधिक समृद्ध और सहकारी भविष्य को बढ़ावा देते हैं। इसके अतिरिक्त संयुक्त राज्य अमेरिका का अंतर्राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य अक्सर सुरक्षा और आर्थिक प्राथमिकताओं से अलग हो जाता है, जो भारत प्रिय रखता है। यहाँ तक कि परमाणु मामलों के संबंध में 2005 में दिए गए समझौते ने इस क्षेत्र के भीतर अधिक कठोर अमेरिकी रुख को पूरी तरह से समाप्त नहीं किया। यह काफी समझ में आता है कि दो सहयोगियों के विश्वदृष्टि, नीति ढांचे और राजनयिक दृष्टिकोण एक पूरी तरह से विकसित राष्ट्र है और दूसरा अभी भी विकास की प्रक्रिया में है, कई सामाजिक आर्थिक मुद्दों पर काफी भिन्न होगा। इसके अलावा यह उम्मीद की जानी थी कि एक प्रमुख और प्रिस्क्रिप्टिव राजनीतिक प्रणाली कभी-कभी एक ऐसे समाज के साथ टकराएगी जो अपनी संप्रभुता और आत्मनिर्णय पर एक मजबूत जोर देती है।
यह सच है कि कुछ विशेषताओं के संयोजन ने वर्ष 2013 और 2014 के दौरान संबंधों के लिए कठिनाइयों को जन्म दिया। हालांकि चल रहे संरचनात्मक परिवर्तनों और विभिन्न नीतियों के आसपास आशावाद की एक नई भावना के साथ शामिल राष्ट्र अपनी साझेदारी को फिर से शुरू करने और इसे वापस करने में कामयाब रहे। विकास और सहयोग का मार्ग। जबकि दोनों देश निश्चित रूप से अपने मतभेदों से जूझते रहते हैं, जो कि विशेष रूप से स्थानांतरित हो गया है, वह आम जमीन की तलाश करने और साझा लाभों की दिशा में काम करने के लिए उनकी तत्परता है। यह स्थिति यह उदाहरण देती है कि वर्तमान घटनाक्रमों की एक ग्रहणशील और विचारशील पावती कैसे प्रभावी रूप से पहले से मौजूद संबंध को फिर से खोल और मजबूत कर सकती है। पिछले दस वर्षों में विभिन्न संस्थाओं के बीच सहयोग की सीमा और गहराई उल्लेखनीय रूप से उल्लेखनीय है। सहयोग में इस उछाल को मुख्य रूप से लीडरशिप टियर में तेजी से लगातार बातचीत के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, जिसने अधिक खुली और उत्पादक चर्चाओं को बढ़ावा दिया है। इस तरह की सगाई को कैबिनेट और उप कैबिनेट अधिकारियों के बीच नियमित संवादों के माध्यम से आगे बढ़ाया जाता है, जिससे कई क्षेत्रों में बातचीत का एक व्यापक स्पेक्ट्रम सक्षम होता है। इसके अलावा संवाद के लिए कई नए तंत्र और प्लेटफॉर्म उभरे हैं, जो गतिविधि के विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग की सुविधा प्रदान करते हैं। परिदृश्य को संस्थापक समझौतों, आधुनिक रूपरेखाओं और सहयोगी प्रयासों में ध्यान देने योग्य वृद्धि के साथ फिर से तैयार किया गया है। इसके अतिरिक्त उन क्षेत्रों में जहां प्रगति को मापा जा सकता है, जैसे कि व्यापार, विदेशी निवेश, छात्र एक्सचेंज, वीजा प्रावधान और विभिन्न आपसी आदान प्रदान, आंकड़े महत्वपूर्ण विकास और साझेदारी के एक सम्मोहक कथा को दर्शाते हैं। शुरू में एक विशिष्ट संकीर्ण फोकस के साथ एक सरल विकासवादी प्रयास के रूप में शुरू हुआ, जिसमें तेजी से विकास हुआ, साथ ही साथ अपनी आकांक्षाओं को नई ऊंचाइयों तक बढ़ा दिया। दोनों देशों के बीच सहयोगात्मक प्रयास केवल द्विपक्षीय और क्षेत्रीय इंटरैक्शन से विकसित हुए हैं, ताकि मुद्दों की एक अधिक जटिल और व्यापक रेंज शामिल हो। बहुत तथ्य यह है कि ये दोनों देश अब चतुर्भुज और त्रिपक्षीय रूपरेखाओं के भीतर सहयोग कर रहे हैं। उनके रिश्ते की गहराई और प्रगति के लिए एक वसीयतनामा है, जो उन्होंने एक साथ यात्रा की गई उल्लेखनीय दूरी को दर्शाया है।
यह उजागर करना महत्वपूर्ण है कि यह विस्तार समाज के विभिन्न क्षेत्रों से मजबूत समर्थन से लाभान्वित होता है। विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में रहने वाले भारतीय प्रवासी लोगों का प्रभाव कांग्रेस के सदस्यों के समर्थन के साथ साथ एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दोनों देशों के बीच संबंध न केवल राजनीतिक आंकड़ों द्वारा आकार दिया गया है, बल्कि कई नागरिक समाज समूहों द्वारा भी सक्रिय है, एक गतिशील वातावरण का निर्माण करता है जो तेजी से बदल सकता है और बदल सकता है। वर्तमान में उनके द्विपक्षीय संबंधों की लचीलापन दोनों देशों को अधिक बारीकी से सहयोग करने के लिए प्रेरित करता है, पूरी तरह से अपने स्वयं के राष्ट्रीय हितों का पीछा करने की सीमाओं को पार करता है। जैसे जैसे मौजूदा परिस्थितियां विकसित होती रहती हैं, भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका दोनों के लिए यह स्वीकार करना आवश्यक है कि वैश्विक मुद्दों पर उनके दृष्टिकोण को मौलिक रूप से अलग अलग अनुभवों, ऐतिहासिक संदर्भों, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि और विकास के विभिन्न चरणों द्वारा आकार दिया जाता है। भारत के दृष्टिकोण से यह समझना महत्वपूर्ण है कि संयुक्त राज्य अमेरिका एक प्रमुख वैश्विक शक्ति के रूप में अपनी भूमिका में कभी कभी उन हितों का पीछा कर सकता है जो भारत के लोगों के साथ संरेखित नहीं करते हैं। इसके अलावा ऐसे उदाहरण हो सकते हैं जहां वाशिंगटन पूरी तरह से गले नहीं लगाता है या उन मुद्दों को प्राथमिकता देता है जो भारत के लिए मायने रखते हैं। इस विचलन को अमेरिकी विचारों में भी प्राप्त होने की संभावना है, विशेष रूप से भारत के वैश्विक प्रभाव और उपस्थिति बढ़ने के कारण। इस प्रकार इस महत्वपूर्ण क्षण के दौरान आपसी विश्वास और समझ की नींव स्थापित करना तेजी से महत्वपूर्ण हो जाता है। इन दोनों देशों के बीच संबंध भविष्य में भविष्य में गहरा और अंतर्विरोध करने के लिए तैयार हैं, जिससे यह जरूरी है कि वे अपने मतभेदों को देखभाल और विचार के साथ नेविगेट करें। भोर के साथ जागृति। पिछले 20 वर्षों के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका ने जापान की क्रमिक उन्नति के साथ उल्लेखनीय परिवर्तनों का अनुभव किया। हालांकि इन घटनाक्रमों के संबंध में भारत द्वारा सामना की जाने वाली बाधाएं अलग अलग थीं। संयुक्त राज्य अमेरिका के विपरीत जापान के पास शीत युद्ध के युग के दौरान पाकिस्तान के पक्ष में एक मजबूत ऐतिहासिक प्रवृत्ति नहीं थी। हालांकि जापान पश्चिमी क्षेत्र में कई देशों की तरह अपने विदेशी संबंधों में कुछ स्तर के हाइफनेशन का प्रदर्शन किया, इसका दृष्टिकोण अमेरिका की तुलना में पाकिस्तान के साथ कम संरेखित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय रिश्तों में इस विचलन ने भारत के लिए चुनौतियों का एक अनूठा सेट किया क्योंकि इसने इस गतिशील अवधि के दौरान अपने विदेश नीति के परिदृश्य को नेविगेट किया।
ऐतिहासिक और सांस्कृतिक कारकों ने लगातार जापानी राजनीति को प्रभावित किया है, जिससे भारत के प्रति एक ध्यान देने योग्य झुकाव हो गया है। यह झुकाव भारत की समृद्ध और प्राचीन सभ्यता के लिए एक गहरे सम्मानित सम्मान से उपजा है, एक भावना जो जापान में कई के साथ प्रतिध्वनित होती है। वास्तव में द्वितीय विश्व युद्ध के तत्काल बाद के दौरान दोनों देशों के नेतृत्व के बीच राजनयिक गर्मी और ऊँट की एक महत्वपूर्ण अवधि थी। उस दौरान भारतीय विदेश नीति ने युद्ध के बाद जापान की चुनौतीपूर्ण स्थिति के लिए एक स्पष्ट समझ और सहानुभूति का प्रदर्शन किया। इसके अलावा टोक्यो ट्रिब्यूनल में जस्टिस रडबिनोर पाल की असंतोषजनक राय पर किसी का ध्यान नहीं गया। यह जापान में एक शांत प्रशंसा के साथ मिला था, जो इतिहास में एक समय के दौरान एक साथी एशियाई राष्ट्र के दृष्टिकोण के लिए सम्मान को उजागर करता है। जापान ने आधिकारिक विकास सहायता ओडीए की काफी मात्रा में भारत के सामाजिक आर्थिक उद्देश्यों का समर्थन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। पश्चिमी गठबंधन के भीतर जापान लगातार विभिन्न मामलों पर अधिक सौहार्दपूर्ण और सहायक राष्ट्रों में से एक के रूप में उभरा। हालांकि यह संबंध एक दिलचस्प विरोधाभास प्रस्तुत करता है, प्रमुख संघर्षों और मुद्दों की अनुपस्थिति एक तरह से नीतिगत चर्चाओं और जुड़ाव पर कम ध्यान केंद्रित करती है। यह गतिशील रेखांकित करता है कि कैसे साझेदारी की बहुत ताकत कभी कभी द्विपक्षीय संबंध की गहरी परतों को संबोधित करने में शालीनता का कारण बन सकती है। कई अन्य देशों के समान भारत और जापान के बीच संबंध इस दौरान भारत का सामना करने वाली परिस्थितियों से काफी प्रभावित थे। आर्थिक सहयोग के संदर्भ में जापान की भारत में ऐतिहासिक रूप से मजबूत उपस्थिति थी। हालांकि एक अनुकूल व्यावसायिक जलवायु की कमी के कारण जापानी उद्यमों ने देश में पर्याप्त पैर जमाने के लिए संघर्ष किया। नतीजतन इन कंपनियों ने दक्षिण पूर्व एशिया और बाद में चीन की ओर अपना ध्यान केंद्रित किया, जिसके परिणामस्वरूप जापान की निवेश प्राथमिकताओं की सूची में भारत की घटती प्रमुखता पैदा हुई। यहाँ तक कि उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधारों की शुरुआत के साथ जापानी व्यापार समुदाय ने काफी सावधानी के साथ इन परिवर्तनों से संपर्क किया। उन्होंने यह स्पष्ट किया कि उनके निवेश एक सक्षम वातावरण की स्थापना पर आकस्मिक थे जो उनकी अपेक्षाओं को पूरा करते थे। दोनों देशों के बीच बातचीत की सतही प्रकृति केवल व्यावसायिक लेन देन तक ही सीमित नहीं थी, इसने अन्य क्षेत्रों को भी अनुमति दी जिन्हें जापान आमतौर पर बढ़ावा देता था। इसमें शिक्षा, सांस्कृतिक आदान प्रदान और पर्यटन जैसे प्रमुख क्षेत्र शामिल थे।
एक निश्चित मिलनसार स्वर के बावजूद दोनों देशों के बीच की दूरी बनी रही, जिससे अलगाव की भावना पैदा हुई। इस दौरान राजनीतिक माहौल ने अंतराल को पाटने के लिए बहुत कम किया। शीत युद्ध के चल रहे तनाव दोनों देशों को अलग कर रहे थे, क्योंकि उन्होंने खुद को विभिन्न वैचारिक विभाजन के विरोधी पक्षों पर पाया था। इसके अलावा उन्नीस सौ बासठ में भारत की चुनौती, जब उसे चीन के साथ एक सीमा झड़प में हार का सामना करना पड़ा, तो अपनी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठा को काफी कम कर दिया। बाद की आर्थिक कठिनाइयों ने केवल नकारात्मक धारणाओं को सुदृढ़ करने के लिए काम किया, जिससे बेहतर संबंधों में बाधा उत्पन्न हुई। जीवन में ऐसे उदाहरण हैं जहां सुधार का मौका होने से पहले परिस्थितियां बिगड़ सकती हैं। यह घटना उन्नीस सौ अट्ठानवे में किए गए भारत के परमाणु परीक्षणों के मामले में विशेष रूप से स्पष्ट थी, जिसने भारत और जापान के बीच जटिल राजनयिक संबंधों को काफी अनसुना कर दिया था। ऐतिहासिक संदर्भ को ध्यान में रखते हुए यह पूरी तरह से समझ में आता है कि जापान इस तरह के एक महत्वपूर्ण विकास के लिए एक मजबूत प्रतिक्रिया के साथ जवाब देगा। हालांकि भारतीय अधिकारियों ने चकित कर दिया। हालांकि इस महत्वपूर्ण मोड़ के दौरान भारत द्वारा सामना की जाने वाली सुरक्षा चिंताओं और आवश्यकताओं के लिए जापान की स्पष्ट अवहेलना थी। इस तथ्य से स्थिति और जटिल थी कि जापान ने अपनी राष्ट्रीय रक्षा को सुरक्षित करने में संकोच नहीं किया था, जो परमाणु क्षमताओं वाले राष्ट्र के साथ एक संधि गठबंधन के लिए तैयार था। जब उस युग के जापानी नीति निर्माताओं ने सक्रिय रूप से विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय मंचों में भारत के खिलाफ एक अभियान को चुना, तो दोनों राष्ट्रों के बीच तनाव को बढ़ाते हुए तनावपूर्ण संबंध में गिरावट जारी रही। दोनों देशों के बीच संबंधों में अचानक पड़ाव ने अप्रत्याशित रूप से दोनों के लिए अपने संबंधों के महत्व और महत्व को प्रतिबिंबित करने के लिए एक मूल्यवान अवसर बनाया। चिंतन की इस अवधि ने अंततः उनके द्विपक्षीय संबंधों में एक नए अध्याय के लिए मार्ग प्रशस्त किया। जिस तरह राष्ट्रपति क्लिंटन की ऐतिहासिक यात्रा इस साझेदारी के एक पहलू को बदलने में महत्वपूर्ण थी, प्रधानमंत्री योशिरो मोरी की यात्रा ने दूसरे क्षेत्र में मजबूत कनेक्शन स्थापित करने में समान भूमिका निभाई। इसके अलावा राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ संबंधों को नई ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया, जबकि प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने जापान के साथ और भी बड़े स्तर पर व्यक्तिगत सगाई की।
दो हज़ार सात में भारतीय संसद को दिया गया the continuance of two seas शीर्षक से उनका यादगार संबोधन न केवल द्विपक्षीय संबंधों के विकास में एक महत्वपूर्ण क्षण के रूप में कार्य किया, बल्कि इस बात के लिए आधार भी रखा कि आखिरकार इंडो के रूप में क्या मान्यता प्राप्त होगी प्रशांत रणनीति। इस विकास के व्यापक संदर्भ पर विचार करना भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह इस अवधि के दौरान होने वाले परिवर्तनों की हमारी समझ में और गहराई जोड़ता है। पंद्रह साल पहले जापान ने खुद को एक अशांत और अप्रत्याशित वैश्विक परिदृश्य का सामना किया, जिसने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अपनी भूमिका और जिम्मेदारियों के एक विचारशील पुनर्मूल्यांकन की आवश्यकता थी। देश के जटिल ऐतिहासिक संदर्भ को देखते हुए इस बदलाव ने एक गहन घरेलू प्रवचन को प्रेरित किया, जो एक समाज को अपने एजेंडे का विस्तार करने और वैश्विक मुद्दों में अधिक संलग्न होने के लिए उत्सुक है। जैसा कि जापान ने अपनी अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी को मजबूत करने की मांग की, भारत एक सम्मोहक विकल्प के रूप में उभरा, विशेष रूप से भूराजनीतिक जलवायु को शीत युद्ध की बाधाओं से परे स्थानांतरित कर दिया गया। यह बढ़ती रुचि कारकों के मिश्रण से प्रेरित थी, जिसमें क्षेत्रीय संरेखण, संयुक्त राष्ट्र के भीतर बेहतर प्रतिनिधित्व के लिए एक पारस्परिक रूप से आकर्षक इच्छा और लोकतांत्रिक देशों के बीच एक प्राकृतिक रिश्तेदारी शामिल थी। नतीजतन जापान और भारत के बीच संबंध अपने स्वयं के तर्क और गतिशीलता के आधार पर विकसित होने लगे। प्रत्येक कदम के साथ सहयोग की क्षमता का विस्तार हुआ। विभिन्न क्षेत्रों में संयुक्त प्रयासों और साझेदारी के लिए नए अवसरों का अनावरण किया गया। दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संवाद ने न केवल गति प्राप्त की, बल्कि आने वाले वर्षों में मजबूत सहयोग के लिए भी वादा किया। वर्तमान में भारत और जापान के बीच राजनीतिक गतिशीलता को संदेशों के एक मजबूत और सार्थक आदान प्रदान की विशेषता है, जैसा कि 2006 के बाद से वार्षिक शिखर सम्मेलन रखने की परंपरा से स्पष्ट है। विशेष रूप से इस सहयोग ने कम होने के कोई संकेत नहीं दिखाए हैं, यहाँ तक कि साथ भी दोनों पक्षों पर नेतृत्व में परिवर्तन। वास्तव में यह निरंतर साझेदारी द्विपक्षीय संबंधों के भीतर गहरे संरचनात्मक विकास का एक महत्वपूर्ण संकेतक है, जो संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ देखे गए रुझानों के समान है। जिस तरह से दोनों राष्ट्र अपने रिश्ते को स्पष्ट करते हैं, वह भी समय के साथ विकसित हुआ है, जो एक बढ़ते गठबंधन को दर्शाता है।
हाल ही में 2014 में उनकी साझेदारी को आधिकारिक तौर पर एक विशेष रणनीतिक और वैश्विक साझेदारी के रूप में वर्गीकृत किया गया था। जबकि दोनों देशों के बीच व्यापार अपनी पूरी क्षमता तक नहीं पहुंच सकता है। 2011 में व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते सीईपीए की स्थापना के बावजूद भारत के भीतर विभिन्न क्षेत्रों में जापानी निवेशों ने दायरे और पैमाने दोनों में पर्याप्त वृद्धि का अनुभव किया है। वर्तमान में जापान भारत में विदेशी निवेश के पांचवें सबसे बड़े स्रोत के रूप में खड़ा है। इसके अलावा प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा की 2022 में भारत की यात्रा के दौरान अधिक महत्वाकांक्षी उद्देश्यों को रेखांकित किया गया था, जो आर्थिक संबंधों को गहरा करने और आने वाले वर्षों में सहयोग को बढ़ाने के लिए एक मजबूत प्रतिबद्धता का संकेत देता है। समग्र आर्थिक साझेदारी ने महत्वपूर्ण विकास और विकास देखा है, खासकर जब हम विभिन्न प्रकार के सहयोग जैसे मुद्रा स्वैप और विकास सहायता पहल की जांच करते हैं। पिछले एक दशक में आधिकारिक विकास सहायता ओडीए ने एक उल्लेखनीय वृद्धि देखी है, जो इसके पिछले आंकड़ों को दोगुना करने से अधिक है, जिसमें संवितरण 2021 से 2022 के वित्तीय वर्ष के दौरान लगभग ऑफ 328 बिलियन तक पहुंच गए हैं। कार्यान्वयन का ट्रैक रिकॉर्ड उल्लेखनीय रहा है, जिसमें भारत भर में महत्वपूर्ण शहरों में छह मेट्रो रेल प्रणालियों के सफल समापन के साथ परिवहन और बुनियादी ढांचे को बढ़ाने वाली कई अन्य महत्वपूर्ण कनेक्टिविटी परियोजनाओं के साथ। इसके अतिरिक्त जापान के दृष्टिकोण में अधिक अनुकूल अवसंरचनात्मक वातावरण को बढ़ावा देने के लिए एक ध्यान देने योग्य बदलाव आया है, जो विशेष रूप से औद्योगिक और माल ढुलाई गलियारों की स्थापना के लिए इसके समर्थन में स्पष्ट है। वर्तमान में कई क्षेत्रों में संवाद शामिल हैं, जिनमें ऊर्जा, अंतरिक्ष अन्वेषण, स्टील निर्माण, वस्त्र, स्टार्टअप्स के लिए फंडिंग, डिजिटल कौशल का विकास और अन्य लोगों के बीच स्वास्थ्य सेवाओं सहित कई क्षेत्रों में शामिल हैं। यह व्यापक जुड़ाव शामिल भागीदारों के बीच आर्थिक संबंधों और सहयोगी उपक्रमों को मजबूत करने के लिए एक मजबूत प्रतिबद्धता को इंगित करता है। मुंबई और अहमदाबाद को जोड़ने वाले हाई स्पीड रेल एंडेवर को भारत के बुनियादी ढांचे के विकास में एक प्रमुख उपक्रम के रूप में प्रतिष्ठित किया गया है। आर्थिक विकास और क्षेत्रीय एकीकरण के लिए इसके व्यापक निहितार्थों के कारण इस महत्वाकांक्षी परियोजना को यकीनन एक तकनीकी क्रांति में एक महत्वपूर्ण मील के पत्थर के रूप में देखा जा सकता है, जो मारुति सुजुकी ऑटोमोबाइल के परिवर्तनकारी प्रभावों और दिल्ली मेट्रो प्रणाली की स्थापना के समान है।
एक समान नस में, जबकि आधिकारिक विकास सहायता ओडीए सहयोग का एक लंबा इतिहास है। 2017 में एक्ट ईस्ट फोरम के गठन ने विशेष रूप से भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में कनेक्टिविटी और विकास को बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित किया है। इस पहल का उद्देश्य देश के विकास प्रक्षेपवक्र का समर्थन करते हुए एक अधिक एकीकृत और सुलभ क्षेत्र बनाना है। जो लोग जापानी संस्कृति और समाज की जटिलताओं की गहरी समझ रखते हैं, वे भारत के साथ संबंधों में की जा रही प्रगति को पहचानने और महत्व देने के लिए अधिक इच्छुक हैं। इस प्रगति के उपायों को संवेदनशील क्षेत्रों में सहयोग के विभिन्न रूपों के माध्यम से देखा जा सकता है, जो दोनों देशों के लिए महत्वपूर्ण महत्व रखते हैं। एक विशेष रूप से उल्लेखनीय उदाहरण 2016 का समझौता है, जो नागरिक परमाणु ऊर्जा पर केंद्रित है, जो दोनों देशों के बीच बढ़ते विश्वास और आराम के स्पष्ट संकेतक के रूप में कार्य करता है। इसके अतिरिक्त रक्षा और सुरक्षा के क्षेत्र में समझौतों और समझ की चल रही श्रृंखला को अनदेखा नहीं किया जा सकता है। 2014 में लैंडमार्क डिफेंस सहयोग समझौते के साथ शुरू, इसके बाद के समझौतों ने त्वरित उत्तराधिकार में पीछा किया, जिसमें 2015 में सैन्य उपकरण और सूचना संरक्षण के हस्तांतरण, 2018 में नौसेना सहयोग और 2020 में पारस्परिक आपूर्ति और सेवाओं के लिए एक रूपरेखा शामिल है। ये रक्षा नीति सैन्य कर्मचारियों के बीच समर्पित संवादों और द्विपक्षीय और बहुपक्षीय सैन्य अभ्यासों द्वारा पूरक परिचालन तालमेल को बढ़ाते हुए एक्सचेंजों को समर्पित किया गया है। इसके अलावा संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ अपनी साझेदारी के समान भारत ने 2019 में जापान के साथ दो प्लस दो मंत्री की बैठकों की शुरुआत की, जिसमें एक महत्वपूर्ण स्तर का राजनयिक सगाई हुई। नतीजतन द्विपक्षीय संबंधों में यह बढ़ती आराम सिर्फ दो देशों से परे बढ़ने लगा है, जो अन्य सहयोगियों के साथ सहयोग को शामिल करने के लिए अपने दायरे को व्यापक बना रहा है, जो संयुक्त राज्य अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के साथ एक पूर्वानुमानित तरीके से शुरू होता है। यह विकास बताता है कि भारत और जापान के बीच साझेदारी न केवल मजबूत होती जा रही है, बल्कि क्षेत्रीय गतिशीलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए भी तैयार है। साहचर्य की एक नई भावना को बढ़ावा देना। आज की तेजतर्रार दुनिया में वास्तविक कनेक्शन और रिश्तों की आवश्यकता कभी भी अधिक महत्वपूर्ण नहीं रही है। एक नई मैटिशिप का निर्माण सिर्फ दोस्ती को बनाने से परे है, इसमें विश्वास, समझ और पारस्परिक समर्थन द्वारा विशेषता एक बंधन बनाना शामिल है।
यह यात्रा अक्सर खुले संचार के साथ शुरू होती है, जहां व्यक्ति अनुभव और रुचियों को साझा करते हैं, जिससे उन्हें सामान्य जमीन खोजने की अनुमति मिलती है। समय के साथ साझा गतिविधियां और अनुभव रिश्ते को गहरा कर सकते हैं, परिचितों को मूल्यवान दोस्तों में बदल सकते हैं। अंततः एक नई मैटिशिप की स्थापना हमारे जीवन को समृद्ध करती है, जो समर्थन का एक नेटवर्क प्रदान करती है, जो भावनात्मक कल्याण और व्यक्तिगत विकास में योगदान देता है। इस यात्रा को गले लगाने से स्थायी कनेक्शन हो सकते हैं, जो हमारे जीवन की समग्र गुणवत्ता को बढ़ाते हैं। हाल के वर्षों में सबसे उल्लेखनीय रिश्तों में से एक जो विकसित हुआ है, वह यह है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच इस साझेदारी ने उल्लेखनीय प्रगति की है, जल्दी से उस अंतर को कम कर दिया है जो पहले से मौजूद था जब भारत के अपने अन्य क्वाड समकक्षों के साथ बातचीत की तुलना में। संयुक्त राज्य अमेरिका और जापान के साथ अनुभवों के समान उन्नीस सौ अट्ठानवे में किए गए परमाणु परीक्षणों का राजनयिक संबंधों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा और उन संबंधों को पूरा करने की दिशा में यात्रा कुछ भी थी, लेकिन सीधा था। फिर भी ऑस्ट्रेलिया के साथ संबंध ने चुनौतियों का अपना अलग सेट प्रस्तुत किया। यह भारत की राजनयिक प्राथमिकताओं के बारे में काफी कुछ बता रहा है कि राष्ट्र के लिए एक प्रधानमंत्री से अपनी पहली यात्रा को देखने के लिए देश के लिए स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद पूरे दो दशकों लग गए, जिसे उन्नीस सौ अड़सठ में इंदिरा गांधी द्वारा किया गया था। यह ऐतिहासिक जटिलताओं और क्रमिक विकास दोनों पर प्रकाश डालता है। समय के साथ भारत के विदेशी संबंधों में, विशेष रूप से ऑस्ट्रेलिया के साथ। कई मामलों में ऑस्ट्रेलिया को अक्सर एंग्लोस्फीयर के भीतर राष्ट्रों के बीच सबसे दूरस्थ भागीदार के रूप में देखा गया है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए एक परिप्रेक्ष्य को अपनाने के लिए लग रहा था जब यह भारत के पूर्व में उत्पन्न होने वाले मामलों में आया था, साथ ही साथ पश्चिमी क्षेत्रों से संबंधित मुद्दों पर यूनाइटेड किंगडम के रुख को दर्शाता है। हालांकि इस स्पष्ट दूरी के बावजूद कॉमनवेल्थ द्वारा प्रदान की गई संरचना ने रक्षा, व्यापार, प्रशिक्षण और शिक्षा जैसे पहलुओं को शामिल करते हुए क्षेत्रों की एक विस्तृत श्रृंखला में लगातार बातचीत की सुविधा प्रदान की। यह संबंध हालांकि महत्वपूर्ण था, विशेष रूप से हाई प्रोफाइल नहीं था और वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे के आसपास गर्मी में उल्लेखनीय कमी का अनुभव किया।
इस अवधि के दौरान ऑस्ट्रेलिया ने निरस्त्रीकरण पर सम्मेलन के एक विशेष सत्र के लिए कॉल शुरू करके एक सक्रिय भूमिका निभाई। इस प्रयास का समापन संयुक्त राष्ट्र महासभा उंग के भीतर एक संकल्प के सह प्रायोजन में हुआ, जिसने भारत के परमाणु हथियारों के परीक्षणों की स्पष्ट रूप से निंदा की। अधिक गंभीर रूप से, इन विकासों की प्रतिक्रिया के रूप में ऑस्ट्रेलिया ने अपने रक्षा सहयोग समझौतों को निलंबित करने और आधिकारिक आदान प्रदान को रोकने का फैसला किया। इस स्थिति की गतिशीलता उस परिदृश्य की काफी याद दिलाती थी जो उसी युग के दौरान जापान के साथ सामने आया था। दोनों पक्षों को अपने तनाव और टकराव की स्थिति से दूर जाने में काफी समय लगा, जिसमें 1999 में उप प्रधानमंत्री टिम फिशर की यात्रा के साथ मोड़ था, जिसे बेहतर संबंधों के लिए उत्प्रेरक के रूप में देखा जा सकता है। कई मामलों में ऑस्ट्रेलिया ने पहल की और अपने राजनयिक संबंधों को पूरा करने में जापान की तुलना में अधिक तेजी से आगे बढ़े। यह स्पष्ट रूप से ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्री अलेक्जेंडर डाउनर और प्रधानमंत्री जॉन हॉवर्ड से महत्वपूर्ण यात्राओं के माध्यम से चित्रित किया गया था, जिन्होंने क्रमशः 2000 के मार्च और जुलाई में जापान की यात्रा की थी। सामान्य स्थिति की स्थिति में यात्रा ने प्रगति की एक स्थिर गति का अनुभव किया, जिसे 2005 के परमाणु समझौते के अनुकूल परिणामों से अतिरिक्त बढ़ावा मिला। हालांकि दुर्भाग्यपूर्ण सच्चाई यह थी कि न तो राष्ट्र नई ऊंचाइयों पर अपने रिश्ते को ऊंचा करने के लिए आवश्यक राजनीतिक ध्यान केंद्रित करने के लिए तैयार था। भारतीय दृष्टिकोण से एक लगातार विश्वास था कि ऑस्ट्रेलिया उपमहाद्वीप के भीतर अपने संबंधों को अलग करने या व्यापक क्षेत्र में एक सक्रिय रुचि दिखाने में विफल रहा था, खासकर जब संयुक्त राज्य अमेरिका और यहाँ तक कि जापान द्वारा प्रदर्शित की गई ध्यान की तुलना में। नतीजतन लगभग एक और दशक के लिए द्विपक्षीय संबंधों की उन्नति मुख्य रूप से नागरिक समाज और बाजार की गतिशीलता के प्रयासों से प्रेरित थी। यह तब तक नहीं था जब तक कि 2014 में ऑस्ट्रेलिया से प्रधानमंत्रियों टोनी एबट और भारत से नरेंद्र मोदी की पारस्परिक यात्राएं नहीं थीं कि सहयोग के लिए लंबे समय से प्रतीक्षित दरवाजे आखिरकार खुले में स्विंग करने लगे। इन संबंधों का तेजी से विकास, विशेष रूप से एक बार राजनीतिक नेतृत्व सक्रिय रूप से शामिल हो गया, दोनों देशों के बीच संरचनात्मक अभिसरण की महत्वपूर्ण डिग्री पर प्रकाश डालता है। इस सहयोग को चलाने वाली प्रेरणाएं भारत द्वारा जारी ऑस्ट्रेलिया इकोनॉमिक स्ट्रेटेजी के साथ ऑस्ट्रेलिया द्वारा निर्मित India economic strategy to 2035 inch report में पूरी तरह से विस्तृत हैं।
ये दस्तावेज एक आशाजनक व्यापार क्षमता को प्रकट करते हैं जो डॉलर 20 बिलियन से अधिक है, साथ ही लगभग 25 बिलियन डॉलर के अनुमानित निवेशों के साथ सभी को एक मुक्त व्यापार समझौते के माध्यम से दोहन किया जा सकता है जो पहले से ही अपने प्रारंभिक चरण में प्रवेश कर चुका है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया भारतीय छात्रों के लिए एक प्रमुख गंतव्य के रूप में कार्य करता है, उनकी संख्या अब एक लाख से अधिक है। यह बढ़ता शैक्षिक विनिमय दोनों देशों के बीच संबंधों में सकारात्मक योगदान देता है। ऑस्ट्रेलिया में भारतीय समुदाय दूसरे सबसे तेजी से विस्तारित जातीय समूह के रूप में मान्यता प्राप्त है, दोनों समाजों के लिए एक महत्वपूर्ण संपत्ति के रूप में कार्य करता है। उनकी उपस्थिति और योगदान सांस्कृतिक और आर्थिक परिदृश्य को बढ़ाते हैं, जो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच विकसित होने वाली साझेदारी को और अधिक मजबूत करता है। सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन राजनीति और रणनीति के अखाड़ों के भीतर निर्विवाद रूप से हुए हैं। राष्ट्रों के बीच संरेखण में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है, मुख्य रूप से क्षेत्र की स्थिरता, समृद्धि और सुरक्षा के बारे में साझा चिंताओं से ईंधन दिया गया है। वैश्विक वस्तुओं में बढ़ते घाटे के जवाब में भारत और ऑस्ट्रेलिया ने न केवल द्विपक्षीय स्तर पर बल्कि बड़े अंतर्राष्ट्रीय ढांचे के भीतर भी सहयोग करने के लिए सक्रिय कदम उठाए हैं। यह सहयोग अंतर्राष्ट्रीय कानून को बनाए रखने और एक नियमाधारित वैश्विक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए उनकी पारस्परिक प्रतिबद्धता पर प्रकाश डालता है। जबकि भारत और ऑस्ट्रेलिया ऐतिहासिक रूप से आसियान के नेतृत्व वाली पहल, कॉमनवेल्थ और हिंद महासागर रिम एसोसिएशन आईओआरए जैसे प्लेटफार्मों के माध्यम से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, हाल के घटनाक्रम उनके संबंधों को गहरा करने का संकेत देते हैं। बढ़ाया नेतृत्व कनेक्शन और अधिक पारदर्शी संवादों ने दोनों देशों के बीच बढ़े हुए सहयोग और समन्वय के लाभों को रेखांकित किया है। ऑस्ट्रेलिया भारत के Indo Pacific Oceans Initiative IPOI के लिए एक उत्साही और सक्रिय वकील रहा है, जो उनके संबंधों में एक महत्वपूर्ण बदलाव को चिह्नित करता है। मौलिक परिवर्तन इस मान्यता में निहित है कि एक मजबूत द्विपक्षीय साझेदारी भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों को क्षेत्रीय और वैश्विक दोनों चरणों में अधिक सार्थक योगदान देने में सक्षम बनाती है। यह विकसित करने वाला गतिशील न केवल प्रत्येक देश को व्यक्तिगत रूप से लाभान्वित करता है, बल्कि साझा चुनौतियों को संबोधित करने की दिशा में एक सामंजस्यपूर्ण दृष्टिकोण को भी बढ़ावा देता है, जिससे अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में उनके संबंधित पदों को मजबूत किया जाता है।
हाल की बातचीत में सगाई का बढ़ा हुआ स्तर उच्चतम राजनयिक हलकों पर स्पष्ट रूप से स्पष्ट किया गया है, विशेष रूप से ऑस्ट्रेलिया के भीतर होने वाली कई महत्वपूर्ण बदलावों के प्रकाश में। यह उजागर करना महत्वपूर्ण है कि उनकी व्यापक रणनीतिक साझेदारी में संरचित संवादों और बैठकों की एक श्रृंखला शामिल है, जिसमें एक वार्षिक शिखर सम्मेलन शामिल है, जिसमें प्रधानमंत्रियों द्वारा भाग लिया गया है। विदेश मामलों पर केंद्रित एक संवाद, एक दो प्लस दो मंत्री फ्रेमवर्क, एक व्यापार मंत्री आयोग, एक शिक्षा परिषद, एक ऊर्जा संवाद और विभिन्न क्षेत्र विशिष्ट कार्य समूह। इस तरह के एक मजबूत ढांचे से संकेत मिलता है कि इन रिश्तों पर उपेक्षा और सीमित ध्यान का पिछला युग एक निश्चित अंत में आ गया है। हाल के समझौते जो पहुंच गए हैं, वे सहयोगी प्रयासों के एक व्यापक स्पेक्ट्रम को दर्शाते हैं, जिसमें समुद्री सहयोग में पहल और रक्षा विज्ञान में आदान प्रदान से लेकर आपसी तार्किक समर्थन तक। इसके अतिरिक्त साइबर सक्षम महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकियों, आवश्यक और रणनीतिक खनिजों के प्रबंधन, जल संसाधनों के शासन और प्रवास और गतिशीलता से संबंधित मुद्दों को संबोधित करने के लिए एक साथ काम करने की प्रतिबद्धता है। सार्वजनिक प्रशासन और शासन में सुधार के साथ साथ व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण पर भी जोर दिया गया है। यह बहुआयामी साझेदारी अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में एक नए अध्याय को दर्शाती है, जो विभिन्न महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सहयोग के लिए एक गहन प्रतिबद्धता द्वारा चिह्नित है। कई महत्वपूर्ण मील के पत्थर विकसित संबंध के द्विपक्षीय और क्षेत्रीय आयामों के बीच जटिल अंतर को दर्शाते हैं। उदाहरण के लिए, बढ़े हुए राजनीतिक ट्रस्ट और बढ़ाया रक्षा सहयोग की स्थापना एक महत्वपूर्ण कारक थी जिसके कारण ऑस्ट्रेलिया की व्यायाम मालाबार में भागीदारी हुई। इसके अतिरिक्त अंतरिक्ष अनुप्रयोगों की एक अधिक व्यापक समझ ने ऑस्ट्रेलिया के अस्थायी टेलीमेट्री ट्रैकिंग और command centre for India Gaganyaan mission के समर्थन की सुविधा प्रदान की। इसके अलावा व्यापार की विश्वसनीयता और आर्थिक स्थितियों की अप्रत्याशितता के बारे में एक पारस्परिक आशंका ऑस्ट्रेलिया और जापान के बीच एक सहकारी प्रयास को बढ़ावा देती है, जिसके परिणामस्वरूप आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन पहल एससीआरआई है। 2022 में आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते ईसीटीए के हस्ताक्षर ने केवल एक सीधी व्यापार व्यवस्था से अधिक का संकेत दिया। यह राष्ट्रों के बीच बढ़ते प्रणालीगत आत्मविश्वास का एक मजबूत संकेत था। इसके अलावा यह उल्लेखनीय है कि ऑस्ट्रेलियाई शैक्षणिक संस्थान भारत की नई शिक्षा नीति का लाभ उठाने में सबसे आगे रहे हैं, देश के भीतर अपनी उपस्थिति स्थापित करने की पहल कर रहे हैं।
यह प्रवृत्ति न केवल शैक्षिक सहयोग के लिए एक प्रतिबद्धता को रेखांकित करती है, बल्कि ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच सगाई के व्यापक दायरे को भी उजागर करती है। संयुक्त राज्य अमेरिका और जापान दोनों में देखी गई गतिशीलता के समान तरीके से टोक्यो क्वाड समिट के दौरान नेतृत्व में हाल के बदलाव ने इस धारणा को मजबूत करने के लिए कहा कि इन राष्ट्रों के बीच सहयोगात्मक प्रयास राजनीतिक परिदृश्य को विकसित करने के लिए तेजी से लचीला हैं। यह उल्लेखनीय है कि प्रत्येक नए प्रशासन द्वारा प्रदर्शित प्रतिबद्धता और उत्साह ने लगातार अपने पूर्ववर्तियों को पार कर लिया है, जो इस महत्वपूर्ण गठबंधन में पारस्परिक सहयोग और रणनीतिक साझेदारी के लिए एक मजबूत और अटूट समर्पण को उजागर करता है। निर्धारित इरादे प्रभावी रूप से किसी भी संदेह या आरक्षण पर विजय प्राप्त कर सकते हैं जो उत्पन्न हो सकते हैं। इंडो पैसिफिक क्षेत्र की जटिलताओं का मूल्यांकन करते समय कुछ कारकों पर विचार करना आवश्यक है जो विशिष्ट द्विपक्षीय संबंधों से स्वतंत्र रहते हैं, जिनमें क्वाड राष्ट्र शामिल हैं। एक प्रमुख पहल जो इस संदर्भ में सामने आती है वह है Indo Pacific Ocean Initiative IPOI, जिसे 2019 में पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पेश किया गया था। इस पहल का उद्देश्य एक खुले, गैरोपचारात्मक ढांचे को स्थापित करना है, जो कि एक खुला, गैरोपचारात्मक ढांचा स्थापित करना है जो क्षेत्र के विभिन्न देशों के बीच समावेशी सहयोग को प्रोत्साहित करता है। हल्के ढांचे को बनाए रखते हुए सहयोग को प्राथमिकता देने के लिए डिजाइन किया गया। आईपीओआई का मतलब मौजूदा क्षेत्रीय रूपरेखाओं जैसे कि दक्षिण पूर्व एशियाई देशों एएसईएन, हिंद महासागर रिम एसोसिएशन आईओआरए, बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक के लिए बंगाल पहल जैसे मौजूदा क्षेत्रीय ढांचे के पूरक के लिए है। सहयोग बिम्स्टेक, हिंद महासागर आयोग आईओसी और प्रशांत द्वीप समूह मंच पीआईएफ अन्य। आईपीओआई को सात आवश्यक स्तंभों पर बनाया गया है, जिसमें शामिल हैं समुद्री सुरक्षा, समुद्री पारिस्थितिकी, समुद्री संसाधनों का प्रबंधन, क्षमता निर्माण और संसाधनों को साझा करना, आपदा जोखिम प्रबंधन और कमी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी सहयोग और समुद्री परिवहन के साथ साथ व्यापार कनेक्टिविटी को बढ़ाना। अब तक कई देशों ने विभिन्न स्तंभों पर नेतृत्व करने के लिए प्रतिबद्ध किया है। ऑस्ट्रेलिया के साथ समुद्री पारिस्थितिकी पहलू, जापान ने कनेक्टिविटी पिलर, फ्रांस और इंडोनेशिया को समुद्री संसाधनों के लिए जिम्मेदारियों की देखरेख करते हुए सिंगापुर विज्ञान और प्रौद्योगिकी प्रयासों और संयुक्त राज्य अमेरिका की देखरेख की। किंगडम समुद्री सुरक्षा पर ध्यान केंद्रित कर रहा है।
इनमें से प्रत्येक राष्ट्र पहल की सफलता को सुनिश्चित करने और इंडो पैसिफिक क्षेत्र के भीतर मजबूत संबंधों को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। Indo Pacific outlook initiative IPOI का भविष्य का प्रक्षेपवक्र अभी भी अनिश्चित है, लेकिन यह निस्संदेह क्षेत्रीय सहयोग के लिए अभिनव दृष्टिकोणों का उदाहरण देता है, जो इंडो पैसिफिक क्षेत्र में अधिक से अधिक सहयोग का मार्ग प्रशस्त कर सकता है। तथ्य यह है कि आसियान, यूरोपीय संघ और विभिन्न व्यक्तिगत देशों ने अपने संबंधित दृष्टिकोण, दर्शन और रणनीतियों को प्रस्तुत किया है, क्षेत्र में भविष्य के विकास के लिए एक आशाजनक संकेत है। इसके अतिरिक्त यह उल्लेखनीय है कि वैश्विक मंच पर भारत के प्रभाव का विस्तार जारी है। इसके हितों ने अपने क्वाड पार्टनर्स के साथ तेजी से संरेखित किया। इस गतिशील का एक प्रमुख चित्रण भारत के प्रशांत द्वीपों के देशों के साथ सक्रिय जुड़ाव है। आमतौर पर ऐसे देशों के बीच संबंध जो समान मूल्यों और लक्ष्यों को साझा करते हैं, वे सहायक इंटरैक्शन को बढ़ावा देते हैं जो केवल औपचारिक व्यस्तताओं से परे हैं। एक ऐसी दुनिया में जो जटिल चुनौतियों से भरा हुआ है, बढ़ी हुई अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की आवश्यकता कभी भी अधिक दबाव नहीं रही है और आईपीओआई जैसी पहल इन मुद्दों को प्रभावी ढंग से संबोधित करने में महत्वपूर्ण हो सकती है। भारत सक्रिय रूप से विभिन्न प्रशांत द्वीप समुदायों के भीतर सूचना प्रौद्योगिकी प्रयोगशालाओं की स्थापना कर रहा है और सौर ऊर्जा समाधानों को अपनाने की भी वकालत कर रहा है। एक महत्वपूर्ण पहल में महिलाओं को सौर इंजीनियरों के रूप में प्रशिक्षित करना शामिल है, जिसे स्नेहपूर्वक सौर मामा कहा जाता है। जलवायु चुनौतियों का समाधान करने के उद्देश्य से परियोजनाओं के अलावा भारतीय अनुदान सहायता विभिन्न सामुदायिक विकास पहलों तक फैली हुई है। इसमें कृषि मशीनरी, कंप्यूटर, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के लिए ऊर्जा कुशल एलईडी बल्ब, हेल्थ केयर के लिए डायलिसिस मशीन, पोर्टेबल सॉमिल्स, साथ ही सीवॉल के निर्माण और कोरल फार्मों की स्थापना के लिए धन शामिल हैं। इसके अलावा यह उजागर करना महत्वपूर्ण है कि भारत और इन द्वीप देशों के बीच सहयोग की गतिशीलता ने सहयोग के एक नए चरण में प्रवेश किया है, विशेष रूप से Bharat Pacific Islands cooperation FIPIC शिखर सम्मेलन के लिए 2023 फोरम के परिणामों के बाद। इस सभा के परिणामस्वरूप स्वास्थ्य, शिक्षा और अंतरिक्ष अन्वेषण के क्षेत्रों में महत्वपूर्ण प्रगति की जा रही है, जो क्षेत्र में स्थायी विकास और विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से एक मजबूत साझेदारी को दर्शाती है। भारत ने विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए सक्रिय उपाय किए हैं, जो साइक्लोन यासा, गीता, ओला और विंस्टन जैसे महत्वपूर्ण घटनाओं का जवाब देते हैं।
इन आपदाओं को संबोधित करने के अलावा राष्ट्र ने द्विपक्षीय आधार पर फिजी और नौरू दोनों को कोविड टीकों के प्रेषण के माध्यम से सहायता भी प्रदान की है। इसके अलावा भारत ने कोवाक्स पहल के माध्यम से पापुआ न्यू गिनी और सोलोमन द्वीप समूह को अपना समर्थन बढ़ाया है। विशेष रूप से भारत फिजी के साथ एक गहरा ऐतिहासिक संबंध साझा करता है, जो समकालीन सहयोगों के निर्माण के लिए एक मजबूत आधार के रूप में काम कर सकता है। प्रयासों और ऐतिहासिक संबंधों का यह समामेलन तीसरे फिपिक शिखर सम्मेलन में समाप्त हो गया, जो 2023 में पापुआ न्यू गिनी में हुआ, जो क्षेत्रीय सहयोग और संवाद के लिए एक महत्वपूर्ण क्षण था। क्वाड राष्ट्रों में चार लोकतांत्रिक देश शामिल हैं जो बाजार अर्थव्यवस्थाओं को गले लगाते हैं और बहुलवादी सामाजिक संरचनाओं को बनाए रखते हैं। इस मौलिक समझ से परे उनके रिश्तों की संरचनात्मक गतिशीलता में समानता ने इस सहकारी मंच के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। इनमें से प्रत्येक राष्ट्र नियमित रूप से उच्चस्तरीय द्विपक्षीय बैठकों में संलग्न है, जो आधिकारिक तौर पर ऑस्ट्रेलिया और जापान के लिए वार्षिक बैठकों के रूप में नामित हैं। इसके अतिरिक्त इंटरैक्शन अब दो प्लस दो प्रारूप को शामिल करते हैं, जिसमें चार देशों के रक्षा और विदेश मंत्रियों के बीच चर्चा शामिल है। इसके अलावा सभी चार देश विभिन्न आसियान के नेतृत्व वाले मंचों में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं, जिसमें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन, आसियान क्षेत्रीय मंच ए आर एफ और आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक जैसी उल्लेखनीय समारोह शामिल हैं। वे सामूहिक रूप से आसियान की केंद्रीय भूमिका के महत्व पर जोर देते हैं, विशेष रूप से इंडो पैसिफिक क्षेत्र के बारे में। इसके अलावा क्वाड नेशंस इंडोनेशिया और फ्रांस के साथ सहयोग सहित अन्य देशों के साथ विभिन्न प्रकार की त्रिपक्षीय साझेदारी में संलग्न हैं, जिससे वैश्विक मामलों में उनकी राजनयिक पहुंच और प्रभाव का विस्तार होता है। राष्ट्रों के बीच सहयोग को विभिन्न अनुभवों द्वारा बहुत बढ़ाया गया है, चाहे वे अनुभव एक पर एक साझेदारी या अधिक व्यापक सहयोगी प्रयासों पर आधारित हों। तार्किक समर्थन जो प्रत्येक राष्ट्र एक दूसरे तक फैलता है, सफेद शिपिंग पर अपनी संयुक्त पहल के साथ समुद्री सुरक्षा प्रयासों के समग्र समन्वय को बढ़ाता है। उन्नीस सौ बयासी में स्थापित the law of the sea UNCLOS पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन की उनकी सामूहिक मान्यता, जो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री कानून के लिए एक मौलिक रूपरेखा के रूप में कार्य करती है, समान रूप से महत्वपूर्ण है।
इसके अलावा तथ्य यह है कि तीन प्रमुख सदस्य जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत दोनों आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन पहल एससीआरआई और Indo Pacific Oceans Initiative IPOI दोनों का हिस्सा हैं, जो इस क्षेत्र में सहकारी दृष्टिकोण के लिए उनकी प्रतिबद्धता को इंगित करता है। क्वाड के संचालन इन राष्ट्रों का एक रणनीतिक गठबंधन वैश्विक कॉमन्स को बनाए रखने में निहित साझा जिम्मेदारियों के साथ वैश्वीकरण के निहितार्थ पर विचार करता है। इस समूह के प्रत्येक सदस्य को महासागरीय डोमेन में निहित स्वार्थ है, क्योंकि वे सभी मान्यता प्राप्त समुद्री शक्तियां हैं। क्वाड के पुनरुद्धार से बहुत पहले ये देश पहले से ही मालाबार व्यायाम जैसे सहकारी अभ्यासों में संलग्न थे, जो संयुक्त सैन्य तत्परता और क्षमता के लिए उनकी प्रतिबद्धता को उजागर करते थे। इसके अतिरिक्त 2022 में टोक्यो में चर्चा के दौरान मरीन संरक्षित क्षेत्रों आईपीएमडीए के लिए इंटरनेशनल पार्टनरशिप के लिए उनका यूनाइटेड सपोर्ट और उनकी सहयोगी भावना को आगे बढ़ाता है। हालांकि यह पहचानना आवश्यक है कि इस गठबंधन की एक सरलीकृत या एक आयामी समझ इन देशों के लिए व्यापक वैश्विक कल्याण में महत्वपूर्ण योगदान करने की क्षमता को अनदेखा करती है। इसलिए क्वाड के बहुमुखी ढांचे की एक व्यापक समझ महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह मुद्दों और चुनौतियों के एक तेजी से विविध सरणी को शामिल करता है। यह चल रहे सहयोग ने न केवल क्षेत्रीय चिंताओं को संबोधित करने का वादा किया है, बल्कि वैश्विक समुदाय को सार्थक तरीके से प्रभावित करने का भी वादा किया है। महत्वपूर्ण और विकासशील प्रौद्योगिकियों के बारे में क्वाड ने वर्ष 2021 में इन प्रौद्योगिकियों के डिजाइन, विकास, शासन और उपयोग के उद्देश्य से मार्गदर्शक सिद्धांतों का एक सेट स्थापित किया। समूह ने यह सुनिश्चित करने के महत्व पर जोर दिया कि लोकतांत्रिक मूल्य और मानवाधिकार एक केंद्रीय भूमिका निभाते हैं कैसे प्रौद्योगिकियों की कल्पना, शासित और कार्यान्वित की जाती है, इसे आकार देने में। इसके अलावा open radio access network ORAN action plan के समर्थन ने दूरसंचार क्षेत्र में अधिक विविध और सुलभ दृष्टिकोण की वकालत की है, जिसका उद्देश्य विभिन्न हितधारकों के बीच नवाचार और प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना है। आपको डेटा का उपयोग करके प्रशिक्षण प्राप्त हुआ है, जो अक्टूबर 2023 तक फैली हुई है। एक परस्पर जुड़े और इंटरऑपरेबल दूरसंचार परिदृश्य के संदर्भ में सूचना के आदान प्रदान को बढ़ाने और open radio access network ORAN परीक्षण पहल से संबंधित प्रयासों को बारीकी से समन्वय करने के लिए एक बाद में समझौता किया गया था।
यह स्पष्ट है कि क्वाड को पूरे इंडो पैसिफिक क्षेत्र में ओरैन तकनीक के व्यापक कार्यान्वयन में निवेश किया जाता है। उस क्षेत्र में एक मजबूत दूरसंचार बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने में इसके महत्व पर जोर दिया जाता है। इसके साथ ही अंतर्राष्ट्रीय अर्धचालक मूल्य श्रृंखला से संबंधित काफी संवाद हुए हैं। तथ्य यह है कि क्वाड नेशंस ने सामूहिक रूप से प्रौद्योगिकी आपूर्ति श्रृंखलाओं के सिद्धांतों के बारे में एक एकीकृत बयान जारी किया है, जो इस महत्वपूर्ण क्षेत्र पर महत्वपूर्ण जोर देते हैं। आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन के दोहरे मुद्दों और अपनी चिंताओं में सबसे आगे डिजिटल ट्रस्ट को बनाए रखने की अनिवार्यता के साथ, यह केवल तार्किक है कि क्वाड विश्वसनीय सहयोग में भविष्य के आधार को बढ़ावा देने पर अपने प्रयासों को केंद्रित कर रहा है। इस क्षेत्र में की गई प्रगति निस्संदेह वैश्विक शासन और आर्थिक ढांचे के वर्तमान परिदृश्य में इसके महत्व को मजबूत करेगी। जलवायु परिवर्तन का मुद्दा कई देशों के लिए एक महत्वपूर्ण ध्यान के रूप में उभरा है, विशेष रूप से क्वाड गठबंधन के भीतर। इस संदर्भ में क्वाड देश जलवायु संबंधी चुनौतियों से निपटने के उद्देश्य से व्यावहारिक परियोजनाओं में सक्रिय रूप से संलग्न हैं। उनकी उल्लेखनीय पहल में से एक चार सदस्य राज्यों के बीच एक ग्रीन शिपिंग नेटवर्क की स्थापना है, जिसे शिपिंग मूल्य श्रृंखला में कार्बन उत्सर्जन को कम करने और भारत प्रशांत क्षेत्र में पर्यावरण के अनुकूल गलियारे बनाने के लिए डिजाइन किया गया है। भारत ने विशेष रूप से ग्रीन हाइड्रोजन प्रौद्योगिकी के विकास पर सहयोग करने में गहरी रुचि व्यक्त की है। इन प्रगतियों को अपनी व्यापक राष्ट्रीय पहलों में एकीकृत करने की कोशिश की है। इसके अतिरिक्त क्वाड ने जलवायु अनुकूलन और लचीलापन निर्माण गतिविधियों में अपने सहयोगी प्रयासों को बढ़ाने के लिए गठबंधन के लिए आपदा लचीला इंफ्रास्ट्रक्चर सीडीआरआई के साथ साझेदारी की है। यह साझेदारी जलवायु निगरानी क्षमताओं को आगे बढ़ाने और इंडो पैसिफिक में आपदा जोखिम में कमी की रणनीतियों में सुधार करने पर केंद्रित है, जो जलवायु कमजोरियों को संबोधित करने और क्षेत्र में सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए एक सामूहिक दृष्टिकोण को बढ़ावा देती है। इंफ्रास्ट्रक्चर विकास ध्यान के एक केंद्रीय क्षेत्र के रूप में उभरा है, विशेष रूप से रणनीतिक रूप से संगठित कनेक्टिविटी परियोजनाओं के आसपास महत्वपूर्ण आशंका के कारण। शामिल जटिलताओं के प्रकाश में अधिकांश प्रवचन प्रभावी ऋण प्रबंधन के आसपास के केंद्र और ऋण स्तरों की दीर्घकालिक स्थिरता सुनिश्चित करते हैं।
विकास सहायता प्रदान करने वाली संस्थाएं स्थायी और वैकल्पिक वित्तपोषण विधियों को बढ़ावा देने वाली पहलों का समर्थन करने के लिए एक साथ काम कर रही हैं। उच्च गुणवत्ता वाले बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को आगे बढ़ाने के महत्व पर एक मजबूत सहमति है, जो पूरे क्षेत्र के लिए अधिक से अधिक लाभों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से पारदर्शिता और बाजार व्यवहार्यता को प्राथमिकता देती है। वैश्विक महामारी द्वारा लाई गई परिस्थितियों को देखते हुए यह पूरी तरह से अनुमान लगाने योग्य था कि चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, जिसे अक्सर क्वाड के रूप में जाना जाता है, वैक्सीन वितरण से जुड़ी दबाव चुनौतियों को संबोधित करने में अपने प्रयासों को एकजुट करेगा। क्वाड के सदस्य देशों ने विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO से अनुमोदन प्राप्त करने वाले टीकों की विनिर्माण क्षमताओं को बढ़ाने के लिए सहयोग किया। उन्होंने वैक्सीन की मांग को प्रभावी ढंग से मॉनिटर करने के लिए कोवाक्स के साथ मिलकर काम किया। इसके अतिरिक्त उन्होंने आबादी के बीच वैक्सीन हिचकिचाहट का मुकाबला करने के लिए किसके साथ भागीदारी की। विशेष रूप से भारत ने क्वाड वैक्सीन पार्टनरशिप इनिशिएटिव के हिस्से के रूप में कंबोडिया और थाईलैंड दोनों के लिए इन मेड इन इंडिया के टीके की पाँच लाख से अधिक खुराक की आपूर्ति करके एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। स्वास्थ्य से संबंधित प्रयासों से परे अन्य उल्लेखनीय परियोजनाओं में शैक्षिक उन्नति को बढ़ावा देने के लिए क्वाड डेटा सैटेलाइट पोर्टल की स्थापना और एसटीईएम विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग और गणित फेलोशिप की स्थापना शामिल है। क्वाड ने जलवायु परिवर्तन से जुड़े जोखिमों का विश्लेषण करने के साथ साथ महासागरों और समुद्री संसाधनों के स्थायी उपयोग को बढ़ावा देने पर एक मजबूत जोर दिया है, जिससे इन मुद्दों को उनके चल रहे एजेंडे में प्राथमिकता मिलती है। 2022 में आयोजित टोक्यो शिखर सम्मेलन से उत्पन्न होने वाली प्रमुख उपलब्धियों में से एक इंडो पैसिफिक क्षेत्र के लिए मानवीय सहायता और आपदा राहत हदर साझेदारी की स्थापना थी। यह पहल एक गहरा प्रतीकात्मक महत्व रखती है, विशेष रूप से 2004 में विनाशकारी सुनामी की प्रतिक्रिया के दौरान देखे गए सहयोगी प्रयासों के प्रकाश में। प्रारंभिक व्यवस्थाओं और चर्चाओं ने क्वाड गठबंधन के लिए मानक संचालन प्रक्रियाओं को अंतिम रूप देने के लिए मार्ग प्रशस्त किया है। एक ऐसे युग में जहां जलवायु से संबंधित आपदाएं तेजी से बढ़ रही हैं और वैश्विक समुदाय से प्रतिक्रियाएं कम हो रही हैं, यह साझेदारी प्रभावी रूप से मानवीय समर्थन और आपदा प्रतिक्रिया प्रयासों में एक महत्वपूर्ण शून्य को संबोधित करेगी।
जैसा कि मई 2023 के दौरान हिरोशिमा में क्वाड नेशंस के नेता एकत्र हुए थे, वे सामूहिक कार्रवाई के लिए अपनी सबसे व्यापक और सामंजस्यपूर्ण दृष्टि पेश करने के लिए पूरी तरह से तैयार थे। इस सभा में एक महत्वाकांक्षी एजेंडा की स्थापना देखी गई जिसमें महत्वपूर्ण मुद्दों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल थी, जिसमें जलवायु कार्रवाई के लिए उपाय, आपूर्ति श्रृंखलाओं को मजबूत करना और महामारी और सार्वजनिक स्वास्थ्य चुनौतियों का समाधान करने के लिए रणनीतियों शामिल थे। इसके अतिरिक्त उन्होंने बुनियादी ढांचे के विकास, शैक्षिक पहल, डिजिटल कनेक्टिविटी, डिजिटल क्षमताओं में वृद्धि, मानकों का पालन, अनुसंधान और विकास और साइबर और अंतरिक्ष दोनों प्रौद्योगिकियों में प्रगति जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया। इसके अलावा समुद्री डोमेन जागरूकता को उनके सहयोगी प्रयासों के एक आवश्यक घटक के रूप में जोर दिया गया था। अपनी प्रतिबद्धताओं को औपचारिक रूप देने के लिए नेताओं ने स्वच्छ ऊर्जा आपूर्ति श्रृंखलाओं की स्थापना, महत्वपूर्ण और उभरती हुई प्रौद्योगिकियों के लिए मानकों का विकास और सुरक्षित सॉफ्टवेयर प्रथाओं की आवश्यकता से संबंधित सिद्धांतों के तीन प्रमुख कथनों को जारी किया। यद्यपि उनके वैश्विक और क्षेत्रीय दृष्टिकोणों ने पहले से स्थापित कई पदों को दोहराया, लेकिन उन्होंने प्रभावी रूप से उन क्षेत्रों को रेखांकित किया जहां उनके हित और उद्देश्य सबसे अधिक निकटता से संरेखित करते हैं। प्रत्येक गुजरते वर्ष और प्रत्येक शिखर सम्मेलन के साथ उनके सहयोग का दायरा फैलता है। यह तेजी से स्पष्ट हो गया है कि क्वाड पार्टनरशिप न केवल स्थायी है, बल्कि भविष्य में लगातार वृद्धि के लिए तैयार है। क्वाड के चल रहे विकास का एक आकर्षक पहलू वह तरीका है जिसमें सदस्य तेजी से सहयोग कर रहे हैं, जो बदले में नए क्षेत्रों और पहलों में अन्वेषण की भावना को बढ़ावा देता है। 2023 की शुरुआत में यह प्रवृत्ति विभिन्न डोमेन में विशेष रूप से स्पष्ट थी, जिसमें समुद्री सुरक्षा, बहुपक्षवाद को बढ़ावा देना, आतंकवाद रोधी प्रयास और मानवीय सहायता और आपदा राहत हदर शामिल थे। अपने सहयोग को बढ़ाने के लिए क्वाड सदस्यों की प्रतिबद्धता को 2023 में कोलंबो में बैठक के दौरान प्रमुखता से प्रदर्शित किया गया था, जहां हिंद महासागर रिम एसोसिएशन आईओआरए के बारे में चर्चा हुई। इस सभा ने सहयोगी प्रयासों को तेज करने की उनकी इच्छा का अनुकरण किया। इसी तरह समुद्री सुरक्षा कार्य समूह ने संयुक्त राज्य अमेरिका में समुद्री सुरक्षा और सुरक्षा में सुधार के उद्देश्य से ठोस कार्रवाई करने के लिए बुलाया, यहां तक कि Indo Pacific maritime domain awareness IPMDA पहल ने भी फॉर्म लेना शुरू कर दिया।
यह क्वाड का विकास जारी रखता है, न केवल उनकी अनुकूलनशीलता बल्कि जटिल वैश्विक चुनौतियों को संबोधित करने में उनका सक्रिय दृष्टिकोण भी हाईलाइट करता है। बहुपक्षीय सहयोग के दायरे में क्वाड ने पहली बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सुधार करने के उद्देश्य से अंतरसरकारी वार्ता आईजीएन प्रक्रिया का समर्थन करके एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। सदस्य राष्ट्रों ने संयुक्त राष्ट्र के सिद्धांतों और संचालन और व्यापक अंतर्राष्ट्रीय ढांचे को कम करने की कोशिश करने वाले प्रयासों के प्रति अपनी प्रतिबद्धता व्यक्त की। इसके अतिरिक्त उन्होंने सतत विकास लक्ष्यों एसडीजी के लिए 2030 एजेंडा को आगे बढ़ाने के लिए अपने दृढ़ संकल्प की पुष्टि की, जो कि उद्देश्यों के सीमित चयन पर पूरी तरह से ध्यान केंद्रित करने के बजाय एक समग्र दृष्टिकोण के महत्व पर जोर दिया। यह पहल एक अधिक न्यायसंगत और प्रभावी वैश्विक शासन प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए एक सहयोगी प्रयास को दर्शाती है। चुनौतियों का एक अलग सेट उस भूमिका को उजागर करता है जो क्वाड वैश्विक सुरक्षा, सुरक्षा और सुरक्षा को बढ़ाने में खेल सकता है, न केवल दुनिया के लिए बड़े पैमाने पर बल्कि अपने सदस्य राष्ट्रों के लिए भी। जब आतंकवाद रोधी प्रयासों की बात आती है तो क्वाड ने नीतिगत चर्चाओं में संलग्न होने और मूल्यवान अनुभवों को साझा करके शुरू किया, जल्दी से आपसी लाभ के लिए कई अवसरों को उजागर किया। इसके प्रकाश में एक विशेष कार्य समूह का गठन किया गया था, विशेष रूप से आतंकवादी गतिविधियों में उपयोग की जाने वाली उभरती और विकसित होने वाली प्रौद्योगिकियों के प्रभाव पर जोर देने पर जोर दिया गया। इसके अतिरिक्त साइबर सुरक्षा का दायरा सहयोग के लिए एक महत्वपूर्ण और फलदायी क्षेत्र के रूप में उभर रहा है। इस साझेदारी में विभिन्न प्रमुख घटक शामिल हैं, जैसे कि चुनौतियों से निपटने के लिए सफल मॉडल साझा करना, क्षेत्र में कुशल पेशेवरों के विकास को बढ़ावा देना, यह सुनिश्चित करना कि आपूर्ति श्रृंखलाएं मजबूत और सुरक्षित हैं और उद्योगों की नेटवर्किंग की सुविधा प्रदान करती हैं। ये पहलू सामूहिक रूप से इन दबाव वाले वैश्विक मुद्दों को संबोधित करने की दिशा में क्वाड के सक्रिय दृष्टिकोण के महत्वपूर्ण तत्वों का प्रतिनिधित्व करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी के अनुसार क्वाड का प्राथमिक उद्देश्य वैश्विक कल्याण में सकारात्मक योगदान देना है। यह स्पष्ट है कि इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए राष्ट्रों के बीच एकजुट प्रयास की आवश्यकता है।
इसके अलावा यह केवल तार्किक है कि काफी संसाधन और आपसी हितों वाले देश समकालीन चुनौतियों को पूरा करने के लिए बढ़ेंगे। हाल के वर्षों में इसके पर्याप्त विकास को देखते हुए इस पहल में भारत की भागीदारी विशेष रूप से प्रासंगिक है। इसकी भागीदारी क्वाड में वैधता की एक परत जोड़ती है, खासकर जब से यह पारंपरिक गठबंधनों के इतिहास को साझा नहीं करता है। हालांकि अन्य तीन क्वाड देशों के साथ साझेदारी के निर्माण की ओर यात्रा एक सीधा रास्ता नहीं थी और हमेशा संभावित नहीं लगती थी। आज हम जिन घटनाओं को देख रहे हैं, वे द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने में कई वर्षों से निवेश किए गए सावधानीपूर्वक और समर्पित प्रयासों का परिणाम हैं, जो हमारे सहयोग के मूल घटकों के रूप में काम करते हैं। हालांकि यह पहचानना महत्वपूर्ण है कि यह अकेले प्रगति को चलाने के लिए पर्याप्त नहीं था। क्वाड राष्ट्रों के नेतृत्व को उनकी सोच में खुलेपन और अनुकूलनशीलता के एक महत्वपूर्ण स्तर को गले लगाने की आवश्यकता थी। सहयोग के लिए नए और आधुनिक रास्ते का पता लगाने की यह इच्छा आज की चुनौतियों और अवसरों को पूरा करने वाली अपनी साझेदारी को फिर से तैयार करने और बढ़ाने के लिए आवश्यक थी। निस्संदेह चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, जिसे आमतौर पर क्वाड के रूप में जाना जाता है, प्रधानमंत्री मोदी की अपनी उद्घोषणाओं को वास्तविकता में बदलने की प्रतिबद्धता के लिए एक वसीयतनामा के रूप में कार्य करता है, विशेष रूप से ऐतिहासिक आशंकाओं को संबोधित करने में जो लंबे समय से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को आकार देते हैं। इसी तरह की नस में तीन अन्य सदस्य देशों ने राजनयिक गठबंधनों के पारंपरिक सीमाओं के बाहर कदम रखकर उल्लेखनीय साहस दिखाया है। 2017 में अपनी स्थापना के बाद से क्वाड ने महत्वपूर्ण प्रगति की है। समकालीन भूराजनीति में इस आगे सोचने वाली रणनीति की व्यावहारिक प्रयोज्यता और महत्व का प्रदर्शन किया है। क्वाड के लिए विकास और विकास के अपने प्रक्षेपवक्र को जारी रखने के लिए यह आवश्यक है कि हम कुछ ऐसे नुकसान से अवगत रहें जिनसे हमें बचना चाहिए। कठोर संरचनाओं को लागू करना, कठोर तनाव परीक्षणों के लिए क्वाड को अधीन करना या कार्बनिक सहयोग की कीमत पर अनुरूपता का पीछा करना इसकी प्रगति के लिए हानिकारक हो सकता है।